हलो बचो बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षागरत में बचो आज इस मेराजन क्लास में हम पूरे कोर्स को एक साथ यहां पर कवर करने वाले हैं तो बचो यहां पर दोनों book जो है न उसकी सभी important question पूरे एक एक chapter की सभी important question पूरे यहां पर आज complete करने वाले हैं थोड़ा बड़ा क्लास हो सकता है, तो आपको क्या करना है, बचो कभी बाई दबे, अगर आपको कुछ काम पढ़ रहा है, तो कोई बात नहीं, समस्या कोई नहीं है, थोड़ा वहां से रुक के, आप फिर से वहीं से अटेंड करें, तो पूरे वीडियो को लाच तक देखना है आपको, बिल्कुल किसी प्रकार की कोई डिलाई नहीं करनी है, बस इसी की मदद से आप एक्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर पाऊगे, बचो आप लोग आज देखेंगे, अनिस्स समाकलन के जो बहुत ही महातपूर प्रशन है, जो बेस्ट है, एक्सरसाइज 7.1 से 7. 7.3 पर, टीन एक्सरसाइज के जो अती महातपूर प्रशन है, उन्हीं पर बेस्ट जो भी प्रशन बनते हैं, वो आप यहां पर आज कंप्लीट करने बालो हो, बच्चो बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो होने बाला है, इसको आपको बिल्कुल अंतिम तक देखना है, ब बिल्कुल एक्दम परिसान नहीं होना, क्यों नहीं होना, कि जब तक साहस नहीं है, हिम्मत नहीं है, हिम्मत से तो बहुत बड़ा काम होता है, अगर हिम्मत नहीं है, तो कुछ नहीं हो सकता, बता दो एक छोटी सी बात हिम्मत की, एक घर से निकाला गया लिल्का, जो बिल कोई राबड चोटी-बोटी तागतवार ब्यक्तित था नहीं, बहुत ही तागतवार, बहुत ही महान, देवसुर संग्राम में उसने देवताओं की छक्के छोड़ा दिये थे, उसी राबड को उस घर से निकाले गए लड़के ने बिलकुल एकदम घर में घुसके मारा, तो ह हिम्मत की बात है, बच्चों, हिम्मत की बात है, क्याते न, हिम्मत का सागर लांगो, हिम्मत का सागर लांगो, तो लहर-लहर जैक आ रहा होगा, दिल तूटे या एटम तूटे, दुनिया में उजी आ रहा होगा, आईए बच्चों, इनी सब्दों के साथ, यहाँ पर हम आ जो बिकल्प में पूछे जाते हैं प्रश्ण वो इस तरीके से दो को साइन 3x का यहां पर समाकलन पूछा जाता यह आपका multiple choice question में बहुत बार पूछा गया है कि साइन 3x का समाकलन क्या होता है विनकुल एकदम छोटे-छोटे से question होते हैं बस मेरे खाल से इसको तो जाधा गुड़ा है तो आपको लिखना है minus course 3x और divided by 3 लिखने एक question लगा दे बच्चो यह इसका answer हो जाए तो आपको इस पर टिक लगा देना है और यह answer में लिख देना है इसके बाद यहां पर एक और प्रशना आता है समाकलन करना है अंडरूड x minus 1 बटे अंडरूड x और इसका होला पिसक्वायर इसका समाकलन करके बताओ यह भी वच्चो मल्टीपल च्वाइस कुश्यन में आता है इसको कैसी करना है बहुत आसान है इसका पहले तो समाकलन प अरूड खत्म हो झाएगा ना तो आपको लिखना है x और प्लैस एक बटे x लिकना है माइनस यहां दोनों का गुणा करके जब दूना करेंगे तो क्या होगा दो हो जाएगा और इनटू में डी-X यह आपको लिखना है ठीक है तो इसका अब हम सबका अलग अलग समाकलन कर देंगे दोखो x into dx प्लस एक बटे x का समाकलन करना है माइनस 2 का समाकलन कर देना है ठीक है तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर x square बटे 2 लिख दें प्लस इसका समाकलन हमें पता है log x होता है माइनस 2 और x का समाकलन 1 का समाकलन x होता है प्लस constant लगा दें तो बचो यहां इसका भी दोखोई यह आंसार आ जाएगा करेक्ट है के लिए बचो कुसी प्रकार के कोई समस्या वाली बाद नहीं है बस केवल आपको रिकॉल कर रहे हैं सारी प्रशन हमारे पढ़े हुए हैं यह भी बिल्कुल इकदम पक्की बात है सारी प्रश प्रशन बनता है यहां से इस प्रकार से मान लेते हैं अंगला प्रशन हमारे पास कि इंटिग्रेशन करना है डी एक्स अपॉन में साइन स्क्वाइर एक्स साइन स्क्वाइर एक्स इंटू कॉस्वाइर एक्स इसका हमें इंटिग्रेशन करना है ठीक है यह भी मल्टिपल question में ही आता है तो बच्चो यहां क्या करना है ऊपर जो देख रहा है ना ऊपर इसको हम एक मान सकते हैं और एक के जगह पर हम sin square x plus cos square x लिख सकते हैं इसमें किसी को कोई डाउट नहीं है और बटे में जो लिखा है sin square x into cos square x इस से अलग-अलग भाग करें तो sin square x में sin square x into cos square x का जब भाग करेंगे तो sin square x is sin square x कट जाएगा एक बटे cos square x यहां मिलेगा प्लस यहां पर दो खुछ प्लस का निसान और आप cos square x में जब भाग करोगी ज़्यागी तो cos square x कर जाएगा तो एक बटे sin square x मिलेगा यहां से अब यहां पर यहां पर यह भी हम जानते हैं कि एक बटे cos square को हम sec square x लिख सकते हैं तो इसको हम लिख देते हैं sec square x into dx एक प्रुषन तो आपका यह बन गया और इसी प्रकार एक बटे साइन स्क्वाइर को हम कौसेक स्क्वाइर एक्स लिख सकते हैं यहां पर एक प्रश्णाप का यह भी बनता है खीक है, आप देखिए स्क्वाइर एक्स का समा कलन करना है बच्वो टैन एक्स होता है यह तो बिल्कुल कंफर्म बात है और जबकि कोसेक स्क्वाइर एक्स का समा कलन माइनस कोट एक्स होता है एक क्वेश्टेंट जरूर लगाना है बच्वो यह इसका अंसर सही हो जाएगा करेक्ट है तो बच्वो इस तरीके से यहां पर दोखो यह कुछ मल्टीपल च्वाइस कुस्चन थी इनको आपको कम्प्लीट करना है अच्छे से समझ के ठीक है आगे बढ़ते एक और दो पूर प्रश्ण है इसलिए इनको आपको सभी प्रश्णों को अच्छे से कम्प्लीट करना है एक और आंगे प्रश्ण है समाकलन करना है एक प्रस्थापन इसको ऐसे कर सकते हैं कि आपको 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 आपक चाहो तो एकी power x common ले सकते हो यहां से बचाएगा one plus यहां से बचाएगा x और into में dx बराबर में इसको हम dt लिख लें करेक्ट है बच्छ इतनी बात सही है किसी को कोई doubt नहीं अब सीधा सीधा आप देख सकते हो यह total जो उपर आप दिखाई दे रहा है ना जो अंस में दिखा सकते हैं cross square और इसको हम यहां से T माल देते हैं ठीक है करेक्ट बच्छो आब यहां पर cross square T उपर ले जाओ तो स्क्राइब हो जाएगा तो यहां से हमने लिखना है सेक स्क्राइब एंटू डी टी लिखना है ठीक है आब स्क्राइब का समय क्रम कैसे करते हैं आपको पता है यह होता है प्लस कोश्टेंट अब टी की केबल वैलू लिखनी है ना टी की वैलू लिख देते हैं तो टैन टी की वैलू है एक्स इंटू एकी पावर एक्स और यही बच्चो इसका अंसर हो जाएगा ठीक है तो आपको चार प्रश्ण में जो मल्टिपल च्वाइस चार दी जाएंगी उसमें से एक यह सही होगा उस पर आपको टिक करना है चलिए इसको भी नोट करें एक और आपका एक और इसी टाइप का छोटा सा प्रश्ण पूंचा जा सकता है कि इंटीग्रेशन करना है अंडरूड बन प्लस साइन टू एक्स इसका हमें दो को साइन स्क्वाइर एक्स प्लस कॉस स्क्वाइर एक्स इसको साइन स्क्वाइर एक्स प्लस कॉस स्क्वाइर एक्स लिख सकते हैं इसमें कोई समस्या नहीं तो इसको लिख देते हैं दोको साइन स्क्वाइर एक्स प्लस कॉस स्क्वाइर एक्स इसको लिख देते हैं या फिर cos square x plus sin square x वो तुम्हारा मन है जो आप चाहो लिख सकते हो cos square x plus sin square x लिख सकते हो आँगे plus और sin 2 x का जो formula होता है उसको आप लिख दें 2 sin x into cos x यहाँ लिख लें into में dx अब आप देख सकते हो यह perfect square हो गया, pool बर्ग हो गया काई का pool बर्ग है cos x plus sin x का hole आप square हो गया बर्ग से बर्ग मूल कैंसल कर सकते हो तो यह हमें cos x plus sin x मिल जाएगा अब हमें इसका समाकलन करने में कोई समस्या नहीं है है ना, बर्ग से बर्ग मूल कैंसल कर लिए तो cos x plus sin x और इसका अब हम दोनों का अलग-अलग समाकलन कर सकते हैं बिलकुल आसान से तो बचो यहां से हम cos x का समाकलन पहले करें और फिसके बाद में समाकलन sin x into dx यहां पर इसका समाकलन करते हैं बच्छो ठीक है कि नहीं cos x का समाकलन क्या होता है cos x का समाकलन होता है sin x तो यहां sin x लिख देते हैं और sin x का समा कलन होता है minus में cos x और एक plus constant लगा कि यहाँ पर इसका answer हमें लिखना है correct बच्छो तो यह कुछ question थे जो multiple choice question में पूँछे जा सकते हैं यह केबल हमने बताया कि अब यह और भी आंगे प्रस्ण है हम केबल 7.1 exercise से 7.3 exercise की बात करें जो ncrt में आपकी आपकी book जो है ncrt उससे संबंदे थे कुछ प्रशने से में हमने बाहरी एडिक किये हुए है और जो बहुत बार पूछे जा रहे थे जो अन्सॉल्ट पेपर में जो प्रिवेस यह पेपर जो है ना उन मैसे छाटे हुए question तो इस तरीके से बच्छो यहाँ पर यह multiple choice question थे इनको आपने समझा उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आये होंगे किसी प्रकार की कोई समस्या ठीक है बच्छो तो अगर ऐसा है कि समझ में आ रहे हैं तो वेडियो को लाइक जो रूर करें ठीक है तो चलिए और आगे बढ़ते हैं छोटे छोटे से जिनको कहेंगे आत 3x into man dx ये हमारे पास समा कलन करना है इस प्रशन का दोको कैसे करोगे कैसे करोगे चोटा ही से प्रशन है बचो यहाँ पर दो फलन दिखाई दे रहे हैं दो फलन अलग अलग दिखाई दे रहे हैं अगर आप आपके पास एक आगे चलके प्रोसेस मिलती है जिसको कहते हैं खंड़सा समा कलन ठीक है तो अगर आप खंड़सा समा कलन यूज करते हैं तो कभी दो के दो फलन बने रहेंगे चाहे जिनकी बार उस पर खंड़सा लगाते रहो इसका solve आप नहीं कर सकते तो क्या करना है 2 से डिवाइड कर दें और 2 से मल्टिप्लाइ कर दें तो 2 साइन 2X इंटू में कोस 3X इंटू 2X ऐसा लिखने में तो कोई समस्या नहीं 2 से गुड़ा 2 से भाग ऐसा क्यों किया क्योंकि यह आपका एक सूत्र बनके तयार हुआ है सर्वसम का है 2 साइने कोस B क्या है बच्छ है sign A plus B मतलब इन दोनों को जोड़ो 2X plus 3X sign यह A है और यह भी यह है ना तो 2 sign A to sign A plus B वरावर sign A plus B plus sign A minus B अब घटाओ 2X मैसे 3X घटाओ और इन टू मैं DX यह हमारा जिउंकातियों यहां पर अभी हमने एक सर्वेसमका केवल यूज किया है, करेक्ट बच्छो, इसके बाद यहां पर आप देख रहे हो, दोनों को जोड़ोंगे, तो 5X हो जाएगा, तीन और 2, 5X हो जाएगा, और प्लस यहां से आप समझ सकते हो, माइनस का X हो जाएगा, 2X मैंसे 3X घटाएगा, तो माइनस का X, और इन 2 में DX, ठीक है अब साइन माइनस थीटा बनाबर तो माइनस साइन थीटा होता ही है, तो यहां पर इसको माइनस को हम यहां ले आएगे, और अलग-अलग दोनों के समाकलन करेंगे, दोगों यहां पर कोस 5X का अलग समाकलन करना है, और यह माइनस यहां आ जाएगा, और इसका भी हमें समा क्लण कर देना है साइने एक्स का साइन एक्स होता है लेकिन एक्स के साथ में जो गुणा होता इसका हम भाग कर देती है यह आपको याद रखना है 5 से भाग करना है minus sin x का समाकलन minus cross x होता है और यहाँ यह minus minus plus हो जाएगा ठीक है बच्चो जैसा कि बताया कि यहाँ पर x के साथ में जो गुणा होता है उसका भाग करती है यहाँ पर तो x के साथ में एक ही का गुणा है तो एक का भाग करो या न करो कोई फरक नहीं पड़ता इसलिए नहीं किया है ठीक है और प्लस कॉस्टेंट तो ये इसका अंसर आ जागा चाहो तो एक बटे दो ये दो से अंदर गुणा कर दें तो एक बटे दस इंटू में साइन फाइव एक्स इसको ऐसा लिख दें प्लस इक बटे दो इन्टू में कॉस एक्स और प्लस कॉस्टेंट ये आपका अंसर आ जाएगा ठीक है बचू एक छोटा सा बिल्कुल प्रिशन है ठीक है तो इस तरीके से अगर कभी प्रिशन मिलता है कि ये आपके चार फॉर्मूले है चार फॉर्मूले हैं त्रकौन में थी क इनको याद रखना है कभी ऐसे लिखाओ को टू साइन ए टू साइन ए इन्टू कॉस बी तो इसको हम लख सकते हैं साइन ए प्लस बी और प्लस साइन ए माइनस बी इसको ऐसे लिख सकते हैं ठीक है और यही हमने दोखों यहाँ पर लगाया है टू साइन ए कॉस बी बराबर sin a plus b और plus sin a minus b इसके बाद में यहाँ पर दूसरा एक फॉर्मूला है जिसको कहते हैं कि cos पहले हो मतलब 2 cos a sin b ठीक है इस परकार से हो cos पहले sin बाद में तो 2 cos a sin b बराबर अगर होता है तो इसको हम इस परकार याद रखते हैं कि sin a plus b और बीच में minus का sin लगाना है ये plus वाला minus हो जाता है तो sin a minus b इस परकार से इसको याद रखना है sin a plus b minus sin a minus b और यदि ऐसा हो कि 2 cos a cos b 2 cos a cos b तो यहाँ पर 2 cos a cos b बराबर होता है cos a cos b और minus यहाँ बीच में होता है sin a sin b इसको भी आपको सोरी सोरी यहाँ गलती हो रही है थोड़ा याद दुबारा से फिर लिख देते हैं 2 cos a cos b बराबर होता है cos a plus b cos a plus b और plus cos a minus b इस परकार से आपको याद रखना है ठीक है 2 cos a cos b बराबर cos a plus b plus cos a minus b होता है और यहाँ पर अगर ऐसा हो कि 2 sin a sin b हो 2 sin a sin b हो तो आपको यहाँ minus लिखना है और लिखना है 2 sin a sin b बराबर cos a minus b फिर से एक बार लिख देते हैं तो आपको cos a minus b और minus cos a plus b यह आपको याद रखना है ठीक है यहाँ पर 2 sin a sin b बराबर क्या फर्मूला है 2 sin a sin b 2 sin a sin b कौनो साइन था याद रखी कि कोस a-b पहले आएगा कोस a-b- कॉस a-b- इसमें कॉस वाले कोस कोस मरें यह जात आता है दोनों तुछ प्रूस वाले मैं कोस कोस ब्रावर दूसőण 12 खार प्रूस ए याद लेक्ते बच्चू चलिए और अंगे बढ़ते हैं नोट जरूर करते रहे हैं ये सारी चार फॉर्मूले हैं और भी जो भी फॉर्मूले आएंगे हम साथ साथ में करवाते रहेंगे ठीक है बच्चू रब कर लेते हैं चलिए और अंगे बढ़ें थोड़े एक और बचो यहां पर प्रश्ण लेते हैं कि समा किलन करना है cos 2x into dx upon में under root 1 plus sin 2x इसका देखो कैसे समा किलन करना है यहां पर यह प्रश्ण है समा किलन करना है cos 2x into dx और upon में under root में लिखा है 1 plus sin 2x इसका समा किलन करना है बहुत ही मजेदार प्रश्ण है बतो यह है cos 2x और इस cos 2x का formula तो आपको बहुत अच्छे से पताईए cos 2x का जो मोख formula होता है वो यह होता है कि cos square x minus sin square x होता है cos 2x का formula क्या होता है cos square x minus sin square x होता है जबकि नीचे under root 1 1 को हम यहाँ पर तो को अभी जैसे perfect square बनाया था इसको भी हम बनाएगी एक लिखाए एक को हम लिखेंगे cos square x plus sin square x लिखेंगी plus यहाँ पर sin 2x का formula होता है 2 sin x into cos x होता है बोलो इसमें तो कोई समस्या वाली बात नहीं चलिए बहुत अच्छी बात है यहाँ पर उपर आप देख पा रहे हो अगर यहाँ पर इसके factor कर लिए जाएं इसके हम factor कर लें तो ऐसे कह सकते हैं गुणनखंड क्या हो जाएंगे cos x plus sin x एक bracket में हो जाएगा और दूसरे बाले bracket में आपको यहाँ मिलेगा cos x minus sin x यह मिल जाएगा into dx यह जों कते हो लिखा है और जब नीचे मैं ध्यान से समझो तो क्या लिखना है under root यहाँ पर लिखा है cos x cos square x plus sin square x plus 2 cos x into sin x मतलब यहाँ पर लिख सकते हैं cos x plus sin x का whole up square यहाँ से आप बर्ग से बर्गमूल cancel कर सकते हो तो बर्ग से जब बर्गमूल cancel हो जाएगा तो बचाएगा कितना cos x plus sin x तो उपर है cos x minus sin x यह भी जूं करते हों है जबकि नीचे आप इसको क्या लिख सकते हैं cos x plus sin x इसको हम लिख सकते हैं और यहाँ से दो को यह से cancel कर सकते हो ठीक है अब यह बचाएगा इसका हम समाकलन कर लेती हैं कैसे समाकलन करना है cos x का समाकलन करना है minus sin x का भी समाकलन देखो करना है cos x का समाकलन हमें पता है cos x का समाकलन होता है sin x और minus sin x का समाकलन होता है माइनस में कॉस एक्स होता है ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और एक कॉस्टेंट जरूर लगा देना है ठीक वच्छो ये भी आपका एक परस्ट अच्छा है और काफी बार पूशा गया है करेक्टर वच्छो किसी परकार की कोई समस्या तो नहीं है चलिए इसको भी नूट करें जल्दी से नूट करें वच्छो जैसा कि हमने स्टाइटिंग में बताये तो वच्छो हिम्मत रखिए सब कुछ बढ़िया होगा हिम्मत अगर आपने तोड़ दी तो फिर बात बिगड़ जाएगी हिम्मत नहीं तोड़ना है ठीक है चलिए और आगे बढ़ते हैं तो को यहीं पर लगा देते हैं एक और चूटा सा प्रिश्ण है एक और चूटा सा प्रिश्ण यहां पर ऐसे लिख दें कि वही समाकलन करना है साइन एक्स इंटू डी एक्स बटे में यहां sin x minus cos x है क्या है sin x minus cos x है इसका हमें समाकलन करना है बचो इस प्रिशन को थोड़ा सा तो दिमाग एश्टा लगाना पड़ेगा ध्यान से समझो कि उपर लिखा है sin x और नीचे लिखा है sin x minus cos x अगर इस प्रकार से लिखा है तो आपको क्या करना है उपर मैं 2 से आप गुणा कर लो थोड़ा सा दिमाग ध्यान से पूरे पूरा आपका कंसंट्रेशन यहीं होना चाहिए क्या कर रहे हैं हम दोखो 2 से गुणा कर रहे हैं 2 से भाग कर रहे हैं जब 2 से गुणा करोगे तो यहां 2 sin x into dx हो जाएगा और नीचे तो जिउंकाते हो है इसमें तो कोई समस्या नहीं sin x minus cos x यह हमारा जिउंकाते हो है ठीक है अब एक और आंगे दोखो एक और आंगे प्रोसेस करनी है 2 sin x लिखा है क्या इसको हम ऐसा लिख सकते हैं sin x और plus sin x दो बार लिख दें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं एक काम जरूर कर सकते हैं कि नीचे वाली जो लिख संख्या है sin x minus cos x इसको हमें उपर ले जाना है उपर मिलाना है तो क्या करें हम यह cos x घटा दें और cos x जोड दें तो इसमें भी मेरी खाल से कोई समस्या वाली बात नहीं 2 sin x लिखाता उसको तो हमने sin x plus sin x लिख दिया cos x घटा दिया cos x जोड दिया कोई समस्या नहीं ठीक है कि न तो अब नीचे जो दिखाई दे रहा है sin x minus cos x इसको हम क्या करेंगे अलग-अलग divide तो आँगे यहां क्या करना है दोको एक बटे दो समाकलनिया sin x minus cos x और sin x minus cos x अगर भाग करेंगे तो यहां तो दोको 1 मिल जाएगा फिर plus का निसान है plus का निसान लगा देती है sin x plus cos x में यहां sin x minus cos x से भाग करें तो यहां sin x plus cos x और भाग यहां कर दें, sin x minus cos x से भाग कर दें, इंटू में dx, ठीक है बच्चो, इतनी बात समझ में आई, यहां तक तो कोई समस्या नहीं, अब क्या करना है, यहां पर तो को अलग-अलग, इसमें अलग समकलन करना है, इसका अलग करना है, एक बटे दो, यह हमारा जैसा अपोन में, sin x minus cos x into dx, इसका समाकलन कैसे करोगे, बच्चो, यहां पर थोड़ी समझने वाली बात है, इसको अगर हम t मान लें, तो जब इसको t मानोगे, तो इसका derivative उपर दिखाई दे रहा है, ध्यान से समझना है, क्या, कि भाई, यहां पर sin x minus cos x को अगर हम t मान लें, तो sin x minus cos x का derivative, sin x का आउकलन क्या होता है, cos x होता है, बिल्कुर सही है, और यह minus minus plus हो जाएगा, और sin x हो जाएगा, और into में dx बराबर में dt, ठीक है, cos x का आउकलन क्या होता है, minus sin x, तो minus minus plus sin x हो जाएगा, तो आप देख पा रहे हो, sin x plus cos x into dx, sin x plus cos x into dx, यह total क्या हो गया, dt, dt बटे, इसको क्या लिखते है, t, है न, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं, कि भाई, यहां से, इसको हमें ऐसा लिख सकते हैं, एक बटे, दो, समा कलन करना है, 1 into dx का, इसका तो हो जाएगा, प्लस, यहां पर, इसको हमने जब प्रतिस्थापन किया, तो इसको उपर लिखना है dt, और नीचे हमें लिखना है t, ठीक है, एक बटे, दो, यहां पर दोखो, इसका समा कलन x होता है, प्लस, यहां पर इसका सम x minus cos x तो answer आएगा 1y2 into में x plus log और यहां से t की value लिखेंगे sin x minus cos x और यहां से plus cos टेंट यह हमारा ज्यूंग काते हूं ठीक है बच्चू इस तरीके से इसका answer लिखना है correct है तो यहां पर थोड़ी सी बात समझने वाली है थोड़ी सी बात यह यहां तो और यहां पर मनें x minus 고ос x लेखा है ऊपर भी sin x है तो क्या करना है यहां पर sin x plus sin x बनाना है मतलब यहां पर साइन अक्स को हमने लिख दिया sin x plus sin x और फिर सके बाद में ложs x जोड दिया तो यहां पर इसका इसमें अलग भाग इसका इसमें अलग भाग तो दो प्रशने यहां पर बन गए है ना फिर इसको हमने टी माल लिया है इसका डेरीविटिव उपर दिखाई दे रहा है तो यह डी टी बटे टी में कनवर्ट हो गया है ना और डी टी बटे टी को हम लोक टी लिख लेते हैं टी की बैलू रखी आंसर आ गया चलिए यह भी बहुत ही महात्पूर आपका कुस्च्चन है तो इसको भी नोट करें बच्चो आंगे बढ़ें चलिए रब कर लेते हैं इसको और आंगे बढ़ा है इसी टाइप का ही है लिखा है समाकलन करना है सेक एक्स इंटू डी एक्स बटे में यहां लिखा है सेक एक्स सेक एक्स और माइनस में कॉस एक्स सेक एक्स माइनस नहीं प्लस प्लस टैनेक है न यह हमारा होना चाहिए सेक एक्स प्लस टैनेक्स नीचे होना चाहिए तो इ sec x plus 10x लिखा है अगर हम इसकी sec x minus 10x से answer में गुणा कर दें तो नीचे हो जाए का sec square x minus 10 square x जिसका की मान आपको पता है एक होता है इसलिए हम इसमें sec x और sec x minus 10x से उपर multiply करें और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से sec x plus 10x लिखा है और यहां भी हमें वही काम करना है sec x minus 10x से गुणा करना है और into में dx लिखना है करेक्ट है बच्चो इतनी बात समझ में आई क्या कर दिया हमने sec x minus 10x का answer में गुणा कर लिया इसके बाद आंगे यहां पर है sec x यह है sec x और यह sec x minus 10x लिखा है तो sec x minus 10x तो अपने जगह पर है तो लिखा रहे हैं कोई समस्या नहीं या फिर एक काम करते हैं यहां अंदर गुणा करो तो sec x लिख लो minus में यहां अंदर गुणा करो तो sec x into 10x यहां से हमें sec x into 10x मिल जाएगा जबकि नीचे आपस में तो कोई इसका multiply क्या हो जाएगा a plus b a minus b के format में है इसलिए इसको हम sec square x और minus में 10 square x लिख सकते हैं a plus b a minus b a square minus b square ठीक है कि नहीं और इसका मान आपको पता है एक होता है sec square x minus 10 square x बराबर एक होता है वैसे तो 1 plus 10 square x बराबर में sec square x होता है ये formula है तो अगर हम 10 square को इदर ले जाएंगे तो sec square x minus में 10 square x बराबर में एक हो जाएगा इसमें तो कोई समस्या नहीं तो इसको हम लिख देते हैं एक अब उपर के बल जो बच रहे ना इसका हमें समाकलन करना है खीक है बचो कर देते हैं इसका अलग समाकलन करेंगे इसका अलग करेंगे नीचे तो एक हो गया इसमान तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं अच्छा वज़ sec square x ये जिव करते हो लिख दे into dx minus समाकलन और यहां से हमें लिखना है sec x into 10 x into में dx correct है बचो sec square x का समाकलन पता है 10 x होता है बिल्कुल ठीक है minus sec x into 10 x का समाकलन भी आपको पता होता है sec x होता है plus constant लगाया जाए यह है इसका answer correct है बचो समझ में आई पूरी बात तो आपको ये ध्यान रखना है कुछ प्रशने ऐसे होते हैं जिनमें चो ट्रिक होती है छोटी होटी से उनको आपको याद रखना होता है क्या है कि sec x plus 10 x अगर नीचे बटे में लिखा है तो हम इसा आपको याद रखना है sec x minus 10 x से answer में गुड़ा करके इसको हम sec square x minus 10 square x बना लिया करते हैं और भी किसी प्रशन में अगर ऐसा आता है तो आपको यह करना है ठीक है sec square x minus 10 square x को एक बना लिया उपर वाली जो फलन दिखाई दे रहा है उसका हमने अलग अलग दोनों फलनों का समाकलन कर लिया और यह तरह आ लिए चलिए इसको भी नोट करें आँगे बढ़े हैं उच्चो आँगे बढ़े हैं चलिए अंगले प्रशन की ओर आते हैं आँगे बिल्कुल एक दम basic basic से basic एक प्रशन है हमारे पास यहां है 3x per cube 3x cube plus 2x square plus 3x of plus 1 यह हमारे पास है और नीचे हमारे पास है 3 into x square plus 1 into dx इसका हमें तो को समाकलन करना है समझते हैं यहां पर ध्यान से एकदम basic समाल है बिल्कुल एकदम basic क्या करना है यहां पर 3x cube plus 2x square plus 3x plus 1 बटे में 3x square plus 1 का समाकलन करना है देखो बचो कैसे करना है अब आप यहां पर थोड़ा observe करें तो यह दो पदों पर थोड़ा ध्यान दें कौन कौन से दो पदों पर 3x cube plus 3x इन दोनों पदों में से 3x आप common ले सकते हो यहां से 3 common चला जाएगा x cube है तो x एक common चला जाएगा मतलब x square बचेगा और यहां पर 3x और 3x पूरा divide होगा तो एक बचेगा जबकि आँगे आप देख पा रहे हो यहां पर लिखा है 2x square यह क्या है 2x square प्लस एक है तो बचो यहां एक को भी हम थोड़ा बदल के लिख दें क्या हम x को ऐसा कर सकते हैं कि इसमें 2 minus 1 एक जोड़ दिया एक घटा दिया एक में जोड़ों के 2 हो जाएगा और एक जोड़ा है तो एक घटाना भी पड़ाएगा तो एक माइनस का यह कर दिया ठीक है अब एक step बढ़ा के आंगे थोड़े पहुँच जाएं यह 3 into में x square प्लस बन यहों का ते हो है दो common अगर मिल जाएं तो x square प्लस बन है जिससे यह x square प्लस बन से भाग चला जाए इसलिए हमने इसको ऐसे कर लिया है ठीक है और यहां से 2 जब common चला जाएगा तो x square प्लस बन मिलेगा माइनस का यह अपना जियों का तियों है अब अलग अलग यहां से हम तीनों पदों में अलग अलग भाग कर सकते हैं कर सकते कि नहीं कर सकते हैं इसमें तीन इंटू x square प्लस बन से अलग भाग करें यहां पर तीन इंटू x square प्लस बन से अलग भाग करें और यहां पर तीन रहा है तो जो बचा है उसका हम समाकलन कर लेते हैं दोखो यहां क्या बचाएगा एक्स बचाएगा डी एक्स के साथ में गुणा कर लें चलो डी एक्स गुणा कर लिया फिलस का निसान लगाओ यहां पर दो बटे में तीन है यह दो बटे में तीन और समाकलन में केबल बन का समा कलन करना है कुछ नहीं यहां पर पूरा-पूरा करना है 2 बटे 3 तो है 2 बटे 3 को बाहर कर लिया 1 into dx लिख लिया यहां पर minus 1 बटे 3 बाहर कर लिया तो 1 बटे x square plus 1 लिखा जाए और into dx लिख लिए जाए कोई समस्या बाली बात रही अब जो यहाँ, इसका समा कलन हो सकता है इसका हो सकता है, इसका हो सकता है कर दो, तो बस आंसर मिल जाएगा यहाँ से दो go x square बटे 2 लिख लें प्लस यहाँ से 2 बटे में 3 into 1 का समा कलन आपको पता है x होता है माइनस में 1 by 3 लिखा जाया और इसका समाकलन आप भी आपको पता है 10 inverse x होता है plus constant ये है बच्चो इसका answer ठीक है ये बिलकुल एकदम basic जो आपकी 7.1 exercise है ना उसी से related question है बिलकुल एकदम simple simple सी बात है सारी ठीक है बच्चो एक इसी step का और question लेते हैं चलो यहाँ लगा देते हैं या इसको रब कर ले ठीक 4 into dx upon में x square plus 1 इसका समाकलन करना है बच्चो कैसे करोगी थोड़ा ध्यान दे इसको हम किसी भी पृष्ण का जब समाकलन करते हैं तो आई तो लिख लेते हैं integration का मतलब आई है ना आई लिख लेते हैं कोई बात नहीं इसमें बराबर का निसान लगाओ बच्चो उपर आप देख सकते हो पावर जादा है नीचे की पावर कम है तो एक आंगे आपको परसिल फ्रेक्शन अंसिक भिन्ने पढ़ने को मिलेंगी जिसमें आपको ये भी बताया जाएगा कि पहले उचित पर में फलन बनाओ और फिर इसके बाद में इसका हम समाकलन करते हैं अंसिक भिन् एक सिक आटे हैं तो इसलिए कि यहां और पर बच्वाष्वार प्लस बस बन नीचे हैं तो ऊपर अगर हम यहां स्कॉरेंक हो जाएंग यहां पर दोखो इसके फैक्टर अलग कर सकते हैं प्लस यह बन लिखा है और बटी मैं यहाँ एक्सस्कुआर प्लस वाल लिखा है इन्टू में डी एक्स करैक्टर वाचे इतनी बाथ समझ बारी ठीक न आए और थोड़ा बढ़िए जाये तो यहां से I'm dx ठीक है ऐसी कर लेते हैं चलो आपको यहां से इसको ऐसे लिख दए समाइस में और यहां प्रेक्ट कर लें क्या हो जाएगा एक स्कुरyaire प्लस बान एक ब्रैकेट में दूसरे बाले में एक्स स्क्वाइर माइनस बन हो जाएगा नीचे एकश स्क्वाइर प्लस बन से भाग है कर देते हैं यह प्लस का निसान है और फिर एक बटे में X स्क्वाइर प्लस बन इंटू में डी एक से लिख लें इसनी बात ठीक है बचू अब आप देख सकते हो यह तो आपका कैंसल हो रहा है तो X स्क्वाइर माइनस बन यहां बचाएगा इसका समाकलन दोनों का हम कर सकते हैं प्लस समाकलन एक बटे X स्क्वाइर प्लस बन इसका भी हम समाकलन कर सकते हैं कर सकते के नहीं तो कर लेते हैं यहां पर इसका समाकलन तो पता है X का क्यूब बटे तीन हो जाएगा है ना घात दो है एक जोड़ों कि तीन घात तो जो घात होती उसी का भाग कर देते हैं ठीक ए बटे तीन हो जाएगा माइनेस अब बनका समाकलन तो पता है एक्स होता है और प्लस इसका तो अभी अभी बताया वह यह टैन इंवार्स एक्स होता है प्लस पॉस्टेंट लिख दें यह हो गया काम खत्व क्या खाले बच्छो क्या सां लग रहा है कोई समस्या तो नहीं है एकदम फिट चल रहा है चली और आंगे के पृष्णों की बात करें और आंगे अंगे पृष्णफ यहां पर समाकलन करना है साइन अंडरूड एक्स बटे अंडरूड एक्स इंटूड एक्स का कैसे करना है बिल्कुल एकदम एक नया जुनून होना चाहिए आपके पास अगर आपके मन में किसी कार को करने के लिए उत्सकता नहीं है जुनून नहीं है तो वहाँ पर वो काम जरूर थोड़ा डिसमिस रहता है ना तो आपके पास जुनून होना चाहिए कभी के दोरह कही की बात बताएं कहता है जीत की खातर बस जुनून चाहिए जीत की खातर बस जुनून चाहिए और कहता है जिसमें उबाल हो ऐसा खुन चाहिए जीत की खातर जुनून चाहिए जिसमें उबाल हो ऐसा लिझी चाहिए है तो यह आपका प्रसुनें आपके पास की इस प्रकार से जिस्टाइब करना है कि स्टायन अंडर een एक्स बटे में अंडर उड्वस लिछता है इसका हमें समय करना है कैसे करना या भत्स अपन से इसको कर सकते हैं अन्डर रूड एक्स बराबर यहां टी मान लिया जाए तो बचो इसका आउकलज हो जाएगा एक बटे-2 x बावर माइनस एक बटे-2-dx बराबर dt ठीक है अंडरूट का मतलब एक बटे दो पावर है तो वो एक बटे दो पहले आएगा एक घटाओ कि मानस का एक बटे दो बचाएगा इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है ध्यान से समझो मानस एक बटे दो है पावर नीचे लियाओ प्लस कि एक बटे दो पावर हो जा है एक बटे अंडर ये को हमने मानन लिया है तो इसको हम इस परशन को ऐसा बदल के लिख सकते हैं इस को हमने मानन लिया है ती और ये मिला कि एक बटे under root x into dx को मिलाके हम क्या लिखेंगे 2 dt लिखेंगे तो बचो यहां से सीधा सीधा हो गया दो बाहर निकालोगी sin t का समा किलन सीधा डारेक्ट लिख दे minus cos t होता है बस t का मान लिखेंगे यह answer आजाएगा minus में 2 cos t t का मान है under root x यह plus cos t के साथ इसका answer है यह भी आपका बहुत ही मजीदार और बहुत ही बार पूंचाईगाने वाला question है ठीक है बचो यहां पर हमने classic question नहीं किया है क्यों question किसने number का है छोटा प्रशन है एक number का है बड़ा प्रशन है दो number का और बड़ा है पांच number का है तो वो आपको अपने देखना है किसने number का कौन प्रशन है बाकि जो यहां पर आप प्रशन पढ़ रहे हैं वो बहुत बेहाद important प्रशन है कई बार previous year में repeat किये गए प्रशन है ठीक है इसलिए पूरा जितने भी question है ना उनको सब को आप बहुत अच्छे से note करेंगे बहुत अच्छे से ठीक है तयार करेंगे जिससे आपकी परिक्षा में बहुत ही मदद होगी तो अंगला प्रशन है बचो एक बटे में e की power x minus बनका समाकलन करिए अब देखिए बचो इसको कैसे करना है एक बटे में कहता है एक बटे में e की power x minus बनका समाकलन करिए तो बचो इसको हम थोड़ा इस तरीके से याद रख सकते हैं कि e की power x का उपर गुणा कर दें e की power x का नीचे भी गुणा कर दें और e की power x minus बनका समाकलन किया उतना यहार में गुणा कर दिया कोई फरक वाली बात नहीं ऐसा किया क्यों है क्योंकि हम अगर e की power x को t मान लें e की power x को क्या मान लें t मान लें तो इसका derivative e की पावर x का e की पावर x होता है dx बराबर हम यहाँ पर dt लिखेंगे उपर वाला यह हमारे पास dt और नीचे पर यहाँ पर इसको t लिखना है और bracket में t-1 लिख दैना है t-1 यह हमारे पास इसका answer यहाँ से दो को यह मिल जाए ठीक है अब इसको हमें बचों यहाँ से यह देखा जाए थोड़ा सा आंगे इसको हम आंसिक भिन में बदल सकते हैं थोड़ा सा मौखिक तरीके से बदलें तो ऐसे बदल सकते हैं कि एक बटे में t-1 और माइनस में एक बटे में t ऐसे करके इसको हम आंसिक भिन में बदल सकते हैं, मोखिक तरीके से बदल सकते हैं, दोगो इसको अगर हल करोगे तो यही चीज़ आएगी, t, t, minus, t, minus, minus, plus, 1 हो जाएगा, तो t से t cancer हो जाएगा, तो 1 upon t, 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 minus, 1 बचाएगा, बिल्गो सही बात हैं, तो इसको हम मोखिक तरीके से यहा बटे, t, into, में, dt, ऐसा लिख ले, और यहां से तो इसका समा किलन, लोग में होता है, तो लोग, t, minus, 1, और यहां से, minus, log, t, इसका भी समा किलन, आपको, log, t, लिखना है, plus, constant, ठीक है, log, m, minus, log, n, बरावर, log, m, बटे, n होता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, e की पावर, x, है, तो लिखना e की पावर, x, minus, 1, अपोन में e की पावर, x, और यह, plus, constant, ठीक है, बच्चो, इस तरीके से यह आपका एक प्रशन है, ठीक है, यह थोड़ा सा, तो हम कह सकते हैं, कि अभी आंसिक भिन, जब पढ़ेंगे, तो और थोड़ा आंगे, पढ़ें तो इसको हमने तोड़ के लिख दिया भिन्नों में, करेक्ट है बच्चो, चलिए, बहुत अच्छी बात है, आंगे बढ़ते हैं, थोड़ा और, इसको रब कर लेते हैं, थोड़ा और आंगे, क्योर बढ़ें, देखें, तो बच्चो, इसको हम करेंगे, प्रतिस्थापन स यह मान लेते हैं, कि 10 inverse X cube बराबर हम यहां T मान लेते हैं, अब यहां पर 10 inverse का कैसे समा करते हैं, 10 inverse X का अउकलन करते हैं, एक बटे बन प्लस X cube है, यह X माना है, हमने इसका कर देते हैं, इसको एक बटे बन प्लस X square, यह हमारा X है, हना, तो अब X का जो X का मान X cube है, उसका ह हमें Auclearn करना है मतलब X3 का Auclearn कितना लिखना है X3 का Auclearn 3 X2 लिखना है और DX बरावर DT ठीक है अब बचो यहां पर देखो X2 into DX है और बटे में 1 प्लस X की 6 घात हो जाएगी यह 3 केबल हटा दो यहां से दोखो X2 into DX बटे में 1 प्लस एक्स की 6 गात लिख दें बरावर में एक बटे तीन डीटी लिख दें किसी को कोई समझ जा तो नहीं है केबल तीन हटाओ तीन का भाग कर दें अब चो यहां पर देखो जो प्रश्ण हमारा दिखाई दे रहा है उसमें कुछ ऐसा है कि यह है एक्स स्क्वाइर इंटू में डी एक्स और बटे में ये बन प्लस एक्स की पावर 6 इन तीनों का इसका इसमें गुणा बटे में बन प्लस एक्स की पावर 6 इस टोटल का मान एक बटे तीन डीटी के बरावर है इसको तीनों की जगह पर क्या लिखना है एक बटे तीन डीटी और इसको हमने मान लिया है T, तो हमारे पास ये प्रश्ण इस परकार बदल के रखना है, क्या कि इस परकार रखना है बदल के, कि इसको तो हमने मान लिया है T, और ये X स्क्वाइर इंटू डी X बटे 1 प्लेस X की पावर 6, इसको हमें क्या लिखना है, एक बटे में 3DT लिख देना है, करेक्ट, बस एक बटे 3 बहार निकालू, एक बटे 3 जब बहार आएगा तो भ Factory हमें केबल T का समा कलन करना है, और T का समा कलन तो बहुत अच्छे से पता है, बरावर का यहां निसान लगाओ, बरावर निसान लगाके यहां पर क्या करना है एक बटे तीन टी का समा कलंग टी स्क्वाइर बटे दो होता है प्लस एक कॉस्टेंट तो एक बटे तीन या इसको तीन दो नीच है यहां पर लिख दें तीन दो नीच है अब टी का मान लिख दो टी का मान क्या है टैन इनवर्स एक्स क्यूब और इसका करना है square plus constant लगा के बचो ये इसका answer हमें मिल जाएगा ठीक है इस तरीके से बहुत important ये आपका question है ठीक है चलिए भाई इसको भी note करें इसके बाद की बात समझते हैं आंगे की बात समझते हैं ठीक है अंगला प्रशन देखते हैं इसको note कर ले आंगे आपके पास एक और प् समझते हैं जो लिखा है एक बटे में एक बटे में बन प्लस को सेक्स इसका कैसे समाकलन करोगी बच्चो ये भी प्रशन आता है कभी कभी ये आता है कि एक बटे में बन माइनस को सेक्स इसका समाकलन करो दोनों प्रशनों की एक ही answer है और समझो एक ही प्रशन है अच्छा यहां पर एक से गुड़ा करोगे तो बन माइनस को सेक्स ही रहेगा जबकि नीचे यहां पर देखो बन प्लस कोस एक्स इंटू बन माइनस कोस एक्स का गुणा बन का स्कॉाइर माइनस में कोस स्कॉाइर एक्स ऐसा लिख सकते हो ठीक है एक पर तो स्कॉाइर लगाओ या ना लिखाओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं तो बच्चो यहां पर बन माइनस कोस स्कॉाइर एक्स ऐसे लिख सकते हैं कि एक बटे साइन स्क्वाइर एक्स एक बटे साइन स्क्वाइर एक्स लिख दें ठीक है और माइनस में कॉस एक्स बटे में साइन स्क्वाइर एक्स लिख दें या फिर ऐसी कर दें साइन एक्स इन्टू में साइन एक्स ऐसा कह दैं ठीक है बचो इतनी बात Nicholas कर एंसर लिए लिए ओन्सर्च और मुंस कौस एक्स एनिक्स फीक है यहाँ पर माइनस अब बचो आंगे समझो सकते हैं जब कि ये उंपर सकते हो। क्या लिख सकते हो क्या लिख सकते हो क्या लिख सकते हो इंटो मैं पता है cos x square x का समाकलन होता है minus cot x और minus इसका समाकलन होता है cos x into cot x का समाकलन होता है minus cos x और एक plus constant लगाना है ये minus minus हो जाएगा plus मतलब cos x minus cot x और plus एक constant के साथ आपका अमसर मिलेगा ठीक है इसको पहले लिग लिए इसको पहले लिए इसको बाद में लिए उससे कोई अंतर बाला काम नहीं आएगा ठीक के लिए बाच है चलिए भाई या इसको भी नोट कर लो तो आंगे बढ़े चलिए आंगे बढ़ते हुए अब हम लोग पहुंच जा रहे हैं एक और नएक प्रस्न पर एक बेसिक प्रस्न पूछा गया है दोको इसको भी यहाँ पर हम लिख लेते हैं यह हमारे पास है इंटीग्रेशन करना है ठीरी एक्स और बटे में लिखना है बी का स्कॉाइर इंटू में सी का स्कॉाइर एक्स का स्कॉाइर इंटू में डी एक्स बचो इसका हमें समाकलन करना है ठीक है समाकलन करना है ठीरी एक्स ठीरी एक्स बटे में बी स्कॉाइर प्लस सी स्कॉाइर into x square इसका हमें क्या करना है समाकलन थोड़ा ध्यान से समय है अच्छा यह भी प्रसेस हापन से ही है क्यों दोखों ध्यान दें यह हम ऐसा क्या सकते हैं कि 3A तो हमारा यह दिखाई दे रहा ना उपर जो आंस मैं 3A यह तो कॉस्टेंट संख्या है के वल यहां x से लिखना है x क करना है समाकलन तो x into dx बटी में b का square into मैं यहां पर c c square into x का square ठीक है अच्छा वाई अब हमें ऐसा करते हैं कि इसका यहां पर b square plus c square into x square इस पूरे को हम T मान लेते हैं ठीक है पूरे को T मानो तो इसका तो आउकलन सून हो जाएगा plus का निसान लगाओ c square यह question संख्या है x square का आउकलन 2x होता है और इसमें यहां लिखेंगे dx बरावर में dt इसके बाद बच्छों ऐसा कह सकते हैं कि 2 और c square यह गुड़ा में है इधर भगाओ तो x into में dx का मान बरावर में 1 बटे में 2c square into में dt लिखा जा सकता है इसमें कोई सबस्या नहीं दो c square को यहां से हटा दें तो यहां पर भाग में आ जाएगा 2c square into में dt लिखा जाए तो बचों यह उपर जो दिखाई दे रहा है इसको हम लिख सकते हैं 1 बटे 2c square dt लिख सक जाएगा ठीरिये जिव का टिओं समाकलन ऊपर हमें लिख दैना है एक बटे में दो सी स्कॉईर इंटु में डीटी और नीचे आपको यहाँ टी लिखना है इसको क्या मादा गया है ठीक है हो गया काम खतम यहां पर एक बटे 2 सी इसको हम समाकलन से बाहर निकाल लें तो तीन क का समाखलन आपको जान पता ही है तो एक बड़ति का हम समाखलन कर रहे हैं बराबर का निसान लगाओ और यहां पर देखो ध्यान दें यह ठीरी वबटे मैं तू सीट स्कायर जो घेरि Tax का समाखलन समाखलन पता है लगति हो ता है प्लस्यक कोई्ट लगाना है correct है तो बराबर में 3A बटे में 2C square into में यहां पर log T और T की value रखे दें T की value कितनी है दोको लिखनी है B square plus C square into X square और यह आपका constant है वो जो काते हूं बचो एक बात और बता दें भूल ना हो क्योंकि यहां पर प्रश्टन में C दिया गया है है ना तो constant कुछ अलग बदल के लिख दिया करो है ना जब प्रश्ट में C दिया गया है तो यहां पर D लिख दो हमें तो constant लगाना है तो constant कोई जरूरी थोड़ी ऐसी हो डी हो सकता है के हो सकता है कुछ भी आप लिख सकते हो ठीक है तो यह हमारे पास इसका अंतर आएगा ठीक है क्या जो इसको भी नूट करो इसके बाद वचो एक और प्रश्न है यह पहुत ही मज़िदार बहुत मज़िदार इसको रब कर लेते हैं एक और क्रिको बहुत आवर किसने हैं यह हमारे पास है लिखता है कि यह प्रश्ण इस प्रकार से लिख लें कि हमें क्या करना है दोखो sin 2x उपर है हमारे पास sin 2x into dx बटे में नीचे क्या है नीचे है a into cos square x plus b into sin square x इसका हमें करना है समा करना थोड़ा ध्यान से समझो है ना बच्चो जैसा कि अब बता रहें कि आपके पास यह जो बुक है ना ncrt इस बुक के अलाबा भी यहां पर प्रश्ण दिये गई है ऐसा नहीं है कि आप समझ रहो कि आपकी बुक में जो 7.1 7.2, 7.3 यह तीन एक्सरसाइज पर बेश्ट प्रश्ण है ना कि पूरे इन्हीं एक्सरसाइजों से है ना कुछ additional question भी इसमें जूड़े हुए है जो आपके previous year में पुंचे गई है ठीक है तो यह इसी टाइप का दो नकालो तो इसका alkaline करोगे तो आउक्लाज इसका मिल जाएगा कितना दोखो ए पहले स्कॉयर का करना है तो टू कोस एक्स लिखना है फिर कोस एक्स का करोगे तो मायनस का sign x लिखना है ठीक है चलो अच्छी बात है plus का लिए अपना question है पहले सिकात का उकलन करना है तो two sign x लिखना है फिर sign x का करना है तो course ë लिखना है फिर bracket बंध करके dx अ बराबर dt लें एपर वोच इतनी बात समझ में इंटू कॉसे, क्या दिखाई दे रहा है, टू साइन एक्स इंटू कॉस एक्स, यहां पर इतनी बात समझ में आए रहे कि नहीं, तो यह आपका फॉर्मूला है, साइन टू एक्स का, आंगे और दोखो, यहां भी कुछ ऐसी प्रकार से है, टू बी, यहां पर बी लिख लो, टू ना लिखे हैं, बी अकेला लिखो, बी, और इसके बाद जो दिखाई दे रहा है, वो भी आपका एक फॉर्मूला है, टू साइन एक्स इंटू कॉस एक्स मतलब साइन टू एक्स का, इंटू में डी एक्स जल रहा है, बराबर में डी टी, ठीक है, अब बच्छो यहां पर इसको हम यहां साइन टू एक्स लिख दे हैं, यहां इसको भी साइन टू एक्स लिख दे हैं, तो माइनस में एंटू में साइन टू एक्स और इंटू में डी एक्स बराबर में डी टी लिखा जा सकता है, एक और काम किया जा सकता है, कि यहां से साइन टू एक्स कॉमन लिया जाए तो यहाँ प्लस का बचाएगा B, माइनस का बचाएगा A और इंटू में साइन 2X यह हमारे पास common हो गया इंटू में DX बराबर में हम यहाँ पर DT लिख ले ठीक है अब B-A को यहाँ से हटा दें तो यह भाग में चला जाएगा मतलब साइन 2X इंटू में DX बराबर एक बटे B-A इंटू में DT लिखना पड़ेगा बोलो बच्चों यहाँ तक इतनी बार ठीक है इसको हमने ऐसा इसी दिए लिखा है कि यहाँ पर साइन 2X इंटू DX लिखा है इसको हम एक बटे B-A इंटू DT लिख सकते हैं और इसको हमने टोटल को T माना है तो बटे में T लिख सकते हैं तो यह परशने इस प्रकार से दो बदल जाएगा उपर को क्या लिखना है एक बटे में B-A इंटू DT लिखना है और नीचे में लिखना है T अब B, एक बटे B-A, यहां पर बाहर निकाल लिया जाए, तो एक बटे में B-A, हमने निकाल लिया बाहर समाकलन से, तो एक बटे में T into dt लिख ले हैं, एक बटे T का समाकलन बता है, log T होता है, तो डारेक्ट आंगे लिख देते हैं, एक बटे में B-A into log T, ठीक है, अब T की ब बैलू क्या है दो को यहां पर लिख देते हैं एक बटे में बी माइनस में A, एक बटे B माइनस A, इन्टू में लॉग T की बैलू लिख दें, A cos square X plus B sin square X, A cos square X plus B into में sin square X, ठीक है और यह plus 1 constant तो लगाना ही लगाना होता है तो plus c constant लगा दें बच्छो यह इसका answer है ठीक है correct है बच्छो किसी को कोई doubt तो नहीं है चलिए तो इस तरीके से यह भी आपका complete होता है अती important अती important इसको कह सकते है वैसे तो हमारे पास यहां अती important तो पहले से लिखाए ना है तो सारी important यह बहुत ज्यादा important ठीक है उससे भी ज्यादा very very कह सकते हो चरी बहुत अच्छी बात अंगले प्रस्ण पढ़ाते हैं तो यह है आपका बच्छो next question बहुत ही गजब का question दोखो लिखता है यहां पर एक into dx बटे जो नीचे लिखाना इस पर थोड़ा गौर करिए अभी बच्छो यहां से सीधा सीधा गर आप चाहो तो समकलन इसका सीधा नहीं हो सकता ना कोई प्रतस्थापन करने से रिजल्ट आ रहा है यहां पर एक काम दिखाई यह दिलूर दे रहा है कि नीचे से आप under root x common ले सकते हो अगर नीचे से under root x common ले लिया जाए तो यहां से यहां है हमें एक मिल जाएगा प्लंस यहां से अंडरूड एक्स मिलेगा और अब हम यहां पर अंडरूड venir आइस पूरा हम with ex बरावर क्या माल लेते हैं text इसका आॉ warrant करे बदो जीरो हो जाएगा एक calculate zero हो जाएगा प्लस यहां से 1 बटे दो X power minus 1 बटे दो और यह dx बराबर में dt लिखा जा सकता है ठीक है? इसको ऐसे कर दें कि 1 बटे में under root x into dx बराबर में 2 dt इसको ऐसे लिख सकते हो दोगो ध्यान ने ये दो यहां से हटाओ, दो से यहां गुणा हो जाएगा, तो 2DT इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ऊपर आप ध्यान से दोगो, तो एक बटी अंडरूड X इंटू डी अक्स इसको क्या लिख सकते हैं, 2DT लिख सकते हैं, और इसको टी लिख सकते हैं, तो इस से बच्चो ये प्रश्ण आपका बदल जाएगा, कैसे बदल जाएगा, देखो ध्यान से, इस प्रश्ण को ऐसा लिखा जा सकता है, आई बराबर, इंटी ग्रिस्तान, 2DT बटे यहां पर T, ठीक है, एक बटे अंडरूड X इंटू डी अक्स को हमने 2DT लिख लिया, और बटे में इसको हमने माना है T, तो यहां पर 2DT बटे T मिल जाएगा, ठीक है, अब बच्चो यहां से 2 बाहर निकाल लो, और एक बटे T का समाकलन सीधा हम कर देते हैं, लोग T होता है, प्लस कॉस्टेंट अब T की वैल्यू लिखो, बस अंसर मिल जाएगा, ठीक है, तो इस को कोई डाउट बाली वाद ने, छोटा सा प्रशन, ठीक है, बहुत ही मज़ेदार कमाल का प्रशन है, चलिए और आंगे बढ़ते हैं बच्चो, ठीक है, वैब कर लेते हैं, आंगे बढ़ जाओ, ठीक है बच्चो, आंगे बढ़ते हैं, यहां पर एक next question के और, आपके पा कान से समझो, क्या करना है, यहां पर एक थोड़ी सी ट्रिक याद रखिएगा, यह वो कि दोखो ध्यान दे, कॉस लिखा है, एकस यह है, यहां पर एकस माइनस ए है, तो इसको हम ऐसे लिख दें, ए घटा दें, ए जोड दें, कोई समस्या वाली बात क्या, बिल्कुल ठीक ह ए माइनस कर लिया, ए प्लस कर लिया, और नीचे जो लिखा है न, कॉस एकस माइनस ए, इसको हम जोगाते हो रख देते हैं, बचो उपर से अगर इसको ए मान लिया जाए, इसको बी मान लिया जाए, तो कॉस ए प्लस बी का यह फॉर्मेट बन रहा है, कॉस ए प्लस बी का फ इसको हमने x माना है, प्लस ये y हो गया, तो cos x plus y का फॉर्मूला होता है, cos x, cos y, y का मतलब क्या है, cos x cos y, minus sin x sin y, x का मतलब क्या लिखना है, x minus a लिखना है, sin y का मतलब a लिखना है, cos x cos y, minus sin x sin y, ठीक है, और नीचे जो दिखाई दे रहा है, ये इस से हम अलग-अलग भाग कर देंगी, cos x minus a का दोनों पदों में अलग-अलग भाग करेंगी, इस पद में अलग-भाग करेंगी, इस में अलग-भाग करेंगी और इस प्रिकार से इसको बदल देंगी, कि cos x minus a into में cos a divide करना है काई से cos x minus a से divide करना है ठीक है यहाँ minus का sign लगाओ इधर लिखा है sin x minus a into में sin a और यहाँ divide करना है cos x minus a से और यह into में dx ठीक है बचो यहाँ पर आप देख सकते हो यह आपका पूरा पूरा cancel हो रहा है अब आंगे देखिए ध्यान ने कॉस A लिखा है धोके से कॉस A का समाकलन नहीं करना है यह तो अचर है यहाँ पर X तो है नहीं कॉस A है जो की अचर है बिल्कुल आप इसको बाहर निकालो और यहाँ पर जब कॉस A बाहर आ जाएगा तो समाकलन के अंदर कीबल बन बचेगा बन इन्टू डे एक्स बन का समाकलन X के सापिक कर जाना है माइनस का निसान लगाओ बचो यहाँ पर साइन A यह कॉस टेंट संख्या है इसका भी हमें समाकलन नहीं करना है साइन A समाकलन से बाहर कर सकते हैं और यहाँ पर समाकलन का निसान लगाओ साइन X माइनस A में कॉस X माइनस A का जब भाग करोगी तो यह आ जाएगा 10 X माइनस A आता है और इन्टू में डी एक्स है इसका हम सीधा सीधा समाकलन जानती है ठीक है चुँकि आप देख पा रहे हो X के साथ में यहाँ पर कोई गुणा तो है नहीं एक ही माना जायागा तुझा अगर एक होता है तो इसको एज यह X के रूप में ही मान लेते हैं यह हो गया 10 X और 10 X का समाकलन होता है माइनस लोग कॉस X होता एक नहीं तो minus log cos x इसका समाकलन लिख दैना है और बन का समाकलन आपको पता है बन का समाकलन x होता है ठीक है तो यहां लिख लेते हैं cos a यह हमारे पास योंकातियों है बन का समाकलन लिख लेते हैं x और यहां पर minus sin a इसको भी हम योंकातियों लिखेंगे sin a को जबकि इसको इसका समा कलम क्या होता है minus log cos x x का मतलब x minus a लिखना है ठीक है? x minus a लिखना है और ये plus constant एक साथ में रखना है ठीक है? अब आप देख पा रहे हो ये minus और ये minus plus बन जाएगा तो इस तरीकी से इसको लिख सकते हैं cos a into में x ठीक है? या फिर दो को ध्यान दें यहाँ पर a के साथ में x का गुणा हर्गेज नहीं है क्या करना है? इस x को पहले लिख दो confusion खतम हो जाएगी ठीक है? x पहले लिख दे x cos a और ये minus minus plus बन जाएगा sin a और into में यहाँ पर देखिए आपको लिखना है log log cos x minus a लिखना है ठीक है? और अंगे plus constant ये बच्चो इसका आंसर है ठीक है? करेक्ट है बच्चो? किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं ना? बिल्कुल असान-असान से सारी प्रश्ण होते हैं अगर आप मन में पहले ये धाड़ा बनाओ कि सरल है सरल मानोगे तो निस्ष्ट फोप से सारी कुस्चन एकदम बढ़िया सरल लगेंगे एकदम किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है और अपने आपको थोड़ा एकदम मन को इधर उदर ना भटकाने इकदम selected जगहे पर पूरी पूरी तागत आपको यहां जहुंक देनी है ठीक है चलिए और next question क्योंड आते हैं अपको करना है समा क्लेंne cos resolver x Story kita never attack यह हमें इसका समा क्लन करना है ठीक है समा कल न करना है को स्लोग x और बटे में X ठीक है कर देते हैं वही समा कलन कैसे करोगे जो को द्यान दे इसका समा कलन करना है तो इसको हम I बराबर लिख लेते हैं यहां पर भी प्रतेसापन कर देते हैं log X बराबर यहां T लिख ले और log X का आउकलन एक बटे x होता है, dx बरावर dt लिख सकते हैं, मैं तो कोई समस्या नहीं है ना, उपर आप देख पा रहे हो, एक मान सकते हैं, एक बटे x into dx, इसको हम dt लिख दें, और cos के आंगे जो लिखा है ना, इसको log x को हमना माना है t, तो आपको लिखना है cos t into में ये सब कुछ है dt, है cos t dt आपका प्रशन बन जाएगा, आई बरावर क्या बन जाएगा cos t और ये आपका दोखो, cos इसको t मान लिया है, एक बटे x dx को हम dt लिख देते हैं, करेक्ट है बच्छो, अब cos t का समा कलन कर दें, sin t एक दम बहत आसान सवाल है, plus constant, अब t की value रखेंगे, sin और t की value है log x, plus constant लिखके इसका हम answer लिख लेते हैं, ठीक है बच्छो, चलिए ये तो बिल्कुल इदम आसान सवाल था भई, इसको भी note करो भई, आँगे थोड़ा और आँगे बढ़ते हैं, रब कर लें इसको, और थोड़ा आँगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और दोखो, बढ़िया ए ऐसे एक प्रशन लिख लेते हैं, समा कलन करना है 10 inverse, क्या करना है, 10 inverse और आँगे हैं हमारे पास, under root में 1 minus cos 2x, 1 minus cos 2x, बटे में लिखना है, 1 plus cos 2x into dx, ये हमारा वच्छो प्रशन है, ठीक है, करते हैं, इसको कैसे करोगे, देखो, ये हमारा प्रशन है वच्छो, पहले इसक टिक्नोमेटरी इसमें लगा के थोड़ा सा आँगे हल करोगे, और इसके बाद जब कोई ना कोई फॉर्मेट हमारा दिखता है, तब ही हम इसका समा कलन कर पाते हैं, सूत्र के रूप में दिखना लग जाए, तो समझो हम समा कलन कर पाएंगे, तो यहां पर कोई फॉर्मू साइन स्कॉाइर एक्स से लिख सकते है, कोई टु एक्स का मान साइन के प invent lado में होता है, बिल्कुल सई बात है, नीचे आपके पास यहां लिखा है 1 प्लस कोई टू एक्स का मान, अब हम कोई कोई कर पादो में अगर लिख़ दें, तो होता है 2 कोई इसकॉाइर x माईनस बन हुता है बचों ऐसा क्यों कि यह और ऊपर शाइन खुट मिलेगा कि वह यहां लेखना है टेन इंबर्स अंडरूड का निसान लगा दो यह एक से कर जायेगा यह प्लस का निसान हो जाएगा तो दो साइं स्कॉयर एक्स बटे में दो को स्कॉयर x लिखना है into my dx correct है अब 2 से 2 आप यहां cancel कर दो sin square x बटे मकॉस square x तो आपको क्या लिखना है 10 square x लिखना है और 10 square x को बर्ग मूल से बाहर निकालोगी तो 10 x मिल जाएगा ठीक है बच्चो into dx लिख देते हैं अब तो यह आपको पता ही है कि 10 और 10 inverse यह cancel हो जाएगा तो हमें केवल x मिलेगा और x का समाकलन तो भाई बहुत अच्छे से जानते है x square बटे 2 plus constant हो जाता है ठीक है बच्चो यह थोड़ा इसमें इसको हल करने के लिए हमने क्या किया है technometry यूज की है इसमें यहां पर class 11 में जो आपने technometry पड़ी है उसका हमने यहां पर यूज किया है तो बच्चो यह कुछ ऐसा नहीं है कि पीशे की चीजें आप भूल जाओ भूलना नहीं है अगर आप भूल गए तो समझो सवाल आंगे कि कुछ भी नहीं आएंगे ठीक है इसको और अप कर लें तो बच्चो अब आंगे कि जो प्रश्ण होंगे वो एक्सरसाइज 7.4 से 7.7 पर आधारित सारी important प्रश्ण होंगे तो आईए इसमें से पहला question उठाते हैं इस प्रकार से कि यह आपके पास question है कोई समाकलन करना है dx upon में लिखना यहाँ पर a sin x plus b cos x जो बच्चो अब तक हम लोग प्रश्ण हल किये थे जो भी हमने important question अब तक लिए हैं वो सब यह तो direct formula पर आधार थी हम direct formula लगा देते थे तो भी काम हो जा रहा था यह किसी प्रश्ण में ऐसा था कि हम प्रतस्थापन करते थी तब उसका हमें समाकलन मिल जादा था यहां पर बच्चो न तो कुछ direct formula apply कर सकते हैं ना इस पर कोई प्रतस्थापन करके हम यहां से इसका solution क्याद कर सकते हैं तो अब हमें यहां पर एक कुछ नए बात नई समस्या दिखाई देने लेगी तो इसके लिए क्या करें कि इसके लिए वच्चो ऐसा करते हैं कि whole up square लिखा है इसको थोड़ा ध्यान से समझने है दो को condition समझो यह है dx upon a sin x plus b cos x का square लिखा है जब कभी इसका whole square a sin x plus b cos x का whole up square लिखा हो तो आपको क्या करना है अंस और हर में अंस और हर में दोनों में cos square से भाग करना है तो क्वांस में बच्चो एक लिखा है इसमें अगर हम cos square से भाग करें तो इसको ऐसी लिख सकते हैं एक बटे cos square x into dx जबकि नीचे यहां पर दोखो a यहां पर cos से भाग करेंगे तो जब cos square से भाग करोगे क्योंकि यहां पर square है तो automatic square हो जाएगा यहां पर cable cos से भाग करना है यहां भी cos से भाग करना है जब cos से भाग करोगे तो cos square से अपने आप भाग हो जाएगा क्योंकि square है तो यहां पर आपको यह इस प्रकार लिखना है sin x बटे में cos x और प्लस में b cos x बटे में cos x और इसका whole आप square ठीक है बच्चो cos square से उपर भाग हो गया cos square से नीचे बटे cos x को क्या लिखना है tan x लिख दें plus b cos x बटे cos x यह cancel हो जाएगा तो b इसका whole आप square लिखना है correct है अब चो यहां पर अब सीधी सीवी बात दोखो प्रतसापन वाली बात यहां से अब प्रतसापन कर सकते हैं यहां से a tan x और plus में a tan x plus में b और बराबर में t ठीक है तो अब यहां से दोखो एक constant संख्या है tan x का आउकलन sec square x और dx बराबर में dt लिख सकते हैं क्योंकि b का आउकलन soon होता है ठीक है और यहां से sec square x into dx बराबर एक बटे a into dt लिखा जा सकता है ठीक है बचो उपर देख रहे हो आप sec square x into dx है इसको हम एक बटे a dt लिख सकते हैं यह प नीचे बटे में इसको हमने t माना है तो इस पर हम square t पर square लिख देए ठीक है एक बटे a को समाकलन से बाहर निकाल लो और हमें क्या करना है एक बटे t square का समाकलन करना है t square को अगर उपर ले जाओगे तो minus का 2 power हो जाएगा into dt अब इसका समाकलन करेंगी तो यहां से जब समा minus एक power है इसको नीचे ले आओगे तो plus की एक power हो जाएगी तो minus तो यह रहा एक बटे में a into t ऐसे लिख सकते हो plus constant अब t की value रख दी जाए तो हमारे पास इसका मान ग्यात हो जाएगा दोको t की value किती है a tan x plus b यह हमारे पास है a tan x और plus में b यह हमारे पास दोको इस प्रश् प्रश्न यह है ठीक है बचू ए टैन x plus b जो कि हमना टी माना था तो ए टैन x plus b इस टी के जगाया पर लिख दिया a tan x plus b यह हमारे पास पहले ही से है तो इस तरीके से इसका और करेक्ट चलिए बहुत बार यह पूंचा गया है अच्छा प्रश्न है आंगे बढ़ें जल्द प्रश्न हमारे पास है बहुत आसान है और बहुत बार पूंचा गया बहुत बार पूंचा गया है इसको हम ऐसे लिख लें integration करना है cos x into dx और upon में यहां लिखना है 1 plus sin x 1 plus sin x और यहां पर 2 plus sin x बच्चो यह हमारे पास दो को इसका इसका समाकलन करना है यह फलन है उपर है cos x into dx जबकि नीचे हमारे पास है 1 plus sin x और into में 2 plus sin x बच्चो यहां पर देखो ध्यान से समझना है पहला काम तो दो को starting तो वहीं से करनी है कि अगर हमें कोई ऐसा फलन मिला जिसका हम सीधा समाकलन कर सकते हैं तो सीधा कर दो और यद इस प्रकार से दो को sin x को टी मान लिया जाए बच्चो sin x को अगर टी मान लिया जाए हम इस प्रकार से प्रतिस्थापत करते हैं कि एक फलन जिसको हम टी माने अर्था जिसको हम प्रतिस्थापत करें उसका derivative दूसरा फलन होना चाहिए यहां पर दोखो cos x जो है ना sin x का देखिए यह हो जायागा dt जबकि नीचे बटे में दोखो 1 प्लस टी आपको लिखना है 1 प्लस टी और यहां पर आपको लिखना है 2 प्लस टी अब आप बच्चों यहां पर देखो इसको देखो जब भी कभी समाकलन के प्रश्ण में नीचे आपके रैखिक गुड़न हो दूसरा गुड़न खंड इसक्वाइर इस पर लेखाओ हो लाप इसक्वाइर हो हो एसे भी प्रश्ण हो सकते हैं तो बच्चों यहां पर तो सीधा-सीधा एक पहले प्रश्ण है इसको हमें क्या करना है अंसिक भिन में बदलना है दोखो ध्यान दे एक बटे में 1 प्लस T into πम KI स्को हमें क्या करना है अंसिक भिन में बदलना है तो जब भी रैकिन होती है तो एक हम अचर लेते हैं बटे में पहला गुड़न खंड लिए हैं प्लस दूसरा इसक्वाइन बदलने की बदलनी है अब इसके बाद में यहां पर इसको हटाओ तो यहां यहां पर 1 मिलेगा बराबर कच्छन लगा दें a के साथ में गुणा हो जाएगा इतने अजब यहां पर गुणा किआ जाएगा तो 1- vice t से टो 1- 2 प्लस-t कर जाएगा टू- प्लस टी अकेला बचाएगा यहां पर देखो चलय पर प्लस नंबर हो गया यह एक एक ठीक है ज़िए एकी वैलू गयाद करनी है तो इसको हमें 0 लिखना पड़ेगा फिर बीगी वैलू गयाद करनी है तो हमें इसको 0 लिखना पड़ेगा ठीक है इस एक्वेशन में दो वैलू हमें गयाद करनी है उसके लिए यहाँ पर ऐसा कर दें कि 1 प्लस t, ऐसा लिख दें, समी करड़ एक में, समी करड़ एक में, one प्लस t बराबर जीरो, अथवा, t बराबर मानस इक रखने पर, t का मान जब भी मानस एक लिखा जाएगा, तो ये हमारे पास इस प्रकार से बदल जाएगा,一 बराबर, A गुणे T का मान तो को 2 प्लस T T का मान मानस 1 लिखना है प्लस B गुणे इसको 0 लिखना है मानस 1 प्लस 1 ये 0 हो जाएगा दो मैंसे एक घटाओ एक बचागा तो इस प्रकार से A बराबर कित्पा मिलेगा तो को 1 A बराबर 1 ठीक है अब A का मान हमें 1 मिल गया अब A के बाद B की वैलू कैसे ग्यास करोगे उसके लिए भी वही प्रोसेस है पुना यहां लिखना है पुना हाँ समी करण 1 में समी करण 1 में क्या करना है ये आपको 2 प्लस T को 0 लिखना है 2 प्लस T बराबर 0 या इसको ऐसे कहें T बराबर माइनस 2 रखने पर माइनस 2 रखने पर तो T का मान माइनस 2 यहां रख लिया जाए देखो किसना हो जाएगा ये तो 1 है बिल्कुल ठीक है बराबर ये A गुणे माइनस 2 प्लस 2 ये 0 हो जाएगा या ये कहें 2 प्लस T को पूरे को हमने 0 माना है तो इसको 0 लिख देते हैं प्लस B इंटू में 1 प्लस T T का मान मान मानस 2 है ठीक है तो अब आप देख पारे हो यहां तो मानस का B हो जाएगा मानस B बराबर 1 यह B बराबर कह सकते हैं मानस का 1 यहां पर हमने दोखो A और B दोनों की वैलू ग्याद कर ली इसके बाद इसके पर हम यहां अनसिक भिन में इसको तोड़ेंगे दोखो किस परकार से यहां इसका हमने यह दोखो हल निकालना है इसमें A का मान लिखो B का मान लिखके दोनों का समाकलन करोगी आंसर मिल जाएगा ठीक है एक ही बैलू है एक तो आपको यहां लिखना है एक बटी 1 प्लस T इंटू में DT और प्लस यह आपके पास B की बैलू लिखनी है माइनस का एक तो यह दर हो जाएगा माइनस एक बटी में 2 प्लस T लिखना है into में dt इसका भी समाकलन कर देते हैं अलग-अलग दोनों फलनों का समाकलन कर देंगी तो यहां से बच्चो यह log में convert हो जाएगा log 1 plus t है ना किसमें हो जाएगा log 1 plus t हो जाएगा minus इसको भी हम log में लिखेंगे 2 plus t लिखेंगे कि नहीं इसमें तो बताने वाली बात नहीं वृद्या एक बटे t को log t लिखते हैं समाकलन एक बटे t को क्या होता है log t होता है कि नहीं तो एक बटे t के फारवेट में है 1 plus t है यहां पर ऐसा तो नहीं है t पे square होता तो नहीं कर सकते थे या 2T होता तो अभी नहीं कर सकते थी 2 अगर या 3 या किसी से multiply अचर से होता ना उसने का भाग यहां पर दिया जाता लिखतो लोग में देते बिल्कुल सही है लेकिन भाग कर देते तो यहां पर T का गुडांग भी एक है कोई खास बात नहीं यहां भी T का गुडांग के एक है भाग नहीं देना यदि देना भी है तो एक से देना है तो कोई फरक नहीं पड़ाएगा तो यहां से लोग M माइनस लोग N बरावर इसको क्या लेखेंगे लोग M बटे N लेखेंगे 1 पलस T और Divided By 2 पलस T लिखोगी और Constant लगाना है T की Value लिख दें तो यह हमारे पास हो जाएगा लोग 1 पलस T और T कमान देख़ो हमने क्या माना था T बरावर हमने Sin X माना था तो 1 पलस Sin X लिखना है और बटे में यहां पर 2 पलस T की Value तो यहां भी साइन एक लेकिनी है प्लस कोश्टेंट यह हो गया बच्छो अंसर ठीक है करेक्ट है किसी को कोई समझ चाहतो नहीं चलिए इसको भी नोट करते हैं बच्छो बहुत ही बढ़िया प्रश्ण है कि आगए बढ़ें बच्छो जल्दी से नोट करें जल्दी से नोट करें ऑगए ऐ ठीक है बच्छो एक बहुत ही सुंदर सा बिचार हमाई कि अगर जीवण में सफलता प्राप्त करनी है। जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो मेहनत पर विस्वास करना है किसमत पर तो जुवा में लोग विस्वास करते हैं मेहनत पर विस्वास करना सीखना है आपको किसमत पर बिल्कुल विस्वास नहीं करना है यहाँ पर आपको केबल और केबल कड़ी मेहनत पर विस्वाद करना है कड़ी मेहनत करोगे तो जरूर सफल होगे सफल होने के लिए कड़ी मेहनत की जरूरत होती है बच्छो चलिए यहाँ पर अंगले सवाल की ओर चलते है अगला प्रश्ण क्या है बच्छो देखो इसको रब कर लेते हैं इसके आंगे प्रश्ण है हमारे पास और भी सुन्दर एक और सुन्दर प्रश्ण देखो ये हमारे पास है समाकलन करना है देखो समाकलन करना है ये dx अपोन में x into x की पावर n प्लस बन बहुत ही उमदा अच्छा प्रश्ण है देखें कैसे इसका समाकलन करना है यहां पर इस प्रकार इसको लिख दें कि dx अपोन में x into में x की पावर n प्लस बन यह हमारा प्रश्ण है इसमें थोड़ी सी एक ट्रिक याद रखिएगा क्योंकि जब इसका आउकलन करेंगे तो n पहले आएगा औ और x पावर n मानेस बन आएगा तो उपर x पावर n मानेस बन नहीं है इसलिए हमें क्या करना है अंस और हर में x पावर n मानेस बन से उड़ा कर देना है तो बिलकुल एक्दम सिंपल सिंपल सा काम हो जाएगा x की पावर n मानेस बन से हमने उपर मल्टिप्लाई कर लिया और x की power n minus 1 से नीचे multiply कर लिया और x into में x power n plus 1 यह हमारा जियों का त्यों correct है अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो यह हो जाएगा दोखो x की power n minus 1 into dx divided by यहाँ पर आप दोखो x की power 1 है यहाँ पर x power n minus 1 है दोनों को जोड़ दें तो x की power n और यहाँ पर x power n plus 1 यह हमारे पास हो जाएगा ठीक है अब यहाँ से समझो यह परसन तो वही है लेकिन हमने ऐसा इसलिए कर लिया है कि अगर x की power n को t मान लिया जाए x power n बराबर t मान लिया जाए परसन स्थापन कर लें x power n बराबर t तो इसका derivative किता हो जाएगा n into x power n minus 1 into dx बराबर dt हो जाएगा ठीक है अब n से divide कर लिया जाए तो x power n minus 1 x power n minus 1 into dx बराबर में एक बटे n into dt में यह convert हो जाएगा बोलो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बिलकुर स्थीक है तो उपर यह total जो दिखाई दे रहा है उसको हम एक बटे n dt लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं उपर वाले जो अंस में लिखा है उसको एक बटे n into dt लिखा जा सकता है बटे नीचे आप देखो यहाँ पर इसको हमने t लिखना है और इसको हमें t plus 1 लिखना है टी प्लस बन लिखना है अब यहां से आप देख पा रहे हो एक बटे एन ये तो अचर रासी है समाकलन से बाहर की जा सकती है और डी टी बटे में टी इंटू में टी प्लस बन इसको ऐसा लिखने तो कोई समस्या ने ठीक है अब बचो इसको आंसिक भिन में बदल दो और यदि आप थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी अच्छे से सोचो तो इसकी आंसिक भिन बिल्कुल ओरल तरीका से मोखिक बिल्कुल बदली जा सकती है इस प्रश्न को मोखिक तरीके से अंसीग विन में बदला जा सकता है क्यों दो को ध्यान दें एक बटे में यहाँ T लिख दें माइनस में एक बटे T प्लस बन लिखा जाए वो इंटू में DT लिखके आप देखो इसको हल करोगे बिल्कुल यही की जाए जाए ठाल देखा कि यहां से हल करके दिखा देल टींटि में टी ॉत प्लस बदन यह एल-स यह माझा जांगा तो इसको अम ऐसे लिख सकते हैं इसमें किसी प्रकार की कोई समस्याह नहीं है क्या बोलो ठीक है ना सही है चलिए आगे बढ़ जाएं बच्चों अगर ये सही है तो इसका हम अब समाकलन अलग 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 और इसका अलग समाकलन कर सकते हैं समा कलन एक बटे t into dt लिखा जाए माइनस समा कलन एक बटे t plus 1 into dt लिख दें और दोनों का समा कलन हम बड़े आराम से यहां कर सकते हैं इसका समा कलन log t होता है और इसका भी समा कलन log t plus 1 होता है बोलो होता है कि नहीं बचू? होता है बिल्कु सही एक constant लिखना है ठीक है अब यहाँ log m minus log n अर्थाद log m बटे n किया जा सकता है इसको हम ऐसे लिख दें log m मतलब t बटे t plus 1 इसको ऐसे लिख दें plus constant अब t की value लिख दें एक बटे n इंटू में log t की value है x power n दोखो x की power n टीकी value किती है x power n तो यहाँ पर लिखना x power n बटे में x power n plus 1 plus constant ये बच्चो इसका ठीक है बहुत ही मजीदार बहुत important है ठीक है चलिए नोट करें बच्चो जल्दी से इसको भी नोट करें और इसके बाद दोखो ठीक है चलिए अंगले प्रश्न क्यों बढ़ते हैं अंगला प्रुष्ण क्या है एक और दोखो अंसिक भेन साही संबंदित प्रुष्ण यहां पर ले लेते हैं यह अंगला प्रुष्ण आपके पास ऐसा है कि समाकलन करना है एक बटी लोग एक्स माइनस एक लोग एक्स माइनस एक इंटू में लोग एक्स प्लस एक लोग एक्स प्लस एक इंटू डी एक्स इसका देखो हमें समाकलन करना है ठीक है यहां पर एक और एक्स लिख लो अब ठीक है अब ठीक है एक बटी में लोग एक्स माइनस बन लोग एक्स प्लस बन इंटू एक्स ठीक है य यह हमारे पार प्रिश्ण है बहुत ही अच्छा दो को ध्यानने क्या करना है इसमें भी हमें प्रस्थापन करना पड़ेगा लोग X बराबर हम लिख लेते हैं T अगर लोग X बराबर T लिख लें तो इसका हाउकुलन एक बटी X होगा D X बराबर D T लिखा जाए कोई समस्या नहीं बचो यहां पर देखो एक बटी में X ये देखो लिखा है एक बटी X इन्टू D X इस पूरे को हम D T लिख लेंगे इदर पूरे को इस दर को क्या लिख लेंगे इस पूरे को क्या लिख लेंगे D T लिख लेंगे तो इस तरीके से ये प्रस्था हमारा ऐसे बदल जाएगा दोखो आई बरावर लिख लेते हैं समा कलंड का निसान लगाएं और एक ध्यान से देखो यहां पर इसको क्या लिख दें डी टी लिख दें तो एक बटे में इसको टी माइनस बन लिखना है तो टी माइनस बन हो जाएगा यहां पर टी प्लस बन टी प्लस बन लिख देते हैं और यह पूरा का पूरा क्या है? इसको हमें dt लिखना है. क्या लिखना है? dt लिखना है. इसको हम यहाँ पर dt लिख दें. ठीक है? तो इस तरीके से बच्चो यह पुर्षन हमारा एक बटे t-1 इंटो t-1 इंटो dt में convert हो गया. अब वही पुरानी प्रोसेस इसको हमें क्या करना है आंसिक भेन में बदलना है तो यदि इसको हम आंसिक भेन में बदलें तो बिल्कुल वही पुराना वाला तरीका कि रैखे गुड़न घंड है तो एक गुड़ांक लेना है बटे में एक गुड़न घंड लिखना है जैसे ए बटे में टी मानस बन लिखना है प्लस minus 1 से t minus 1 कट जाएगा तो t plus 1 तो बचाएगा इसको लिख देते हैं प्लस b में भी तो कोई इसी प्रकार जब गुड़ा करोगे तो t plus 1 से t plus 1 कट जाएगा लेकर t minus 1 बचाएगा तो बहुत लिख देते हैं यहां पर इस पर एक नमर डियाल देते हैं अब यहां पर a o b के ग्यात मान ग्यात करने के लिए इसको जीरो लिखोगे तो एका मान आजाएगा इसको जीरो लिखोगे तो भी का मान आजाएगा यही तो करते हैं समी करण एक में टी माइनस बन बराबर जीरो मतलब टी बराबर एक लिखना है टी का मान क्या लिख देते हैं एक जब टी का म 1 लिखोगे, तो ये हमारे पास उनको आठायगा, 1 के बराबर A into T का मान चितना लेखेंगे, 1 प्लस 1 प्लस B गोड़ें, यहां पर 1 माइनस 1 मतलब 0, तो यहां से दो और दो से भाग हो जाएगा, तो a कामान एक बटी, 2 निकलेगा, देखो, a कामान तो हमने निकाल ले जाएगा, अब b कामान निकालोगे, तो इसके लिए हमें t प्लस बन को 0 लिखना है, यहां लिख देते हैं, समी करड़, 2 समी करड़ एक में, t प्लस बन, t प मां मां-1 लिखना है चलिए 1 बराबर A ni T का मां-1 प्लस एक यह 0 हो जाएगा प्लस B mu mesma minus 1 मतलब माइनस का मांन मान टी का मान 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 लिख दिया मान माण टो क्या मान का 2 तो यह मानसbn सी 9 कर नोगे तो B का मान हो जाएगा माइनस एक बटे दो बूलो वच्छू ठीक है A और B के मान हमने ग्याद कर लिए ये B की मान हमें यहाँ रखना है और integration कर देना है तो यह हो जाएगा integration और यहाँ integration का निसान लगाओ A का मान लिख देते हैं एक बटे दो बटे में क्या करना है T माइनस बन फिर बी का माल लिख देते हैं माइनस में है एक बटे दो बटे में लिखना है टी प्लस बन और इंटू में डी टी यहां लिख देते हैं दोनों के अलग-अलग अलग समा कलन कर लेते हैं यहां पर एक बटे दो बाहर निकालेंगे समा कलन करना है एक बटे टी माइ जगे से common है बाहर निकालो बिल्कुल तो एक बटे t-1 का समाकलन कितना होता है log t-1 बिल्कुल ठीक है बचो इसके आंगे यहां बिल्कुल ठीक इसी प्रकार यह माइनस का चिन्न है और इसका भी समाकलन करना है तो log t-1 लिखना है ठीक है कि नहीं plus constant अब log m-log n लिखा है ठीक है बच्चो प्लस एक constant अब t की value लिखी जाए तो यह हो जाएगा एक बटे दो log t की value देखो किसनी है t की value t की value है log x तो यहां पर लिखना है log x-1 log x-1 upon में यहां लिखना है log x plus 1 plus constant यह है बच्चो इसका answer ठीक है करेक्ट है किसे को कोई doubt तो नहीं चलिए इसको भी note करो जल्दी से फटा-फट note करें बच्चो अब आपके पास एक और अंगला सबाल है दोखो इसको इस प्रकार समझें यह प्रशन हमारे पास है integration करना है x square into में dx upon में x की power 6 plus x का cube और minus में 2 को इसका हमें समाकलन करना है इसको भी हम आई बराबर लिख लें चलिए समझते हैं बहुत आसान सा काम है पहले तो थोड़ा सा बद लें इस प्रशन को x square into dx बटे में यहां x की power 6 है इसको x cube का square लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं 3 दूनी 6 power plus x cube लिखा है ठीक है minus में 2 लिखा है यह भी ठीक है बच्छो इसको अगर हम x cube बराबर t मान लें x cube बराबर t मान लें तो आउकलन करने पर 3 x square into dx बराबर dt मिलेगा अब यहां से 3 से डिवाइड करें तो x square into dx बराबर में 1 by 3 dt हो जाएगा ठीक है बच्छों के नहीं ठीक है बिल्कुल ठीक है चलिए अगर ठीक है तो x square into dx को हम एक बटे 3 dt लिख दें और इसको लिखें बटे इसको t माना है तो t का square हो जाएगा इसको भी t लिखना है क्योंकि यह भी x cube है तो इसको भी हमें t लिखना है तो plus में यहां t लिखेंगे minus का 2 लिखेंगे ठीक है इसको अब हम factors के करते हैं 2 एक हम 2 दो में से 1 घटाओ तो 1 बचाएगा इसकी factor कर लें ऊपर एक बटे 3 बाहर नकाल लिया जाए dt हमारा जिखेंगा बटे में इसके factor कर दें तो यह हो जाएगा t plus 2 और in 2 में t minus t minus का 2 जाएगा प्लस का एक इस्तिता हो जाएगा है ना दो एकम दो माइनस का दो और माइनस का दो नहीं ये प्लस का और ये माइनस का अब ठीक है है ना दो एकम माइनस का दो अब ठीक है बच्चो ठीक है दो टी में से एक टी घटाएगा तो एक टी बचाएगा तो इसके हमने जो को धी और इसमें हमने यहां पर मेरी ख्याल से यहां पर तो सम्झाने की बात नहीं यह बहुत बार यह फुरानी सी बात आठ में भी पढ़ाएगा ह्ट्ड Sky dud's पर आई बराबर एक बटे तीन समा कलन और ये इसको आप अंसिक भीन में बदलने आगर अगर आप अरल तरीका से चाहों तो क्या बदल सकता है जो को करके देख लेते हैं औरल तरीके से पहले बदल के बदलने का प्रयास करें तो बच्चों हम ऐसा लिगने एक बटे में एक T minus का एक और minus में एक बटे में T plus 2 इसको ऐसे करके देखो अचा पहले अब हम ट्राई मार रहे हैं पता नहीं है या गलत है इसको पहले हम देख लेते हैं कि क्या-क्या हमारा यहां पर हमें चहिए और मिल रहा है की नहीं मिल रहा है तो T minus 1 T plus 2 यह LCM आयगा इसको यहां लिख देते हैं t plus 2 और minus में इसको यहां लिखेंगे तो t minus minus plus का एक यह cancel हो जाएगा तीन से भाग और करना पड़ाएगा आप देख पा रहे हो तीन बटी t minus 1 into में t plus 2 यह बच रहा है तो इसका मतलब यहां उपर तीन से और गुणा कर दें तीन का गुणा है तो तीन से और भाग कर दें तो इस तरीके से बच्चो इसको लिख सकते हैं कि यह एक बटी तीन तो यह पहले से चल ला है एक बटी तीन अभी और हमें लिखना पड़ेगा ऐसे हमें दोखों इसका समाक्लन मिल इसका हमें इसका अगर आंसिक भिन बनाएंगे तो इस प्रकार सी इसको बनाए सकते ठीक है और बच्चों अगर समझी में ना आलाव तो जहन्जर नहीं करना है बिलकुल आप आंसिक भिन यहां से इस प्रकार बदल दें कि एक बटे में T plus 2, T minus 1, इस कांसिक भिन कैसे बदलेंगे, A बटे में T plus 2, प्लस में B बटे में T minus 1, तिम्पल सा काम है, और यहां पर एक बराबर यह उपर ले जाओगे, तो T plus 2 कट जाएगा, A के साथ में गुणा T minus 1 का हो जाएगा, प्लस B के साथ में गुणा हो जाएगा, T plus 2 का, और इस पर हम एक नंबर डाल देते हैं, इस समी करण में हमें क्या करना है, समी करण 1 में T plus 2 को अगर 0 लिख दिया जाए, तो हमें A का मान मिल जागा, T बराबर मानस 2 लिखने हैं, T बराबर मानस 2 रखने पर, तो अगर T का मान मानस 2 लिख दिया जाए इसमें, तो एक बराबर A गुणे, T का मान मानस 2 लिखें, मानस का एक और ये प्लस B गुणे, ये तो 0 हो जाएगा, हाँना, मानस 2 प्लस 2, 0 हो जाएगा, मानस का 3 है और मानस 3 से इदर भाग करोगी तो 1 का मान मानस 1 बटे 3 एक ही बैलू निकल के आगई ठीक है एक ही बैलू निकल के आगई अब एक हमान एक हमान समिक नहीं एक ही बैलू निकल के आगई बी का मान निकलना है तो B का मान निकालने के लिए इसी वाले समी करड़ में आपकी बाद T प्लस 2 को 0 लिख दें तो यहां लिख दें को नहां समी करड़ 1 में T प्लस 2 T प्लस अभी हमने क्या लिखा था 0 दोखो ध्यान ने T प्लस 2 को 0 लिखा था आपकी बाद T माइनस 1 को लिखना है क्या लिखना है T-1 बराबर 0 तो यहां से T की वैलू 1 रखनी है T बराबर 1 रखने पर देखिए यहां क्या मिल जाएगा 1 बराबर A गुड़े T का मान यहां 1 लिखोगे 1 मैं से 1 घटायगा 0 हो जाएगा प्लस B गुड़े T का मान एक लिखोगे 1 प्लस 2 1 प्लस 2 मतलब 3 3 से भाग करोगे तो यहां से हमें B का मान एक बटे 3 मिल जाएगा B बराबर एक बटे 3 ठीक है अब चो A और B के मान दोखो यहां पर आपको लिखना है यह हमार पास I बराबर एक बटे 3 दोखो लिखा है एक बटे 3 और इसका हमें समा कलन करना है तो समा कलन करना है काई का इसका और इसको हमने आंसिक भिन में बदला है इस तरीके से तो A की value, B की value यहां रख देते हैं, A की value है minus 1.3, बटे में लिखना है T plus 2, क्या लिखना है T plus 2 लिखना है, plus B की value, 1.3, बटे में लिखना है T minus 1 और into में dt लिखना है, अब इसका समक ननलग करना है, इसका अलग करना है, दोनों जगह से 1.3 आप common देख रहे हो, तो 1.3 ये पह हाले لखे दे एक बटे T-1 into dt ठीक है और यहाँ पर यह माइनस में हो जायगा एक बटे तीन पर यह common में चला गया तो म्ाइनस में यहां भी समाक्लन करना है एक बटे में T plus two into dt ले ठीक है बचो आप इसका भी जानते हो, दोनों का जानते हो, एक बटी नो इंटू में इसको लिख सकते हैं, लोग में टी माइनस बन, माइनस इसका भी समा किलन पता है, टी लोग में होता है, लोग टी प्लस टू हो जाएगा और यहां पर प्लस कोश्टिंट लगा दें, लोग M माइनस लोग N बराब हमें मिल जाएगा चलो यहां लिख देते हैं एक बटी नो इंटू में लॉग टी की बैलू X क्यूब है तो X क्यूब माइनस एक बटी में X क्यूब प्लस दो और प्लस यहां एक क्वेश्टन ठीक है तो यह हो गया इसका अंजर ठीक है चलिए वह यहां इसको भी नूट करें इसको भी नूट करें और आंगे बढ़ते हैं ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं अंगला प्रश्ण हमारे पास है अब इस प्रश्ण के लिए तो हम यह कह सकते हैं कि बहुत ही जाधा बहुत ही जाधा important हम कह सकते हैं जितना कम कहें उतना ही आप यह समझो जदर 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 है तो यह आपके पास integration करना है एक बटे 1 प्लस X प्लस X स्क्वाइर प्लस X क्यूब इसका हमें समा क्लन करना है बहुत बार पूंचा गया बार बार रिपीट करते हैं बैसे हो सकता इस बार भी रिपीट किया ही जाए इसमें बहुत ज़्यादा probability है आने की बहुत ज़्यादा chances है इसलिए इसको आप बहुत अच्छे से समझ लो है बिल्कुल आसान किसी प्रकार की कुई समस्या वाली बात नहीं देखो यहां से बच्छो बन प्लस एक्स लिखा है आंगे दो पदों में यहां से एक्स स्क्वाइर कॉमन दिखाई दे रहा है तो यहां भी बन प्लस एक्स मिल जाएगा अब 1 प्लस X दोनों जगे से फिर से common दिखाई दे रहा है तो यहां से फिर से common ले लेते हैं 1 प्लस X और यहां पर क्या बचाएगा 1 प्लस यहां क्या बचाएगा X स्कौाइर तो बचो यहां पर भी यह प्रशन आपका ऐसा दे देता मस्ती के साथ बिलकुल एक दम तो को पहले इसको अंसिक भिन में तोड़े समाकलन की बाद की बाद है क्या करना है एक बटे में 1 प्लस X इंटू में 1 प्लस X का स्कौाइर तो बचो एक रैखे के गुलन घंड जब होता है रैखे गुलन घंड उसके लिए एक अचर पद लेते हैं और बटे में 1 प्लस X लिख देते हैं यहां पर तो किसी को कोई समस्चा है ही नहीं आंगे बाले में क्या करते हैं जब द्रगाती गुलन घंड होता है तो आपको यहां पर दो गुलन के एक साथ लेने होते हैं एक आंगे मतलब B, C, दो गुलन B और C ले तो इस प्रकार लिखते हैं BX प्लस C और बटे में यहां पर 1 प्लस X स्क्वायर ऐसे लिख लेते हैं जब आपके द्रगाती गुलन घंड हो तो कैसे लिखते हैं BX प्लस C चूँकि A आपका यहां लिखा जा चुका है इसलिए B और C को लेना है तो BX प्लस C बटे में 1 प्लस X का स्क्वायर अब बच्चो वही काम है यहां से इसको हटाओ तो इन दोनों का गुणा यहां भी हो जाएगा और यहां भी हो जाएगा तो एक बराबर में A इंटू में यह हमार पास यहां जब गुणा होगा तो 1 प्लस X का स्क्वायर बच्चेगा प्लस का निसान लगाओ बी इंटू में इसको यहां गुणा करोगे तो यह 1 प्लस X स्क्वायर कट जाएगा तो B X प्लस C में गुणा काईका हो जाएगा 1 प्लस X से गुणा हो जाएगा और इस पर हम एक नंबर 3 एक डाल लेते हैं ठीक है अब इसको कैसे हल करना है एक मान एका तो बड़े आराम से हो सकता है जबकि B और T का मान उस प्रोसेस से नहीं बलकि गुणा को की तुलना करें याद करिए हमने जब आपका ये पूरा टुटल बिसिक पूरा कम्प्लीट कराया था चांसिक भिन तो आपको ये सारी बात हमने बताई थी कि अब B और T का मान कैसे X स्वाइर के और X के गुणा कों की तुलना करने पर हमें ग्यात होगा अब ये करके दिखाएंगे दोखो ध्यान ने इस समीकरण में क्या करना है समीकरण 1 में 1 प्लस X को 0 लिखना है तो जब 1 प्लस X को 0 लिखोगे तो X बराबर मानस 1 आएगा पल्कुल ठीक है बच्चो एक्स बराबर मानस 1 रख देते हैं यहां पर तो ये हो जाएगा 1 बराबर A टू में 1 X का मान मानस 1 लिखें तो मानस 1 का स्कॉार तो प्लस 1 होता है होता है कि नहीं प्लस यहां से मानस X का मान मानस 1 लिखोगे तो मानस 1 प्लस 1 लिखते ही यह पूरा 0 हो जाएगा 0 का गुणा करोगी तो यह दर पूरा यह 0 हो जाएगा तो यहां से दो को 2 से भाग हो जाएगा A का मान हमें मिल जाएगा एक बटे दो ये हमारे पास दोको A की बैलू तो हमने निकाल ली अब B और C की बैलू गयाद करने के लिए हमने बताया गुणांकों की तोलना करनी है क्या करने हैं समी करण 1 को ध्यान से देखो हम थोड़ा यहां लिख देती हैं समी करण यह ऐसे हो जाएगा एक बरावर थोड़ा ध्यान देने हो चूँ क्या हो जाएगा यह एक बरावर एक बरावर A इंटू में 1 प्लस X स्क्वाइर ठीक है और यहां पर दोको इन दोनों कारपस में गुणा है तो इसका इसमें गुणा करोगी तो BX हो जाएगा क्या हो जाएगा BX इसका इसमें BX हो गया इसका यहां गुणा करोगी BX का स्क्वाइर हो जाएगा BX स्क्वाइर लेख लो ठीक है यहां C का एक में गुणा प्लस C अकेला लेखना है प्लस CX लेखना है CX लेखना है ठीक है इसको थोड़ा ऐसे भी लिख सकते हो कि A के बराबर दो को A का गुणा यहां भी हो जाएगा X स्कुाइर वाली पद अगर common ले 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 हैं तो यहां पर X स्कुाइर के साथ में A मिलेगा यहां इसका गुणां करोगे x square common मिल जाएगा, a तो यहां से मिल जाएगा यहां में x square है, तो यहां भी दोखो b मिलेगा x square यहां दो पदों में है x square यहां है, x square यहां है दोनों जोगे से x square common ले लिया है तो यहां से a बचाए और यहां से plus में b बचाएगा इसके बाद X के पदों को थोड़ा ध्यान से देखो, यह X है और यहां वी X है तो इसमे एक्स कोमन ले लिया जाए तो B प्लस C इंट् About X मिल जाएगा, यहां से B और यहां से C, और इसके बाद में यहां से दो को A का यहां गुणा हुआ है, तो प्लस में A है और यह अकेला प समी करण में इस समी करण के दोनों पक्छों में के दोनों पक्छों में एक्स स्क्वाइर वा एक्स के गुड़ांकों की तुलना करने पर तुलना करने पर एक्स स्क्वाइर का गुड़ांक बच्व इदर है यह नहीं जीरो है एक्स स्क्वाइर का गुड़ांक इदर ए प्लस B है, तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, इस पर एक दूसरा नमबर डाल लेते हैं, यहांपर दो को X का भी गुलंक नहीं है, देखो ध्यानने बच्छों, तसा X का गुलंक की बात करें, चूँकि X स्कॉायर का गुलंक और X के गुलंक दोनों की तुलना की है, तो X स्कॉाय एक और तीसरा डाल देते हैं आप क्या करना है? A की value जो यहां से हमने निका लिए है उसको आप यहां रख दें तो B की value ग्याथ हो जाएगी और इस B की value को अगर आप यहां रख दें तो C की value ग्याथ हो जाएगी हमें A, B, C, 3-وں की मान मिल जाएंगे जो कि हमें चाहिए तो वह यहां लिख देते हैं समी करण 2 में समी करण 2 में A का मान रखने पर A का मान जो हमने निकाला है वो यहां रखें तो जीरो बरावर A का मान लिखना है 1 बटे 2 और प्लस में यह है B तो यहां से B की वैलू हमें मिल जाएगी मानस 1 बटे 2 यह हो गया B का मान अब B का मान यहां लिख दें तो यहां लिख दें B का मान B का मान समी करण 3 में लिख दें समी करण 3 में रखने पर तो यहां पर तो को 3 में लिख दिया जाए तो ये 0 बराबर B का मान रेड एक बटे 2 लिख दे हैं प्लस में C और यहां से C की बैलू एक बटे 2 हो जाएगी बचोई A, B, C, तीनों के मान हमने ग्याद कर लिए अब A, B, C, तीनों के मानों को हमें कहां रखना है यहां पर रख देना है, बहुत समंकलन करना है, आमसर आ जाएगा तो ये पुर्षन हमारा ऐसे बन जाएगा आई बराबर इंटीक्रिसन, एक ही बैलू बताओ एक ही बैलू लिखनी है, यह मन एक बटे 2 एक बटे 2 लिखनी है, बटे में 1 प्लस एक लिखना है ठीक है, बटे में 1 प्लस एक्स, इसके बाद में प्लस का निसान लगाओ, यह लगा दिया भीया बी की बैलू लिखनी है, माइनस में एक बटे 2 एक्स, प्लस सी की बैलू एक बटे 2 लिखनी है बटे में 1 प्लस एक्स का स्कॉार लिखना है इन 2 में डी x, करेक्ट है बच्चो इतनी बार समझ में आ रही है अगर आ रही है तो आंगे कि अब और आसान बात है दो एक बटी दो बाहर कर लिया जाए समा कलन के अंदर बचेगा एक बटी बन प्लस x इन 2 में डी x और प्लस यहां भी दो एक बटी दो एक बटी दो दोनों जगह से एक बटी दो बाहर निकाल लिया जाए तो प्लस में एक बटी दो दो बाहर आएगा या फिर एक काम करो यहां पर अलग-अलग दोनों पदों में भाग कर दो यहां पर क्या करते हैं माइनस मैं लिखा है एक बटे दो एक्स बटे में बन प्लस एक्स स्क्वाइर दिखो यहां पर एक्स में हमने बन प्लस एक्स स्क्वाइर से भाग कर लिया इंटू डी एक्स लिख ले प्लस यहां भी एक बटे दो समाकलन और ये एक बटे 1 प्लस x square into dx लिख लें वाच्छु ठीक है के नहीं एकदम सिंपल सी बात है भया इसका भी समझलन हम कर सकते हैं इसका भी कर सकते हैं और यहां पर इसका भी कर सकते हैं तो को यहां पर थोड़ा सा समझदारी के काम करें यहां पर 1 प्लस x square लिखा है उपर x से लिखा है तो अगर हम इसको t माने हैं यहां पर यह पर स्थापन से प्रशन है है न समझ रहे होगे आप तो 1 प्लस x square इसको अगर हम t माने तो यह तो 0 हो जाएगा x square का आउकलन 2x होगा कितना होगा 2x तो यहां पर 2x into dx बराबर dt बन जाए इसलिए यहां 2 का अगर हम गुणा कर दें तो बात हमारी बन जाएगी तो अगर हम 2 का गुणा करेंगे तो 2 का भाग भी देना पड़ेगा हमें तो यहां पर एक इस टैप समझो 1 बटे 2 और समा कलन 1 बटे 1 प्लस x into dx माइनस यहां पर दो को 2 से भाग करने पर 2 दूनी 4 भाग 2 का हो गया 2 का गुणा करोगे तो 2x into dx बटे में 1 प्लस x square लिखना है और यहां से प्लस 1 बटे 2 समा कलन 1 बटे 1 प्लस x square into में dx लिखना है अब बच्चो आप दियान से समझो तो बिल्कुल answer final वाला यहां लिख देते हैं देखो यहां पर 1 बटे 2 क्या करना है 1 बटे 2 और इसका 1 बटे 1 प्लस x का समा कलन आपको पता है लोग में होता है लोग 1 प्लस x बोलो ठीक है बच्चो इसके बाद माइनस 1 बटे 4 माइनस में 1 बटे 4 और यहां पर इसको जैसा कि हमने बताया कि इसको अगर हम t माने तो यह dt dt बटे t बरावर लोग t होता है तो लोग 1 प्लस x इसका भी समा कलन हो जाएगा लोग 1 प्लस x इसका भी दो को समा कलन हो जाएगा ठीक है प्लस यहां से दो को प्लस यह एक बटे 2 और इसका समा कलन तो अच्छे से याद होगा तो बच्चो इस तरीके से ये हमारे पास इसका final answer हमें मिल जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास इसका final answer है, बहुत ही मज़ेदार पुरश्ण है बच्चो बहुत मज़ेदार, ठीक है, तो चाहो तो एक बटे चार common oman ना लो, कुछ खास अबात नहीं है, तो नहीं लिखा रहें ठीक है, चलिए, नोट करें जल्दी से, तो बच्चो इसके बाद और बहुत ही खास सवाल देखते हैं, लिखा है, integration करना है, एक बटे बन प्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वाइर प्लस एक्स क्यूब, बहुत ही important बच्चो, बहुत ही important question, दो को, यहाँ पर क्या करना है, इसका तो ठीक है, आंगे से दो पदों में से आप एक्स स्क्वाइर कॉमन ले सकते हो, अगर एक्स स्क्वाइर यहाँ से कॉमन चला जाएगा, बन प्लस एक्स एक्स ठीक है, अब बन प्लस एक्स दुवारा से कॉमन ले सकते हो, तो यह हमारा प्रश्ण कुछ बदल के ऐसे हो जा कि हमनों बताए कि अगर हम यहाँ पर गुणन्खंड कर पाएं अगर हर कर दो या से अधीड गुणंखंड गीशचा हुए तो प्लस एक्स और इंटू में बन प्लस एक्स का इस्कॉयर दो को आंसिक भिन में कैसे बदलेंगे क्या करते बचु एक अगर रैखे गुड़नखंट होता है तो एक कोई अचर पद लेते हैं और बटे में पहला ये आपको गुड़नखंट लेखना ना होता है और फिर इसके ब प्लस का निसान लगाओ यहां पर दो गुड़नखंट जब लेते हैं तो दो गुड़ां के एक साथ लेते हैं दो अचर पद लेते हैं बी और सी दो को पहले तो ये तो हमने रख रखा है ये तो पहले ले लिया है तो आँगे आपको दो लेने हैं तो कौन से लेंगी बी औ से तो इस प्रकार से लिखते हैं भी एक्स प्लस यो लेह आब यहां ख्ल चारएं के हम यहां यहां ओ जाएगा ठीक है कि नहीं तो यहां पर एक बराबर में एं टू मैं यहां पर जब गुना करें गेत घ्ल 有न प्लस एक सि बन प्लस X बचाएगा है ना 1 प्लस X बचाएगा इस पर हम एक नमबर डाल लेते हैं एक इसके बाद यहाँ पर क्या करना है दोखो अगर हम A का मान गयात करेंगे तो 1 प्लस X बराबर 0 इसमें रख देंगे A का मान तो गयात हो जाएगा लेकिन B और C के मान हम ऐसे गयात नहीं कर सकते ह उसके लिए गुड़ांकों की तुलना करनी पड़ती है ठीक है तो यहाँ पर क्या कर देते हैं इसमें आपको समी करड़ 1 में 1 प्लस X को क्या लेकिना है 0 मतलब X कमान मानस 1 रख दें तो अगर X कमान मानस 1 रख दें तो यहां से दोखो 1 वराबर A इंटू में 1 प्लस X कमान बन ये 0 हो जाएगा तो इसको हम पूरा 0 लिख लेते हैं ठीक है तो यहां पर एक और एक दो दो का इदर भाग लग जाएगा तो यहां से हमें एक ही value मिल जाएगी एक बटे में दो एक का मान तो बच्चों हमने यहां से निकाल लिया ठीक है अब B और C का मान निकालने के लिए क्या करना है B और C का मान निकालने के लिए इस समी करण में अर्थार पहले वाले समी करण में X स्कॉाइर के गुडांक और X के गुडांक की तुलना कर दे हैं यहां पर लिख लेते हैं समी करड़ एक के दोनों पक्छों में क्या क्या कर दें X स्क्वाइर वा X के गुणांकों की तुलना कर दें गुणांकों की तुलना करने पर तो बच्चों अगर तुलना कर दी जाए यहां पर दिहान से समझो अगर यहां से X स्क्वाइर का गुणांक देखें तो है ही नहीं में चो एकस स्क्वाइर का कोई गुणांक नहीं है जिरो लेकिना है एदर एकस स्क्वाइर का गुणांक तो को ए का साथ में गुणांक तो एकस स्क्वाइर का गुणांक ए मिलेगा तो बच्चो इस तरीके से यहां पर a plus b बराबर 0 जहाँ जब x square के गुरांग की तुलना किया है तो यह आपका a plus b बराबर 0 हमें मिल ला है ठीक है और यहां से x के गुरांग की अगर तुलना कर दें x का गुरांग भी आप देखो यहां नहीं है कोई भी x का गुरांग नहीं है आपको x के गुरांग में भी लिखना है 0 x का गुरांग 0 यहां पर दोखो x का गुरांग नहीं है जबकि यहां bx में जब 1 का गुरांग करोगे तो x का गुरांग हमें b मिलेगा तो यहां पर B लिख लेना है यहां पर इस BX का गुणा X में करोगे तो X का स्कॉायर मिलागा X का नहीं मिलागा अच्छा ठीक अब C का गुणा करो C का एक में गुणा करोगे तो C अकेला मिलागा X का नहीं मिलागा लेकिन C का गुणा जब X में करोगे C का गुणा जब X में करोगे तो यहाँ पर X का गुणां के C मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको लिखना है प्लस में C बचो यहाँ पर इस पर दो नमबर डाल लें और यहाँ पर इस पर हम तीन नमबर डाल लें ठीक है अब आप देखो ध्यान से एक ही वैलू एक बटे दो यहां रख दी जातो बी कामान ग्यात हो जाएगा क्या करना है यहां परलिग लेते हैं समी करण दो में ए बरावर एक बटे दो रखने पर एक कामान अगर एक बटे दो रख दिया जाए तो यहां देखिए जीरो बरावर का निसान लगाओ एक कामान लिखने एक बटे दो प्लस बी कामान ग्यात करना है तो यहां से बी कामान माइनस एक बटे दो मिलागा ठीक है पक्छंतर कर लिया बरावर माइनस एक बटे दो अच्छा मैं B का मान मिल गया इसके बाद मैं अब दोखो यहां पर B के मान को यहां रख दिया जाए तो C का मान मिल जाएगा समी करण 3 में समी करण 3 में B का मान रखने पर B का मान रखने पर तो B का मान अगर रखोगे तो अब C का मिल जाएगा अब आपको दोखो A, B, C, 3 के मान मिल गए अगर A, B, C, 3 के मान मिल गए हैं तो अब आपको यहाँ पर लिख देना है और integration करना है दोखो integration करना है A की value रखो A की value हमारे पास है एक बटे दो और बटे में आपके पास 1 प्लस X है इसको जूंकाते हो रखें फिर प्लस का निसान लगाओ अब B का मान लिख दें माइनस का एक बटे 2 इंटू X लिखना है प्लस C, C का मान लिखेंगे एक बटे 2 और बटे में नीचे लिखना है 1 प्लस X का square और इंटू में D X लिख दें जो इसको हल करोगी इसका समा कलन कर लें समझो आंसर रह जाएगा ठीक है अब कैसी करना है इसका अलग करो यहां 1 बटे 2 बाहर निकालो समा कलन कर देना है 1 प्लस X का clear है न इंटू D X लिख लें माइनस यहां दोको प्लस माइनस यह माइनस हो जाएगा एक बटे 2 इंटू X में पहले इसका भाग करो तो माइनस एक बटे 2 बाहर निकालो X बटे में 1 प्लस X का square into D X दोको एक प्रस्ण यह बन जाएगा यहां पर भी दोको प्लस में 1 बटे 2 समा कलन करना है एक बटे 1 प्लस X square into D X इस प्रकार लिख देते हैं किसी को कोई डाउट है किस समस्या है क्या बताओ यहां इसमें अलग भाग कर लिया इसमें अलग भाग कर लिया दोनों में अलग अलग भाग कर लिया है ठीक है अच्छा वई इसमें एक बटे 2 अब आप यहां देखो इसका समा कलन जब करोगे तो यहां पर दोखो इसको मानना है T 1 प्लस X square को अगर T मान लिया जाए तो आउकलन कितना होगा 2 X into D X बराबर D T 2 ना होए 2 नहीं है इसलिए यहां पर 2 से मल्टिप्लाई करो 2 से अगर मल्टिप्लाई कर दिया जाए तो उपर हो जाएगा D T नीचे हो जाएगा T तो 2 से मल्टिप्लाई करोगे तो निस्यत रूप से 2 से डिवाइड भी करना पड़ाएगा दोखो 2 से भाग कर दिया 2 X into D X उपर 2 से गुणा कर दिया 1 प्लस X का square ठीक है अब आप इसको T मानो ये हो जाएगा D T D T बटे T बराबर लॉग T होता है तो इसको हम लॉग में लिख सकते हैं प्लस ये हमारे पास बिल्कुल सही पता है हमें इसको हम 10 inverse X लिखते हैं इसका समा कलन 1 बटे 1 प्लस X स्क्वार का समा कलन लोग 1 प्लस X का square ठीक है लोग 1 बटे 1 प्लस X का square लिख सकते हैं और यहां पर प्लस 1 बटे 2 10 inverse X लिख दें प्लस constant लगा दें ये वच्चो इसका answer है ठीक है यही इसका answer है अगर आप थोड़ा सा तोड़ बोल के लिखना चाहो तो और भी कुछ लिखा जा सकता है देखो क्या कर दें आंगे थोड़ा सा और बदल दे थोड़ा और बदल दे वैसे ना बदले कोई समस्या नहीं answer बिल्कुल ठीक है लेकिन अगर थोड़ा बदलना चाहो तो ऐसे बदल सकते हो ये तो ठीक है इसको देखो देहां ने यहां पर इसको एक बटे चार को एक बटे दो इंटू एक बटे दो ये तो है ये तो एक बटे दो रखो और यहां पर ये बन प्लस एक्स स्क्वाइर की पावर एक बटे दो लिख दो चूंकि एक बटे दो यहां आता है तो यहां बाला जी घात पर ही तो पहुँच जाएगा लोग सही बात है बच्छों और इसके बाद प्लस एक बटे दो इंटू में 10 इंवर्स X और प्लस कोंश्टेंट ठीक है अब यहां से एक बटे दो एक बटे दो दोनों जगे से एक बटे दो कॉमन ले लिया जाए तो य ठीक है और यह आपके पास ये इतना है ना और प्लस एक बटे दो इंटू में 10 इंवर्स X और प्लस कोंश्टेंट दो एक बटे दो यहां भी एक बटे दो यहां भी है तीनों जगे से एक बटे दो कॉमन ले लिया जाए और यहां पर देखो लोग M माइनस लोग N लिखा ह हैं मतलब 1 प्लस X और बटे में यहां अंडरूट 1 प्लस X का इसक्वार ऐसे भी लिखा जा सकता है ठीक है और यहां से प्लस ये प्लस है और एक बटे दो कॉमन में चला गया तो यहां बचागा 10 इंवर्स X और 7 साथ में प्लस कोंश्टेंट यूंका तो रखते हैं इसका अंसर आप ऐसा भी लिख सकते हो ठीक है वाई दवे बच्छो समझ में ना आए तो यहां तक दिया चोड़ा ओगे तो बिल्कुल ठीक है कोई समस्या नहीं है ना यहां तक आप छोड़के आओगे तो बिल्कुल इख़िदम अपनी जगह पर दुरस्त है कोई समस्या नहीं हैby заключ तो बहुत ही महादव्पूर प्रिशन है बहुत मादपूर है ना महत पूर सब संद लिकनां यह आपका ट्रपल स्टार बाला है मधोड़ सकी त्रपल अत्रफार समझ है चली अ को नोट्ड कर लो उसको ठीक हैЗ जलदी से नूट करें वै कि जल्दी स कर लें देखे अंगले प्रिश्न गोर बढ़े हैं यहाँ से एक और प्रिश्न ले लेते हैं में दो square into my dx और upon में नहीं थोड़ा सा बदल दे एक्स square प्लस 1 into my dx और upon में यहां पर लिखा हुआ है x square माइनस में 5x और प्लस में 6 यह वच्व प्रश्ण है दो को ध्यान दें यह हमारा प्रश्ण है तो कैसे करना है यहां पर आप देख पा रहे होगे जो नीचे आपकी घात है जो आपकी हर में घात है वही घात अंस में है तो अगर घातें समान होती हैं तो ये आपका उचित पर्मे बंजक नहीं कहलाता है इसको हमें उचित पर्मे बंजक पहले बनाना है और वो कैसे बनाते हैं इस नीचे वाले से भाग दे के हैं ये हर से अंस म भाग करें और भाग की बाद उसको हम उचित पर में फलन में बना दें यह उचित पर में फलन नहीं है दोखो इसको क्या करना है हमें x square प्लस बन में भाग दे देना है का इसी देना है x square माइनेस पांच x plus 6 से पहला step यहीं कर लीती है भाग देना पड़ेगा यहां दोगो X स्क्वाइर है यहां भी X स्क्वाइर है एक बार भाग जाएगा यह तो confirm बात है दोगो X स्क्वाइर माइनस 5X और प्लस 6 यहां लिख लिया जाए और घटा दिया जाए तो यहां पर दोगो चिन फलड़ जाती है X स्क्वाइर कैंसल हो जाएगा प्लस का 5X लिखना है यहां पर दोगो दियान दे माइनस का 6 एक घट जाएगा तो माइनस का 5 लिखना है तो बच्चो इस तरीके से आपको यहां से 5X प्लस 5 मिलेगा यह तो 5X और माइनस 5 मिलेगा ठीक है तो अब आप देखो इसको कैसे लिख सकते हो इसको उचित पर्मे फलन में बनाना है तो इसको ऐसे बनाओ कि यहां पर इसका जब इसमें भाग दिया तो एक बार गया और प्लस में यहां से 5X माइनस में 5 बटे में आपको यह लिखना है इसको थोड़ा और अंगे बढ़ाएं तो यहां पर दो को इसका तो हम समाकलन कर सकते हैं बिलकुल अलग कर सकते हैं इन्हें दोनों जगह से उपर से 5 कॉमन दिखाई दे रहा है तब आपको यहां पर मिलेगा एकस माइनस 1 इन्टू डी एकस और नीचे नीचे एकस स्कार मानस 5 एकस प्लस 6 दिखाई दे रहा है इस पर हम यहां पर फैक्टर कर लें इसके तीन दूनी 6 तीन और दो 5 तो इसको हम यहां ऐसे लिख सकते हैं एकस मानस 3 इन्टू एकस मानस 2 इसको ऐसे लिखा जा सकता है है ना इसके गुड़न खंड हमने कर लिए तीन दूनी छे दो को प्लस का छे है ना तो तीन और दो पांच मानस का पांच है करेक्ट है तो बच्छो इसके अब हम अंसिक भेन में इसको तोड़ दें तो इसका तो को समाकलन करने में कोई चाट वाली बात नहीं है हम यहाँ पर इसका समाकलन x लिख देंगे प्लस में 5 और इसको हम इस पूरे को अंसिक भेन में तोड़ेंगे ठीक है तो चलो फिलाल अब यहाँ से इस पर हम एक नंबर डालने और इसको अंसिक भेन में पहले तोड़ दे है ना तो इसको ऐसे करते है x-1 divided by x-3 into में x-2 यह हमारे पास ल नीचे वाले गुड़न खंड हम देखते हैं इसमें अगर रैखे को गुड़न खंड है अगर रैखे को गुड़न खंड है तो a लेना है बटे में x-3 और प्लस एक दूसरा और कोई b hr ले लेना है तो दूसरा यह दूसरा गुड़न खंड लेके देना है बस यह काम खतम ह गया A और B के मान गयाद करने के लिए हम क्या करते हैं तो को X-1 बराबर इसको हटाएं यहां से तो यहां पर A के साथ गुणा हो जाएगा B के साथ गुणा हो जाएगा जब गुणा करोगी तो X-3 से X-3 कैंसल हो जाएगा A के साथ में X-2 का गुणा होगा प्लस यहां से X-2 स x-2 cancel हो जाएगा तो b के साथ में गुणा हो जाएगा x-3 से और इस पर हम यहां से एक और अंगला नमबर डाल देते हैं इस पर पहला डाला तो इस पर हम दूसरा नमबर डाल दें ठीक है बच्चो यहां तक clear हो रही है चलिए बहुत अच्छे बात है अब इस समय करण में हाँ पर आपको लिखना है देखो समी करण 1 में क्या करना है x-3 को 0 लिखना है ना x-3 बरावर 0 मतलब x बरावर 3 रखने पर समी करण 1 में x कमान 3 लिख दें तो यहां पर x कमान 3 लिखें माइनस का 1 बरावर करने सान लगाओ A into में X का मान हम 3 लिखें माइनस में लिखना है 2 प्लस B into यहाँ पर 0 लिखना है X का मान 3 लिखो कि 3 में से 3 घटके यहाँ पर 0 मिल जागा ठीक है अब आप यहाँ पर लिखो 2 बराबर यहाँ 3 में से 2 घटाओ 1 A मतलब A की वैलू हमें यहासे 2 मिल रही है A बराबर 2 ठीक है इसके बाद दो को A का मान तो हमें मिल गया अब इसके बाद हमें B का मान गयाद करना है तो आपकि बाद X मानस 2 को 0 लिखना पड़ाएगा यहाँ पर लिखें 2-1, क्या करना है 2-1 बरावर A in 2 में, यहाँ पर तो 0 मिल जाएगा, 2-2 करोगी 0 हो जाएगा, प्लस B in 2, यहाँ पर X कमान 2 लिखो, 2-3 ठीक है, माइनस 1 मिलेगा तो 1 बरावर में, यहाँ से माइनस का B, और B बरावर यहाँ से लिख देते हैं, माइनस 1 correct बचू, A, B, दोनों के मान मिल गए, जब A और B, दोनों के मान मिल गए, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसका सीधा सीधा integration, दोको यह हमारे पास प्रश्म था ना, तो इसको लिखना है समा कलन 1 into dx एक्स लिखना है, प्लस का निसान लगाओ, आंगे 5 लिख दो, यह वाले 5 लिख दो, अब इसको हमने अंसिक दिन में बदला है, दोको A, बटे इतना B, बटे इतना, A का मान और B का मान लिखना है, तो यहाँ से दोको समा कलन का निसान लगाओ, A का माल लिखना है 2, और बटे में लिखना है X माइनस का 3, प्लस B का माल लिखना है माइनस 1, बटे में लिखना है X माइनस में 2 और इंटू में DX, करेक्ट है बच्छो इतनी बार, ठीक है न, कोई किसी को डाउट तो नहीं, अब इसका अलग समाकलन करना है इसका अलग करना है, यहाँ पर इसका समाकलन तो X लिख दें, प्लस यहाँ पर दो को 5 दूनी 10, यहाँ पर 2 बाहर निकालो, तो एक बटे में X माइनस 3 और इसका समाकलन लोग में होता है, तो लोग X माइनस 3 लिख देना है है ठीक है एक्स मानस तीन और यहां पर प्लस पांच से यहां भी गुड़ा हो जाएगा और इसके साथ में भी वही काम करना है लोग एक्स मानस दो लिखना है प्लस कोश्ट है ठीक है बच्चो यह इसका देखो आगजारे ज्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं अगर आप चाहो तो यहां से पांच कोमा लो फर वही घात पे चड़ाओ बटीम लेखो गुड़ाम कुछ ना करो सीधा सीधा सिंपल ठीक है तो इस तरीके ये आपका हो गया प्रिशन को चलिए और रोखो कुछ अंगले प्रिशन के और बठते हैं वैं नोट कर रहां इसको सब्सक्राइब करें प्रूब बढ़ते हैं यहां पर आसान प्रश्ण है, बिल्कुल एक्स इंटू साइन एक्स का हमें समाकलन करना है, यहां पर यह प्रश्ण बहुत बार पूचा गया है, और छोटा सा है, बिल्कुल छोटा प्रश्ण है, एकदम आराम से यहां पर दोखो, खंड़सा समाकलन से पहले तो हमें पहचा होगा लेकिन पहले और दूसरे को मानने के लिए एक ट्रिक है उसको याद रख Gorena है कोई एक पहला कोई दूसरा नहीं मानना है बलकि एक कोई विशेज पहला है उसी को पहला मानना है वो कौन सा है दो वह प्र एक सब्द है पहला मानना है तो बच्चों यहां पर दोंको एल्जबरिक फलन पहला है इसको पहले मानना है यह आपका फिर जो बचाएगा वो दूसरा हो जाएगा यहां पर सबके अर्थ बता दें यहां पर यह inverse है यह logarithm है यह एल्जबरिक है यह technometric function है और यह आपको exponential है ना जिसको कहते है exponential का मतलब है चर घातंग की जो E की पावर की रूप में लेके जाती, E की पावर X इस टाइप में जो फलन होते हैं वो चरगातंग की फलन कही जाते हैं तो बचो इस टाइप में सब्ध देसे हम ये जानेंगे कि हमारा इसमें पहला फलन कौन सा है और दूसरा कौन सा है तो यहाँ पर यह दोखो आईलेट के अनुशार यहाँ पर एलजबरी फलन पहले आ रहा है तो इसको पहला फलन मानना है और यह आपका सेकेंड हो जाएगा क्या सूतर होता है पहला फलन योंकातियों लिखते हैं सेकेंड का हम समा कलन करते हैं यहां पर देखो यह सेकेंड है इसका समा कलन करना है फश्ट फलन सेकेंड का समा कलन माइनस समा कलन अब फश्ट का उकलन करना है देखो यहां पर d over dx है और यहां पर समा करना है। करना है सिकन्द का समा कलन करना है। करना है साइन एकन खाल पर समा कलन होता है। cos x ठीक है minus समा कलन इस समा कलन को भी नहीं बदलना है पहले का alkaline x का x के साब एक चाव alkaline करते हैं एक मिलेगा इंटू में sin x का समा कलन माइनस cos x हो जाएगा इंटू में dx आब इसका पूरे का फिर से समा कलन करना है यहां देखिए माइनस पहले आ जाएगा x इंटू में cos x लिख दें यह माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और cos x का समा कलन sin x होता है प्लस cos 10 बचो यह जो इसका आसान सा काम है बिलकुल आसान सा बहुत बार सवाल पूछा गया है एकदम आराम से करना है कभी-कभी ऐसा पूछ देता है कि भाई यह एक्स in to cos x का समा कलन करो दोखो इसका भी समा कलन बिलकुल बैस ही करना है जो यह है वही यह इन दोनों प्रशनों को काफी पार रिपीट किया गया है ठीक है तो इनको आपको दोनों को complete करना है चलिए अंगला प्रशन आता है आपका इसी खंड़सा से और एक प्रशन लेते हैं दोको पहला फलन है हमारे पास x का क्यूब और दूसरा फलन यह 10 inverse x है अब बचो यहां पर हमें कौन सा पहला फलन मान है यह हमें फिर उसी आईलेट से डिसाइड करना होगा आईलेट में inverse सबसे पहले आता है तो बचो यहां पर दोको inverse तो पहला है इसको हमें पहले मानना है इसको हमें दूसरा मानना है हमेशा याद रखिए inverse लिखा है तो उसको तो आपको पहला फिर मानना है inverse फलन पहला फ लगाओ और यहां पर इसका करना है समाकलन और टोटल का फिर से समाकलन करना है चलिए और आंगे बढ़ जाओ यहां पर इसका समाकलन जब करोगे तो एक्स की पावर चार बटी चार लेखोगे एक जोड़ो चार हो जाएगा बटी में चार फश्ट पलन सेकेंड फलन हो गया ना यहां पर आजाओ माइनस का साइन इसका दोखो यह समाकलन तो जूंक तो र बताओ चो कितना होता है एक्स पावर चार बटी चार होता है नहीं बिल्कुल होता है यहां तक इसकी बात क्लियर है अब इसका हमें फिर से समाकलन पूरे का करना है आते हैं दोखो करके प्रयास करेंगे यहां पर दोखो टेन इंबर्स एक्स इंटू में एक्स की पावर च यहाँ पर इसका समाकलन करने के लिए उपर चार गाते हैं, नीचे दो गाते हैं, उचित पर्मे फलन नहीं है, अभी पहले हमें इसका समाकलन करने से पहले भाग देना पड़ेगा, उचित पर्मे फलन बना पड़ेगा, है न, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोखो, यहाँ इसको कुछ इस प्रकार लिखें, ये तो ठीक है, ज्यों करते हो लिखें, ये तो ज्यों करते हो लिखें, ये भी ज्यों करते हो लिखें, अब इसको थोड़ा हल कर रहा हो, तो ऐसे कर सकते हैं, यह एक्स की चार पावर है, एक घटाओ, एक जोड़ो, ऐसा क्यों किया, ऐसा क क्यों कि या वाई यह तो घर्मानी मन्मानी है क्यों कर दिया ऐसा अवच्छो यह पर एक सावर चार मानिस बन लिखाए इस पर हम यहाँ इसके फैक्टर करना चाहरएं क्या करना चाहरी यहाँ पर एक घटाने के बात यहाँ पर इसके गुरंखंड हो सकते हैं जिससे ये नीचे बाला कैंसल हो जाएगा यही तो हमें भाग देना का मतलब क्या होता है नीचे बाला कैंसल करना है तो अब हम यहाँ पर ऐसा करते हैं X की पावर 4 बटे 4 इंटू में 10 इंबर्स X यह तो हम जियोंकाते हो रखते हैं इस पर कोई प्रसक्रिया नहीं है माइनस एक बटी 4 यह भी ठीक है समगलन का निसान लगाओ यह भी ठीक है अभी बचो यहाँ पर हम लिख सकते हैं यह X की घाते 4 है तो इसको हम X स्कॉाइर का होल स्कॉाइर लिख दे माइनस बन का स्कॉाइर लिख दे इसमें कोई समस्या नहीं प्लस एक यह लिखा है जो करते हो आप दो को इसका अब हम यहाँ पर आप देख पा रहे हो ना इतने को इस पर हम हेक्टर कर सकते हैं इसकी ठीक है, minus 1 बटे 4, minus 1 बटे 4, और इसको हम यहाँ पर ऐसा लिख दें, कि x square plus 1 into दूसरे bracket में x square minus 1 और divide करना है काई से, 1 plus x square से, ठीक है, और plus 1 में भी इधर ऐसे दिवाइड करें, तो plus 1 बटे में 1 plus x square लिख दें और into में dx, ठीक है, तो अब आप देख पा रहे हो यहां से x square plus 1 से यह x square plus 1 cancel हो जाएगा तो आगे आपको मिलेगा x की power 4 बटे 4 into 10 inverse x यह जोंकातियों लिखना है minus 1 बटे 4 समा कलन लगाओ और इसको यहां पर दोखो x square minus 1 इसका समा कलन अलग से कर सकते हैं plus समा कलन यहां भी दोखो minus 1 बटे 4 का गुणा अंदर करें minus 1 बटे 4 का यहां गुणा करोगी तो minus में 1 बटे 4 समा कलन 1 बटे 1 plus x square into dx से लिख लें ठीक है बराबर में लिखना है x की power 4 बटे में 4 into 10 inverse x minus 1 बटे 4 into यहां पर बचू इसका समा कलन बताओ x square का समा कलन x cube बटे में 3 लिख देना है minus 1 का समा कलन x होता है यह भी बिल्कुल ठीक है minus 1 बटे 4 और बचू इसका समा कलन आपको अच्छे से ग्यात है एकदम 10 inverse x होता है plus constant ठीक है तो बस यही इसका answer समझो थोड़ा सा अगर चाहो तो ऐसे हल कर सकते हो x की power 4 बटे में 4 into में 10 inverse x minus में x का cube बटे में 3 चोको 12 देखो 4 और 3 का गुणा 12 लिख दें minus minus यहां plus लिख दें क्या करेंगे एक बटे 4 into 10 inverse x common अगर लें तो यहां से आप देख सकते होए x की power 4 और यहां से minus का 1 और into में 10 inverse x यह common वाला हमने लिख लिया दो को एक बटे 4 टेन बरस x common जब ले लिया तो भाई यहां पर x की 4 घात बचाएगा यहां पर एक बटे 4 टेन बरस x जब पूरा पूरा common चला जाएगा तो minus का एक बचाएगा बाकि यह दो पद जोंके तो लिखने हैं कौन से minus में x का q बटे में बार है plus में x बटे में 4 और यह plus cos 10 बचो यह इसका दो को answer आजाएगा ठीक है कि लिए रहे किसे को कोई doubt हो तो बता वच्चो यहां तक कि लिए रिक्दम है ना चलिए इसको भी note कर लें इसको भी note करें चलिए और आंगे बढ़ते हैं इसके आंगे देखते हैं वच्चो और भी इससे इंट्रेस्टिल कुस्चन एक से एक बढ़के वच्चो यहां पर सारी कुस्चन सेलेक्ट किये हैं जो प्रवियस एयर में अक्सर रिपीट होते हैं वो सारे पुस्चन यहां पर है है ना तो आपको अच्छे से सभी प्रशनों को कंपेट कर लेना है देखिए अंगला प्रशन आपके पास यह है कि हमें समाकलन कर देना है दो को एक्स प्लस साइन एक्स क्या करना है एक्स प्लस साइन एक्स अपॉन में बन प्लस कॉस एक्स इसका हमें समाकलन करना है यहां पर कहता है कि समाकलन करिए तो यहां पर पहले इसको हमें बदलना पड़ेगा हम यहां पर कुछ ऐसा तो कर नहीं सकते कि यहां पर कोई प्रस्थापन कर ले जिससे कि हमें दूसरा फलन मिल जाए एक फलन को प्रस्थापत करके अगर टी मान ले उसका derivative निकाले और दूसरा फलन मिल जाए ऐसा कहीं कुछ ऐसा है इसमें है नहीं हम यहां पर त्रकॉण मिती की मदद से पहले इसको थोड़ा हल करेंगे यह साइन एक्स से लिखा है अगर इसको हम साइन टू एक्स वाले फॉर्मूले से बदल दें साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है टू साइन एक्स इंटू कॉस एक्स ज्यान दें यहाँ पर जब 2x होता है तब इसको हम x मतलब इसका आधा कोण लिखा जाता है यह 2x है तो यहाँ पर x x लिखा जाएगा बाइदवे अगर यहाँ पर x है तो इसको आधा करना है तो क्या लिखना है x बटे 2x बटे 2 लिखना है मतलब sin x का मान होता है 2 sin x बटे 2 into cos x बटे 2 य जियाद करना है, cos2x का फॉर्मूला होता है, 2 cos square x minus 1 cos के पदों में होता है कि नहीं, और यहाँ पर यह 2x जब लिखा होता है, तब इसको हम x लिखते हैं, और जब यहाँ पर x केबल हो, तो इसका आधा करना पड़ेगा, x बटे 2 लिखना पड़ेगा, तो बचो इस तरीके से इन दोनों फॉर्मूलों को यहाँ पर हमें apply करना है, sinx का माल लिखना है, 2 sinx बटे 2 into cosx बटे 2, और cosx का माल लिखना है, 2 cos square x बटे 2 minus 1 लिखना है, तो इसको हम यहाँ लिख देते हैं, 2 sinx बटे 2 into cos x बटे 2 और नीचे आपके पास है 1 plus cos x को क्या लिखना है 2 cos square x बटे 2 minus 1 लिखना है into dx यहां पर दोखो minus 1 plus 1 यह तो सीधा सीधा cancel हो रहा है तो कर देते हैं cancel और इसके बाद ऊपर है यह x नीचे है 2 cos square x बटे में 2 तो फिर इसके बाद plus का निसान लगाओ दोनों में अलग अलग भाग कर देते हैं एक्स में पहले भाग कर लिया plus का निसान लगाओ और यहां भी भाग करेंगे तो 2 sin x बटे 2 into में cos x बटे 2 divide करना है 2 cos square x बटे 2 into में dx correct है वो चुछ इतनी बाद अब थोड़ा और आंगे बढ़ाएं तो ये 2 तो हम समा किलन से बाहर कर सकते हैं कोई समस्या नहीं x into में ये cos square जो बटे में लिखा अगर उपर ले जाओगे तो यहां पर इसको हम sec square x बटे 2 लिख सकते हैं एक बटे cos square बराबर sec square x बटे 2 हो जाएगा बिलकुल ठीक है into में dx लिखे दो फिर प्लस का निसान लगाओ और यहां पर तो को 2 से 2 तो बिलकुल सीधा कट रहा है और एक cos और एक cos कट रहा है तो अब यहां पर लिखना है sin x बटे 2 बटे में cos x बटे 2 मतलब यहां लिखना है 10 x बटे 2 into में dx ठीक है बच्चो इतनी बात के लिए रहे चलिए अगर इतनी बात के लिए रहे तो अब यहां पर इसका हम समा कलंद करेंगे देखे कैसे एक बटे 2 ठीक है फश्ट फ़लन इसको मान ले second इसको मान ले यहां पर दोको algebraic elite के अनुसार algebraic first होता है न इसको पहले फ़लन मानना है और यह आपके पास algebraic पहले आता है तो भया उसको first मरना है बचा हुआ है वो second हो जाता है तो यहां पर first फ़लन यहों काती हो second का करना है समा कलंद सेक स्कॉार एक्स का समा कलंद 10 x बटे 2 हो जाएगा 10x बटी 2 10 square x बटी 2 है तो समाकलन क्या लिखना है 10x बटी 2 यहाँ पर 2 से भाग है तो 1 बटी 2 यहाँ भाग में आ जाएगा ठीक है 1st फलन 2nd का समाकलन और minus समाकलन अब 1st का आउकलन कर दो तो यहाँ पर x का आउकलन x के साफ एक सीधा लिखना चाहो तो एक होता है या फिर अंगली स्टैप में एक लिख देंगे कोई समस्या नहीं 1st का आउकलन 2nd का समाकलन करना है मतलब यहाँ पर इसका समाकलन चलो हम डारेक्ट लिख देते हैं आप कुछ आंगे नया बढ़ा है फर्ष्ट का आउकलन दोखो एक लिख दें 2nd का समाकलन करेंगे तो यहाँ पर 10x बटे 2 और बटे में 1 बटे 2 लिखना है इंटू में dx लिख दे प्लस यहाँ पर देखो यहाँ पर 10x बटे 2 और इंटू dx यह जो का देखो इसका हमने समाकलन नहीं किया है क्यों? क्योंकि यहाँ सीधा-सीधा दोखो यह कैंसल हो रहा है एक बटे 2 का अंदर गुड़ा करोगे तो एक बटे 2 से एक बटे 2 कट जाएगा तो x इंटू में 10x बटे 2 यहाँ से मिल जाएगा एक बटे 2 का यहाँ भी गुड़ा करोगे तो माइनस एक बटे 2 समाकलन यह 10x बटे में 2 बटे में एक बटे 2 तो एक बटे 2 से एक बटे 2 यहाँ भी कट जाएगा और प्लस में समाकलन 10x बटे 2 और इंटू dx अब आप देखो 10x बटे 2 इंटू dx लगा दें प्लस सी यह बच्चो इसका अंसर है बिल्कुल एक्जम छोटा आसान सा काम थोड़ा यहां पर हमने डारेक्ट किया है इसको विश्यस याद रखिएगा फश्ट फ़लन सेकेंड का समाकलन हमने यहां पर सीधा डारेक्ट समाकलन कर दिया सेक स्कॉर एक्स बटे दो बटे का समाकलनby थे बटे में दो एक बटे का भाग कर दें तो फ़र्स पलन सेकेंड का समाकलन माने सथक कावकलन आकक्स के सापिए भूता है एक लिए सेकेंड का समाकलन 10x बटे दो बटे एक बटे दो लिख दिया और ये इसको जोंकते हूं ठीक है एक बटे दो का अंदर मल्टिप्लाइ किया तो ये कैंसल हो गया और यहां पर x into 10x by 2 और प्लस कॉस्टेंट ये बच्छों सारे ठीक है चलिए इसको भी नोट करें और अंगे बढ़ें नोट जरूर करते रहें बच्छों एक एक करके सारे प्रिष्णों को ये नोट बनाओगे तो आपको एकजाम के समय कता ही कोई समस्या नहीं आएगी बस इनको केवाल एक बार देखना है अच्छे से है ना एक बार अच्छे से समझ लेना है तो सारे किलियर हो जाएंगे और उस समय में रिखाल से जादा समय नहीं होता तो आपको क्या करना है उतने छोटे समय में सारी चीज़ें पढ़नी है इसलिए loads अगर बने होंगे तो आप जल्दी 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 सारी चीज़ें हो जाती है कोई समस्या वाली बात नहीं चलिए एक और नेश्ट कुछ चनाता है बहुत ही बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट तो को यहाँ है समय कलन करना है एक्स इंटू में टेन इनवर्स एक्स और अपोन में हमारे पास है यह अंदर रूड के अंदर बन प्लस एक्स इसक्वाइर का हूला प्यूब ऐसा हमें यहाँ पर सवाल दिया जा सकता है यह है बचो बहुत ही मजिदा बहुत बार पूछा गया थीक है तो इसको तो को ऐसे भी करते हैं या फिर यह अंदर रूड लिखा है इसको कभी कभी एक बटे दो घात के रूप में ऐसे भी लिख सकते हैं दो एक्स इंटू में 10 inverse x बटे में 1 प्लस x स्क्वाइर की whole power 3 by 2 का समा कलन करीब चो ऐसे भी पुछा जा सकता है बटे में दोगात का मतलब अंडरूड ही तो होता है एक बटे दोगात है उसका मतलब क्या है अंडरूड है तो चाहे तो आप ऐसे लिख दो चाहे ऐसे लिख लो बात दोनों एक ही है कोई केबल उसका थोड़ा सा हुलिया बजल गया है बगी है सब कुछ भई ठीक है तो इसमें भी आपको याद रखना है इस तरीके से अत्वाइस तरीकी से प्रश्न पूंचा जा सकता है ठीक है तो बचो यहाँ पर इसको थोड़ा सा बदल के ऐसे कर लें दो इसको हम ऐसा कह सकते हैं कि भाई यह तो x into 10 inverse x into dx ठीक लिखा है ठीक है नीचे आपके पास क्या इसको ऐसा लिखा जा सकता है दो को ध्यानने जैसा कि अभी बताया हमने यहां पर 3 बटे 2 घात होगे यह अंडरूट का मतलब 1 बटे 2 घात होता है तो इसको हम ऐसा लिख दें कि अंडरूट में लिख दें 1 प्लस x स्कॉयर और into में 1 प्लस x स्कॉयर को अलग लिख दें 3 बटे 2 घात होगे और जब x स्कॉयर x inverse x को t माने और इसकी मदद से हम x का मान निकालें तो क्या निकलेगा 10 inverse x से निकलेगा ठीक है यहां से दो को x बराबर क्या हो जाएगा 10 inverse x हो जाएगा आउकुलन कर दें तो 1 बटे 1 प्लस x स्कॉयर into में dx बराबर में यहां हम dt लिख लें देखो यहां पर इसको हम क्या लिख दें बच्चो इसको हम यहां पर dt लिख लें ध्यान से समझो इस पूरे को क्या लिख दें इसको हम dt लिख लें और x के जगा पर 10 बर से लिख दें ठीक है एक्स के जगह पर हम 10 दो को ध्यानने पर यहां से थोड़ी गलती हो गई एक्स ब्रावर क्या लिखेंगे 10 इधार आएगा 10T हो जाएगा एक्स ब्रावर 10T ठीक है तो एक्स के जगह पर 10T लिखते हैं और X इसको हमना माना है T इस ती पूरे को क्या माना है ट धिया इस पर यहां पर चल रही थी है न एक्स की जगह पर 10T लिख दिया 10 ऐस को अमने टी लिख दिया और यह हमने जो यह आपको डॉट करके लिखा है ना इसको पूरे को हम DT लिखेंगे और यह अंदर लखना है अंडर उड में 1 प्लस x Square, x का मतलब का है, 10 Square t लिखना है ठीक है, 10 Square t, correct है भचू, यहां पर जोगों 1 प्लस 10 Square θи ता बरावर सेक Square θi तो 10 t into t into dt बटे में यहाँ पर 1 plus 10 square बरावर सेक स्क्वाइर और बर्गमूल खतम हो जाएगा सेक केबल लिख देना है सेक t ठीक है वैसे 1 plus 10 square को सेक स्क्वाइर कहते हैं इसक्वाइर यह बर्गमूल से खतम हो जाएगा तो सेक t केबल बचाएगा और इसको आगे बढ़ाओ इसको और थोड़ा आगे बढ़ाएँ तो यहाँ से यहाँ से देखो इसको ऐसे कह सकते हैं कि i बरावर integration करना है t तो ठीक यह 10 t लिखाए वच्चो इसको क्या हम sin t बटे cost t लिख सकते हैं sin t बटे cost t लिख सकते हैं और बटे में जो सेक t लिखाए इसको एक बटे cost t लिख सकते हैं और यह t into dt हमारा जियों का त्यों है बचो यहाँ से cost t कैंसल कर लिया जाए तो केबल बचाएगा किसना यह बचाएगा sin t into t into dt यह अब असली बात बनी है एक फलन यह है एक फलन यह है इसमें से एल्जेबरिक फलन को हम यहाँ पर फश्ट मानेंगे और यह टिक्नोमेट्रिक फलन है है डिरेक्ट कर दें साइन टी का माईनेस कोस्टी होता है समय कलन बच्ट का उखलों बच्चों यहां पर टी का टी के सप्ट इसबनेक लिखना है सेकेंड का समाकलन करritrain माईनेस में कोस्टी लिख दें और इंटू में डी ठीक है इसके बाद और यहाँ पर दोखो माइनस में T इंटू में कॉस्ट T लिखा जाए माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा कॉस्ट T का समा कलन यहाँ पर साइन T लिख दें प्लस एक कॉस्टेंट लगा दें बच्छो यहाँ पर अब T की वैलू लिख दें थोड़ी से समझने बाली बात कुछ यह है कि बचो यहाँ से 10 T का मान तो X है जो को यहाँ पर लिख देते हैं यहाँ पर थोड़ी जगह कम है यहीं चलो यहाँ लिख देते हैं यहाँ पर समझो चूंकि यह 10 T बराबर तो X है 10 T बराबर कितना है X और इसकी मदद से हम यहाँ पर साइन T और कॉस्ट T की मान की जरूरत पढ़ रही है हम निकालेंगे कैसे निकालेंगे थोड़ा ध्यान दें यह टी एंगिल हो गया यहां पर इसको हम लिख सकते हैं टैन बराबर होता है लंब बटे आधार यहां पर लंब और यह आधार में एक लिख दें तो पाइसा गुर्स प्रमे के अनुसार यह कड़ वाली और कोस्टी बराबर हो जाएगा आधार बटे कार्ड मतलब एक बटे अंडर रूट बन प्लस एक्स स्कॉाइर हो जाएगा बचो इतनी बार समझ में आई के नहीं आई ना तो बस साइन टी और कोस्टी के में बैलू यहां रखनी है समझो उत्तर आ जाएगा तो यहां पर रखना है माइनस अब टी की वैलू क्या रखनी है साइन साइन टी की वैलू क्या लिखनी है टैन इनवर्स एक्स लिखनी है कोस्टी की वैलू क्या लिखनी है यह आपको लिखनी है एक बटे में अंडर रूट बन प्लस एक्स स्कॉाइर लिखनी है प्लस यहां पर साइन ट तका LCM लें तो यह X माइनस में 10 inverse X और बटे में 1 प्लस X स्क्वाइर का अंडरूड और प्लस यहां पर अंडरूड बन प्लस X स्कॉयर यहां भी अंडरूड बन प्लस X स्क्वाइर तो दोनों जगे से अंडरूड बन प्लस X स्क्वाइर यहां पर एक्स बचाएगा माइनस में 10 inverse X बचाएगा एक कोश्ट एंटर लगाई है कि लिए लो हुगया कि नहीं तो बेहांद इ देखिए कुछ और नई टाइप के कुश्चन करते हैं देखो कुछ नई टाइप की बिल्कुल इकदम नई टाइप की हैं और बहुत ही इंपोर्टेंट देखो अगला प्रिशना आपके पास है ये लिखता है इस प्रकार से दोखो है समाकलन करना है एक्स इंटू एकी पाव होगे कि कोई फलन ऐसा नहीं है जिसको हम प्रतिस्थापत कर ले तो दूसरा फलन मिल जाए है ना प्रतिस्थापत नहीं करना है क्या करना है थोड़ा आंगे बढ़के यहां पर समझते हैं यह एक्स लिखा है इसमें हम एक जोड़ दें एक घटा दें इंटू एकी पावर प्लस बनका होल आप स्क्वाएर इंटु में दी एक्स त्क ठीक है बच्व जोड़ा इस जोड़ा एक घटा यह кिया क्यों कि हम यहां पर ऐसा करना चारी कि इस में इस से भाग करना चारी एक्स प्लस बन से एक्समाश होल स्कॉायर से जब भाग करेंगे तो एक बार एक कैंसल हो जाएगा इसलिए हमने एक जूड़ा है एक घटाया है तो बच्छों यहाँ से आप अलग-अलग भाग कर देते हैं इस प्रकार से कि X plus 1 है डिवाइड कर दे हैं X plus 1 का scheduled से माइनस एक बटे में X plus 1 का फोल इसकौई और इंटू E की power X जैसा लिखा है वैसा ही लिखा रहे हैं ठीक बच hopes इतनी मा समझ में आ रही है यहाँ से देखे आप एक ये से cancel हो रहा है ठीक है अब देखो बच्चो यहां से यह लिखा है e की पावर x चाहो तो इसको पहले लिख सकते हो एकी पावर X इंटू में यहां से लिखा है एक बटे में X प्लस बन माइनस में एक बटे में X प्लस बन का होला पी स्क्वाइर और इंटू में DX बचो यह प्रसंदों को ऐसे बगल गया याद करो हमने पहले भी जब बेसिक बढ़ाया था तब भी आपको यह बात बताई थी कि अगर इस फॉर्मेट में हो कि E की पावर X इंटू में FX प्लस F-X यहां पर यह अगर फॉर्मेट होता है इस फॉर्मेट में कोई समाकलन का प्रशन होता है कि E की पावर X हो और यहां इसका डेरिवेटिव आंगी लिखा हो है ना तो यहां पर इसका अंसर हम पाते हैं किस प्रकार से इसका हम यहां पर समाकलन लिखते हैं इसका अंसर लिखते हैं इस प्रकार इसका समतलर लिखते हैं तो बस यही बिल्कुल ठीक यहां पर है देखो देहने इसका अगर हम देखें तो यह derivative है यह दोखो अगर इसको fx माल लिया जाए तो यह आपका fx हो जाएगा हो जाएगा कि नहीं एक बटे यहां से हम कह सकते हैं इसको fx तो यह f-x यहां पर मिल रहा है इसका मतलब यह है कि इसका समाकलन कितना आना चाहिए इसका समाकलन आना चाहिए e की पावर x इंटू में एक बटे x प्लस 1 और प्लस एक कोस्टेंट लगा दें यह बच्चो इसका अंतर हो जाएगा क्योंकि आपको यहां पर आंगे लेक देना है चूंकि यह इस फॉर्मेट का है क्योंकि e की पावर x समाकलन e की पावर x इंटू में fx प्लस f-x यह इस तरीके से है ना यह बराबर क्या होता है यह बराबर होता है e की पावर x इंटू fx प्लस कोस्टेंट होता है इस फॉर्मेट में है इसलिए यहां पर हम इसको इस परकार लेक सकते हैं हलाकि यह जरूरी नहीं है बच्छो बाई दबे अगर आपकी दिमांग से कभी कभार निकल जाए कि भाई यह हमें अगर याद ना रहे तो कैसे कर सकते हो कर सकते हो तो भी कर सकते हो देखो यहां पर हम करके दिखा देती हैं कैसे कर सकते हो यहां पर बच्छो दो प्रशन बन करना है एक बटे में X प्लस बन का होवड़ां की स्क्वा एंटू में ऑं एक की पावर एक यहां भी गुणा कर दा करें जा हो यहां कर लिया तो सवाल बन गई एक का यहां पर हम अगर इसको दोखो इसको हम यहां से एक फ्लन को हम पहला फलन मालने और इसको हम दूसरा फलन मालने तो पहला फलन आपके पास हो जाएगा ज्योंकातियों एक बटे x प्लस बन ये ज्योंकातियों सेकंड वाले का समाकलन यही होता है फश्ट फलन सेकंड का समाकलन minus sum equivalent फश्ट का alkaline बताओ कितना लिखना है आपको लिखना है minus 1 बटे x plus 1 का whole square यही तो हो जाएगा minus उपर ले जाओगी तो x plus 1 की whole power minus 1 alkaline करोगी तो minus 1 पहले आएगा x plus 1 की whole power minus 2 हो जाएगा minus 2 घात है इसलिए नीचे ले आओगी तो plus की गहात हो जाएगी है न यही तो करना है तो यह हो गया first का आउकलन second का समाकलन तो इत्ता ही होता है जियोंकातियों लिखना है minus समाकलन यह जियोंकातियों लिखना है एक बटी में x प्लस बनका square into e की power x into में dx अब आप देख पारे हो यह minus minus plus हो जाएगा एक बटे x प्लस बन इंटू e की power x minus minus यह plus हो जाएगा समाकलन e की power x into dx divided by x plus 1 का होलाप square यह minus में यही चीज लिखी है e की power x upon में x plus 1 का होलाप square into में dx तो बचो यह दोखो minus में है यह plus में है cancel हो जाएगा बस यही आपका अंसर बचाएगा e की power x बटे में x plus 1 और plus constant जो कि आप यहां से भी देख रहे हो वही चीज है तो अगर आप बढ़ाना चाहों तो ऐसी भी बढ़ा की लगा सकते हो हाना यहां पर यह formula लिख दो समझो formula है ऐसे समझो इस अगर अगर इस तरीके से बच्चो इस को याद रखो अगर इस पैटरन को याद आप रखोगी तो आप सीधा सीधा अंसर लिख पाओगी और अधरबाइज यहां पर दो फलंद बन जाएंगे दो प्रश्ण बन जाएंगे एक का अगर हम आपको समकलन करेंगे तो इस दूसरा अपने आप कैंसल हो जाएगा ठीक है चली बहुत अच्छा तो इस तरीके से बच्चो इस पैटरन का एक और दोखो सवाल देखते हैं अंगला देखें यहां पर हम एक प्रश्ण लेते हैं जिसको इस परकार से लिख दें कि यहां पर है अमारे पास समाकलन करना है यह आपके पास है बन प्लस साइन एक्स अपन में बन प्लस कोस एक्स इंटू में एकी पावर एक्स इंटू डी एक्स इसका हमें समाकलन करना है इसको भी बिल्कुल उसी format में बदलना है, दोको करके दिखाते हैं, तो इसको थोड़ा सा तोड़ के इस प्रकार लिख लेते हैं, बन प्लेस साइन टू एक्स का फॉर्मूला जो होता है, उसको यहां पर हमें लिखना है, साइन टू एक्स का नहीं है, चूंकि साइन एक्स लिखा ह ठीक है, यहां पर आजब बटे में, यहां पर बन प्लस कॉस एक्स को लिखना है, टू कॉस स्क्वाइर एक्स बाइटू माइनस बन, यहां पर कॉस टू एक्स नहीं है, कॉस एक्स है, तो हाप एंगल में लिखना है, कॉस के पदों में, टू कॉस स्क्वाइर एक्स बन लिखना है ठीक है यहां पर माइनस बन और यह प्लस बन कैंसल हो रहा है एकी पावर एक्स जोंकाते हो इंटू में डी एक्स भी जोंकाते हो थोड़ा और आंगे बढ़ो तो इस प्रकार बच्चो ऐसा करते हैं कि अलग-अलग दोनों में भाग कर लें एक में अलग भाग करते हैं तो एक बटे में टू कॉस इसक्वाइर एक्स बटे दो ऐसा लिखते हैं ना प्लस का निसान लगा और यहां पर टू साइन एक्स बटे दो इंटू में कॉस एक्स बटे दो बटे में यहां लिखना है तू कॉस इसक्वाइर एक्स बटे दो यह लिखना है और गटे में 2, 1 बटे में 2 इंटु में omega square x बटे 2 लिख सकते के नहीं, 1 बटे 2 into से square x बटे 2 ठीक है, 1 बटे cost square को हम square x लिख सकते हैं, यहाँ पर plus का निसान लगाओ, यह 2 से 2 cancel हो रहा है, cost से एक बरगे सका cancel हो जाएगा, sine बटे कॉस्ट टैन लिख सकते हैं तो यहां पर लिख सकते हैं 10x by 2 और इंटू में e की पावर x into dx बच्चो यहां पर अब आप ध्यान से देखो तो इसका इसको यहां पर पहले बदल के लिख लेते हैं समझ में जाना अच्छी तरीके से आ जाएगा यहां पर इसको ऐसे दो को पहले लिख रहे हैं क्योंकि यह अगर एफ-एक्स मान लिया जाए तो यह इसका डरिवेटिव दो यह होता है कि नहीं होता है तो टैन एक्स बटे दो प्लस में एक बटे दो यहां पर लिख दें सैक स्कॉाइर एक्स बटे दो इंटू ई की पावर x into dx दो बच्चो उसी format में मिलकुल सवाल बन गया इसको अगर fx कह लिया जाए तो इसका यहां पर derivative दो को यहां पर मिलना है यह अगर fx है तो यह f-x है into e की power x तो है तो इसका मतलब हमें क्या इसका समाकलन क्या करना है इसका हमें answer देना है e की power x into 10x यह हमारा answer हो जाएगा क्या देना है e की power x into 10x यह हमारा answer हो जाएगा ठीक है या फिर इसको हमने जैसा की बताए कि हम दो प्रशनों में तोड़ दें दो प्रशनों में तोड़ दें तो इसको ऐसे कर सकते हो दोखो बरावर समाकलन यहां पर लिखा है 10x बटे 2 into में e की power x into में dx दोखो एक प्रशनी यह हो जाएगा यहां पर इसका अंदर गुणा कर लिया प्लस का निसान लगाओ 1 बटे 2 लिखो समाकलन से बाहर और यहां पर भी बैसा ही करना है sec square x बटे 2 into e की power x into में dx अब यहां पर दोखो पहला फलन इसको माल लिया जाए यहां पर इसको दूसरा फलन माल लिया जाए तो फ़श्ट फलन हमें ज्योंकातियों लिखना है second का समाकलन e की power x का समाकलन e की power x ही होता है minus समाकलन first का आउकलन बताओ कितना लिखना है 10 x बताओ का आउकलन हमें लिखना है sec x sec square x बते 2 x बते 2 का फिर से करोगे 1 बते 2 ठीक है और into में second का समाकलन e की power x का समाकलन e की power x लिखना है into d x और यहां पर लिखना है plus 1 बते 2 समाकलन sec square x बते 2 into e की power x into dx इसको तो जियों कातियों लिखाएंगे तो बच्चों यहां से सीरा दिखाई दे रहा है यह माइनस में है 1 बटे 2, 6 square x बटे 2, 2e की पावर x into dx यह प्लस में है तो यह इससे पूरा-पूरा कैंसल हो जाएगा, बस आंसर हमें मिल जाएगा 10x बटे 2 into e की power x और plus constant ठीक है तो वही बात दोखो यहां से भी है हमने जैसा कि बताया था कि अगर ये fx है और ये fx है into में e की power x है तो इसका answer क्या आना चाहिए ये गुड़े ये आना चाहिए है ना ये गुड़े ये आना चाहिए तो बचो e की power x into 10xy2 यही दोखो इसका answer ठीक है correct है तो इस तरीके से बच्चो ये भी बहुत बार पूंचा गया ठीक है तो अब ये सारे प्रशन बच्चो बड़े प्रशन है ना कोई 5 नंबर का तो कोई 8 नंबर का बढ़िया अच्छे प्रशन है चलिए इसके आंगे बच्चो एक और यहां पर एक और देखते हैं प्रशन दोखो एक अंगले प्रशन के ओर बढ़े तो बच्चो अंगला प्रशन हम एक फॉर्मूला को प्रूप कराएंगे वह बहुत बार पूंचा गया है उसको हम यहां पर एक प्रूप करवाएंगे दोखो यह हमारे पास एक इसको standard form में लिख ले देते हैं और इसका हमें समाकलन करना है तो इसका जो answer आता है उसको हम एक सूत्र के रूप में भी यूज करते हैं बिल्कुल जश्ट सूत्र के रूप में यूज करते हैं तो पहले इसका answer क्या आना चाहिए हम यह प्रूप करना चाह रहे हैं ठीक है यह हमारे पास प्रशन काफी बार ऐसा पूछा गया कि सिद्ध करके दिखाओ अंडरूड ए स्क्वाइर मानस एक्स बडावर कुछ आंगे लिखके मिलाएगा है न हम सिद्ध करेंगे क्या मिलेगा वह आंगे यहां पर हम सिद्ध करके दिखाएंगे चली तो बच्छो यहां पर समाकलन का निसान ल मनना है और आपको यह पता है तो हम मानते हैं यह हमारे पासmn सेखरियों गातत्यों लेखना है अंडरूड ए स्कौाइर मानस से स्क här जूँ कातियों लिखना है क्या फॉर्मूला होता है फश्ट फलन सेकैंड का समा क्लान करना है 1 Sung Car इसका आउकलन करना है तो डी और डी एक से अंडरोड ए स्कौाइर इसका आउकलन करना है जब कि यहाँ पर इसके आउकलन की बाद इसका समा करना है ठीक है और जो मिलेगा उसका हम फिर से दुवारा से समाकलन करेंगे ठीक है और अंगे बढ़ो यहाँ पर बराबर का निसान लगाते हैं अंडरूड एका स्क्वाइर माइनस एक्स का स्क्वाइर बन का समाकलन बचू पता है एक्स होता है बनका समाकलन एक्स के रिस्पेक्ट में एक्स होता है माइनस समाकलन यहाँ पर इसका आउकलन बताओ कितों नहीं करना है A square minus X square का under root है तो बचो यहाँ पर दोखो A square minus X square का under root का मतलब तो 1 बटी 2 घाद होता है पहले 1 बटी 2 का आउकलन करना है 1 बटी 2 पहले लिखना है और A square minus X square की whole power कितनी हो जाएगी 0-x² का आउकलन लिखना है 2x गरेक्ट है बच्चो यह इसका आउकलन हो गया इसके बाद यहां 1 का समाकलन करना है तो 1 का समाकलन x लिखना है इन 2 में dx ठीक है अब आप देख पा रहो यह बटे में 2 यहां पर यह गुणा में 2 तो यह 2 और यह 2 कैंसल हो रहा है यहां पर माइनस और यह माइनस प्लस हो जाएगा तो बच्चो इसके बाद दोखो आंगे बढ़ते हैं यहां पर अंडरूर ए का स्कॉाइर माइनस x का स्कॉाइर और यहां पर इन 2 में x माइनस यहां दो को यह माइनस और यह माइनस प्लस हो जाएगा और इसके बाद में X और X का मल्टिप्लाई करने के बाद यहां X स्कॉाइर हमें मिलेगा इंटू में DX बटे यहां पर देख सकते हो माइनस एक बटे दो पावर है इसको अगर नीचे ले आओगे प्लस के एक बटे दो पावर हो जाएगी और प्लस के एक बटे दो पावर को हम अंडरूड में लिख लेते हैं यहां पर अंडरूड A स्कॉाइर मानस X स्कॉाइर हमें मिलेगा इतनी बाद बच्चो यहां तक किलियर हो रही है इसमें तो किसी को कोई दिक्कत वाली बार नहीं अब यहां पर आंगे थोड़े और बढ़ें इसमें यहां पर आप देख सकते हो यह लिखा हुआ है यहां पर x स्कॉाइर यहां भी बच्चो यहां पर है a स्कॉाइर मानिस x स्कॉाइर है अगर इसको यहां पर थोड़ा सा ब फ्ललन नहीं है इसको हमें पर में फालन पहले बनाना है फिर वमां क्ल करना है कैसे बनाना है तो थोड़ा ध्यान दें अंडरण यहां पर लेखना है को को एगा स्कॉायर मानेश- сразу in-van x से और फ्लस यहां से वाच्चो एक इसे क्यों किया? क्योंकि यहाँ पर हम माइनेज में x square है तो यह बचो माइनेश का x square है यहाँ पर a square जोड दिया जाए a square घटा दिया जाए कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है समझ रही हो आ तो ऐसा क्यों किया है जब नीचे आप देख पा रहे हो A का स्क्वाईर मानेस X का स्क्वाईर इन्टू में DX ऐसा क्यों किया क्योंकि यहां पर अगर हम भाग दें तो यह अंडरूड बार कैंसल हो जाए बात आरी समझ में आरे ना समझ में यहां पर अब समझ में आएगी कोई समझ्या बाद निए एकस इंटु अंडरूर अका स्कॉाइर Short minus x2 इसको तो ज्यूंकाते हो लिख लेइ, फिर यह minus का निसान है, चलो minus का निसान लगा लेते हैं और यहाँ इसको अलग-अलग भाग करें, इस में पूरे का भाग करोगी, तो यह शमा किलन के अंदर alma root a का स्कॉाइर Short minus x का अगर इतनी बाद समझ में आई तो अगर इतनी बाद समझ में आई तो ये भी समझ में आ रहा होगा बचो ये तो हमारे पास आई है दो को ध्यान ने यही तो आई है इसको यहां पर यहां पर यहां पर यह चल ला है इदर क्या चल ला है आई बरावर है ना क्या चल ला है आई बरावर तो अब यहां से आई बरावर एकस इंटू अंडर रूड एका स्कॉाइर मानस एकस का स्कॉाइर मानस इसको भी हम आई लिख लें प्लैस यहां से ए स्कॉ जाएगा तो 2i हो जाएगा 2i बरावर x into under root a का square minus x का square प्लस यहाँ पर देखो a का square और इसको हम क्या लिख सकते हैं देखो ध्यान नहीं यह under root में है यह अच्छे से याद है आपको एक बटे under root a square minus x square into dx बरावर क्या होता है यह होता है sin inverse x upon a क्या होता है sin inverse x upon a होता है प्लस यहाँ पर constant लिख लिया जाए ठीक है बच्छो हो गया काम खसम i बरावर निकालना है तो 2 से divide और कर दो तो यह हो जाएगा i बरावर x बटे में 2 into under root a का square minus x का square प्लस यहां से हो जाएगा a square बटे में 2 दो का भाग यहां भी हो जाएगा into में लिखना है sin inverse x बटे a plus constant तो इसको बच्छो याद रखिएगा बिलको लिग्दम कंठेस से याद रखिएगा ठीक है यह एज फॉर्मूला आपको यूज करना है अगर कभी आपको इस प्रकार का प्रस्ण मिलता है कि under root a का square minus x का square into dx मतलब तो इसको हमें इस रूप में लिख लेना है ठीक है इसका समा कर लोड़ हम डारेक्ट लिखेंगे x बटे 2 into under root यह पूरा ज्योंकातियों लिखना है plus a square बटे 2 into 7 bar x बटे जैसे हम यहां पर एक उधारण ले लें जैसे under root ऐसा लिखाओ कि 4 minus x square चलो हम बिल्कुल एक दम छोटा सा और बिल्कुल सटीक उधारण उसी के हिसाब से ले ले मालो यह प्रशन हमारे पास यहां पर हमने एक यह उधारण ले लिया तो इसको हम कैसे करेंगे दोखो इसका समा किलन कैसे करेंगे पहले उसकी सकल बनाएं यहां पर लिखने हैं 2 का square माइनस में x का square into dx ठीक है तो a square minus x square का under root तो को इसी फॉर्म में तो बन गया तो आपको यही सीदा सीदा यूज कर देना है क्या लिखना है इसका answer हमें लिखना है x बटे 2 into under root 2 का square minus x का square plus यहां लिखना है a square बटे 2 a कितना है 2 2 का square बटे में 2 into में sin inverse x बटे 2 plus constant यह बचो आंसर लिखना है 2 और यह 2 cancel हो जाएगा तो 2 बचाएगा वस यही आपके पास answer है x बटे में 2 into में under root 4 minus x square plus में 2 into में sin inverse x बटे 2 plus constant यह हमने answer लिखना है कब जब यह आपका प्रश्न मिलता है तो बचो इस टाइब का यह एक प्रश्न के रूप में भी इसको बहुत बार पूंचा गया है प्रश्न के रूप में भी पूंचा गया है कि वहीं समा कलन करके बताओ कि अगर यहां पर इस प्रकार से बचुब प्रश्न बनता है कि समा कलन करना है NDर 초대 में यहां पर है 3 माइनस में 2x माइनस में 2x का इस वाई इंटू eh इसका हमया समा कलन करना थे लिए तो पहले तो hanman उस प्वार में बनाना होगा उन्य पर का यह प्रश्न और हे अे ओन्पन द्यानने औरहां वे रहावर समा कलन अंडर ओग पहला काम तो बच्छो x square का गुढंक 1 बनाओ, x square का गुढंक 1 बनाओ, तो यहां से हमें क्या करना है, under root, मतलब 2 यहां under root से बाहर निकालना है, 2 जब बाहर निकालोगी तो under root 2 बाहर आएगा क्या आएगा बाहर under root 2 बाहर आजाएगा under root के अंदर बचाएगा यहां से दोखो 3 बटे में 2 minus में 2 बटे 2 करोगी x किला बचाएगा minus यहां पर 2 से 2 कर जाएगा x square बचाएगा इंटू में डी एक्स है हमने यहां पर अंडरूट दो कॉमन लेके बाहर निकाल लिया ठीक है इसके बाद यहां पर देखो यह लिका है तीन बटे दो यहां पर इसको पूल बर्ग अगर बनाया जाए तो पूल बर्ग बनाने के लिए क्या करते है एक्स के गुड़ंग के अगर जोड़ोगे तो घठाना भी पड़ेगा अगर जोड़ना है तो घठाना भी पड़ेगा अगर घठाओगे नहीं तो हमारी बैलू बदल जाएगी तो क्या करना है यहां पर दोखो ऐसा करना है कि यहां पर एक बटे चार जोड़ दें एक बटे चार यहां घठा दें माइनस X और माइनस X स्क्वाइर यह ज्यूं काते हूं इंटू में डी एक्स ठीक है और अंगे दो अंडरूर दो समा कलन और यह हमारे पास यहां से दोखो इसको तो पहले हल कर लो चार एलसी हमा जाएगा तीन दो नी छै और एक साथ यहां पर हमें क्या मिल जाएगा साथ मिल जाएगा साथ बटे चार और माइनस में यहां यह तीनों पद माइनस में हैं तो अगर माइनस कॉमा ले ले तो यह हो जाएगा X स्क्वाइर क्या हो जाएगा x square plus x plus 1 बटे 4 into med x correct बच्छो आप देख सकते हो यह आपका pool बर्ग बन गया यह pool बर्ग है और इस पर भी हम यहाँ पर under root लगा के यहाँ पर under root 7 बटे 2 का square ऐसा लिख सकते हैं a square यह हो गया minus इसको हम x plus 1 बटे 2 का square लिखते हैं तो बच्छो यही दोखो उसी फॉर्मेट में बदल गया under root a square minus x square into x के फॉर्मेट में बदल गया तो अब बच्छो यहाँ पर हम formula apply करेंगे under root 2 यहाँ से देखिए under root a square minus x square यही तो फॉर्मेट है आपका तो आपके पास answer आता है x बटे 2 यहाँ पर x के जगह पर क्या है x plus 1 बटे 2 तो यहाँ लिखना है x plus 1 बटे 2 बटे में 2 मतलब x बटे में 2 तो यह हो गया x बटे 2 into under root a square minus x square अब प्लस a square बटे 2 a square का मतलब इसका square करना है under root 7 बटे 2 का square करना है बटे में 2 लिखना है into में sin inverse x बटे a मतलब x का मान क्या है x plus 1 बटे 2 बटे में a लिखना है a का मतलब under root 7 बटे 2 लिखना है प्लस यह constant लगा देना है ठीक है बस समझो इसको हल करोगे यही आपके पास अंसर आने वाला है देखिए और थोड़ा आंगे हल करें अंडरूर्ट दो हमारे पास है इसमें यहां से दोको एकस इसको चाहो तो ऐसे लिख सकते हो दो एकस प्लस एक बटे में दो और दो यह लिखा है दो दो नी चार मतलब दो एकस प्लस एक बटे में चार ऐसे यहां लिख सकते हो ठीक है और इसके बाद यहां पर दोको जो अंडरूर्ट में लिखा है यह टूटल मिला के दोको इस पर थोड़ा गौर किया करो यह जो है ना यह यह है यह वाला यह है यह है मतलब हम कह सकते हैं यह है टूटल और इसम को थोड़ा आंगे हल करके लिख देते हैं जो को पहले तो लिखना है सात भटे में चार यहां इसका इसकोईर करोगे सात भटे चार माइनस और इसका जब स्कौर करोगे तो यह हो जाएकषट स्कौाइर माइनस में ही होगा चूंकि माइनस का आउंगे ये 7 बटे में क्या हो जाएगा दो का इसकोายर 4 4 दूनी 8 यहाँ पर 7 बटे में क्या लिखना है 8 इंटू में sin इन्वर्स लिखना है 2x प्लस 1 लिखना है देखो दिम्धें 2x प्लस 1 ये 2 से और ये 2 कठ जाएगा तो under root 7 बचाएगा और ये plus constant है ठीक है बच्चू यहाँ answer लिख देते हैं देखो ध्यान दें यहाँ पर इसका answer लिख देते हैं यहाँ देखिए इसको under root 2 को अंदर multiply करोगी इस bracket में तो total यही बन जाएगा यहाँ पर यह तो जियोंकातियों लिखना है कितना 2x plus 1 upon में 4 बन जाएगा क्योंकि यहाँ पर under root 2 से multiply जैसे करोगी यहाँ under root 2 इंटू देख पारें under root 2 इंटू इतना पूरा यह बराबर यह होता है तो बस यही काम करना है यह under root 2 से इसमें अंदर गुणा कर दें तो यह total मिला कि यही पूरा दिया गया function बन जाएगा 3 minus में 2x minus में 2x का square हो जाएगा और इसके बाद plus का निसान लगाओ यह प्लस का निसान लगाओ यहाँ भी under root 2 का गुणा कर दें तो 7 into under root 2 बटे में 8 लिखो और यहाँ पर लिखना है sine inverse 2x plus में 1 बटे में under root 7 लिखना है यह हमारे पास बच्चो इसका अंसान है ठीक है चाह और अगर इतना ही आपको लिखना है तो अभी बिल्कुल आपका अंसर एकदम अपनी जगह पर ठीक है ठीक है तो इस तरीके से अगर प्रश्न केबल कभी-कभी यह पूचा जाता जैसा कि हमने बताए कि अगर under root a square minus x square into dx इसका समा करना है तो फिर हमें प्रूब करके दिख इसका भी अंसर आपको डारेक्ट याद रखना है एक्स बटे 2 into under root a square minus x square जो आपने अभी यहाँ पर यूच किया है ठीक है प्लस a square बटे में 2 into में sin inverse x बटे a होता है एक्स बटे a और प्लस constant ठीक है तो याद रखना है यह अगर आपको पूचा जाए तो आपको सिर्द कर आपके दिखाना है और यदि आपको यहाँ पर इस फॉर्मेट में कोई प्रस्ट मिलता है तो डारेक्ट इसका अप्लाई आपको कर देना है जैसा कि आपने यहां पर किया है ठीक है तो चलिए next question देखते हैं बच्चो एक और नए टैप का यहां पर question देखते हैं लोगो ब बहुत ही मज़ेदार बच्चो यहां पर सारी question है previous year में काफी बार repeat करें गए हैं सारे प्रस्ट इसलिए आपको अच्छे सरीके से complete करना है देखिए यहां पर एक प्रस्ट है हमाई पास समाक्लन करना है एक बटे में चार प्लस प्लस इंटू कॉस एक्स इसका हमें समाक्ल करना है बच्चो कैसे करोगी ध्यान से समझो इसका समाक्लन कैसे करोगी तो यहां पर अगर इस टाइप में आपको सवाल मिलता है कि एक बटे में चार प्लस में पांच इंटू में यह कॉस एक्स कमांड 10 के पदों में लिखना आपको याद रखी ठीक है अगर यहां साइन एक्स है तो साइन एक्स का भी मांड 10 के पदों में होता है उसमें भी आपको 10 के पदों में लिखना है कभी कभी ऐसा आता है यहां साइन कोस एक्स के जगह पर साइन एक्स लिखके आ जाता है तो अगर साइन एक्स के पदों में साइन एक्स का मांड लिखना है और यहां प प्लस टैन्स्टार एक्स बाई टू होता है ठीक है इनडु में दिए एक्स इसको हल करें और थोड़ा आगी तो को समा किलन बन इंडू में डी एक्स और अपोन में यहां से देखो बच्छों यहां से एक एल्सेयम लें बन प्लस टैन स्क्वाइर एक्स बटी दो यह हमारे पांसे ल्स्यमा जाएगा यहां से चार से गुणा करो दो को चारी कम चार प्लस मैं यहां लिख दो चार टैन स्क्वाइर एक्स बटी दो लिखो प्लस यहां से दोखो एक से यहां उड़ा करोगी तो पांच एकम पांच माइनस में पांच इन्टू में टैन स्क्वाइर एक्स बटी दो ठीक है वच्छ इतनी बाद समझ में आ रही इसके बाद की कहानी कुछ इस प्रकार है कि बन प्लस टैन स्क्वाइर एक्स यह कहां यहां पर देखिए बन प्लस टैन स्क्वाइर एक्स बटी दो इसको उपर पहुंचा दें इन्टू में डी एक्स और नीचे हमारे पास दो को कितना बचाएगा यह चार है यह पांच है चार पांच नौ लिख ले चार टैन स्क्वाइर एक्स बटी दो मैसे पांच टैन स्क स्क्वाइर एक्स बटे दो मिलेगा अब बचो ऊपर आप देख सकते हो इसको हम यहां पर बन प्लस टैन स्क्वाइर एक्स बटे दो को यहां पर सैक स्क्वाइर एक्स बटे दो लिख सकते हैं बोलो लिख सकते हैं बच्चों के नहीं लिख सकते हैं इसको बन प्लस टैन स्क् प्रतिस्थापन करते हैं यहां से 10X बटे 2 को हम टी मालेते हैं आउखलन कर देए 10X का अउखलन होता है सैक स्क्वाइर एक्स बते 2 x बते 2 का करोगे तो एक बते 2 और डी x बराबर में यहां लिखा जाएगा dt दो यहां से हटाओ दो से यहां गुणा हो जाएगा मतलब सेक स्क्वाइर एक्स बटे दो इंटू में dx बरावर हो जाएगा 2 इंटू में dt ठीक है बच्छो इसको हम यहां पर 2 dt लिखेंगे और नीचे दो को ध्यान दें क्या करना है ऊपर तो हमें 2 dt मिल जाएगा जबकि नीचे यह 3 का स्क्वाइर लिखा है यह तो ठीक है माइनस इसको हम क्या लिखेंगे इसको हमने माना है दो यहां पर लिखना है ट का इसक्वाइर तो बच्छो आप देख सकते हो जहां से 2 तो बहर निकालो और यह 2 dt बटे में या तीन का square minus t ka square बच्चो कौन सा formula है बता सकते हो बहुत अच्छे से बता सकते हो यह हमने दोखो यहां पर एक बटी में a का square minus x square into dx यह हमारा दोखो फॉर्मिट है न तो यह क्या होता है इसको क्या लिखते हैं एक बटी में 2a into log a plus x upon में a minus x से लिखते हैं याद करो plus constant ठीक है तो यही चीज़ हमें यहां पर लिख देनी है दोखो यह two हमारे पास पहले से है क्या लिखना है एक बटे में 2a a का मान कितना है तीन है एक का मान कितना है तीन एक बटे दो तो cancel कर सकते हो एक बटे 3 लिखो इंटू में लॉग यहां से 3 प्लस अब T की बैलु लिख रहे हैं T की बैलु कित्ती लिखनी है बच्चो यहां से 2 वराबर है 10 X बटे 2 तो यहां पर आपको लिखना है 10 X बटे 2 बटे में 3 माइनस 10 X बटे 2 यहां लिखोगी प्लस एक constant य यहां पर ऐसे करना है समा कलन करना है यह लिखा है अंडरूड 10X प्लेस अंडरूड कोटेक्स इंटू कैसे करना है एक काम तो सीधा सीधा यह दिखाई दे रहा है कि अगर हम चाहें तो अंडरूड 10X दोनों जगह से कॉमल ले सकते हैं तो अगर अंडरूड 10X कॉमल लें तो हमें यहां से बन मिलेगा प्लस का निसान लगाएं और यहां से अगर अंडरूड 10X से भाग करेंगे तो यहां पर एक बटे में 10X मिलेगा ध्यान से समझो मिलेगा की नहीं मिलेगा बच्चो यहां करके दिखा देते हैं देखो यहां पर यह लिखा है अंडरूड 10X और भाग काई से करना है अंडरूड 10X से भाग करना है तो बच्चो इसको हम अंडरूड 10X को भी हम एक बराबर एक बटे 10X होता है कि नहीं और यह हमारे पास अंडरूड में 10X लिखा है तो 10X अंडरूड 10X और अंडरूड 10X का जब हम गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा एक बटे लिखा कि नहीं 10X मिल जाओंगा तो इस तरीके से हमें यहां से कौमन दिखाइदिया अंडरूड 10X यह का मैं यह कह हैं 10x बरावर 10x बरावर में t का square कह सकते हैं यहाँ पर इसका derivative निकालो 10x कावकुलन पता है sec square x होता है और यह dx बरावर में यहाँ t square कावकुलन 2t इंटू में dt लिखना है और dx का मान निकाला जाए तो 2t इंटू में dt बटे में यहाँ पर sec square x आ जाएगा सेक square x को भी हम बदलें 10 के पदों में तो 2t इंटू dt बटे में sec square x को 1 प्लस 10 square x लिख सकते हैं और यहाँ से आप देख सकते हो 2t इंटू में dt बटे में 1 प्लस यह 10 square x है दो खो ध्यान दें अगर 10 का square करोगे तो t की पावर 4 हो जाएगी तो यहाँ पर हमें 10 square x के जगा पर t की पावर 4 लिखनी है बचो यह हमारे पास dx का मान निकल के आया अब देखो इस प्रशन को हम यहाँ से क्या बनाने जा रहे हैं थोड़ा ध्यान से देखो इस प्रशन को यह है आई बरावर समा कलन यहाँ से इसको हमने मान लिया है t तो यहाँ तो इसको t लिख देते हैं इसके बाद ब्रैकेट लगा के हम 1 प्लस में 1 अपॉन में इस पर हम 10 x को क्या लेखेंगे t का square लेखेंगी यहाँ t square लेखेंगे और dx को हम क्या लेखेंगे टू टी इंटू में डी टी बटी में यहाँ लेखना है 1 प्लस टी की पावर कोर बोलो बच्चो इतनी बात समझ में आई यहाँ तक बात के लिए रारी समझ में और थोड़ांगे बढ़ा है तो यह हमारे पास दोखोई इस प्रकार से हम लिख सकते हैं आई बराबर इंटी ग्रिसन यह टी है यह टी है दोनों का गुणा करो टी स्कॉयर हो जाएगा टू समाकलन से बाहर कर लो तो टू हमें समाकलन से बाहर लिखना है ये T square into में DT बटे में देख रहे हो ना ये T और ये T दोनों का गुणा कर दिया T square into में DT और बटे में यहाँ पर भी दोखों हमने T square प्लस 1 upon T square क्या लिखना है T square दोखों T square प्लस 1 upon में T square लिखना है ठीक है into में DT और नीचे इस पूरे को दोखों 1 plus T square को 1 plus T की पावर 4 को जिखना है ठीक है ये दोखों इससे कैंसल हो रहा है ठीक है अब हमारे पास ये प्रशन इस प्रकार से यहां से बन जाएगा टू समाकलन ऊपर है T square प्लस 1 और बटे में यहां पर है T की पावर 4 प्लस 1 into में DT ये हमारे पास प्रशन है बचों कभी कभी यही प्रशन पूछा जाता है ऐसे प्रशन पूछा जाता है कि समाकलन X square प्लस 1 upon में X की पावर 4 प्लस 1 into DX इसका समाकलन करिए यही प्रशन है तो इसको आप ऐसे समझों कि यह भी प्रश्ण आपका सॉल्व हो रहा है साथ में ठीक है क्लियर बचो तो अब यहां पर हमें क्या करना है अगर ऐसे फॉर्मीट में होता है कि उपर टी स्कॉयर प्लस बन नीचे टी की पावर चार प्लस बन है ना उपर दो गात नीचे चार गात ऐसा अगर है तो हम इसको एक्स स्कॉयर से यहां टी स्कॉयर से भाग करना है क्या करना है टी स्कॉयर से अंसवर हर्मय भाग करना है टी स्क्वाइर में टी स्क्वाइर से भाग करोगी तो एक बटे टी स्क्वाइर मिल जाएगा बटे में यहाँ टी स्क्वाइर से भाग करो तो टी की पावर चार है दो गात बचाएगा प्लस यहाँ से एक में भी हमें टी स्क्वाइर से भाग करना है तो एक बटे टी स्क्व पूलबर्ग और ऐसा पूलबर्ग बनाना है जो जिसका डेरिवेटेव उपर मिल जाए तो बच्चों यहां पर हम माइनस का दो प्लस का दो मतलब दो घटा दें दो जोड़ दें दो घटाने और दो जोड़ने से होगा क्या दोको बन प्लस बन अपॉन टी स्कॉार इन टू म माइनस इन दोनों के गुणा का दोना यहां पर है और प्लस के बाद यह प्लस का दिसान और यहां पर हम अंडरूर दो का स्कॉार लिख सकते हैं बोरो लिख सकते के नहीं तो बच्चों यहां पर देखो अब इसको अगर हम यहां पर कुछ और मालने मतलब यहां पर इसको अगर ऐसा माल लिया जाए कि इसको ये यू फलन हो गया, टी स्कॉाइर माइनस एक बटे स्वरी, टी माइनस एक बटे टी को हम यू माल ले, है ना, इस पूरे को क्या माल ले, यू, तो अगर इसका हम आउकलन करें, तो उपर ये हमारा ये मिल जाएगा पूरा, बरावर, सोरी, डी टी बरावर डी यू लिखना है, क्या लिखना है, डी टी बरावर में डी यू, तो बटे में यहाँ पर इसको हमने माना है यू, तो यू का हो जाएगा इसकॉाइर, और प्लस में यहाँ पर अंडरूर दो का इसकॉाइर, बच्चू अब आप देख सकते हो यहां पर लेखना है यहां पर दो तो हमारे पास एक स्क्वायर का उकलन होता है एक बटे ए ए मतलब अंडरूर दो टैन इनवर्स एकस एकस का मतलब यू है बटे में ए का मतलब अंडरूर दो है प्लस एक कोश्टेंट लगाना है बस यह इसका अंसर हो जाएगा पस इसकी बैलू अपर रख देनी है तो को यहां से इसको कैंस तो दोखो यहां से T-1 बटी लिखनी है कितना लिखना है T-1 बटी लिखना है बटे में अंडरूट 2 यहां से अंडरूट 2 लिखो और प्लस कॉश्टेंट इसको थोड़ा और आंगे बढ़ा हो तो यहां से लिख सकते हैं अंडरूट 2 ये under root 2 के साथ में t का गुणा हो जाएगा ठीक है और plus constant अब t की value रख दी जाएगा बस समझो answer मिल जाएगा हमें ठीक है t की value बताओ t की value बताओ दोगो t square की value तो 10x लिखना है तो ये t square है इसको तो हमें लिखना है 10x minus में बंजियों करती हूँ बते में ये हमारे पास है under root 2 into में t t की value किती लिखोगे t की value है under root x तो यहाँ पर लिखना है under root 10x है ना कितनी लिखना है under root 10x और plus constant टीकी वैलू दोखो किती लिखनी है अंडरूट 10x तो यहां पर यहां भी अंडरूट है यहां भी अंडरूट है दोनों पर एक साथ लगा सकते हो ऐसा भी कह सकते हो अंडरूट दो इंटू में 10 10 inverse 10x-1 upon में अंडरूट का पूरा निसान लगा के टू 10x ऐसा भी आप लिख सकते हो प्लस कॉश्टेंट लगा दू बच्चो यह इसका देखो आंसर हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से बच्चो यह भी आपको समझ में आया होगा किसी प्रकार की बच्चो कोई भी अगर सम समस्या लग रही है तो कमेंट सेक्चर में कमेंट करके हमसे आप जरूर पूंच सकते हो और बाइदबे अगर हलकी पुल की कोई समस्या है न तो वीडियो को एक बार दुबारा रिवर्स करके देख लो आराम से पूरा समझ में आएगा एकदम किलियर हो जाएगा सारी बात रिष्चित समाकलन के इंपोर्टेंट को सभिए बहुतिं अध-उपॉर्टेंट को सभिए में लगातार है उन्हींग क्रेंट किया बहुत ही महत पूर्टी को सब्सें ऑर और विल्साध में उनके नोर्स بी बनाना है जिससे कि आपके एग्जाम के दिन आप उनका कुश्चन धमाकेदार यह बिल्कुल आसान सा कुश्चन है integration 021 x into e की पावर x का समाकलन करना है यह हमारा पहला प्रश्न है ठीक है बिल्कुल आसान प्रश्न है जैसा कि आप देख पारे हो यहाँ पर यह दो फलन का गुड़न फल है इसमें आपको खंचा समाकलन लगाना है प्रश्न है बाकि इस प्रोस्स वही करनी है जो अब तक हम लोग करते रहे है ठीक है तो क्या करना है यहाँ पर दोखो यह अल्यवरिक फलन है इसको पहला फलन मानना है यह आपका एक्सपोनेंसियल जो दूसरा हो जाएगा अपने आप तो इस तरीके से आपको दोखो पहला फलन योंकातियों लिखना होता है दूसरे का समाकलन करना है ठीक है पहला फलन योंकातियों लिखना है एकी पावर एक्स का समाकलन एकी पावर एक्स होता है लिमिट हमारे पास ह दो खो 0 to 1 फिर माइनस का निसान लगाओ फर्ष्ट परन सेकंड का समा किलन के बाद माइनस समा किलन करना है 0 to 1 तर और फर्ष्ट का करना है आउकलन मतलब x का आउकलन x के साब एक लिखना है जबकि e की पावर x का समा किलन e की पावर x ही होता है इंटू में ds बचो इसका हम दुबारा से फिर समा किलन करते है ठीक है तो यहां लिखना है x into e की पावर x लिमिट 0 to 1 है बिल्कुल ठीक है माइनस e की पावर x का समा किलन e की पावर x लिखना है और ये 0 to 1 लिखना है बस अब लिमिट रख दी जाए तो अंसरा मिल जाएगा पहले हमें उपर वाली अप माइनस का निसान लगा के हम नीचे वाली लिमिट रखते हैं तो ये x का मान 0 लिख दें तो ये 0 हो जाएगा काम खतम ठीक है माइनस इसी प्रकार ये करना है तो को e की पावर यहां पर x का मान 1 लिख दें फिर माइनस का निसान लगाओ e की पावर ये 0 लिख दें ठीक है अ बच्वो यहां पर इसका अंसर एक हमें मिल जाएगा करक्ठ है सिंपल सा प्रस्ण था ठीक है चलिए आगे और प्रस्ण देखते हैं बच्वों यहां पर एक और अंगला प्रस्ण देखते हैं दूसरा प्रस्ण देखो बच्वों यहां पर यह है हमारे पास इंटिग्रेशन करना है 1 to root 3 तक इंटिग्रेशन करना है 10 inverse x upon 1 plus x square into dx इसका हमें मान ग्याद करना है देखे वच्वों कैसे करोगे यहाँ पर आप देख पारोगे बिल्कुल एक दम सीधा सीधा है ना अभी तक आपने जो समकलन किये हैं उन्हीं प्रुष्णों को यहाँ पर केबल लिमिट के साथ जोड़ा गया है बाकि कुछ जाधा नहीं करना है बाद में लिमिट लेना है यहाँ से समझो है ना तो पर हमें क्या करना है यहाँ पर हमें 10 inverse x को मान लेना है t और इसका derivative होता है एक बटे 1 प्लस x square into dx बराबर यहाँ लिखना है dt ठीक है बचो तो उपर आप देख पा रहे हो यह है एक मान लेते हैं इसको एक और upon में 1 प्लस x square into dx इसको हमें क्या लिखना है dt जबकि इसको हमने क्या माना है t इसको t माना है तो यहाँ पर हमें लिखना है दोखो आई बराबर integration एक और सीधी सीधी बाद बचो यहाँ पर यह भी पता है आपको कि जब कभी भी हम निश्यत समाकलन के प्रश्णों में जब हम प्रतिस्ठापन करते हैं तो उसकी limit भी change कर लेते हैं ठीक है तो limit change करते हैं अगर यहाँ पर दोखो पहले इस वाली limit को change करें जब x का मान एक रखें तो यहाँ पर दोखो 10 inverse 1 हो जाएगा तब t का मान बच्चों यहाँ से pi बटे 4 हो जाएगा 10 inverse 1 का मान कितना होता है pi y 4 होता है कि नहीं और इसी प्रकार बिलकुल जब उपर वाली limit x क का मान अंडरूर 3 लिखा जाए तो यहाँ से t का मान कितना हो जाएगा 10 inverse अंडरूर 3 मतलब 60 अंस पर होता है तो यहाँ पर t बराबर pi y 3 लिखना है तो बच्चों इस तरीके से यह हमारा प्रश्न बदल के यहाँ पर जो एक limit थी वो तो बदल के हो जाएगी जो lower limit थी वो क अब बच्चों यहाँ पर हम इसका समाकलन करेंगे दोखों t का समाकलन हो जाएगा t square बटे 2 और इस पर limit pi बटे 4 से pi बटे 3 लिखनी है ठीक है तो अब limit रखने का वही तरीका पहले upper limit रखनी है फिर minus lower limit रखनी है बच्चों बटे में जो 2 लिखा है इसको हम बाहर निकाले एक बटे 2 अब t की बैलू लिखेंगे pi बटे 3 और pi बटे 3 का यहाँ लिख देते हैं square फिर minus का निससान लगा दें और t का मादा pi बटे 4 लिख दें तो pi बटे 4 का ќहाँ पर square लिख देते हैं ठीक है आँगे दो हम्हों एक बटे 2 pi का square बटे यहाँ 9 लिख दें minus 1 पाई का स्क्वाइर बटे में 4 का स्क्वाइर 16 लिख दें तो इस तरीके से दो को एक बटे दो यहां से 16 और 9 यह दो को 16 गुड़े 9 यह से मा जाएगा है ना तो यहां लिख देते हैं 16 पाई स्क्वाइर माइनस में 9 पाई स्क्वाइर तो इस तरीके निम्मा 144 होता है यहां से 144 हो जाएगा दो से और multiply कर दो तो 7 पाई का square बटे में 288 आपको यहां पर इसका answer में रहेगा ठीक है बच्छो तो इस तरीके से आसान प्रशन है ना बिल्कुल आसान है यह छोटे छोटे जो एक एक नमर या दो दो नमर के पूछे जाएंगे तो व कुछन बच्चो नोट करना है परिच्छा की दिन आपको समय कम मिलता है इसलिए आप परिच्छा की दिन इसका अच्छे से रिबिजिन कर लें ठीक है सारी कुछे ने बहुत ही महत्पूर्ट कुछें है ठीक है चलिए आंगे प्रशन तीसरा देखते हैं यहां पर अंगला भी पुर्श्ण बच्चो छोटा है लिखाए यहां पर 0 से पाई बटे 2 इसका समाकलन करना है दोगो समाकलन करना है 0 से पाई बटे 2 0 से पाई बटे 2 log 10x क्या है यह log 10x और dx इसका हमें समाकलन करना है दो हो दिहानने वand कैसे करो गे गोज़ी कभी भी आप याद करो पिष्ले उसमें इसका पहले वाला वीडियो जो है उसमें इसके सारी बात है जब पढ़ाई थे तब आपको इससारी प्रॉपर्टीज पढ़ाई थी कि अगर अगर ऐसा हो कि 0 से a f x dx इस प्रकार से कोई फलन का integration करना है 0 से a लिखा हो अगर limit में तो हमें इसके समाकलन को इस तरके से 0 से a f of a minus x into dx इस प्रकार से लिख लेना होता है ठीक है तो यही property यहां पर हमें दोहरा देनी है दोखो यहां पर क्या करना है integration 0 से pi बटे 2 लिखा है log यहां पर 10 लिखा है न 10 इस x को हमें लिखना है pi by 2 minus x लिखना है into dx ठीक है बचो यहां से आप देख पा रहे हो इस पर हम एक number डालेते हैं पहला और यहां पर इसको और solve करेंगे 0 से pi by 2 यहां से है log 10 pi by 2 minus x बराबर होता है cot x तो यहां पर हम cot x लिखेंगे into dx अब यहां पर इस पर हम दूसरा number डालेते हैं ठीक है यह हमारा दिया गया प्रश्ण है इस पर हमने property यह वाली apply की है तो इसके बाद यहां पर इसके दूसरा sumi करणों का अपस में यहां पर जोड़ देना है क्या करना है sumi करण 1 plus 2 करना है अगर इन दोनों sumi करणों को जोड़ दिया जा आई बटे दो limit है यह जब dx common चला जाएगा तो log 10x plus log cot x आपको यहां लिखना है क्या लिखना है log 10x plus यहां लिखना है log cot x यह लिखना है और into में dx ठीक है बचू अब log 10x plus log cot x को यहां पर सीधा सीधा दो क्या करना है integration 0 से pi by 2 इसको लिखना है log 10x और into में यहां लिखना है log 10x लोग m plus log n बराबर क्या होता है log m into n होता है तो log 10x into में cortex इस परकार से लिखना है ठीक है और into में dx अब बचो आप देख पा रहे हो यहां से 10x और cortex का जो गुणन फल होता है वो कितना होता है यह भी आपको पता है 10x into cortex बराबर एक होता है क्य बगर हम 10x की जगा एक बटे 10 लिखें तो 10 से 10 कट जाएगा यह कई तो बचाएगा और यह भी आपको पता है कि log 1 की value 0 होती है तो यहां से दो को 2i बराबर integration 0 से πाई बाई 2 और इसकी value स्वयम में 0 होती है बचो आपको पता है इसकी value कितनी होती है 0 तो 0 का किसी में भी multiply कर होगी बच्चो पूरा 0 हो जाएगा मतलब 2i बराबर 0 इसलिए i बराबर क्या लिखना है 0 लिखना है यह हमारा इसका answer रहेगा ठीक है बच्चो समझ में आ रहा है किसी प्रकार की कोई समझते है नहीं तो बच्चो वीडियो को like जरूर करो है ना आंगे बढ़ते हैं अंग t माल लें यहां पर अगर x square को t माल लें तो alkaline कितना हो जाएगा x square का 2x हो जाएगा dx बराबर यहां dt लिख लेते हैं और x into dx बराबर हो जाएगा बन बाई 2 into dt ठीक है तो बच्चो यहां से आप देख सकते हूं यह x है into में dx इन दोनों का गुरन फल एक बटे 2 dt लिखना है और यहां पर e की power इसको हमने t माल लिया है तो e की power t लिखना है ठीक है अब अच्चो बात रहती है limit की limit change कर लेते हैं यहां पर दोको जब x की value हम 0 लिखेंगे यहां पर x का मान 0 लिख दें तो t का मान 0 हो जाएगा बिलकुश सही है और जब x का मान हम 1 लिख दें तो t का मा लिमिट वारी रहेगी x into dx को हमें 1 बटे 2 dt लिखना है और e की power t लिखना है क्या लिखना है e की power t into 1 बटे 2 dt लिखना है correct बच्चो एक बटे 2 बाहर निकल लिया जाए अब e की power t का समाकलन पता है e की power t होता है और हमें 0 से 1 limit दी गई है इस प्रकार से 1 बटे 2 यहां से पहल लिमिटर था अपर लिमिटर लिखते हैं t का मान किता लिखेंगे 1 फिर माइनस अब लोवर लिमिटर रखेंगे t का मान 0 लिखेंगे ठीक है तो बस यही इसका अंसर है 1 बटे 2 e minus यहां पर तो को जब 0 power किसी पर भी 0 power होती है तो इसको हम 1 मानते हैं यह है बच्चो इसका ठीक है एक बटे दो ए माइनस पन खरेक्ट वच्छो तो चलिए अंगले सवाल क्यों राते हैं अंगला प्रश्ण वच्छो यहां से हमारे पास है यह कोई प्रोपर्टी पर ले लेते हैं यहां पर दोखो जीरो टू पाई वाई टू साइन की पावर चार एक्स इंटू में इसका हमें समाक्लन करना है बच्छो देखो धेहन से कैसे करना है इसको भी हम आई वरावर लग लेते हैं जीरो से पाई वटे तो कहीं भी वच्छो जीरो से एक़ फॉर्मीट में अगर लिखा है तो आपको प्रोपर आटी हमने बताई आपको वही याद रखनी है क्या बत करना है 0 to a f of a minus x into dx ये हमें लिखना होता है ठीक है बच्चों तो इसी फ़र्मेट में हमारा ये भी प्रश्ण है 0 से पाई वाई टू लिमिट दी गई है तो क्या करना है आपको देखो पहले तो आप प्रश्ण जोंकातियों लिखो साइन की पावर 4x अपोन में साइन की पावर 4x साइन की पावर 4x प्लस कोस की पावर 4x और इंटू में dx ये हमारे पास एक पहला एक्वेशन मान लेते हैं ठीक है अब इस पर हम ये वाली प्रॉपर्टी यूज करेंगी तो को प्रॉपर्टी यूज करोगे तो 0 से पाई वा रहती है लेकिन A मैंसे X घठा देते हैं बस यहां पर भी वही करना है पाई बाई टू मैंसे X घठा देना है तो यह हो जाएगा साइन की पावर चार X के जगह पर लिखना है पाई बाई टू माइनस X लिखना है इन्टू में डी एक्स और यहां भी X के जगह पर पाई बाई two minus x लिखना है क्या करना है sine की power 4 pi by two minus x लिखना है और यहां भी हमें वही काम करना है cos की power 4 pi by two minus x लिखना है correct बचूँ आंगे यहां पर एक बात सीधी सीधी है कि भई अगर sine 90 minus theta मतलब pi by two minus theta sine pi by two minus theta बराबर cos theta होता है यहां पर आपको लिखना है cos की power 4x इन्टूटी x यहां भी वही बात है इसको भी लिखना पड़ेगा cos की power 4x और cos pi by two minus x बराबर sin x होता है तो यहां पर यह sine में बदल जायागा तो sine की power 4x लिखना है ठीक है बचूँ इस पर हम दूसरा number डाल देते है आप क्या करना है पहला equation यह है दूसरा equation यह है दोनों समी करणों को यहां जोड़ दे क्या करना है जोड़ दे तो समी करण 1 plus 2 1 plus 2 यहां से 1 और 2 दोनों समी करणों को जोड़ें तो i और i को जोड़ के हमें 2i लिखना है ठीक है, इंटीगरेशन जीरो से पाई वाई टू, यहां से बच्चों देखो, यह डी एक्स है, यह डी एक्स है, दोनों जगे डी एक्स बरावर हैं, हर दोनों के बरावर हैं, देखो हर दोनों के बरावर हैं, क्या करना है, यह अंस और यह अंस दोनों को जोड़ देना है, क की पावर 4X प्लस कोस की पावर 4X ठीक है वच्चो समझ में आई बात ये फिर से एक बार समझो यहाँ पर इन दोनों को जब जोडते हैं तो दोकर लिमिट तो दोनों की से में यहाँ तो कुछ करना नहीं है अब अंस में लिखा है यहाँ पर दोको डी एक्स और डी एक्स भी कॉमन है यहाँ हर में जो लिखा है वो भी दोनों का कॉमन है की वर साइन की पावर 4X और यह प्लस कोस की पावर 4X इनस में हर दोनों की बरावर हैं तो अंस अंस जोड़ रहना है बस ऐसे समझाना इनको जोड़ देना है और dx दोनों जगे से common है तो बचो आप यहां से दोखों यह cancel हो रहा है तो क्या मिल जाएगा 2i बराबर integration 0 से pi by 2 यहां पर बन मिलेगा और बन का समा किलन हमें पता है x होता है तो 2i बराबर यहां लिखना है x limit रखनी है 0 से pi by 2 खीक है अब यहां से limit रखते हैं दोखों 2i बराब से 0 ऐसी तो लिखेंगे आई की value निकालोगे तो दो से और भाग लग जाएगा तो पाई वाई 4 लिख देना है ठीक बच्छो यह इसका answer होगा बहुत ही उम्मदा सवाल है बच्छो सारी प्रश्ण प्रिवेस यहर में बहुत लगात लगातार पूछी गई है ना तो बहु आते हैं अंगले प्रिश्ण की और अंगले प्रिश्ण की और बढ़ते हैं देखें यहां पर वच्छो एक और प्रिश्ण लेते हैं यह हमारे पास integration integration की लिमिट है हमारी 0 से infinity 0 से infinity यहां पर लिख देते हैं लोग x प्लस एक बटे x इंटू में dx अपॉन में 1 प्लस x स्क्वाइर 1 प्लस x स्क्वाइर इसका हमें समा कलन करके अंसर बताना है बच्छो देखें क्या मज़ेदार पूस्टन है बच्छो बहुत बार पूंचा ग जीरो टू infinity और लिखना है लोग x प्लस एक बटे x इंटू में dx अपॉन में 1 प्लस x स्क्वाइर लिखना है ठीक है यहां पर दोखो कैसे बचो यहां पर प्रतिस्था पर पहले करना है यहां से हम ऐसा लिख लेते हैं माल लेते हैं कि x का मान 10 थीटा है माल लेते हैं x बरा बराबर हो जाएका 10 थीटा का उकलन होता है 6 स्क्वार थीटा इंटू डी थीटा ठीक है जब बचो प्रतस्थापन करते हैं तो लिमिट भी चैन्ज करनी होती है क्या करते हैं यहां पर दोखो जब x की वैलू पहले 0 नीचे वाली लिमिट पहले चैन्ज कर लेते हैं जब x कमान 0 लिखें तो यहां पर दोखो x कमान 0 लिखते हैं यह 10 थीटा कमान 0 कहां पर होता है थीटा बराबर 0 पर होता है ठीक है एक्स कमान यहां पर 0 लिख दें तो 10 थीटा कमान 0 तो थीटा बराबर 0 होगा है ना जब x कमान यहां से दोखो अनंत रख दें कितना इंफिनिट रखें x का मान अनन्त रख दें तो 10 theta का मान infinity कहां पर होता है pi by 2 पर होता है तो आपको लिखना है theta बरावर pi by 2 हो जाएगा तो limit हो गई 0 से pi by 2 और ये प्रश्ण आपका इस प्रकार से बदल जाएगा 0 से pi by 2 limit हो गई आपको लिखना है log यहां देखिए x का मान लिखना है 10 theta फिर plus का निसान लगाओ एक बटे 10 theta x के जगा पर 10 theta लिख दो bracket close करो और dx की value कित्की रिखनी है dx की value लिखनी है sec square theta into d theta लिखना है बटे में 1 प्लस यहां पर x का मान 10 theta लिखो तो 10 square theta correct बचो अब सीधी बात तो यह है कि 1 plus 10 square theta भी sec square theta ही होता है तो इसको इससे cancel कर सकते हो next step में कर लेते हैं देखो integration 0 से pi by 2 log यहां से देखिए इसको थोड़ा और हल करें तो इस प्रकार से यहां पर लिख सकते हैं यह आपका sine sine बटे cause में बदल देते हैं यहां पर दोको इसको लिख देते हैं sine theta upon cause theta ठीक है plus इसको लिख देते हैं यहां पर दोको एक बटे 10 एक बटे 10 का मतलब cause theta होता है और cause theta को हम लिख सकते हैं cause theta upon sine theta लिख सकते हैं ठीक है बचो और यहां से देखो सेक स्क्वाइर थीटा है और अपॉन में इसको भी हम सेक स्क्वाइर थीटा लिख दें और डी थीटा ये हमारा ये कैंसल हो जागा ठीक है अब देखिए इसको और अंगे बढ़ाएं तो ये हो जाएगा जीरो से पाई बाई टू लोग यहाँ से देखिए ऐलसियम आ ठीक है और ये हमारे पास डी थीटा ये जो काते हो आंगे देखते हैं बचों यहाँ से ये हमारे पास अब आंगे बढ़ते हुए हम पहुंच रहे हैं जीरो से पाई बाई टू जीरो से पाई बाई टू और ये है लोग अब आप उपर वाले इस फलन को देखो ध्यान से स isquire theta plus cos square theta बड़ाबर один ہوتा है तो उपर आपको लिखना है एक और नीचे आपको लिखना है sin theta into me cos theta लिखना है ठीक है इंटमें d theta इतनी भाट ठीए क्या इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है जीरो से पाई वाई टू लॉग और यहां पर इसको ऐसे लिखने है साइन थीटा इंटू कॉस थीटा की होल पावर माइनस बान इंटू डी थीटा लिख सकते हैं बच्छो इसी परकार की कोई समझ्या नहीं है ना तो अब यहां पर लॉग एम की पावर एन होती है तो इस एन को पहले लिखते हैं तो माइनस एक पावर पहले आ जाएगा तो यहां पर आपको लिखना है जीरो से पाई वाई टू यह माइनस आ गया यह वाला और जीरो से पाई वाई टू यहां पर लेखना है log sin theta into my cos theta into my d theta अब एक और आगे दोखो एक और बात आगे दोखो कि log m into n बराबर क्या होता है log m into n बराबर होता है log m plus log n होता है यहां से देखी minus का sign है integration की limit 0 से pi y 2 और इसको हम लिख सकते है log sin theta plus log cos theta और into my d theta दोखो ऐसे इसको भी लिख सकते है ठीक है बच्चो और आगे की बात कुछ इस प्रकार से लिख समझो 0 से pi y 2 और यहां पर log sin theta है into d theta यहां पर minus का निसान हो जाएगा integration की limit है 0 से pi y 2 अलग अलग दोनों के सवालों के integration अलग लिख देते हैं log cos theta into my d theta ठीक है और थोड़ा आगे बढ़ा है तो यहां से दोखो minus integration 0 से pi y 2 और log sin theta into my d theta minus यहां पर दोखो बच्चो ऐसा करते हैं 0 से pi y 2 लिखे और log इसको हम cos को ऐसे लिख दें दोखो cos यह थीटा और theta को लिख दें pi y 2 minus theta अभी जो property बताई थी उसका हमने यहां पर दोखो फिर से जूज कर लिया है ना कौन सी property है 0 to a f x dx बराबर होता है 0 to a f of a minus x into dx तो यहां से हमने theta मैं से pi y 2 मैं से theta को घटा के लिख लिए खिक है इसके बाद दोखो अंगली बात समझो 0 से pi y 2 लिखना है into में log sin theta into में d theta लिखना है minus यहां पर cos 90 minus theta cos theta cos pi y 2 minus theta बराबर sin theta होता है क्या होता है बच्छो sin theta तो यहां से लिखना है 0 से pi y 2 और इसको लिख देते हैं log sin theta into में d theta लिख लेते हैं ठीक है बच्छो अब समझो दोनों बातें यह कहीं है जोड़ तो वई इसको जोड़ देते हैं तो इस परकार से minus में हो जाएगा 2 integration 0 से pi y 2 into में log sin theta into में d theta बच्छो यहां पर एक बात और समझनी है कि यह आपका जो दिखाई दे रहे ना यह पूरा फलन 0 से pi y 2 log sin theta d theta इसको हम एकदम एक सूतर के रूप में मान लेंगे हलाकि यह भी एक अलग आप अलग से ही प्रश्ण है समझो है ना और यह प्रश्ण बास्ता में एक सर्व समका की तरीके से है सूतर के तरीके से है इसका पूरा डिरेक्ट मान आप लिख सकते हो इसको याद रखिए का मान इस पाई वाई 2 log 2 होता है अभी हम यहां पर इसको प्रूब करके दिखाएंगे है ना एक प्रश्ण लेंगे इसी यह प्रश्ण बहुत बार परिक्षा में पूछा गया है जिरो से पाई वाई 2 log 7 theta d theta का मान इतना सिद्ध करके दिखाओ बहुत बार पूछा गया अभी हमें एक प्रश्ण यही प्रश्ण ले ले लेते हैं अपकी बार ठीक है तो यहां तो हमने इसकी डारेक्ट बैलू रख दी इस पूरे की डारेक्ट बैलू याद रखना आपको है ना आप भी वहाँ परिष्ण में लिख सकते हो कोई ऐसा नहीं है कि आप नहीं लिख सकते हो जीरो से पाई वाई 2 log 7 theta d theta यह total होता है मानस पाई वाई 2 log 2 आप डारेक्ट रख सकते हो ठीक है फॉर्मूला की तोर पर इसको याद रखना है तो यहां से दो को बचो यहां इसमें आप भी डारेक्ट कर सकते हो याद रखिए जीरो से पाई वाई 2 log 7 theta d theta का मान होता है मानस पाई वाई 2 log 2 डारेक्ट याद रखना है ठीक है अभी अब इसी प्रश्ण को ले लेते अंगले बार में है यह भी हमने बताया कि अपने आप में एक प्रश्ण है और बहुत बार पूछा गया है है ना है तो फॉर्मूला लेकर यह बहुत बार पूछा गया है सिर्द करके दखाओ जीरो से पाई वाई 2 log 7 theta d theta बराबर होता है मानस पाई वाई 2 log 2 ठीक है अंगला प्रस्ण यहीं हो जाएगा चलिए इसको नोट कर लेते हैं और यही प्रस्ण देखते है है जीरो से पाई वाई 2 log 7 theta d theta को हम इतना कैसी प्रोब कर पाएं ठीक है इसको रब कर लेते हैं और इसी प्रस्ण पर आते हैं दोगों बिल्कुल है ना यहां पर हम देखते हैं कि integration करना है देखिए यह हमारे पास है question integration करना है जीरो से पाई वाई 2 log sin theta लिखते हैं या sin x लिखते हैं एक कई बात है है ना अगर sin x लिखेंगे तो हमें dx लिखना है जीरो से पाई वाई 2 log sin x dx की वैलू आपको माइनस पाई वाई 2 log 2 यह मिलती है यह सिद्ध करने को भी आता है कि सिद्ध करिये यह बराबर यह होता है ठीक है बहुत बार आया है बहुत बार ऐसे कह सकते हैं इस पर इंपोर्टेंट पर चार चांद लगा दूआ ऐसी समझो बात है ना बहुत इंपोर्टेंट है बच्छो चलिए यहां पर आई बराबर इंटिकेशन जीरो से पाई वाई 2 लोग साइन एक्स इंटू डी एक्स इसका हमें समाकलन करना है किस प्रकार करोगी दोखो यहां पर दिया गया प्रशन होता है उसको हम आई बराबर लेकिशन नमबर एक डाल लेती है जैसा कि आपको पता है कि जीरो से ए फॉर्मेट में हमारी लिमिट होती है तो उस पर हम प्रॉपर्टी जो लगाते है वो कौन से होती है इस पाई बाई टू मैंसे हमें क्या करना है एक्स मैंसे घटा देना है है ना वही प्रॉपर्टी यहां पर हम दोखो लगा देते है जीरो से पाई बाई टू और यहां लिखना है लोग साइन एक्स के जगह पर लिखना है ठीक है बचो कौन सी property लगाई है जो हमने property लगाई है वो यहां पर आपको लिखनी है 0 से 5 0 से a लिख देते हैं 0 से a f x into dx बरावर होता है integration of 0 to a f of a minus x into dx यह हमारी property होती है इसको याद रखना होता है ठीक है तो यह हमने बचो लगाई है property और इससे result हमें क्या मिलेगा देखो 0 से pi by 2 और यहां पर log sin pi by 2 minus x बरावर cos x होता है तो यहां पर cos x लिखना है into dx ठीक है बचो इस पर हम एक दूसरा number 2 डाल देते हैं अब क्या करना है यहां पर दोनों समीकरणों को जोड़ देना है तो यहां पर लेखेंगे समीकरण 1 plus 2 से 1 और 2 के जोड़ने से क्या मिलेगा देखो यहां पर जोड़ देते हैं आई में इस आई को जोड़ें तो यहां पर हमें मिल जाएगा 2 आई और यहां से बराबर का चिने लगाओ अब बचो यहां पर देखो जब जोड़ा होगी तो इसको इससे जोड़ना है भई dx और dx common आ जाएगा लिमिट भी तो अब दोनों पर एक ही है तो लिमिट रेखनी है 0 से πाई वाई 2 और log sin x में log cos x जोड़ देना है लोग साइन एक्स प्लस लोग कोस एक्स इंटू में डी एक्स ठीक है बच्छो किलियर बात है अच्छा वई अगर ये किलियर है तो अब हमें ये बताओ कि आगे वाली प्रोसेस लोग एम प्लस लोग एन वाली दिखाई देने लगी है और लग एम प्लस लोग एन बरवर लोग एंटू एन होता है दोनों को यहां पर हम इस हैं लिख देखो दीकों रिख सकते हैं अब समझे और दूसरी बात अब यहां से 0 से πाई वाई 2 लिखो 0 से πाई वाई 2 लिखो और इसके बाद यहाँ पर आब एक बात समझ सकते हो लोग 2 से गुणा और 2 से भाग करने तो यहाँ पर दोगो 2 से गुणा करोगे तो 2 sin x into cos x और 2 से भाग करोगे तो बटे में 2 लिखना है ऐसा किया किया है वैच्छो 2 से गुणा 2 से भाग किया गया है चुकि यहाँ पर 2 sin x into cos x बरावर sin 2 x का फॉर्मूला बन जाए तो इसको हमने sin 2 x बनाने के लिए 2 से उपर गुणा कर दिया है जब 2 से गुणा करोगे तो भाग तो दे नहीं पढ़ाएगा इदर क्या चलना है 2 i बरावर क्या चलना है 2 i बरावर 0 से पाइवाई 2 लिमिट है और यहाँ पर आपको लिखना है लॉग लॉग यहाँ पर इसकी बैलू sin 2 x हो जाएगी है ना यह काय का फॉर्मूला है sin 2 x और बटे में क्या है 2 बटे में 2 इंटू में d x ठीक है अब आप यहाँ से लॉग m बटे n का फॉर्मूला लगा सकती हो लॉग m बटे n बरावर होता है जो को ध्यान दें 0 से पाइवाई 2 लिमिट है लॉग m बटे n बरावर होता है लॉग m माइनस लॉग n है ना लॉग साइन 2 x और यह हमारे पास हो जाएगा माइनस लॉग 2 ऐसा हो जाएगा है ना लॉग m यह m है यह n है तो लॉग m माइनस लॉग n यह हमारे पास माइनस में पहुँच जाएगा ठीक है इंटू में d x ज्यों का त्यों है अब अलग अलग दोनों का समा कलन कर दें तो यहाँ पर आप दोखो ऐसे करो कि बरावर का निसान लगाओ integration की limit है 0 से πाई बाई 2 यहाँ पर लिखना है log sin 2 x into dx minus यहाँ पर दोखो log 2 है इसका तो समा कलन करना नहीं है 1 into dx लिखना है ठीक है limit वही है 0 से πाई बाई 2 इसका समा कलन अलग यहाँ लिखना है log 2 का समा कलन करना है तो log 2 समा कलन से बाहर कर लिए 1 into dx लिखना है और थोड़ा आँगे बढ़ा जाए तो बच्चों यहाँ से हमें लिखना है integration इधर क्या चलना है 2y बरावर integration की limit 0 से πाई बाई 2 है एक बार यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं log sin 2x into dx माइनस मैं log 2 तो ठीक है log 2 का समा कलन करना ही नहीं है यहाँ पर 1 का समा कलन x हो जाएगा और limit है 0 से πाई बाई 2 ठीक है अब बच्चों यहाँ पर इसका हम फिर से समा कलन की बात सोचते है किसका समा कलन कैसे करना है हो जाएगा कैसे दोझों ध्यान दे यहाँ पर 2x को फिर से 3 मान ले कि moisturizing 2x ब्रावर 10 अगर यह 2x ब्रावर 10 है तो 2 in 2 dx ब्राबर कितना हो जाएगा dt हो जाएगा और यहां से dx बराबर हो जाएगा 1 by 2 dt ठीक है अब लिमिट भी चेंज कर रहे हैं लिमिट चेंज जरूर करना है यहां पर दोखो लिमिट कैसे चेंज करोगे जब x का मान 0 लिखो यह पहले नीशे वाली चेंज कर लेते हैं जब x का मान 0 आएगा तो यहां 0 लिखते पूरा 0 ह हो जाएगा मतलब t का मान 0 हो जाएगा और जब x का मान 1 π वाई 2 लिखेंगे ओपर वाले लिमिट यह एक्स का मान 1 लिखें तो ट की have मैलि दखो पाई वाई 2 लिखोगे तो यहां 2 से 2 कर जाएगा पाई बचायगा the 2 ब्राबर पाई हो जाएगा तो इस तरीके से यहां पर दोखो 2i बराबर integration 0 से πाई limit हो गई बचो 0 से यहां πाई 2 थी जो काई में बतल गई पाई में तो 0 से पाई log यहां पर दोखो sign आंगे लेखा है 2x और 2x को हमने माना है t और dx के जगह पर 1 बटे 2 dt लिखना है ठीक है आंगे हमारे पास योंकत्यों लिखना है minus log 2 और यह हमारे पास हो जाएगा πाई 2 minus 0 ठीक है पहले हमें उपर वाली limit रखनी है फिर minus फिर नीचे वाली limit रखनी है ठीक है और आंगे देखो यहां पर 2i बराबर चलना है बिल्कुल ठीक है एक बटे दो है ना इसको हम समाकलन से बाहर निकाल लें और 0 से पाई लिखा है और यहां पर लिखा है log, sin, t बच्चो एक ख्याल यहां पर आपके दिमाग में आ रहा होगा अगर यहां पर यहां पर इसमें देखो धिहान दें तो यहां पर यह लिमिट हमारी चैंज नहीं होगी तो यह फलन हमारा सम फलन हो जाएगा और सम फलन अगर हो जाए तो इसमें यहां पर 2 से मल्टिप्लाई करके इसको हाप करना होता है कौन सी प्रॉपर्टी है यहां पर समझो integration 0 से 2A fx dx बराबर integration 0 से 2A fx dx बराबर क्या होता है integration यहां पर 2 से गुणा हो जाता है 0 से A लिमिट हो जाती है fx into dx कब होता है यह यह तब होता है जब f of यह इसमें से 2A minus x करके हम fx मिलती है तब इसको ऐसे यह तब होता है जब f of 2A minus x बराबर क्या मिल जाए fx मिल जाए तो हमें यह लिखना होता है तब हमारा यह result आता तो यहां भी वही बात है बच्चो यह pi है ना तो pi मैंसे यहां पर t घटा हो pi minus t हो जाएगा sin pi minus t बराबर sin t ही होता है होता है कि नहीं तो इस तरीके से हमें यहां पर वही फलन मिल रहा है इसका मतलब यह sum फलन हो गया और sum फलन के लिए क्या करते हैं यहां दो को 2 से गुणा करते हैं और limit को आधा कर लेते हैं 2 है न ए हो जाता है तो वही काम किया है 2 से गुणा करके limit इसकी आधी कर लिए ठीक है बच्चो इसको आप चाहो तो यहां पर ऐसे लिख सकते हो अगर आपके पास यहां पर जगह है तो ठीक है अब बच्चो यहां से दो को 2 से 2 यह cancel हो रहा है 2i बराबर इसको यहां पर 0 से πाई बाई 2 लिख लिया जाए और यहां पर log sin t dt लिखाए इसको हम sin x dx भी लिख सकते हैं प्रोपर्टी नमर एक पहली नमर पर यही तो लिखाई है हमने कि अगर t dt है तो x dx में convert करने पर कोई फरक नहीं पड़ता है तो बच्चो यह तो हमारे पास अब क्या हो गया यह हमारे पास दो को दिया गया फलन बन गया यह दिया गया प्रश्ण बन गया जिसको हम आई कहते हैं तो बच्चो इसको हम आई लिख लेते हैं आंगे हमारे पास जो यह लिखा है ना इसको लिखना मत भूलें यहां पर मेरे पास जगह नहीं दो को minus यह हमें यहां भी लिखना है यह वाला है ना यह यहां भी लिखना है इस step पर भी लिखना है आपको तो minus में क्या है पाई बाई 2 log 2 ध्यान से समझो यह पाई बाई 2 log 2 यह आपको ज्यूंकातियों रखना है अब इसको i लिखना है और i बराबर इदर आएगा तो किता हो जाएगा देखो ध्यान ने यहां पर 2i बराबर इसको हम लिख देते हैं i और minus में लिखना है पाई बाई 2 इंटू में log 2 लिखें इस i को इदर ले आएंगे 2i में से 1i घट जाएगा तो 1i बचाएगा बच्छों यहां से result लिख देते हैं यहां पर आई बराबर क्या मिलेगा देखो यह दो आई है इसमें से एक आई कम करते हैं तो एक आई बराबर मिलेगा minus में 5 by 2 log 2 मिलेगा इसको थोड़ा सा बच्छों यहां पर जगह के कोस्यायत में थोड़ी सी हो सकता है कोई समस्चा लग रही हो लेकर आपको अच्छे से एक बार वीडियो को दुवारा से घुमा के अच्छे तरीके से बैक करके देख ले किसी प्रकार की कोई समस्चा नहीं बच्छों बहुत इंपर्टेंट कुस्च्छा नहीं बहुत ही जादा महत पोर्पूस ठीक है और य पाई वाई डू लॉक्टो होता है इसको आप दारेक्ट याद कर सकते हो ठीक है तो यह रावच्छों हमारे पास यहां पर थोड़ा ध्यान से समझ लू ना यहां पर भी हमने क्या किया है 2x बराबर 3 माना है इसको टी मान लिया है और टी मानते हुए यहां पर dx की वैलू 1 90 हो गया और dx बराबर 1y2 dt हो गया माइनस यहां पर लॉग 2 और यहां पर पहले अपर लिमिट रखी गई है माइनस लोवर लिमिट ठीक है यहां पर यह इस टैफ में हमने लिखा नहीं चूंकि जगह में यहां पर हमने यह प्रोपर्टी लिख दी है तो इसको आप जहां से इ पाई वाई टू लिमिट हो गया है तो इसे कर लिया है ठीक है और यह हमें लिखना है यहां से आई मिलेगा और मानस पाई वाई टू लॉग 2 यह हमारा आंसर होता है ठीक है तो चलिए इसको आप अच्छे से मजखेर तरीके से बिल्कुल एक्धम कंपलीट करना है क्योंकि अगर ये केबल और केबल सिद्ध करने को ना आया तो कहीं ने कहीं फॉर्मूलों की तरीके से यूज कर सकते हो किसी प्रश्ण में कर सकते हो इसलिए आपको कहीं ने कहीं इसका यूज जरूर मिलागा ठीक है बच्छों चलिए आंगे बढ़ते हैं यहां पर इसके बाद एक उस प्रश्ण को भी यहां पर देखेंगे तो कहा हमारे पास यह प्रश्ण अंगला है इंटीग्रेशन की लिमिट आपकी बार जीरो से पाई वाई फोर दी गई है क्या है इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई वाई फोर और यहां पर है लोग साइन टू एक्स इं ओष्ठाना है पाइ वाइफ वाइफ लॉग्ट यह हमारा अंसर होता है माइनेस में पाइफ भाइफ फॉर लॉग टो ठीक है समझते हैं कैसे होता है कैसे करना है वचो आसान वही काम तो वही करना tinha इसको हम पहला लगानी है जब भी कभी 0 से ए फॉर्मेट में अगर आपको प्रस्न की प्रोपर्टी दे तो आपको प्रोपर्टी लगा देनी है किस प्रकार से दोखो 0 से पाई वाई 4 लिखना है और इसमार हम यहाँ पर लॉग साइन 2 इंटू एक्स के जगह पर लिखना है पाई वाई 4 माइनस एक्स लिखना है और इंटू में डी एक्स करेक्ट है बच्चो एक्स के जगह पर यह लिखना है पाई वाई 4 माइनस एक्स अब आंगे की बात कुछ इस प्रकार से समझो 0 से पाई वाई 4 है और यहाँ पर लोग 2 से अंदर multiply अगर कर दें तो यह हो जाएगा sin pi y 2 minus 2x हो जाएगा बच्चों यहाँ पर समझो कितना हो जाएगा दो को 2 से यहाँ पर गुड़ा करोंगे 2 से 2 बार यह कर जाएगा तो pi y 2 तो यह हो जाएगा 2 से यहाँ भी गुड़ा करना है तो 2x हो जाएगा into many x यहाँ पर sin pi y 2 minus theta बच्चों यह cos 2x में बदल जाएगा देखो यह हमें लिखना है 0 से pi y 4 और यहाँ लिखना है log इसको लिखना है cos 2x क्या लिखना है log cos 2x लिखना है into many x इस पर हम number 2 डाल देते हैं ठीक है अब आप देखो देखो एक पहला ये तूसरा ये दो समीक्रण हो गए इन दोनों को आप चोड़ना है है ना ये हमने जो property लगाए वच्चों यहाँ पर आपको लिखनी है जरूर लिखनी है कौन सी property है दोगो integration 0 to a fx dx बरावर क्या होता है बरावर होता है integration 0 to a f of a minus x into dx होता है इसको आपको लिखना है हर हालत में ठीक है जो भी property या सूत्र आप लगाओ उसको आँगे लिखो कौन सा सूत्र लगा रहे हो कौन सी property लगा रहे हो ठीक है अब आपको इन दोनों समीक्रणों को जोड़ देना है क्या करना है समीक्रण 1 प्लस 2 से पहले इन दोनों समीक्रणों को जोड़ दे i यह है i यह है जोड के हमें यहाँ पर 2i मिल जाएगा integration अब आप यहां से दो को 0 से πाई वाई 4 0 से πाई वाई 4 लिमिट दोनों की सेम है dx dx common है तो क्या क्या जोड़ना है यहां पर log sin 2x के साथ में log cos 2x को जोड़ देना है क्या करना है 0 से πाई वाई 4 लिमिट है आपको जोड़ देना है log sin 2x में जोड़ देना है log cos 2x को जोड़ना है into में dx जो common है वो आपको लिख देना है ठीक है अब दोको log m प्लस log n बरावर log m into n होता है दोको वही सब प्रोसेस कर रहे है जो पीछे भी किया है वही काम कर रहे है दोको integration 0 से πाई वाई 4 लिखना है और यहां से log m प्लस n बरावर log m into n मतलब log sin 2x में गुणा करना है cos 2x के ठीक है into में dx यह हमारा जियों का जो करेक्ट बचो इदर क्या चला है 2i बरावर चलिए और आगे आते हैं यहां पर 2i बरावर 2i बरावर integration 0 से πाई वाई 4 लिखना है 0 से πाई वाई 4 और यहां भी हमें बिल्कुल वही process करनी है कौन सी process करनी है इसमें 2 से गुणा करके 2 से भाग कर दें तो 2 से जब हम गुणा कर दें तो यह हो जागा 2 sin 2x into में cos 2x और 2 से यहां भाग कर दें खीक है into में dx लिख ले करेक्ट है बच्चो इतनी बात 2 से गुणा भाग करने का मतलब समझ में आ रहा हो क्यों किया है 2 sin x into cos x बराबर sin 2x होता है तो यहां पर sin 2 into 2x मतलब sin 4x हो जाएगा यह है ना तो आगे बढ़ते हैं दोको 2i बराबर integration 0 से pi y 4 लिखना है और यहां पर आपको लिखना है log sin 4x लिख देते हैं बटे में 2 समझो कैसे लिखा है बच्चों यहां पर 2 sin 2x into cos 2x यही तो लिखा है तो आपको क्या लिखना है इसकी आंसर में इसकी आंसर में लिखना है sin 2 into में 2x तो 2x में 2 से multiply करोगे 4x आए ठीक है आँगे हमारे पास दोको यहां से बटे में 2 लिखा है sin 4x into dx माइनस integration 0 से pi y 4 और यहां लिखना है log 2 into में dx ठीक है यहां पर दोको log 2 जाएगा log m minus log n n का मतलब log 2 ठीक है 2i बरावर यहां भी अब वही प्रोसेस करनी है 4x बरावर t मानना है दोको 0 से pi y 4 0 से pi y 4 और आगे यहां पर लिखना है चलो यहां पर प्रोसेसापन कर देते है पहले पहला काम यह है 4x बरावर t लिख दो क्या लिखना है यहां पर 4x को हमें t लिखना है तो 4 into dx बरावर हो जाएगा dt जब x जबकि dx बरावर हो जाएगा 1 by 4 dt अब यहां पर limit change करनी है ठीक है limit क्या है यहां पर दोखो जब x की value 0 लिखनी है x बरावर 0 तो t बरावर 0 हो जाएगा यहां x कामाद 0 लिखो पूरा 0 t बरावर 0 और जब x बरावर जब x बरावर pi y 4 लिखोगे यह बाला है ना जब x कामाद pi y 4 लिखोगे तो 4 से वो चैंसल हो जाएगा तो t बरावर pi बचेगा ठीक है बचोगे अब यहां से limit हो गई 0 से pi 2i बरावर integration limit हो गई 0 से pi ध्यान से समझो 0 से यहां pi बरावर 4 था तो वहां पर pi लिखना है 0 से pi limit हो गया और यहां पर log यह है sign यह है 4x यहां पर थोड़ी से गलती हो रही होगी दोखों ध्यानने बच्चों क्या किया है ये इसको हमने टी लिखा है और डी एक्स बरावर क्या लिखना है एक बटे चार डी टी लिखना है ठीक है एक बटे चार डी टी अब इसे एक बटे चार को बाहर निकालो एक बटे चार यहां बाहर निकालो इंटीग्रेशन जीरो से पाई लिखना है और यहां पर है लोग साइन टी माइनस में लोग 2 थीक है और यहां से बन का समाकलन X होता है यहांун का लिमिट है जीरो से पाई बाई फोर ठीक है बच्छो आप यहां पर वही पुरानी वाली बात समझो यहाँ पर क्या करना है यह संफलन है क्या है संफलन है तो अगर यह संफलन होता है तो यहाँ पर 2 से multiply करके limit हाप कर लेते हैं दो को 2i बराबर एक बटे चार तो ठीक है 2 से multiply करो limit 5y2 लिखे दो ठीक है और आगे है हमारे पास log sin t into dt माइनेस यहां पर देखो माइनेस लॉग दो हमारे पास ज्यों का त्यूंग है और यहां लिखना है पाई भाई फोर माइनस जीरो पहले अपर लिमेट माइनस लुवर लिमेट करेक्ट है बच्चू समझो अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने यही तो बताया कि इसको हम सू इस चार को दो बाई डिवाइड कर सकते हो यह है टू आई बरावर अब यहां पर बचेगा बन बाई टू ठीक है और इस पूरे को हमने जैसा की बताया माइनस पाई वाई टू लॉग तू हम लेख सकते हैं एकदम बिना किसी रुकावट के सीधा डारेक्ट फॉर्मूला आपको याद रखना है और यह है माइनस पाई वाई फूर लॉग दो है ना यह है पाई वाई फूर लॉग पॉद आई बराबर थोड़ा ध्यान से वच्छों समझचे कम है थोड़ा ध्यान से वच्चों समझना जह कम है 2i बराबर यहां पर लेखना है थोड़ा ओए-2-2-2 हो जाएगा दोनों Imam 451-4-2 निल्वndig माइनस पाई भाई चार हो जायेगा और इन्टू मे लौक तू यहां कि नहीं हमें क्रूप करते तो करेक्त है ठोको माइनस पाई यफ ओर लॉग तो चुआ अपको याद रेखना है हमने जैसा उसलगे बतायै कि यह आपका जो बिल्कुल एक्दम एक सर्व समका है यहां पर जो हमने यहां पर दो को 0 से πाई वाई 2 log sin t dt यह sin x dx हो एक एई बात है तो याद बिल्कुल एक्दम कंठ्यास स्याद रखना है 0 से πाई वाई 2 log 2 0 से πाई वाई 2 log sin x log sin x dx अगर कहीं लिखाओ तो उसको क्या लिखना है माइनस पाई बाई 2 log 2 लिखना है यह आपको याद रखना है ठीक है डिरेक्ट इकदम आपको formula याद रखना है चलिए इसको भी नोट कर लें बच्छो ठीक है नोट करें जल्दी से आँगे बढ़ते हैं बच्छो अंगली प्रश्न क्यूर बच्छो आपको बता दूँ कि अपने राश्टिगान निर्माता जो है रभीन नाट टैगोर जी उन्होंने बताया कि भई आप बुद्धमान कैसे बन सकते हो बहुत ही सुन्दर चार बातें उन्होंने बताई कि कम पढ़िए अधिक सोचिए कम पढ़िए अधिक सोचिए कम बोलिए जाधा सुनिए आपको चार बातें फॉलो करनी हैं आप बुद्धमान बन जाओगे बहुत अच्छी बात बताई है बचो फालतों बातों में लगे रहोगे कुछ फाइदाई में लगा हाना उतनी बोलिए जितनी जरूरत है बस जितना पढ़ना है मन लगाके पढ़िए ये सब कुछ चार बातें केबल फॉलो करना है बस आप बुद्धमान बन जाओगे ये मानुबाद ठीक है चलिए अंगले प्रश्ण पर आते हैं बच्चो यहां पर एक प्रश्ण है हमारे पास ऐसा कि भई जिरो से बन तक यहां पर इंटीग्रेट करना है एक्स इंटू अंडरूड बन मानेस एक्स स्कॉयर अपोन में बन प्लस एक्स स्कॉयर है ना इसका हमें समा कलन करना है मिलता है तो उसको लिमिट पर ध्यान पहले नहीं जाना होता है क्या करते हैं पहले यहां पर हम बिना लिमिट वाला जो प्रस्न नहीं उसको देखते हैं कि कैसे समा लिनका सकते हैं बचों-बश्वाहर को t मान लिया जाए यहाँ पर अगर x square को हम t मान लें प्रत्सापन कर दें इसका derivative हो जाएगा 2x x into dx बराबर dt लिख सकते हैं x into dx बराबर हम 1 by 2 dt लिख सकते हैं अब देखो बच्छो यहाँ से जब हम प्रत्सापन करते हैं तो लिमिट जरूर बदलते हैं तो कैसे करना है दोखो पहले यह वाली लिमिट बदले यहाँ पर x का मान जब 0 लिखेंगे दोखो यहाँ ऐसा लिख लिमिट हमारी 0 to 1 रहेगी बदलेगी नहीं ठीक है तो यह प्रशन हमारा ऐसे बदल जाएगा 0 से 1 लिमिट रहेगी x into dx यह x into dx यह हैं दोनों का गोलन फल एक बटे 2 dt लिखना है और अंडरूर वाली संख्या को ऐसे लिखना है 1-t क्योंकि x square को हमना टी माल लिया है तो 1-t upon में लिखना है 1 plus t और यहां से dx बरावर आपको लिखना है एक बटे 2 dt लिखना है ठीक है x into dx टोटल क्या लिखना है एक बटे 2 dt लिखना है एक बटे 2 को हम समय कलन से बाहर निकाल लें और 0 से 1 लिमिट है हमारा अंडरूर में लिखना है 1-t और upon में 1 plus t अब समझो बच्य चैसे करना है यहां पर इसकी सयंग है इसका अंस हर में गुणा कर दें अर्थात 1-t का अंस में और 1-t का हर में गुणा कर दें ठीक है अंडरूर की साथ यह dt हमारा जियों का लिखना है लिखना है एक और मानस T है ना तो अंडरूट बन मानस T का अंस में और अंडरूट बन मानस T का हर में हम नंग गुणा कर लिया ठीक है चलिए और आगे बढ़ते हैं यहां पर आई बराबर और नीचे आपको यहां से दो को अंडरूट में क्या मिल जाएगा बन प्लस T का बन मानस T में गुणा करोगे तो बन का स्कॉयर मानस T का स्कॉयर ठीक है इन्टू में डी टी अब बच्चों यहां से अलग अलग भाग कर सकते हैं एक बटी दो समाकलन 0 to 1 1 अपोन अंडरूट 1 मानस T स्कॉयर यहां लिख सकते हैं और यहां पर दोको मानस में लिख सकते हैं 0 to 1 और यह आपका है T इन्टू में डी टी अपोन में लिखना है अंडरूट 1 मानस T का स्कॉयर और यह एक बटी दो का चूंकि यहां भी गुणा है और यहां भी आपको गुणा लिखना है ए इसके बाद दोखो यहां पर इसका समाकलन तो आपको बहुत अच्छे से आता ही है, एक बटे अंडरूड बन माइनस T स्क्वाइर यह इंटू में डिट यहां भी लिखना है, ठेक है बच्चो क्या करोगे इसको, साइन इनवर्स T लिखना है, एक बटे अंडरूड बन माइन यहां पर आप देख पा रहे हो, अगर इसको फिर से कोई संख्याब मान ली जाए, यहां पर फिर से प्रतिस्थापन कर दिया जाए, बन माइनस T स्क्वाइर को हम यू मान लेती है, ठीक है, यहां दोखो इसका अउकलन 0 हो जाएगा, माइनस में 2 T इंटू में D T बराबर म T इंटू में D T बराबर माइनस 1 बटे 2 D U ऐसा हो जाएगा, ठीक है बच्चो, इसमें भी लिमिट चैन्ज करनी है दोखो, पहले लिमिट हमें रखनी है, 0, T का मान 0 लिख दे, यहां पर ऐसा लिख दे, जब X, जब T का मान 0 है, जब T बराबर 0 है, तो यहां पर 0 लिखने स यू का मान देखो, एक हो जाएगा, इसको 0 लिख दे, U बराबर 1 मिल जाएगा, और जब 1 लिखोगे तो जब X का, जब T का मान 1 लिखोगे, यह उपर वाली लिमिट चैन्ज करो, तो T का मान 1 लिखते, 1 मानस 1 बराबर क्या हो जाएगा, 0, मतलब U का मान 0 हो जाएगा, तो रच्वों यहां से दो को जितो सब कुछ कट्यों चला। इस Greyn ने यहां की बात समझो। तो यहां पर दो को माइनस एक बटे 2 लिखना है और लिमिट हमारा ये ृृता वो तो एक हो बटे एक जीरो हो गया। ये ये एक से 0 लिमिट हो गया। टीन तो डी टी को ओल में बरावर में एक बटे दो और ये यहाँ से साइन इन वार्स से टी और लिमिट जिरो से बन ठीक है यहाँ पर इसको रप कर लेती है इसका जमम में कल नहीं हो گیا ठीक है चलिए बरावर का निसान लगा के और आगे दोखो एक बटे दो यहाँ पर अगर limit रख दें पहले उपर वाली limit रखना है तो sine inverse t लिखना है t का मान एक लिख देना है sine inverse 1 minus sine inverse 0 minus 1 बटे 2 यहाँ पर भी बिल्कुल बैसे ही करना है दो को minus 1 बटे 2 अगर इधर लियाओगे तो यहाँ से हमारे पास minus minus plus हो जाएगा और 1,4 लिखना है 1,2 और 1,2 खैंगे ओर यह 0 से 1 से 0 है 1 से 0 है 1 से 0 लिख लो और यह आपके पास हो जाएगा do इसको उपर ले जाओ तो यहाँcho minus 1 बटे 2 लिखना है क्या लिखना है minus 1 बटे 2 do है न इसका आप समाकलन कर दो देखो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे 2, sin inverse 1, और sin inverse 1 कमान होता है, πाई बटे 2, minus sin inverse 0, 0 होता है, प्लस एक बटे 4, और यहाँ पर T की पावर, U की पावर, एक बटे 2, क्या करना है, U की पावर, एक बटे 2, जब एक इसमें जोड़ोगे, तो एक बटे 2 होगा, एक बटे 2 से भाग करना है, और लिमिट है, 1 to 0, और यहाँ दो यह उपर पहुँचाएगा, तो दो बटे 4 मतलब एक बटे 2 हो जाएगा, यहाँ से पाई बटे 4 मिल जाएगा, पाई 2 नू नी 4, पाई बटे 4 लिखना है, प्लस यहाँ से एक बटे 2, यह दो उपर पहुचाएगा, दो एक बटे 2 हो जाएगा, और यहाँ से जब जिरो लिखोगी, तो जिरो मिल एगा, फिर माइनस का निसान लगाओ, यू का मान एक लिखोगी, एक की पावर एक बटे 2 मतलब एक अई मिल एगा, तो बचो अंसर में यहाँ पर आपको लिखना है, पाई बटे में 4, माइनस एक बटे 2, यह बचो अंसर आज़ा है, इसको चाहो तो ऐसे कर सकते हो, 4 LCM लें, और यहाँ से पाई माइनस 2 लिख सकते हो, यह बचो इसका अंसर है, ठीक है, इसको भी आप अच्छे से नोट कर लो, ठीक है, यहाँ पर यह तो अपका सीधा सीधा है ना, तो यहाँ पर आपको फिर से दुवारा से हमने प्रसिस्थापन किया है ना, यहाँ पर दुवारा प्रसिस्थापन करोगी, तो limit भी change करना है ठीक है वाई दभी बच्छो कभी कभी ऐसा भी कर सकते हो यह जरूरी नहीं कि लिमिट चैंज करो वाई दभी अगर आप limit चैंज इसका अंसर हो गया पाई माइनस दो बटी में चार है करेक्ट है चलिए आंगे बढ़ते हैं नेस्ट कुस्चन ग्यूर जल्दी से नोट कर लें अंगला प्रश्ण बचो देखते हैं देखिए अंगला प्रश्ण और हमारे पास यह है integration करना है 0 to 1 यहां पर है log और 1 प्लस x और upon में लिखना है 1 प्लस x का square into dx इसका समाकलन हमें करना है ठीक है और यह हमारा i बराबर हो गया बहुत ही मज़ेदार कुश्याने बचो समझते हैं यहां पर इसको कैसे करना है यहां पर आप देखो कि नीचे आपके पास 1 प्लस x square लिखा है क्या इसका प्रतिस्थापन करके हम कुछ कर सकते हैं हाँ बिल्कुल x बराबर 10 थीटा यहां पर कभी भी बचो 1 प्लस x square लिख प्लस x square लिखा है तो x बराबर 10 थीटा लिखने ऐसी 1 प्लस 10 square थीटा होता है जबकि हमें पता है 1 प्लस 10 square थीटा पराबर 10 square थीटा होता है यही तो पता है अगर हम यहां पर x बराबर sin थीटा लिख दें कुछ भी नहीं होना वाला क्योंकि 1 प्लस sin square थीटा कोई formula नहीं ह सद्侧ार बरावर 10-2 तो यहां पर मान लीते हैं X बरावर 10-3 यहां पर इसका आउक्हुलन करते हैं तो x बरावर हो जाएंगा अब भतको यहां से समझते हैं हम प्रसे सब्सक्राइद tactics करेंगे कैसे करते हैं पहले ये नीचे वाली limit रख दें जब x का मान हम 0 लिखेंगे तो theta का मान देखो 0 हो जाएगा x का मान 0 लिखोगे 10 theta का मान 0 कहां पर होता है 0 पर होता है और जब x बरावर 1 लिखोगे यहां 1 लिख दें तो theta बरावर आपको पता है 10 theta का 1 एक कहाँ पर होता है pi by 4 पर होता है तो बचो लिमिट हो गई 0 से pi बटे 4 यहाँ पर इस पृष्चनी की लिमिट हो गई 0 से pi बटे 4 और यहाँ से आपको लिखना है log 1 प्लس 10 theta क्या लिखना है 1 प्लस 10 theta और नीचे बटे में 1 प्लस यहाँ पर भी 10 थीटा लेखना है इस पर square लेखे दें और यह dx बरावर हम क्या लेखेंगे sec square theta into d theta लेखेंगे तो बच्चो यहाँ पर आप देखो 1 प्लस 10 square theta बरावर भी sec square theta होता है और यह sec square theta इस से हम cancel कर सकते हैं ठीक है तो बच्चो एक नया प्रष्ण का जन्म हो गया समझो 0 से pi y 4 और log 1 प्लस 10 theta into में d theta यह आपका एक नया प्रष्ण बिल्कुल बन गया हम जो है ना यह भी प्रष्ण बोर्ड एक्जाम में सैक्लों बार पुछा गया बहुत बार पुछा गया है बहुत महत्पूर्ड प्रष्ण है यह दो को प्रष्ण तो यह था और बन के यह तैयार हो गया यह यहां से भी बहुत बार पूछा गया है कि बहुत बार पुछा गया है कि बहुत बार कि बताओ 0 से pi y 4 log 1 प्लस 10 theta कमान क्या होता है यह हमें कभी-कभी इसका अंसर भी देता है कईता आज सिध्ध कर के बताओ कभी कहता है इसका मान बताओ तो कुल मिलाके यहां पर इस प्रष्ण के लिए भी हम ऐसे कह सकते हैं बहुत ही महत्पूर्ड हो गया यह है इसको भी आप ऐसे समझो अलग से यह प्रष्ण बन गया प्रोपर्टी यहां लगा देते हैं, 0 से πाई भाई फोर लिखना है, और लोग ब्रैकेट में बन प्लस टैन और ठीटा के जगा लिखना है, पाई भाई फोर मानस ठीटा लिखना है, और इनटू में ये डी ठीटा ज्यूं करते हूं, ठीक है, आप समझ पा रहे हो कौन सी प् करते हैं उसको हम लेख जरूर देते हैं कि कौन सी हमने हम ने यूज की है ठीक है बच्चु इतना यहां तक ठीक है चलिए ठोड़ा सा हम यहां पर इंक डालने फूरी एक मिन्ट के लिए चलिए आंगे बढ़ते हैं आपर दोखो इसके बाद दोखो क्या करना है यहां पर यह यहां पर यह प्रस्ण हो गया I बराबर integration लिमिट है हमारी 0 से पाई बटे में 4 और log लोग आंगे लिखा है bracket में 1 प्लस यहां पर 10 A मानस B का फर्मूला लगा दी दिए 10 A मानस B पराबर होता है 10 A मतलब 10 पाई बटे 4 10 A मानस 10 B बराबर तो थीटा है अपन में 1 प्लस 10 A इंट यह हमारा फर्मूला होता है उसको हमने लिखा है इंटू D थीटा हमारा ज्यों का फिक है 10 A मानस B बराबर क्या होता है 10 A मानस 10 B अपन 1 प्लस 10 A 10 B यह हमना फर्मूला लगा लिया ठीक है बच्छो आंगे बढ़ते हैं 0 से पाई बाई 4 हमारा लिमिट है यहां पर है log 1 प्ल 10 पाई बाई 4 1 लिखना है इंटू में 10 थीटा करेक्ट बच्छो इतनी बात ठीक है 10 पाई बाई 4 को हमने एक लिख लिया है ठीक है 10 45 का मान एक होता एक नहीं चलो इसको और थोड़ा आंगे हल करेंगे 0 से पाई बाई 4 लिखें log यहां से दोखो LC हम लेंगे 1 प्लस 10 थीटा प्लस बन माइनस में 10 थीटा ठीक है और इंटू में दी थीटा करेक्ट बच्छो यह माइनस में और यह प्लस में कैंसल हो जाएगा तो यह हमारे पास 0 से पाई बटे 4 लिखना है और लोग में यहां पर दो को एक और एक दो बटे में लिखना है 1 प्लस 10 थीटा है और into meant d theta, correct है वच्छो इतनी बात, ठीक है, अब आप log m, log m बटे n का फॉर्बिट दिखाई दे रहा है, तो आपको log m बटे n बराबर होता है, log m minus log n होता है, यहां से हमें लिखना है, integration 0 से πाई वाई 4, log 2 लिखना है, minus में log लिखना है, 1 प्लस 10 theta, ठीक है वच्छो, into meant d theta यह है, अब यहां से अलग-अलग दोनों पर समखलन यहां पर इसका अलग समंखलन करना है, इसका अलग करना है, तो इस परकार हम लिख सकते हैं, 0 से πई वाई 4 और यहां पर लिखना है, log 2 into d theta minus समाखलन 0 से पाई वाई 4 और यहां लिखना है log 1 प्लस 10 theta into meant d theta, यह हमें लिखना बचो ठीक है आप यहां तक किसी को कोई समस्या तो नहीं है चलिए बहुत अच्छी बात है बचो लॉक दो हम यहां से बाहर निकालेते हैं लॉक को समाकलन से बाहर करतें तो बचेगा कितना एक और एक का समाकलन होगा थीटा के रिस्वेक्ट में थीटा है ना ये लिमिट है जीरो से पाई बटे चार फिर माइनस बचो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दें तो ये दोखो आई है ये टोटल क्या बनके तयार हो गया आई क्योंकि दोखो आई बरावर है लेके आओगे तो प्लस का आई हो जाएगा मतलब आई प्लस आई तू आई हो जाएगा यहाँ से यह हमारे पास है लोग दो और इसके बार यहाँ पर लिमिट रख दें पाई बटे चार फिर माइनस का निसान लगा के जीरो लिख ले ठीक है पहले अपर फिर माइनस लोग ठीक है इसके बार दो से भाग करें तो पाई बटे आठ हो जाएगा लोग दो आई बरावर क्या हो जाएगा पाई बटे में आठ इंटू में लोग दो यह बच्चो इसका अंसर है ठीक है किलियर समझ में आया यहां पर बच्चो एक नहीं दो प्रशन तयार हो गए प्रशन आपका ये था यहां से हमने यहां तक सॉल्ब करके जब लिया आए तो हमने का यह आपका एक नया प्रशन हो गया यह भी आपका अलग से प्रशन पूंचा जा रहा है बहुत बार पूंचा गया है जीरो से पाई बटे चार लोग बन त्वेस टेन थीटा इंटू डी थीटा बरावर सिद्ध करके दिखाओ पाई बटे आठ लोग दो ऐसा बहुत बार पूंचा गया है ठीक है तो इसलिए आप ऐसे समझो के एक प्रशन को तयार करने से यहां से दो प्रशन तयार हो रहे आपके ठीक है बहुत ही मेज़ेदार प्रशन हा बचो इसको अच्छछे से नोट करके आगे बढ़ते अब अंगले प्रसन की और थीक है जल्दी से नोट कर ले कि Cart चलिए वाई वाई आगे बढ़ते हैं और अंगले प्रसन की और सिसको रव कर लेते हैं, देखे बचो ये अंगला प्रश्न क्या कहता है, बहुत ये उंदा बढ़िया प्रश्न है बचो, क्या आपको पता है स्वामी बीवेकने ने आपके लिए बहुत मतलब की बात बताई, क्या आपके अंदर जोस भर दिया, कहते हैं उठो जागो तब तक मत रुको ज जब उस लक्ष की और आप बढ़ते रहो, निरंतर बढ़ते रहो, ठीक है, बचो यहाँ पर ये प्रश्न है हमारे पास, कहता है यहाँ पर इसका समा क्लन करो, तो इसको हम आई बराबर माल लेते हैं, 0 to 1 x into under root 1 minus x square, अपन में लिखा है, 1 plus x square into dx, कैसे दो को इसका समा क्लन क करना है बचो, यहाँ पर आपको सीधी बात तो यह दिखाई दे रही होगी, कि अगर हम x square बराबर t प्रतिस्थापन कर दे हैं, अगर x square को t माल लें, तो इसका derivative बचो 2 x होता है, dx बराबर यहाँ dt लिखना है, और x into dx बराबर कितना हो जाएगा, 1 by 2 dt, ठीक है, जब प्रत t बराबर हो जाएगा 0, और जब x का मान उपर वाली limit, यहाँ पर दोखो, उपर वाली limit change करो, तो x बराबर 1 रखना पड़ेगा, और यहाँ से दोखो, जब 1 का square करोगी, तो 1 मिलेगा, मतलब t बराबर 1, यहाँ से limit फिलाल वही रही, 0 से 1, जो 3 limit वही रही है, 0 से 1 limit है, य यहाँ पर x into dx इन दोनों का गुडन फल तो आपको 1 upon 2 dt लिखना है, जबकि under root वाली संख्याव को इस परकार बदल से लिखना है, तो 1 minus इसको हमने t माना है, तो 1 minus t upon में लिखना है, 1 plus t और यहाँ पर x into dx का मान 1 बटे 2 dt लिखना है, ठीक है बच्छो, आप इसका समा कलन कर लेंगे यहाँ पर चलो और इसने आप यहाँ लिख देते हैं, एक बटे 2 तो सबसे पहले आप बाहर निकालो, 0 से 1 लिख दो, और यहाँ पर लिखा है under root 1 minus t, upon में चलो इस पर भी under root अलग से लगा देते हैं, under root 1 plus t, यहाँ अब देखो बच्छो, जो हरकी संख्यावी क्या मिलेगा यहाँ पर देखो, आई बरावर एक बटे में दो, इंटीग्रेशन की लिमिट है 0 to 1, और यहाँ से दोखो जब आपस में गुणा करोगो तो सेम संख्या है न, under root खतम हो जाएगा, मतलब 1 minus t लिखना है, into में dt, और नीचे upon में यहाँ से दोखो, बरगंतर के फॉर्मूली से इसमें गुणा कर देना है, क्या हो जाएगा, a plus b, a minus b, मतलब यहाँ पर गुणा करके हमें लिखना है, 1 minus t का स्क्वाइर, ठीक है बचो, इसके बाद एक काम करते हैं, दोनों में अलग-अलग भाग कर लेते हैं, 0 से 1, 1 upon under root 1 minus t स्क्वाइर लिखना है, into मे में इसी प्रकार यहाँ भी करना है, एक बटे 2 का गुणा करते हैं, और यहाँ लेखेंगे, t into में dt upon में under root 1 minus t स्क्वाइर, लिमिट कितनी है, 0 से 1, ठीक है बचो, इसका समाकलन आप सीधा जानते हो, एक बटे under root 1 minus t स्क्वाइर को क्या लेखेंगे, sin inverse t लेखेंगे, जब आउकलन कर दें, तो 0 minus में 2t हो जाएगा, into में dt बरावर में क्या लिखना है, du लिखना है, और इस प्रकार से तो को t into में dt, t into में dt बरावर minus 1 बटे 2 du यह मिलागा, ठीक है बचो, ऊपर आप देख पा रहे हो, यह यह लिखा है ना, इसको हम minus 1 बटे 2 du लिखेंगे, और limit यहाँ भी दोखो, चैंज करना पड़ाएगा, यहाँ पर लिख देते हैं, जब x की value पहले दोखो, lower limit की बात करो, x की value यहाँ पर x के जगह पर t है, तो यहाँ पर जब t की value 0 लिखोगे, तो 1 minus 0 मतलब 1 हो जाएगा, यहाँ से u की value हमें 1 मिल जाएगी, और जब t की value 1 हो गई, तो यहाँ पर दोखो, 1 minus 1 का square 1 होता है, तो 1 में ऐसे 1 घटाएगा, मतलब u बराबर 0 हो जाएगा, तो इस प्रकार से दोखो, यह प्रशना आपका बदल जाएगा, minus 1 बटे 2, integration की limit हो गई 1 to 0, दोखो, इसको हमें क्या लिखना है, 0 जब t बराबर 0 है, तो u बराब लिख देना है, बटे में under root, इसको हमने t लिखना है, ठीक है, इसको क्या माना है t, अब बचो यहाँ पर इसको तो जिवकादियों एक बार फिर से लिख देते हैं, एक बटे 2, integration 0 to 1, और एक बटे में under root, 1 minus t का square into dt, ठीक है बचो, इसको हमने कुछ भी नहीं किया है, इसको केबल बदल लिया है, क्योंकि इसका तो हम समाकलन सीधा सीधा जानते हैं, कितना होता है, sine inverse t होता है, और इस पर 1 0 से 1 limit है, minus में 1 बटे 2, अब चूँ यहाँ पर देखो, minus 1 बटे 2 इधर ले आओ, तो minus minus हो जाएगा, plus और 1 बटे 2 और बाहर आ गया, है ना, फिर यहाँ पर इसको उपर ले जाओ, तो minus की 1 बटे 2 हो जाएगी, लेकिन समाकलन करोगी, तो t की पावर प्लस 1 बटे में 1 बटे 2, और इसका हमें, देखो, 1 से 0 limit दिया जा है, ठीक है, इसके बाद देखो, यहाँ पर लिखना है, 1 बटे 2, sine inverse 1 लिखना है, sine inverse 1, minus sine inverse 0, ठीक है, limit कैसे उपर वाली, फिर minus करके निखे वाली, ठीक है, और यहाँ पर भी 1 बटे 2 है, यह उपर पहुंच जाएगा, तो 2 से 1, 2 cancel हो जाएगा, आपको यहाँ से 1 बटे 2 लिखना है, और इसके बाद limit दोखो, 0 की पावर 1 बटे 2, माइनस 1 की पावर 1 बटे 2, ठीक है, अब देखो, बराबर में 1 बटे 2, यहाँ, sin inverse, 1 का मांट, πई Y 2 होता है, minus sin inverse 0 तो 0 होता है, और प्लस में, यहाँ से दोखो, 1 बटे में 2, यह तो 0 है, यहाँ पर minus का यह 1 मिलागा, यहाँ पर minus का यह बटे 2 हो जाएगा, कितना मिलागा, minus में 1, ठीक है, एक की पावर चाह आधी करो, चा art –1, 2 यहां से 4 सियंग ले लिया जाते हैं तो इसको यहां लिखना है पाई माइञे माइनस में 2 ठीक बच्वो यह आपका अंसर हो जायेगा करIक है । तो थोड़ा सा यहां पर दो को दो बारा से हैंना इसको यहां पर दो बारा समझने हो था यहां पर हमें कमेंड करके जरूर पुछे ठीक है आंगे बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण के ओर मैं अहारे प्रस्ण बचो बहुत ही महत्पूर प्रशन हैं बहुत ही महत्पूर ठीक है अइससे कह सकते हैं कि प्रेबियस-year में लगातार कूओं य kwest connect करना है और पास यहां पर इस प्रकार से की integration करना है 0 to 1 0 to 1 log में है यह हमारे पास 1 plus x upon में लिखा है 1 plus x square और into dx ठीक है इसका हमें क्या करना है बच्चों समख लगा देखो ध्यान ले यह ऐसा प्रिश्ण है इसको हलक करते करते एक दूसरा प्रिश्ण यहां पर बनेगा देखो यहां पर हम इसमें भी प्रस्थापन कर देते हैं ऐसे मान लेते हैं कि जब x का मान हम 10 ठीटा लिख दें यहां पर क्या लिखेंगे x बरावर 10 ठीटा पर जो कभी भी प्रस्थापन करना हो बन प्लस x स्कॉाइर लिखा है तो समझो आपको x बरावर 10 ठीटा ही लिखना है हमें इसा याद रखिएगा जो को 1 प्लस x स्कॉाइर नीचे लिखा है न तो 1 प्लस x स्कॉाइर लिखा है इसका मतलब x बरावर 10 ठीटा लिखने इसे ही काम चलेगा क्योंकि 1 प्लस 10 स्कॉा 10 थीटा तो यहां से derivative इसका निकालो d x वरावर 10 थीटा का alkaline कितना होता है सेक स्कॉार थीटा इंटू d थीटा होता है और यहां से इसकी limit जब change करोगे तो इस परकार लिखोगी दोखो x वरावर 0 पहले x की value 0 लिखो यहां पर 0 लिखते ही 10 थीटा का कामान 0 कहां पर होता है 0 पर ही होता है 10 थीटा बराबर 0 तो थीटा बराबर 0 हो जाएगा और जब x कामान एक लिखो तो थीटा कामान कितना हो अगर हम एक लिखें तो 10 थीटा कामान एक कहां पर होता है तो आपको कहना थीटा बराबर 45 पर होता है, πाई वाई 4 लिखना है, ठीक है, तो लिमिट हो गई 0 से पाई वटे 4, और इस प्रकार से यह नया सवाल दोखो बन के तयार हुआ है, लिमिट हो गई 0 से पाई वटे 4 लिख लें, और लोग अपना जूंकातियों लिखें, और यहां से दोखो 1 प दी एक्स है, तो इसको हमें क्या लिखना है, सेक स्कॉाइर थीटा इन्टू दी थीटा जिवगाते हूँ, करेक्ट है बच्छो, अब 1 प्लस 10 स्कॉाइर थीटा बराबर भी सेक स्कॉाइर थीटा होता है, ध्यान से समझो, एक स्टेप आगे बढ़ाओ, तो 1 प्लस 10 स्कॉ है, ये भी सवाल पर बोड एक्जाम में काफी बार पूछा गया है, है तो वही सवाल, और ये रिडियूज हो गया, बदल गया समझो, ऐसे बन गया है, तो ये भी इस फॉर्मेट में भी सवाल पूछा गया है, बहुत बार, ठीक है, तो इसका मान बताईए, या इसकी बैल से ए, जब लिमिट दी जाती थी, जीरो से ए, तो उसको क्या करते थे, एफ ए मानस एक्स इंटू डी एक्स लिखते थे, तो वही हमें यहाँ पर करना है, देखो, इंटीग्रेशन, पाई बटे चार लिखना है, यहाँ लिखना है, लोग बन प्लस टैन और ठीटा की जगा पर लिखना है, पाई बाई फोर माइनस थीता लिखना है, और इंटू में यह बी थीता ज्योंकाते हो, ठीक है बच्छो, इतनी बाद समझ में आई, इतनी बाद ठीक है बच्छो, आंगे बढ़ो तो यहाँ पर टैन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, दो पाई बटे चार और अपॉन में लिखना है, ठीक है बच्छो, इतनी बाद तो समझ में आई गई होगी, तो टैन ए माइनस बी अपॉन प्लस टैन ए टैन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है, तो वही हमने लिख दिया है, आँगे आपको यहाँ पर दोखों, जीरो से पा लिखना है बटे में एक प्लस यहां भी 10 पाई वाई 4 की वैलू बन लिखना है इंटू मैं 10 थीटा ठीक है बचो इतनी बात भी ठीक है आंगे दी थीटा यह चल ला है इसको कतई मत भूलें जियों कत्यों लिखना है ठीक है अब देखो इसको और थोड़ा आंगे हल करें यह यहां पर इसको ऐसे लिखने जेरो से पाई वाटए 4 यहां लिखना है लोग ब्रेकेटज में लिखना है यहां पर लगी यहां पर दोको बन प्लस 10 थीटा इसको देबाते हम फ्लाइनले चाह से लिखना है 0 से πाई बटे 4 आंगे लिखना है लोग 2 बटे में 1 प्लस 10 थीता इस परकार से ठीक है बचो इंटु में डे थीता कितनी बात ठीक है अब यहां से लोग M बटे N लिखा है तो लोग M minus log N लिखना है क्या लिखना यहां पर दो को यहां पर लिखना है integration 0 से πाई बटे 4 और इसको लिखना है log 2 माइनस में लिखना है log 1 प्लस 10 थीटा इसको ऐसे लिख सकते हैं इसमें तो किसी को कोई समस्या वाली बात नहीं है ना लिख सकते के नहीं भीया यह क्या है log m बटे n है तो log m माइनस log n होता है तो हमने उसी format में लिख लिया अलग-अलग समाकलन का निसान लगाएं तो यहां 0 से पाई बटे 4 एक कम और कर सकते हैं log 2 चुंकि अचर संख्या है इसका हमें समाकलन नहीं करना है तो 1 इंटू डी एक्स यहां पर लिखने है ना 1 इंटू डी थीटा थीटा की रिस्पेक्ट मे करना है और 0 से पाई बटे 4 यह लिमिट है यह ज्योंकितों रहनी है आंगे दोखो यह माइनस का निसान लगाओ और यहां भी 0 से पाई बटे 4 लिमिट है और यह हमें लिखना है लोग 1 प्लस 10 थीटा और इंटू में डी थीटा वच्चो यहां तक बताओ किसी को कोई समस् हैंगे इधर हमारा देखो आई चला है आई बराबर लिखना है लोग 2 हमारे पास बिलकुल ठीक है वन का समा कलन थीटा होता है जीरो से पाई बटे 4 लिमिट है और माइनस का इधर हमें आई लिखना है यह माइनस का आई के साथ एड़ कर रहती हैं तो आई प्लस आई तोड़ के क्या लिखोगे दो आई लिखोगे क्या लिखोगे दो आई बराबर पाई बटे में 4 लोग 2 है ना पाई बटे 4 लोग 2 अब बस आई का मान निकालो तो 2 से और डिवाइड करना पड़ेगा तो यहां लिख देते हैं इसका फाइनल अंसर आई बराबर क्या हो जा तो अभी आपको यहां तक ले जाना पड़ेगा है ना और यदि यह प्रश्ण मिलता है यह भी का भी बार अलग से पूछा गया है अगर यह मिलता है तो अभी आपको बिल्कुल से प्रॉसेस करते हुए यहां तक ले आना है किसी को कोई समझ से आ तो नहीं ठीक है आँए प्रश्ण जाशा बता रहें कि बहुत इंपर्टेंट है तो अंगला प्रश्ण फिर दमांकिदार होना ही बाला उसमें तो कोई समस्था नहीं है तो को बच्चों अंगला प्रॉस्ण हमारे पास है हमें समाकलन करना है लिमिट दिया गया है जीरो से पाई वाई टू और य गयाद करना है दोको यहां पर आई बराबर लिख लिते हैं जीरो से पाई वाई टू यहां पर कॉट एक्स लिखा है इस कॉट एक्स को हम कॉस एक्स बटे साइन एक्स के रूप में लिख सकते हैं तो यहां पर लिख देते हैं दोको अंडरूड है और इसको लिख दें कॉ कॉस एक्स बटे में क्या लिख दें साइन एक्स ठीक बचू नीचे दो को ऐसा ही कुछ नीचे भी करना पड़ेगा यहां दो को लिख देते हैं कॉस एक्स यहां बटे में लिखना है साइन एक्स ठीक है और यह डी एक्स हमारा चलना है ठीक है इसके बाद दो को यहां पर नी X ये LCM आ जाएगा तो आप यहां से हमें क्या मिलेगा अंडरूड में Sin X मिलेगा प्लेस अंडरूड में कोश X मिलेगा इतनी बात तो बिल्कुल मेरी हाल से बच्चो क्लियर क्लियर समय में आ रही होगी अंडरूट signing X है अंडरूट signing X ये cancel out हो जाएगा आप आप जो बचएगा वो भी आपका एक अलग से प्रिष्न हो रहा है जोखो यहां पर लुखो ऊपर बचएगा cos X अंडरूट में और नीचे हमारा यहां पर बचएगा under root में कितना sin x plus under root में cos x बचो ये भी आपका एक अलग से प्रिश्ण होता है इसको भी board exam में काफी बार पूंचा गया है यहाँ से भी अलग ये प्रिश्ण बनता है ठीक है तो आप वही वाली बात है 0 से a अगर दिया जाए तो उसमें property लगाते है है ना वही property यहाँ पर दोखो लगा देनी है क्या है 0 से πाई बाई 2 यहाँ पर क्या करना है under root cos x के जगह पर हमें लिखना है πाई बाई 2 माइनस x लिखना है ठीक है बचो नीचे आप ध्यान से समझो तो इसमें भी वही काम करना पड़ेगा यह है हमारे पास sin x के जगह पर लिखना है πाई बाई 2 माइनस x और यहाँ प्लस under root cos x के जगह पर लिखना है πाई बाई 2 माइनस x ठीक है बचो इतनी बाद ठीक है into में dx हमारे पास यह जोंकाते हूँ है इसके बाद यहाँ पर दोखो आगे integration 0 से πाई बाई 2 लिखना है cos πाई बाई 2 मानस x बरावर sin x होता है तो यहाँ पर हमें क्या लिखना है under root में लिखना है sin x यहाँ पर बटे में यह भी under root में sin x लिखना पड़ेगा और प्लस में यहाँ पर under root यहाँ पर इसको cos सोरी यहाँ पर तो cos में बदल जाएगा क्योंकि sin पाई वाई 2 मानस x बरावर cos x होता है तो यहाँ से लिखना है cos x और यहाँ cos πाई वाई 2 मानस x बरावर क्या लिखना है sin x लिखना है into dx यह जो उकाते हूँ है अब बच्चो इस पर हम नंबर दूसरा डाल देते हैं ठीक है यह दूसरा नंबर हो गया कौन सी हमने property लगाई जो property लगाऊना उसको जहाँ पर जरूर लिखना है कौन सी property हमने लगाई है integration की limit 0 से a f x dx बरावर हमने यहाँ पर इसको क्या लिखा है integration 0 to a f of a minus x into dx यह हमने property यहाँ पर यूज की है ठीक है वो आपको जो property आप लगाऊगी उसको bracket में जरूर लिखना है ठीक है यह हमने property यूज की है इसके बाद दोखो बच्चो जहां से और आंगे बढ़ से हुए हम लोग क्या करेंगे sumi card 1 और sumi card 2 इन दोनों sumi card 2 इन दोनों sumi card को आपस में जोड़ देंगे है न यही तो करते हैं i और इसको भी दोखो ये भी i है और i i जोड़ के हम 2 i यहाँ पर लिख देते हैं लिख दें sumi card 1 plus 2 से 1 और 2 के योग करने से हमें यहाँ पर i और i का योग 2 i मिल जाएगा integration की limit तो दोखो 0 से 5y2 दोनों में है इसमें भी है यहाँ पर दोखो dx और dx common दिखाई दे रहा है हर दोनों का बिल्कुल सेम है under root sin x plus cos x और यहाँ भी under root sin x plus cos x है तो हर दोनों का सेम है के वला uns और uns जोड़ देना है यहाँ पर under root cos x है under root cos x है और यहाँ पर है plus under root लिख देते हैं sine x ठीक है दोनों को जोड़के और यह dx common बाला लिख दे और बटे में जो लिखा है यह भी common है under root sin x plus under root cos x ठीक है बच्छों दोनों को जोड़के हमने लिख लिया अब आप देख रहे हो यहां से सीधा सीधा इसको cancel out कर सकते हो तो यह हो जागा 2i बरावर integration 0 से πाई वाई 2 यहाँ पर लिखना है 1 into dx और यह हमारे पास हो जागा दोखो 1 का समा कलन x होता है और यह 0 से πाई वाई 2 करेक्ट है यहां पर इसका समा कलन यहां पर limit रख देते हैं कैसे लगते हैं दोखो पाई वाई 2 पहले लिखना है फिर माइनस यह अपर वाली limit रखने के बाद lower limit रखते है lower limit soon है तो soon का मतलब soon आब यहां पर दोखो 2 से भाग करके आई की वैल्यू निकल के आएगी पाई वाई फोर यही इसका अंसार है ठीक है किसी को कोई डाउट हो तो बताओ ठीक है बिल्कुल ठीक सिमलर तरीका का एक और यहीं पर प्रुष्ण बता देते हैं बिल्कुल एकदम सिमलर है यहां पर एक और प्रुष्ण आप से पूछा जाता है निया है बिल्कुल पुर्ष्ण नोगो जीरो से पाई वाई टू कि हमें पूरा स्वलब नहीं करना है इसलिए थोड़ा सा हिंट कर देते हैं जीरो से आपके पास एक प्रुष्ण बन सकता है इस तरीके से जीरो से पाई वाई टू और यह हमारे पास है डी एक्स दोखो एक अई है अगर आप थोड़ा सा हल करोगे तो यहीं तक पहुँच जाओगे बिल्कुल यह हमारा पुरस्ण बन जाएगा दोखो हल करके बता देते हैं थोड़ा सा हल करेंगे आगे बाकी तो यही सब कुछ है कुछ करना नहीं है यह भी बहुत बार पूछा गए बह सुपाइड बाय कॉस फिक है यह लिए लिख देते हैं तो यह हमारे पास अंडरूड कॉस एकस प्लस अंडरूड साइन बटे में अंडरूड कॉस एकस यह उपर पहुँच जाएगा तो हमें यहांपर क्या करना है इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई तू लिखना है अं प्रश्ण है बिल्कुल सेम है ना तो इस तरीके से भी आपका ये प्रश्ण पुंचा जा सकता है ये भी आपका बहुत ही इंपर्टेंट है बहुत बार ये भी आया है ठीक है तो बात तो वही है पहले स्टाटिक में ये लग रहा था ये सवाल अलग है ये सवाल अलग है ले आपके पास है इसके बाद दोखो प्रश्ण है अंगला एक और प्रश्ण है उसको देख लेते हैं बच्छों बड़ा आसान सा प्रश्ण है देखें हमारे पास एक यहां पर प्रश्ण है इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से पाई वाई टू और यह लिखा है हमारे पास लोग साइन का क्यूब एकस इंटू में कोस की पावर फोर एकस इंटू में डी एकस द्यान से इसको समझना है ठीक है इस प्रश्ण को समझो इसका अंसर हम कैसे देंगे यहां पर समझने वाली बात है बच्छो इसको क्या करते हैं हम आई बरावर लिख लेते हैं आई बरावर जीरो से पाई वाई टू लिखें और यहां पर सीधा स्टैप आंगे बढ़ाते हैं इसको सॉल्व लिख दिया कर हो जाए है ना कैसे दो को solve करना है वच्चो आई बरावर integration की limit 0 से πाई वाई 2 log यहां से log m into n लिखा है दो को इसको m मानो इसको n मानो तो log m into log n बरावर क्या होता है log m प्लस इसको कैसे लिखोगे इसको हम लिखेंगे log sin cube x plus log cos cube x सोरी चार पावर है ना तो इस पर लिखना है cos की पावर 4 x into मैं यह dx यह जो काते हूँ ठीक है बचू लोग m into n बरावर log m plus log n ठीक है अब एक और बात है यहां से एक और सीधी बात है कि log दो को हमने यह जो rule लगाया है वो तो आपका यह है log m into n बरावर होता है log m plus log n एक तो यह होता है यह वाला तो हमने यह फॉर्मिट लगाया है इसके बाद एक और यहां पर दो को प्रॉपर्टी आपको यहां log की लगानी पड़ेगी m की power n लिखा हो तो यह n पहले होता है n log m है न तो यहीं दो को यहां पर जो घात लगी है यह तीन पहले आ यहां घात यह चार लगी है यह पहले आ जायगा तो यहां से हम आणगे बढ़ती हुए इस प्रकार से पहुंश सकते हैं कि जीरो से πाए बाए टू log यहां 3 पहले लिख ले हैं तो 3 log sin x हो जाएगा प्लस में यह 4 यह 4 पहले आ जाएगा तो 4 log cos x हो जाएगा और into में dx ठीक है बचूँ इसके बाद की बाद कुछ इस परकार से समझो 3 तो हमारा समा कलन से बाहर किया जाएगा आचार है इसका समा कलन करना नहीं है 0 से πाई वाई 2 और यहां से लिखना है log sin x फिर प्लस का निसान 4 इसको भी समा कलन से बाहर करो और समा कलन की यहां भी लिमिट रख देते हैं 0 से πाई वाई 2 और यहां लिखना है log log cos x इंटू में dx ठीक है बचो अब यहां पर दो को हम प्रॉपार्टी यूज कर लेते हैं इसको तो फिर जोंकातियों लिखना है तेन इंटेगरेशन की लिमिट 0 से पाई वाई 2 और यहां लिखना है log sin x प्लस अब यहां देखो इसको भी हमें वही काम करके यहां से आँगे बढ़ना है 0 से पाई वाई 2 है और log cos इसमें x के जगह पर क्या लिखना है पाई वाई 2 माईनस x लिखना है इंटू में dx कौन सी प्रॉपार्टी लगाई है जो हमने बताए कि प्रॉपार्टी लगाओ उसको आँगे जरूर लिखे इसको हमने लिखा है 0 से a fx dx बरावर क्या लिखते हैं इसको integration 0 से a f of a minus x इंटू dx यह हमने इसमें यहां पर apply किया है ठीक है इस पर अब बचो यहां पर English tab में यहां पर 3 integration 0 से πाई वाई 2 यहां पर log sin x इंटू में dx यहां पर अगर dx आप ना लिख रहे हो तो जरूर लिख ले हैं ना यहां तक तक तो ठीक है यहां पर dx लिखें प्लस यहां पर भी हमें क्या करना है dx लिखना है प्लस और इधार है चार समकलन की लिमिट 0 से πाई वाई 2 है और log आंगे दोखो cos πाई वाई 2 मानेस x बराबर sin x होता है तो हमें sin x लिखना है इंटू में dx अब यहां पर दोखो यह तो दोनों एक ही सेम बात हो गई तीन 0 से πाई वाई 2 log sin x dx और यह है प्लस में 4 0 से πाई वाई 2 log sin x into dx तो इसको यहां पर दोनों को जोड़ के लिखते हैं 4 और 3 साथ integration की लिमिट 0 से πाई वाई 2 और लिखना है log sin x into dx ठीक है बच्छोज़ अब याद करो पुरानी बात अभी थोड़ी दिर पहले हमने आपको यह बताया कि भई अगर ऐसा लिखा हो कि आपके पास 0 से 0 से पाई वाई 2 0 से पाई वाई 2 और log sin x into dx इसका हमने सीधा-सीधा आपको बताया था कि यहां पर इसको हम फॉर्मूले की रूप में यूज कर सकते हैं इसकी वैलू सीधी माईनस पाई वाई 2 log 2 होती है तो यहां पर अभी कभी प्रश्ण में मिल जाए कभी भी प्रश्ण हल करते करते अगर यह चीज मिल जाए तो इसको आप डारेक्ट अपलाई कर सकते हैं माईनस पाई वाई 2 log 2 होता है इसकी वैलू है ना तो आपको यहां पर क्या लिखना है से बन और इसकी वैलू माईनस पाई वाई 2 log 2 लिखना है ठीक है और यहां पर माईनस में क्या हो जाएगा माईनस में से बन पाई वाई 2 इन्टु में log 2 इसका answer आएगा वच्छो ये इसका answer आएगा ठीक है जैसे तो अभी हमने ये प्रूप करवाया था है ये प्रूप करवाया था है ये प्रूप करके दिखाओ 0 से ये प्रूप भी करवाया था है और प्रिश्ण में अगर कहीं दारेक्ट प्रूप कुछा जाए तो आपको फिर आंगे नहीं बढ़ाना ही ये अब सर्व समका मदब सूत्र के रूप में सीधा सीधा एप्लाई करोगे इसकी सीधी वैलू डायक्ट वैलू रिखनी है मानस पा कर लेते हैं अंगे बढ़ते हैं एक और नए प्रिशन के ओड़ाई देख़िए इंक यह है वज़ो हमारे पास इंटीरिसन की लिमेट है इसे पाई यहाँ पर है एक्स इंट है डीक्स अपवन में 1ब्लस황 स्कॉई थीघ्र करता है, Σिद्द करता ही, निमेंस कि क्या और ही गता है, नहीं कह्ता है, सिद्द करने के लिए आपको क्या करना हो, यह क्या करना है, जीरो से पाई और x इंटू में डी एक्स अपॉन में यहां लिखना है 1 प्लस कॉस स्कॉाइर एक्स और यहां पर यह एक्स पर हम पहला नमबर एक एक्क्विसन डाले लिए ठीक है अब इस पर दोको जीरो से पाई है ना तो यहां पर हमें वही प्रोपर्टी जो अभी बार ह हमने जैसा कि जब प्रोपर्टी भी पढ़ाई थे न तो आपको बताया था कि यह प्रोपर्टी 95% प्रशनों में यही प्रोपर्टी जिसमें 0 to a दिया जाए समझो उसमें आपको यही प्रोपर्टी यूज करनी है कौन सी 0 to a fx dx बराबर होता है integration fx into dx बराबर होता है 0 to a f of a minus x into dx यही प्रोपर्टी हम 90% प्रशनों में हल करते हैं अप्लाई करते हैं ठीक है जिसमें 0 to a ऐसा दिया जाए तो समझो उसमें यह प्रोपर्टी हमें यूज करनी है तो यहां पर भी दोखो यही प्रोपर्टी यूज कर देनी है 0 से पाई यहां x के जगह पर पाई मान x लिखना है और इसके आंगे की जो गार कुछ इस प्रकार से 0 से पाई यहां पर लिखना है पाई मानिस x इंटू में dx और नीचे 1 प्लैस कोस पाई मानिस x बरावर साइन होता है ना तो इसको हम वैसे तो मानिस साइन x होता है लेकिन जब इसक्वाइर करोगी तो मानिस का प्लैस हो जाएगा तो आपको लिखना है sin square x होता है ठीक है बचो तो इस तरीके स्वरी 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 कॉस में निस्पति बदलती नहीं है तो आपको क्या लिखना है कॉस square pi मानिस x बरावर कॉस square x लिखना है ठीक है चलिए इस पर हम एक दूसरा number को ये डाल देते हैं दूसरा number ये है इसको हम क्या करते हैं समी करड़ एक और समी करड़ दो दोनों को जोड़ देते हैं एक प्लस दो से समी करड़ एक और समी करड़ दो दोनों को जोड़ देते हैं क्या करना है दो को i और i को जोड़ के हमें 2i लिखना है integration की limit 0 से pi है अब आप देख पा र तो 1 प्लस कॉस स्क्वाइर इसको भी हमें 1 प्लस कॉस स्क्वाइर एक्स को जिएंकात्यों लिखना है मानिस x और यह प्लस x कैंसेल आउट हो जाएगा तो यहां पर लिखना है 2y बरावर 0 से pi और यहтьсяanya into में dx upon में 1 plus cos square x बच्छो ये हमारे पास है ठीक है इसके आंगे बढ़ो दोखो इस ध्यान से इसके और आंगे बढ़ें तो अब हम लोग क्या करेंगे दोखो ये πाई का तो समाकलन से बाहर निकालें इसको एक step और यहां लिख देते हैं तो आई बराबर पाई हम समाकलन से बाहर निकालें ये वाली पाई बाहर निकालें तो 0 से पाई लिखा है into में dx और upon में 1 plus cos square x ठीक है बच्छो अब एक बात समझो अगर इस फलन को देखें तो बच्छो ये सम फलन है क्यों क्योंकि अगर हम इस x के पर पाई माने से x लिख दें तो फलन हमारा बदल नहीं रहा है एफेक्स का एफेक्स ही रहेगा तो ऐसी सिती में इसको हम सम फलन कहते हैं और सम फलन जब होता है तो ये दो कोई प्रॉपर्टी आपको बताई हमने एक बार याद दिला दें चलो आगे लिखते हैं आगे लिखते हैं यहाँ पर दोखो एक प्रॉपर्टी हमने यूज करनी है वो कौन सी है दोखो 2i बरावर 2i बरावर ये है पाई इंटिग्रिसन यहाँ पर है 0 से पाई और लखा है dx बटे में 1 प्लस कॉस स्कॉयर x दोखो बचो एक हमने बताया कि यह समफलन है और जब समफलन होता है तो limit को हम आदा कर देते हैं यहाँ 2 से multiply कर देते हैं क्या करते हैं यहाँ 2 से multiply 2 से गुना करते हैं limit आदी करते हैं क्या यहाँ पर दोखो एक कौन सी कब होती है यह property कब लगाती है तब लगाती है जब f of 2a minus x बरावर होता है fx तब हम ऐसा करती है यह ठीक है तो आब आप यहाँ पर देखो अगर यहाँ पर यह x लिखा है इस x मैंसे इसको घटाओ तो पाई minus x बरावर क्या हो जाएगा cos square लिखा है minus का square प्लस हो जाएगा तो कुल मिला कि जो फलन है वो बदलेगा नहीं मतलब fx ही रहेगा यदि fx मिल जाता है तो हम क्या करते हैं यहाँ पर दोगों यह limit जो दिखाई दे रही है इस limit को आदा कर लेते हैं 2 से multiply कर देते हैं 2a का आदा 1a के 2 से multiply किया गया है तो इसी प्रकार यहाँ पाई था तो पाई का हमने आधा कर लिया 2 से multiply कर लिया ठीक है आगे यहाँ दो को 2 से 2 cancel out करेंगे तो यहां से पाई बरावर यह आई बरावर पाई इंटीग्रेशन की limit 0 से पाई वाई 2 हो गया आगे यहाँ पर बच्छो ध्यान से समझो तो यह लिख पाई पाई यहाँ पाई से सक इसको एक से बाग करोगी तो एक हो जाएगा यहां किया है यहां पर आप लिख दो यहां पर लिखा है हमने कोस सको एक से अंस वा हर में भाग करने पर अंस वा हर में हमने कौस स्क्वार एक से भाग किया है ठीक है तो आंगे बढ़ते हैं यहां पर पाई-0 से पाई-वाई-2 आंगे है सैक स्क्वाइर एकस इंटू-DX जबकि नीचे ध्यान से समझोजे सैक स्क्वार एकस लिखा इसको हम बन प्लस 10 square x लिखेंगे क्या लिखेंगे इसको हम 1 plus 10 square x लिखेंगे प्लस 1 हमारी पास यूँकाति हूं है एक और एक यहां जोड के 2 लिखना है पाई इंटिकेशन 0 से पाई वाई 2 लिखना है सेक स्क्वाइर एक इंटू डी एक लिखना है बटे में यहां एक और एक 2 plus 10 square x यह हमें लिख देना है ठीक है अब आप ध्यान से समझो यहां पर 10x ब्रावर टी मानने तो सैक स्क्वाइर एक्स ब्रावर डीटी हो जाएगा ठीक है कि नहीं तो अब आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा फिर से यहां दो को प्रतिस्थापन कर लेते हैं 10x ब्रा जैसे x कमान 0 लिखोगे 10 0 कमान 0 होता है मतलब t ब्रावर 0 हो जाएगा और जब x कमान 5y2 लिखोगे यहां पर x कमान 5y2 लिखोगे मतलब 10 5y2 कमान अनन्त होता है मतलब t ब्रावर इंफिनिटी अनन्त हो जाएगा तो आपके पास यह प्रस्ण इस प्रकार से बदल जाएग कि वह जेरो से अनन्त तो इसकी लिमिट हो गई सेक स्कॉायर इक्स डी अक्स को हम दिटी लिखेंगे और नीचे दो प्लस टी इसकॉायर नि इसको वो नए hem टीमाना है तो टी पर इसकॉायर यह इसकॉायर है ना तो दो को भी हम सूत्र के रूप में बनाने के लिए और यह तो हमारे पास टी पार स्क्वाइर लिखा है बिल्कुल यह बच्चों यह दो कोई सूत्र के रूप में फॉर्मेटर लगने लगा है एक बटे एस्कौाइर प्लस टी स्कॉार ठीक है कि नहीं क्या होता है टैन इन बार्स होता है देखिए इधर चलना था आई बराबर क्या चलना था आई पराबर पाई और इसको लिखते हैं एक बटे में ए का मान का है क्या है अंडरूर दो है एक बटे ए टैन इन बर्स टी बटे में अंडरूर दो और यहां से लिमिट रख देते हैं जीरो से इंफिनिटी ठीक है अब आपको यहां लिखना है पाई बटे म अंडरूर 2 लिखना है 10 inverse अनंत माइनस 10 inverse 0 लिखना है ठीक है तो पाई बटे में अंडरूर 2 10 inverse अनंत बरावर तो आपको पता है 10 inverse infinity का मान कितना होता है पाई बाई 2 minus 10 inverse 0 का मान 0 होता है तो final answer आएगा पाई और पाई का गुणा पाई स्कॉयर बटे में 2 और अंडरूर 2 का गुणा दो अंडरूर 2 ये है बच्चो इसका अनसर ठीक है और आप देख पा रहे हो यही हमसे प्रूब भी करवाया गया है तो पाई स्कॉयर बटे 2 अं नाम से पूरा पूरा देखो है ना वाई देवे अगर किसी प्रस्ण में कोई ऐसी बात लग रही है कि समझ में नहीं आ रहा तो थोड़ा सा बैक करके देख लो और फिर भी अगर कोई समझता लग रही है तो कमेंट सेक्टर में कमेंट करके पूंचो ठीक है बढ़े तो यहां पर देखें यह हमारे पास अंगला प्रस्ण जिसमें लेका है इंटीग्रेशन करना है जीरो टू पाई क्या है जीरो टू पाई और एक्स इंटू में डी एक्स और बटे में यहां पर है एस्क्वाइर कॉस इस्क्वाइर एक्स प्लस में बी स्क्वाइर साइन इ है ठीक है कैसे करोगे तो बचो यहां पर हम आई बराबर लिख लेते हैं इंटीग्रेशन है जीरो से पाई और यहां से x इंटू में dx अपलोन में लिखना है a square cos square x प्लस में b square sin square x यह लिख दैना है और इस पर हम यहां पर नंबर डालेते हैं पहला एक equation का एक नंबर ठीक है और जैसा कि अभी बताए जीरो से a format में अगर limit दी जाती है तो उस पर हमें property cd cd apply करनी होती है कौन सी दोको 0 से py लिखना है इस x के जगह पर py-x लिख देए x के जगह पर क्या लिख देए py-x और बटे में a2 in to my Mr. seus edices के जगह पर py-x लिखना है प्लस यहां b2 स्क्वाइर इंटू में साइन स्क्वाइर X के जगह पर पाई 46 मैंने स्क्वाइर अग्स लिखना है ठीक है बचूंब कि चलिए और अंक्ए बढ़ते हैं यहां पर है हमारे पास इंति लोे से पाई यह है पाई minus x into में dx और नीचे हमारे पास जो दिखाई दे रहा है यहां पर देखो a square cos pi minus x ब्राबर minus cos x होता है लेकिन इसका square है तो वो plus में convert हो जाएगा तो cos square x लिखना है और इसी प्रकार sin pi minus x ब्राबर sin pi होता है तो इसको हमें b square जियों काते हूं और यहां sin square x से लिखना है ठीक है sin pi minus x ब्राबर sin x के लिए रबचो square है तो square लिख दिया अब इसको हम number दूसरा डाल देते हैं तो number 2 यह हो गया दोनों को आपस में जोड़ दें यह property लगाते हैं तो यही करते हैं दोनों को जोड़ते हैं दोनों को जोड़ो आई और आई को जोड़के यहां पर लिख देते हैं sumi करण 1 plus 2 से 1 और 2 दोनों के योग से हमें i और i का योग 2i मिल जाएगा 0 से pi हमारी limit है और यहां से दोखो यह हर दोनों के same है dx dx common है तो cable क्या करना है x में जोड़ना है pi minus x into में dx यह ठीक है बटे में बटे में हर जोंकातियों लिखना है a square into में cos square x plus में लिखना है b square into में sin square x ठीक है बचो अब अब दोखो minus x plus x यह cancel out हो रहा है और इसके बाद जो बच रहा है वो pi है pi को समा किलन से बाहर निकालो 0 से pi और यहां लिखना है dx बटे में a square into में cos square x plus में b square into में sin square x लिखना है ठीक है बचो इसने यहां तक बाद ठीक है अब याद करो भी इससे पहले एक प्रशन था आमारे पास बिल्कुल यही था समझो तो यहां से अगर हम cos square x से भाग करते हैं तो यहां पर इसको सेक में convert किया जा सकता है यहां पर दोको है यह 2i बरावर का निसान लगाओ यहां पर लिखना है pi integration की limit है 0 to pi और अगर इसमें यहां पर अंस और हर में दोको यहां लिख देते हैं cos square x से अंस वा हर में भाग करने पर ठीक है अगर भाग करने तो यहां से दोको क्या मिल जाएगा बच्चों ऊपर एक है और एक में cos से भाग करोगे तो एक बटे cos square को हम sex square x लिखेंगे बिल्कुल सही बात है नीचे दोको यहां पर cos square से जब भाग करोगे तो केबल बचाएगा e square यहां इसमें cos square से भाग करोगे sin square बटे cos square बराबर 10 square होता है बी square ज्योंकाते हो इंटू में 10 square x लिखना पड़ेगा ठीक है अब बचो यहां से एक सीधी सीधी बात यह दिखाई दे रही है यह है हमारे पास दोखो पाई अपना ज्योंकाते हो integration 0 से पाई लिखो और यह sec square x इंटू में dx अपोन में a square प्लस इसको हम b10x का whole up square लिख दे ठीक है एक और बात समझो यहां पास वो यह कि अगर यहां से समबाली प्रोपर्टी यहां पर दोखो यह जो हमने प्रोपर्टी आपको बताई कि भाई अगर ऐसा है 0 से 2a fx dx है तो इस concept हो सकता है 2 टाइम 0 2a f of x f of x into dx हो सकता है कि नहीं यह कब हो सकता है तब जब f of 2a minus x परावर fx हो अभी अभी एक प्रश दोखो ध्यानने अगर हम आपसे कहें कि इस x में पाई मानस x से लिख दें तो इसी प्रकार यहां पर इस एक्स के जगहे पर पाई मानस x लिख दिया जाये तो 10 इसक्वाइर पाई मानस x ब्रावर 10x रहेगा मतलब हमारा fx ही रहेगा अगर यह fx है तो प्रोपर्टी लग लेते हैं दो से multiply कर देते हैं तो यहीं यहां भी कर देना है दोखो लिमिट को हाप कर लेना है और दो से multiply कर देना है ठीक है और यह इदा टू आई चल रहा था इसलिए इसको हम i से i cancel करते हुए i बरावर लेखेंगे अब ठीक है आँगे इतनी बात बच्चों समझ में लेता है तो इस प्रशनों को इस प्रकार्वा को बदला जा सकता है धेनेैक्स अबराबर एकर कि के टो अ बैबर यहां फॉयान बरावर हो जाएंगा बन वाई बी इनुमेट gin करने पड़ेगी हैं दो चाद के लेखेंगे पहले यह वाली है लिमि squash कर ले एक सी वेलु जीरो लेखें तो यह पूरा जीरो इन जीरो होता है तो ठीडिबराबर हमें जीरो मिला और जब पाई integration के limit हो जाएगी जीरो से infinity सैक स्क्वार X DX को हम लिखेंगे एक बटे में B इंटू में DT और यहाँ पर बटे में लिखना है A का स्कॉयर प्लस यहां लिखना है T का स्क्वार करेक्ट के बच्छो यह है A स्कॉयर और इसको हमने T माना है तो T का स्कॉयर ठीके अब आप यहां एक बटे B को तो बाहर निकालो पाई इंटू एक बटे B बाहर आजाएगा इंटीग्रेशन की लिमिट जीरो से अनन्त डी टी बटे में क्या लिखना है एका स्कॉयर प्लस टी का स्कॉयर तो अब यह हमारे पास दोको सूत्र बन गया काई का दोको यहां से समते है पाई बटे में B एक बटे में A इंटू में टैन इनबर्स टी बटे में ए और इस पर हम यहां से जीरो से अनन्त लिमिट रख दे हैं ठीक है बच्व लिमिट रखके यहां से अंसर आएगा दोको पाई बटे में A इंटू भी मतलब A बी लिखना है अब आंगे दोको 10 इन Anand बट्टे a लेखना का कोई दो तो इससे ने से यहाँ पर जिरो लिखते ही पूरा जिरो हो जाएगा, है तो इसको हम 10 इंबर्स जिरो लिखेंगे, 10 इंबर्स अनन्थ का मान कितना होता है, दोगों को यहाँ पर इसका answer लिख देते हैं, क्या चलना था, आई बराबर पाई बटे में एबी टैने अंवर्स इंफनिटी का मान हुता है पाई बाई टू इसलिए इसका आंसर हमें यहां से मिलेगा पा एक और ने पृस्ट का बाईए बटे में यह अंसर होगा ठीक है बहुत ही पढ़िया प्रश्ट बहुत ही मज़ेदार ठीक बचो तो इसको भी आपको नोट करना है, चलिए आंगे बढ़ते हैं और एक और नए प्रिशन की ओर, तो यह है वचो दोखो नेश्ट बाला कुस्चन, बहुत ही बड़ी मज़ेदार कुस्चन है, कहता है यहां सिद्ध करिए, इंटीगरेशन करना है, 0 से पाई तक, x इंटू 10x इंटीगरेशन की लिमिट 0 से पाई है, यहां पर है, x इंटू में 10x इंटू में dx, बटे में यहां लिखा है, सेक x प्लस कॉस्चन, ठीक है बच्चो, यहां पर एक बात समझने वाली है, कि इसको पहले इसको थोड़ा सरल्तम बना ले हैं न, यहो त्रकॉन बिती है न, उ इसकी मदद से इसको कुछ सरल्तम रूप बनाएं, तो यहां पर दोको 10x को हम लिख सकते हैं, sin x बटे में cos x, बिल्कुल लिख सकते हैं बच्चो, नीचे आप दोको 7x लिखा है, इसको हम एक बटे cos x लिख सकते हैं, प्लस का निसान लगा और यहां पर cos x लिखो, इंटू cos x LCM आ सकता है, बिल्कुल ठीक है, तो यहां मिलेगा बन प्लस cos square x, बिल्कुल ठीक, यह भी ठीक है, cos x से यह cos x कैंसल हो जाएगा, ठीक है, अब आपके पास जो बचा है ना उस पर थोड़ा गौर करें, और एक यह समझो, नया प्रशन समझो आपका बन गया, x इंटू मे sin x upon में, यहां से 1 plus cos square x, यह हमारे पास एक नया प्रशन समझो बन गया, इस पर हम एक नमबर डाल देते हैं, पहला, 0 से पाई, x into sin x upon 1 plus cos square x into dx, यह हमारा एक प्रशन बन के तयार हो गया, अब यहां से, यह भी काफी बार परिच्छा में पूचा गया है, यहां से एक नया प्रशन समय, ठीक है, इसका अंसर, इसका भी अंसर वही आएगा, अगर यह पूचा जाएगा, तो अभी आपको यह सिद्ध करवाया जाएगा, और यह अगर पूच रहा है, तो अभी आपको यही सिद्ध करना है, अंसर तो एक ही, चूंकि प्रशन एक है, यहां से party फिर यहां पर दोखो apply करनी है क्या लिए यहां पर लिख देते हैं integration 0 से pi और इस x के जगा पर लिखना है pi minus x into में sin x के जगा पर लिखना है pi minus x pi minus x और into में यह dx और बटे में यहां पर हमारे पास है 1 plus cos square x के जगा पर लिखना है pi minus x ठीक है हो चितनी बास आई है अब देखो आंगे की और बढ़ते हैं यहां पर है यह आई बराबर आई बराबर integration 0 से pi 0 से pi यहां पर लिखा है pi minus में x pi minus x sin pi minus x बराबर sin x होता है तो यहां पर आपको लिखना है sin x into dx जोंकातियों लिखना है बटे में यहां पर देखो cos pi minus x बराबर minus cos x होता है लेकिन square है तो minus का square plus हो जाएगा तो आपको यहां क्या लिखना है 1 plus cos square x लिखना है ठीक है इस पर हम एक दूसरा number डाल देते हैं अब दोनों समी करड़ों को जोड़ दो समी करड़ 1 और समी करड़ 2 दोनों को यहां जोड़ के लिख सकते हैं समी करड़ 1 plus 2 से क्या लिख दें यहां पर 1 plus 2 से मतलब पहला और दूसरा समी करड़ को जोड़ने से क्या मिलागा देखो आई यहां है आई यहां है जोड़ के हमें मिल जाएगा 2i integration की limit भी same है दोखो 0 से πाई दोनों पहे है यहां पर आप देख पा रहे हो 1 plus cos square x लिखा है यहां भी 1 plus cos square x लिखा है और यहां sin x into dx है यहां भी sin x into dx है दोनों यह चीज़े common common है कौन कौन सी फिर से ज़रा सोचें x into dx यह उपर है बटे में 1 plus cos square x नीचे है यहां भी दोखो x into dx उपर है नीचे 1 plus cos square x है यह common है तो यहां है x इसमें जोड़ना है πाई minus x और जो common मिल रहा है उसको जोंकाते हो लिखो sin x into में dx बटे वाला यह भी common में है तो आपको 1 plus cos square x जोंकाते हो लिखना है यहां से दोखो यह minus का x plus का x cancel out हो जाएगा 2i बराबर यहां मिलेगा 0 से πाई और यह है πाई into में sin x और upon में यहां लिखना है 1 plus cos square x लिखना है ठीक है अब दोखो यहां से πाई अगर बाहर कर लिया जाए तो यह हो जाएगा 2i पाई बाहर करके यहां से मिलेगा 0 से पाई और यह है हमारे पास sin x into में dx अपोन में 1 plus cos square x यह है ठीक है बच्छों यहां तक बात के लिए रहें अब एक बात समझने वाली है उसको समझे हम जाएगा ध्यान से कि इसको अगर हम fx मानें तो पाई मानेस x अगर कर लिया अगर पाई मानेस x के जगे पर पाई मानेस x लिख दें तो भी sin x रहेगा यहां भी दोखो x के जगे पर पाई मानेस x लिख दें तो यह भी cos square x ही रहेगा मतलब यह फ़लन change जब नहीं होता है तब यहां पर limit आधी कर दी जाती है दो से multiply कर दिया जाता है है ना क्या करते हैं दो से गुणा कर दें लिमिट को आधा कर दें और यहां पर लिखना है sin x इंटू में dx अपॉन में लिखना है 1 प्लस cos square x आई बाई समझ में है प्रोपर्टी भी बहुत सवालों में लगा चुके है ना तो वही हमें संभलन बाली property अप्लाई करनी है दो दो से इस दो को cancel out कर सकते हो आई बरावर मिलेगा यहां पर पाई और अब यहां से दो को एक काम करते हैं कि प्रस्थाप्पन यहां से कर लेते हैं cos x को हम टी मान ले क्या माने को सेक्स को टी अगर इसका आउक्लन कर दे तो माइनस में sin x इंटू में dx बराबर मिल जाएगा dt और यह माइनस को हटाओ तो यहां से दो को sin x इंटू dx बराबर क्या हो जाएगा माइनस में dt हो जाएगा लिमिट दो को change करते हैं मचों यहां से जब x की value यहां पर दो को जब ऐसा लिखने हैं जब x की value 0 पहले इस वाली limit को change कर लो x की value 0 लिखोगे तो cos 0 का मान 1 होता है म जब x की value हम उपर वाली limit दोखो चैन्ज कर रहे हैं, जब x की value pi बटे 2 लिखोगे, तो cos pi बटे 2 का मान 0 होता है, तो t बराबर आपको 0 लिखना है, यह हमारा प्रश्ण इस प्रकार से कर्णबर्ट हो जाएगा, i बराबर pi तो हमारा पहले से बाहर है, अब limit हमारी यहां पर बदल गई, कितनी हो गई, 1 to 0, ध्यान से समझना, उपर वाली limit दोखो, यह उपर वाली limit है, यह नीचे वाली limit है, जब x बराबर यह नीचे वाली limit रखिये, तो t का मान 1 आया है, और जब pi बटे 2 मतलब उपर वाली limit रखिये, तो t बराबर 0 आया है, इसका मतलब 1 to 0 limit हो गई, sin x into dx का मान हमें लिखना है, माइनस में dt और बटे में 1 प्लस t square लिखना है, यह है बच्चो जो, ठीक है, अब आप यहां पर समझ पा रहे हो, यह माइनस तो हम बाहर निकाल सकते हैं, पाई बिल्कुल ठीक है, और इसको हम एक बटे बन प्लस t square, एक बटे बन प्लस t square का समा कलन कर दें, 10 inverse t होता है, लिमिट हमारा है, 1 to 0, ठीक है, अब दोखो यहां पर लिमिट रखते ही, आंसर आजागा, आई बडाबर, माइनस में चलना है पाई, और यहां से दोखो लिमिट रख दो, 10 inverse 0, है ना, पहले क्या लिखना है, उपर बाली लिमिट, फिर माइनस करके, नीचे बाली लिमिट रखनी है, 10 inverse 1 लिखना है, ठीक है, और यहां से दोखो, माइनस में πाई into में 10 inverse 0 का मान 0 होता है मानस 10 inverse pi इसका 10 inverse 1 का मान pi by 4 होता है ठीक है तो यहां से तो को minus minus का multiply plus बन जाया का pi में pi का गुणा pi square बटे में क्या लेखना है 4 यह है वाचु इसका answer ठीक है तो इस प्रशनों को भी हल करने में आपको 2 प्रशनों की यहां पर हो गए है 2 प्रशन solve हो गए है आप देख सकते हो यह प्रशन हमारा था और इसको चलते चलते हमने यह प्रशन दोखो बना लिया था तो यह पूछा जा सकता है अथ्वा यह पूछा जा सकता है प्रोसेस यह की करनी है आपका एक आएगा pi square बटे 4 आपको करना नहीं है यहां पर और भी प्रशन आप कर सकते हो लेकिन इन प्रशनों को बच्वा आप अच्छे से अच्छे तरीके से बिल्कुल इकदम complete कर सकते हो इकदम बढ़िया complete करोगे तो उम्मेद यह करता हूँ कि यहां से इस क्यापटर के जो परशन है ना निस्चे समा कलम के वो सब यही परशनों मैं से आना चाहिए चलिए अन्तिम में एक हमारे पास परशन है यह ढ़िए समा कलं करना है जीरो टू पाई इसकी limit है जीरो टू पाई और जीरो टू पाई बरी फोर और under root में ये 10X है, plus में under root में ये है हमारे समंझ में क्या है, cortex है ना, ये है cortex into में DX, ये है भचो दोगो, final में है ना, कभी याद करो, जब हमने अनिस्चित समाकलन आपको पढ़ाया था, तो एक अनिस्चित समाकलन में भी ये परशन था, कि ये बर इसकी limit नहीं दी गई थी, तो अनिस्य समाकलन हो जाएगा यहां पर इन सीमाओं के इंतरगत समाकलन इसका करना है तो यह निस्य समाकलन का प्रश्ण बन गया तो इसका भी हमें दोखो आंसर यहां पर कैसे लियाना है धान से समझते हैं इसको हम आई बराबर लिख लेते हैं इंटिग्रेशन जीरो से पाई बाई फोर लिखना है और यहां से अंडर रूड टैन एक्स लिखा है बिल्कुल ठीक है प्लेस यह कोट एक बटे अंडर रूड टैन एक्स लिख सकते हैं इसमें तो किसी को मेरे खाल से कोई समस्या वाली बात नहीं होनी चाहिए कोट एक्स बराबर एक बटे टैन एक्स होता है ठीक है कोट का वित्कुल टैन होता है तो एक बटे अंडर रूड टैन एक्स लिखा जा सकता है ठीक है बिल्कुल ठीक है बच्छो और आंगे बढ़ो जीरो से पाई वाई फोर ये भी ठीक है यहां से दोनों चेके से इन दो बटे में अंडरूब 10Nx लिखा है और भाग करना है कैसे अंडरूट 10x यह भाग करना है तो जब भाग करोगे तो बच्चों इसका इसमेंं हो झाएगा अंडरूट ख nutrम हो जाएगा तो आपको यहां क्या मिलेगा एक बटे 10 x यह मिल जाएगा है two many x इतनी बात बचो षमझ में आई अगर इतनी बात समझ में आई तौँ आंगे बढ़ dec क्या लिए आंगे बढ़ से हैं यहां पर अब हम एक काम करती हैं यहां पर हम प्रस्थापन कर लेते हैं अंडरूड 10X बराबर यहां से हम T माल लेते हैं ठीक है अगर अंडरूड 10X बराबर T है तो बचो यह भी आपको पता है कि इसका जब स्कॉाइर कर देंगे तो 10X X होगा डी-X बराबर में DT यहां से दोखो T स्कॉाइर का आउकुलन 2T इंटू में DT लिखना है और आंगे दोखो DX की वैल्यू अगर नकालना चाहें तो DX बराबर हो जाएगा 2T इंटू में DT बटे में यहां पर हो जाएगा सेक स्कॉाइर X हो जाएगा इतनी बाद स यह थोड़ा और द्हान से समझें तो टी एक्स ब्रावर पूटी इंटू में डी टी और अपॉन में यह सैख स्क्राइश जो लिखा है इसको हम यहां पर बन प्लस टैन is क्राइश लिख सकते हैं लिख सकते कि निए बिच्छो ठीक है न इसको हमने बन प्लस टैन square x लिख लिए और 10 square x को यहां से दोखो 10 square x वरावर t की power 4 हो जाएगा तब यहां से 2t into dt बटे में क्या लिखना है 1 plus t की power 4 लिखना है यह है बच्चो dx की value ठीक है अब इस वाले में यहां पर इसमें हमने जब प्रतसापन किया है तो बच्चो limit तो change होनी होनी है तो limit और change करके देख लेते हैं दोखो यहां पर limit रख देते हैं change करके पहले हमें lower limit change करके रखनी है तो जब x का मान हम 0 लिखें तो बताओ t का मान क्या होगा यहां पर जब 0 लिख देंगे 10 0 का मान 0 होगा मतलब t बराबर 0 हो जाएगा और जब x का मान यहां से πाई बटे 4 लिखोगे, उपर वाली लिमिट चेंज करनी है, तो दोखो यहां से πाई बटे 4 लिखोगे, 10 वर्स पाई बटे 4 का मान एक होता है, और एक का बर्ग मुल एक होगा, मतलब टी का मान एक हो जाएगा, तो बचो इस तरीके से हम लोग यहां पर अब एक मैं लिखना है, 1 प्लस यहां एक बटे में, दोखो 10X को क्या लिखना है, 10X को यहां T सकर लिखेंगे, और इसके बाद है, dx और dx को लिखेंगे 2t into dt 2t into dt बटे में क्या लिखना है 1 प्लस t की पावर 4 लिखना है अच्छा वई थोड़ा और आगे बढ़ाएं तो ये है 0 से 1 t into t ये है ती ये है दोनों का गुणा करके t square लिख सकते हैं 2 into t का square ये 2 भी तो है और t और t का गुणा t square इसके बाद में यहां पर दोको इसका गुणा कर दों तो t square plus 1 upon t square लिख सकते हैं ठीक है और into में यहां पर dt बटे में 1 plus t की पावर 4 लिख सकते हैं यहां पर दोको t square t square cancel हो जाएगा तो 2 हम बाहर निकालने हैं यह वाला जीरो से 1 लिमिट है उपर बचाएगा t square plus 1 नीचे बचाएगा t square plus 4 दोको ध्यान दें यह है ना t square plus 4 चाहिए 1 plus t की पावर 4 लिखो और चाहिए t की पावर 4 प्लस 1 लिखो यह कई बात है तो अब आँगे देखो बचो यहां पर कभी भी ऐसी condition आयो समा कलन करना हो जिसमें उपर t square plus 1 है नीचे t की पावर 4 प्लस 1 है या ऐसा भी कभी प्रुष्ण आ सकता है x square plus 1 नीचे x की पावर 4 प्लस 1 इंटो d x चा समा कलन करो है ना वही फॉर्मेट है यह कहीं फॉर्मेट है तो बच्छो अगर यह प्रुष्ण पूंचा जाए या हम यह कहें यह प्रुष्ण पूंचा जाए तो आपको क्या करना है टी स्कॉयर से अंस में हर में दोनों में टी स्कॉयर से भाग करना है ठीक है तो यहां पर दोको टी स्कॉयर से भाग करोगे तो जीरो से बन लिमिट है टी स्कॉयर में टी स्कॉयर से भाग करोगे एक प्लस एक लिखाए। इस में भी हमें P स्क्वाईर से भाग करना तो ती addressingということ चार पायवर है ने, दो वार चल जाएका, D स्क्वाईर टी स्क्वाईर बंचाएगा। प्लस यहां पर भी टी स्क्वाईर से भाग करोगे तो एक बटे 30 को है करक्ठर पूछ इतनी बात समझ में आई इंटू मैं डीटी लिखा है ये तो ठीक है अब थोड़ा और समझने बाली बात है बचो यहां पर हम क्या करें यहां पर ऐसा कुछ कर दें कि इसका डेरिविटिव उपर बन जाए हो सकता है ध्यान रखना है कि अगर यहां पर माईनेस का दो कर दें प्लस का दो कर दें अधब 2 घटातें दो जोड़ दें ऐसा नयसे यहां पर दो को यह没有 बंजाय अगा इसको थोड़ा धेान से समंझो यह पुरा पूरी बंजाय गा तो यह दो डो को 560 की लिमिट है जब गुणा करोगे टी से टी कर जाएगा और दूना करने में दो लिखना है ठीक है दोनों पदों का गुणा करके डबल करना होता है और प्लस दो यह हमारा जो लिखा है इसको हम अंडरूर दो का सकते हैं अब फिर समझो द्यान से अगर इसको हम यहां पर प्रतिस्थापन कर ले तो इसका डेरीबिटिव उपर हमें दिखाई दे रहा है दो को दियान दें यहां पर हम पुना अगेन यहां पर दुबाना से फिर मान लेते हैं टी माइनस बन अपॉन टी बराबर यू मान ल देते हैं और इसको यहां पर दोखो डिफ्रेंसियेट करोगे टी का डिफ्रेंसिशन एक लिखना है माइनस एक बटी टी का लिखना है यहां से प्लस में हो जाएगा एक बटी टी स्क्वाइर इंटू में डी टी बराबर में यहां से दिखना है दी यू ठीक है बचू अब यहां पर इसको तो हमें du लिख लेना है ठीक है और इसको हमें लिखना है u इसका square प्लस अंडरूर दो का square अब यहां बच्वों limit भी चैन्ज करनी है तो को यहां पर ऐसे समझते हैं यहां पहले यह limit चैन्ज की जाए तो जब t का मान हम 0 लिखेंगे 0 लिखते आप देख सकते हो यू का मान फिर माइनस अनंत हो जाएगा थोड़ा ध्यान दे बच्वों यहां देखो यह तो 0 हो गया माइनस एक बटे 0 एक बटे 0 का मतलब अनंत होता है कि नहीं तो माइनस अनंत यू बराबर मानेस infinity हो जाएगा और जब t की value हम एक लिखेंगे जब एक लिखेंगे त इनफिनिटी two zero और इसको हमें क्या लिखना है इसको लिखना है दी or अपन में यहां पर लिखना है इसको यू- यू का इसक्वाइर प्लस यहां पर लिखना है अंदरूड रूड दो और अंदरूड बार ठीक है चलिए अब last में हमें क्या करना है यहां पर इसका दोखो यह किसके format में है एक बटी u square plus मतलब एक बटी x square plus a square बराबर समा क्लन क्या होता है एक बटी a 10 inverse x बटी a होता है कि नहीं तो यहां से हमें यह मिल जाएगा दोखो, समा कलन करना है, तो समा कलन यहाँ लिख देते हैं एक बटे में, एका मतलब कितना है, अंदरूट दो 10 inverse, यहां 10 inverse, U की value, U लिखना है, बटे में अंदरूट दो लिखना है बस यहाँ से limit लगा देनी है कितनी दोखो, minus अनन्त टू जीरो लिखनी है ठीक है बचो तो इस तरीके से यहां से हमें मिल जाएगा दो एक बटे चाहे ऐसा कर सकती हो दो दो बटे में अंडरूर दो है ना दो बटे अंडरूर दो यहां पहले जीरो लिखेंगे तो टैन इनवर्स जीरो लिखना है माइनस यहां से टैन इ रावर होता है माइनस पाई बाई टू इसको यहां पर माइनस पाई बाई टू लिखोगी माइनस माइनस यह प्लस हो जाएगा तो आपको लिखना है अंडरूर दो इंटू में पाई बटे में दो और इस तरीके से इसको कैंसल आउट करना चाहो तो अंडरूर दो बार कट ज ये ने कहाता कि होंसलों की तरकस में कोशिसों का वो तीर जिन्दा रखो, हार जाओ सब कुछ, मगर जीतने की वो उमीद जिन्दा रखो, तो बच्चो ऐसा नहीं है कि एक बार से समझ में नहीं आ रहा तो आंगे बढ़ जाओ, ऐसा नहीं है, ध्यान से पढ़ो, एक बार मैं समझ में नहीं आ रहा है, उसको दुबारा से एक बार से पढ़ लो, कोई समस्या नहीं है, आप थोड़े से मन में इस बात को बिलकुल हट प्रश्ण बहुत आराम से चोटी चोटी से प्रश्ण होते हैं बहुत ज्यादा कुछ नहीं है बस आपको लिमिट समझना है क्या है बड़े आराम से इससे पहले हमने आपको वीडियो दिया था उसको उम्मीद करता हूं कि आपने देख लिया होगा यहां पर यह चैप्टर नमबर आठ के सारे important question है तो चैप्टर नमबर आठ में जो आपकी NCRT book है 8.1, 8.2 और विविद्ध प्रश्ण बली तीन केवल प्रश्ण बली हैं और छोटी-छोटी से question होते हैं और यह भी कह सकते हैं कि सभी exercise 8 या 9 प्रश्णों की हैं मतलब छोटी-छोटी से exercise हैं तो उन यहां पर आज cable और cable इन तीनों exercise को मिला के हम सभी important question को करेंगे कुछ addition question होंगे जो आपके बिगदवर्शों में पूछे गए हैं वो भी प्रश्ण यहां पर समलित किये गए हैं तो चलो चो यहां पर पहला question देखते हैं बहुत साधारण और छोटा सा question यहां पर देखते ह कहता है कि कोई एक बरत है मां लेते हैं यह बरत है हमारे पास एक कोई बरत है कि X square प्लस 2,1 और इस बरत के एक एक च्यतुर्धान्स भाग का छेत्रफल बताओ का छेत्रफल बताओ बिल्कुल वच्यो चोटा सा पृष्ण है एक दम छोटा सा कैसे करना है दोको इसका च्यत्पल कैसे बताना है इस ब्रत के 179. भाग का छितपल बताओ बच्छों ये कह सकते हो कि ये जो ब्रत दिया गया है ये ब्रत मूल बिंदु से होकर गुजरने वाला मूल बिंदु पर इसका केंदर होगा है ना इसका केंदर कहां पर होगा मूल बिंदु पर होगा और इसकी तरजा कितनी होगी एक ये आपको बिल उसको पहँचानना वहां पर हमने पूरी पूरी बताएं कि इस तरीके से है तो इसको ब्रत समझोगे, किस तरीके का फलन दिया जाए तो इसको हम परवला समझेंगे, देरी ब्रत कि इसको समझेंगे, तो सारी बातें वहां पर हमने डेटेल्ड बताई है, तो यह वच्छो ब ब्रत है यह जो ब्रत है उसका एक चत्वृतांस भाग का छेदपल मतलब यहां पर ऐसे कह सकते हैं अस चत्वृतांस भाग का छेदपल बताओ वगया है जो इसके कतने हैं अगाख Fi का छितपल समान होगा तो हमें केवल एक भाग का छितपल उसने पूछा है तो हम इस भाग का छितपल बता देते हैं यहां पर दोखो इसको कहेंगे मूल बिंदू इसके निर्दे संख 0,0 होते हैं और इसका नाम अगर देना चाहो O डाल लो हाँ हमाँ O नाम डाले हो यहां O से यहां पर A नाम डाल लेते हैं O से ए तक इसकी त्रज्ञा हो जाएगी जो कि यहां पर A के काई दे गए है X square plus by square बराबर A quire से तुलना कर दी जाए तो यहां से तुलना करने से हमें यहां से दो खो A square की value 1 मतलब A बराबर 1 उसकी तरज्जा कितनी मिल लही है 1 मिल लही है तो इहां पर इस बिंदु को हम कहेंगे यहां से यहां तक 1 एकाई तरज्जा है इसलिए इस बिंदु के निर्दे संक एक कॉमा जीरो हो जाएंगी खरक्ते बच्चों तो ये इस ब्रतने ये दोखों ये बक्र है ना ये ब्रत जो है एक सक्ष के साथ में जीरो से एक के बीच में घिरा छेतर इतना है इसका छेतर पल आपसे पूछा गया है सिंपल सा काम है तो आपको क्या करना है इसका छेतर पल अगर एसे डेनोट कर लिया जाए तो ए बराबर कैसे करोगी दोखों ये आपका जीरो से एक दिया गया है जीरो से एक सक्ष पर घिरा रहा है एक सक्ष पर कितना 0 से 1 तक लिखा है और इसको यहाँ पर जब x से गहरा हुआ कोई भी बक्र होता है तो उसका हम 6 फल ग्याद करने के लिए formula लगाते है by into dx इस प्रकाय से ठीक है तो simple सी बात है 0 से 1 और by की value कहां से यहां से निकालो आप कितनी हो जाएगी by की value यहां से अगर हम निकालें दो खो ब्रत का समी करण है x square प्लस by square बराबर एक तो by square की value 1-x square हो जाएगी और by कमान हो जाएगा under root 1-x square तो यहां से by की value हम रखेंगे कितनी under root 1-x square रखेंगे into mean dx रखेंगे तो यहां से अब इसका छेदफल बताओ इसका integration बताओ क्या से करोगे under root 1-x square यहां पर दोखो एक पर हम square लगा दें तो यह हमारे पास एक formula बनता है under root a square दोखो यहां पर formula लिख देते हैं कि integration करना है under root a square मानस x square का तो हमें क्या पता होता है इसका integration क्या होता है यह होता है x बटे 2 इंटू अंडर रूड a square मानस x square प्लस में a square बटे में 2 इंटू में sin inverse x बटे a यह बचो इसका formula होता है बोलो होता है कि नहीं यहां पर निश्चित समाकलन में constant नहीं लगाते हैं वैसे तो यहां पर constant भी लगा देते हैं ना अनिश्चित होता तो constant लगाना है लेकिन यहां पर निश्चित समाकलन इसलिए constant नहीं लगाना है तो इस तरीके से आप देख पा रहे हो जो a है ना वो एक है a square मानस x square तो a की value कितनी है एक है बाकी तो सब कुछ यहीं लखना है दो को आपको यहां लखना है x बटे में 2 into में under root यहां पर 1 का square मानस x का square लख दें और प्लस में यहां पर लखेंगे a square बटे में 2 a का मान है 1 तो आपको यहां 1 का square बटे में 2 into में sin inverse x बटे में 1 एक क्या लिखो कुछ नहीं काम खतम और यहां से इसकी limit है जो वो लिख देते है 0 से 1 करेक्ट है अब अच्वे हम पर limit ले ली जाए तो इसका answer आजाएगा बिल्कुल एकदम साधारे से सारे सबाल है बस आपको यह integration आना चाहिए वही कि कौन से प्रश्ण में हम कौन सा formula लगाते हैं यह सारी बातें आपको integration वाली आनी चाहिए जैसा आपको प्रश्ण मिलता है उसी हिसाब से आपको integration कर देना है और इसके बाद वही limit रखनी है सीदा सीदा सा काम ठीक है तो पहले उपर वाली limit रखनी है अपर limit x कामान किता लिखना है एक बटे में 2 into में अंडर रूड बन माइनस x कामान एक लिखो एक का square करोगे ठीक है प्लस यहाँ पर लिखना है एक का square एक बटे में 2 into में sin inverse x कामान एक लिखो इसके बाद जैसे ही आप x कमान 0 लिखोगे ये पूरा 0 हो जाएगा यहां पर sin inverse 0 कमान भी 0 होता है तो ये भी 0 हो जाएगा तो कह सकते हैं कि ये एक रखने से तो इतना मिलना है और यहां से minus आंगे क्या मिलेगा 0 मिलेगा ठीक है जब 0 लिखोगे तो ये भी 0 हो जाएगा और ये भी 0 हो जाएगा तो 0 प्लस 0 ऐसे कह सकते हो ठीक है इसके बाद ये तो कोई एक में से एक गठाओगी ये भी 0 हो जाएगा बिल्कुल ठीक है एक बटे दो लिखें sun inverse एक कमान तो आपको बहुत अच्छे से पता है वई पाई वाई 2 होता है ये हमारा 0 है तो इस तरीके से इसका आंसर बच्चो कितना आएगा पाई बटे में 4 इसका आंसर आएगा और एक सक्ष पर घे गहरा जा रहा है तो एक सक्ष पर कहां से कहां गहरा रहा है यहाँ पर यह lower limit और इसको upper limit लिख देते हैं सीधी सीधी बात है ना और अगर x-x पर घहर रहा है तो y dx हमेशा लिखना है y into dx लिखना है और y का मान हम फलन से निकाल के रख देंगे यहाँ पर और फिर integration कर लेंगे बस सीधा सीधा अंसर आ जाएगा समझ में आया बच्चो किसी को कोई दिक्कत वाली बात नहीं आगे बढ़ें दूसरे प्रशन के और चलिए इसको यहाँ पर अब रभ कर लेते हैं और दूसरे प्रशन के और बढ़ते हैं ठीक है बच्चो दूसरा प्रशन क्या है देखो किसको रब कर लेते हैं आते हैं दूसरे प्रश्ण के और दूसरा प्रश्ण बच्चो यहां पर इस प्रकार से है यह आपके जो हम बता रहे हैं यह आपके दो दो नम्मर के प्रश्ण पूछे जाते हैं एक और बता दूँ बच्चो यहां पर कि आपके बोर्ड एक्जाम में जो आपके कुश्चन आते हैं एक कुश्चन आठ नमबर का भी आता है यहां से आठ नमबर का कुश्चन आता है बाई तब कभी कभी ऐसा होता है कि वो आठ नमबर का ना के पांच नमबर में पूंचा जा सकता है यदि वो पांच नमबर में पूचा जाए गा, तो आपको एक प्रशन दो नंबर का भी दिया जाएगा, मतलब हम एक कह सकते हैं, साथ नंबर अथो आठ नंबर की प्रशन यहीं से पूच Cape Charal for the पती चैपटर है, और अकेले साथ आठ नंबर की प्रशन यहाँ से पूचिए जाते हैं ठीक है तो बहुत अच्छे से आपको complete करना है दूसरा प्रशन यहां पर दोखोवच्छो समझते हैं दूसरा क्या है प्रशन यहां पर एक प्रशन इस प्रकार से लिखा है कि एक आपका यह बक्र है और यह बक्र आप पहँचानों ध्यान से प्यरा बोला है कौन सा पर एक रेखा दी गई है बाई बराबर तीन से घेरे छेतर का छेतर फल बताओ का छेतर फल ग्याद करिए ठीक है यह बच्छो हमारा प्रशन है ध्यान से समझते हैं आप क्या कहता है इस प्यरा बोला मतलब परबले बाई अक्ष और बाई बराबर तीन से घेरे छेतर का छ वो X है, एकस के सबध्ड pengalism होता है यह वाला पर पहले टाइप का आपका यह पैराबोला होता है तो यहां पर by square बराबर में चार X दिया गया है, यहां पर अगर ऐसा कहा है कि इसका हम यहां पर pressing कर दाए है तो ऐसे कर सकते हैं कि बही ये पैरा बूला आपको इस तरीके से बना देना है बिलकूल ठीक है रब्लाबर्श और 2 यॡशल 3 और 2 यॡशल से घरा है यहाँ पर Cambricant से नहीं अभी प्रुष्ण में पहले वाले प्रुष्ण में हमने Cash पर स्ट्र का चित्र निकाला था यहां पर कह रहा है y x पर घेरा है और y वरावर 3 रेखा से घेरा है तो बच्चो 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 X कमान 0, Y compliment 3, तो हम कह सकते हैं, 0,3 इस विन्दू के निरते संग् को जाएंगे, तो यहां पर दोगो 5 यक्ठ ये हैं, बाई यक्ठ से घरा है, इस बकर से घरा है, बाई बराबर 3 बाली रेखा से घरा है, तो बता सकते हो कौन सा छित्र घरा है, बजो ये जिसको हमने चैंकित भाय है बाइक्ष से गेरा है बाइबर तीन देखा से गेरा है और इस पै Evans ऐरहा है तो परभला black के द्वारा इस बाइबर तीन वाली देखा-क्र ओर ऊर्रे और वा जीरो से तीन दोखो बाई अक्ष पर घेरा जा रहा है तो जीरो से तीन बाई अक्ष पर जीरो से लेकर तीन तक है ना बाई अक्ष को कहां से कहां तक काड रहा है जीरो से तीन तक है ना और किस के बक्र के द्वारा इस बक्र के द्वारा यहां पर दोखो बक्र बाई अक्ष पर घेरा जा रहा है तो आपको x dy लिखना होता है अगर x x पर घेरा जा रहा है तो क्या लिखना है दोको x x के लिए लिखते हैं हम by dx लिखते हैं x x पर घेरे छेतर का छेतपल क्या लिखते हैं by dx है ना integration करते हैं x x की limit लेते हैं a2b जैसे हो यहाँ a हो यहाँ b हो तो a2b by dx ल निकालना है तो एकस डी बाई लिखते हैं है ना एकस डी बाई लिखते हैं तो यहां से एकस की वैलू निकालो और यहां रख दो तो इस तरीके से निकालना है दो को जीरो से तीन लिमिट है हमारी एकस की वैलू यहां से बकर से निकालो तो बाई स्कॉाइर बटे चार लिख और यहां से इसकी लिमिट है जीरो से तीन सिम्पल सी बात है तो यहां से देखिए एक बटे में यहां पर एक बटे में चार तो पहले से है और एक बटे तीन और बाहर निकाल लिया जाए तो बाई क्यूब बचाएगा बाई क्यूब को अब क्या करना है बाई के जगा पर त पहले लिखना है तो 3 का क्यूब, माइनस 2 कमाण 0 लिखना है तो 0 का क्यूब तो 0 होगा, अब यहां से देखिए 1 बटे में 4 गुणा में 3 और 3 का क्यूब लिखना है, 3 तिया 9 तिया 27 ठीक है, 3 से इसको यहां पर 9 बार डिवाइड कर सकते हो, 9 बटे 4 वच्चो इसका अंसर आ जाएगा आँगे आपको यहां पर क्यूंकि छित पल निकाल रहे हो तो बर्गिकाई अबस लिखना है यहां भूलना नहीं है कि आगजर में लिखना है आपको बर्गिकाई इसका छित पल कितना आएगा नो बटे चार बर्गिकाई आएगा तो यहां पर अगर बाई एक्च बातें आपको याद रखनी है ठीक है के लिए दे बच्चो तो इस तरीके से हमारा कुस्यन कंप्लीट होता है किसी को कोई समस्या तो नहीं है आंगे बढ़ें चलिए आंगे और बढ़ते हैं यहां पर एक और नए प्रशन के और बहुत ही महात्पूर्ण बच्चो यह भते हैं ठीक है बच्चो अंगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन एक और यहां पर लेते हैं इस प्रकार से दिखो अंगला प्रशन है कि हमारे पास कोई बकर है y बरावर में अंडरूड एक्स ये बक्र है बाई बराबर अंडरूड एक्स एबम एक रेखा दी गई है यहाँ पर एक रेखा यहाँ पर दी गई है रेखा है बाई बराबर एक्स से घेरे छेतर का छेतर फल ग्याद करें से घेरे छेतर का छेतर फल ठीक है से घेरे छेतर का छेतर फल आप से पूंचा गया है ठीक है बच्चो कैसे ग्याद करोगे समझो बात यहां पर यह बक्र जो दिया गया है इसको पहले पहँचानो ध्यान से पहँचानो कि यह कौन सा बक्र है जिसमें यहां पर ऐसा लिखा है य बराबर में ही बात है अगर दोनों पक्षों का isquare कर दें तो isquare करने से बाई का इदर isquare हो जाएगा बाई इसको बराबर एकस इस तरीके से हो जाएगा है ना तो कभी बाई बराबर अंडर उड एकस दिया जाए तो इसको आप क्या करोगे यहां पर y square बराबर x लिख सकते हो मतलब y square बराबर 4x के रूप का आपका ये पैराबूला होता है लेकिन यहां पर एक रेखा दी गई है कि y बराबर x इस रेखा को इस पैराबूला को ये रेखा काट रही है तो यहां पर दो को कैसे बनाना है ध्यान से समझो बचो यहां पर ये हो गया आपका x अक्छ और ये हो गया y अक्छ हर प्रिष्ट में आपको जो भी बक्र दिये जाएंगे उनका आपको यहां पर tracing जरूरी है tracing आपको आनी चाहिए अगर आपको tracing नहीं आ रही है पहचान नहीं पा रहे हो कोन से type का हमारा ये बक्र है तो मेरी खाल से फिर उसको यहां बनानी पाओगे जब बनानी पाओगे तो भईया हमें पता ही निए कि हम कौन से छेतर का छेतफल ग्याद करें है ना ये बाई बरावर अंडरूर एक्स जो बक्र दिखाई दे रहा है ये बास्ताव में एक पैरा बोला है और बास्ताव में ये पैरा बोला अर्द पैरा बोला है मतलब इसको कह सकते हैं कि ये पैरा बोला है ना इसका ये इस तरीके से फिगर होता है xx की धनात्मक दिसा में इसका मुख खोलता है xx के सापिक ये सम्मीती होता है लेकन ये आपका आधाय बनाना है उपर वाला ये हिस्सा बनाना है इसको नीचे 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 न कर जाने वाली इस प्रकार से रेखा यहां पर बना दैने है दो को यह रेखा है ना यह रेखा इस प्रकार से बनानी है मूल बिन्द से होकर जाने वाली यह रेखा हो गई तो मूल बिन्द से होकर जाने वाली रेखा और यह बक्र जो दिया गया है वाई बराबर में अंडरू गर इसको यहां डोडोड करके, यह ऐसे मिला ले इस तरीके से, हमेशा हमने बताया है कि कि मुनेत कीसी भी स्ट छेट्रका ज्थपल जया ले ले चाहिए और हमने क्या लिए और यह रेखा दिखाई दे रही है और यह बक्र दिखाई रहा है तो इसके दोरा टोटल च्छितर का छित्पल हम ग्याद कर सकेंगे भीखा के द्वारा और इस एकसक के द्वारा और इस कोटी के द्वारा घिरा छेत्र का छेत्पल जो त्रबुजी की याकृति का है इसको हमें घटा देना है इस पूरे छेत्पल में से इस रेखा के द्वारा बना छेत्पल ये घटा दें तो यहां पर इस चायंकित भाग का छेत्प है और रेखा हमारी दी गई है य बराबर में एक्स इन दोनों को हल करके हम यहां पर प्रतच्छे दिबंदो निका लेंगे दोखो कैसे य की वैलू अंडरूड एक्स यहां रख दें तो यहां से दोखो हमें य बराबर क्या रिखना है य कमाल लिख देते हैं अंडरूड एक्स यह हो जाएगा अंडरूड एक्स बराबर में एक्स दोनों पक्चों का इसक्वाइर करें तो मेरे खाल से यहां पर इसक्वाइर करने से आपके पास बिल्कुल इसका हल मिल जाएगा x बरावर में क्या हो जाएगा x सकुएर under root x का सकुएर करोगे पूरा x मिलेगा x का सकुएर करोगे तो x सकुएर दोनों पक्छों में बढ़ कर दिया या फिर इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है x बरावर 0 तो यहाँ से हम क्या करें x ले ले common तो x-1 equal to 0 और x कमान अगर 0 हो सकता है या x कमान 1 हो सकता है दोखो x बराबर 0 या x बराबर 1 ठीक है? यहाँ इसको 0 लिखोगे या फिर इसको 0 लिखोगे तो x कमान 1 हो जाएगा जब हम x कमान 0 लिखें जब x बराबर 0 लिखें तो by की value दोखो कितनी आएगी यहाँ पर लिख देते हैं यहाँ यहाँ कहीं भी लिख दो तो by की value बच्चो 0 लिखेंगी है न? by की value कितनी आजाएगी? 0 क्योंकि x कमान 0 लिखोगे यह पूरा 0 हो जाएगा by कमान 0 हो जाएगा और जब x कमान हम एक लिखेंगे तो by कमान कितना होगा? तो आप देख सकते हो by कमान कितना होगा? देखो एक लिखो एक का बर्मूल एक होता है यहाँ लिख तो यह कहीं बात है by कमान कितना निकलाएगा? एक जब x कमान एक है तो by कमान एक है तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये दोनों बक्र 0,0 पर प्रत्शेद् should कर रहे हैं तो को कर रहे हैं बिल्कुँ सही बत है ये 0,0 पर भी प्रत्शेद् कर रहे हैं तभा 1,1 पर कर रहे हैं ये बिंदू आपका 1,1 हो जाएगा Correct बचो यहां से यहां तक यह बन है यहां से यहां तक यह बन है तो इस बन कॉमा बन यहां पर बिंदो मिल जाएगा अब यहां से यहां तक बन है तो इस बिंदो को क्या क्या होगे बच्चों यहां पर इस बिंदो को हम कहेंगे बन कॉमा जीरो ठीक है अब बड़े अराम से समझो कि यहां पर अगर अभी छितफल गयाद करना है तो क्या करना है इस बक्र के द्वारा इस एक सक्ष के द्वारा और ये वाली लाइन जो दिखाई दे रहे हैं इसके द्वारा घिरा छितर का छितफल आप गयाद कर सकते हो जीरो से बन लिमिट लो क्योंकि यहां पर तो को इतने ही तो गहरा है एक सक्ष पर कहां से कहां तक गहरा है जीरो से बन तक गहरा है और ये बक्र के द्वारा गहरा है इस कोटी के द्वारा गहरा है तो पूरे छेत्पल मैंसे क्या करना इस रेखा के द्वारा घेरा छेत्पल घटा देना है जीरो से बन उसकी भी लिमिट है ये वाला त्रबुजो बन दा है उसको घटा दे तो यहाँ पर हम ऐसा लिख सकते हैं अभीष्ट छेत्पल अभी छेत्पल मतलब जो चायंकित हमने किया है उसका छेत्पल ए बन लेते हैं तो ए बराबर कैसे निकालोगे द्यान से समझो पहले तो हमें जीरो से बन लिमिट रखनी है जीरो से बन लिखनी है ठीक है और यहाँ लेख देते हैं बाई बन और यहाँ पर लेख दें माइनस बाई-टू इन्टू-डी-एकस बच्चो सौर्ट में बास समझ में आई बाई-बन बाई-टू यह तो कहा से आगए बाई-बन का मतलब यह है कि जो पहला वाला ये बक्र है minus y2 into dx तो यहां से dx common ले लिया by 1 minus y2 into dx simple सा काम है है ना यहाँ ही तो करते हैं तो बरावर का यहां पर sign लगाना है और यहां 0 to 1 लिखना है by 1 की value रख दो by 1 का मतलब यहां से तो कोई यह लिखना है under root x minus by 2 का मतलब यह x लिखना है और इन्टू में लिखना है dx अब यहां पर क्या करना है यहां पर आप इसका समाकलन कर देते हैं दो यह अंडरूट x लिखा है इसका समाकलन तो आपको पता है x पावर 3-2 3-2 हो जाएगा वह यह x पावर 1-2 है अंडरूट का मतलब एक बटे दो पावर है, जब इसका समाग कलन करोगी तो एक बटे दो में एक और जोड़ोगे तीन बटे दो, तीन बटे दो से भाग कर दो और यहां से हमें जीरो से बन लिमिट रखनी है फिर माइनस का निसान लगाओ यहां एक्स का समाग कलन करो तो x square बटे 2 हो जाएगा यहां भी बिल्कुल वही काम 0 से 1 लिमिट लगा दो ठीक है यहां से यह 2 तो उपर पहुंच जाएगा तो 2 बटे 3 हम बाहर निकाल लें फिर x का मान 1 लिखें 1 की पावर 3 बटे 2 माइनस x का मान 0 लिखो फिर माइनस 1 बटे 2 बाहर निकालो यहां पर x का मान 1 लिखो 1 का square मानस x का मान 0 लिखो ठीक है और इसके बाद यहां पर चलो आंगे लिख देती है बरावर में यहां से 1 की पावर चाही कितनी हो 1 की मान होता है 1 में 2 बटे 3 से गुड़ा करोगे 2 बटे 3 मिलेगा माइनस का निसान लगा और यहां से 1 बटे 2 मिलेगा ठीक है यहां से LCM आएगा 3 दूनी 6 तो यहां से 2 दूनी 4 माइनस में 3 मतलब आंसर आएगा 1 बटे 6 बर गिकाई ठीक है बच्चो इतनी बाद समझ में आई क्या किसी को कोई समस्या है क्या आपने अब तक लाइक किया है बच्चो लाइक नहीं किया है तो जरूर करो भई अगर समझ में आ रहा है तो आँना लाइक करो यार ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं यहां पर और एक नए प्रशन की और इसको रप कर लेते हैं और बढ़ते हैं अंगले प्रिश्ण के ओर देखिए अंगला एक और प्रिश्ण यहां पर बच्चों हम लेते हैं एक कोई बक्र है और एक कोई रेखा से घिरे छेतर का छेत पल दो को यहां पर भी समझना है बड़े ध्यान से यहां पर एक बक्र यहां ले लेते हैं कि यह हम मारा कोई बक्र है और बक्र हम यहां पर Y बराबर X ले लेड़े सक्वाइर अभन एक यहां पर एक यहां पर रेखा है Y बराबर चार से गेरे कितर का छेद्पल से गेरे समझ ना है वह यह यह बाई बरावर x square लिखा है इसका क्या मतलब है इसका क्या मतलब है आप बता सकते हो क्या इसका मतलब है कि यह भी आपका पैरा बोला है दोको बाई बरावर x square लिखा न यह भी आपका एक पैरा बोला है इसको कह सकते हो या दोको इसको उसने थोड़ा सा उल्टा करके लिख दिया जिससे आप कनफ्यूज हो जाओं यहां पर अगर ऐसा लिखता कि X स्क्वाइर बरावर फोर A बाई तो इसको हम बड़े आराम से कह सकते कि यह पैराबूला है और बस तम इसी रूप का यह है दो को X स्क्वाइर बरावर में यहां पर यह फोर A नही फर इस परकार से बनाना है पचो जैसा हमने बताया कि आपको देखों प्रैसिंग तो आनी चाहिए कि भई कहा से जा रहा है कौन सा कैसा होता है तो यह आपको पहचानना जो बहुत जरूरी है अगर आपको पहँचान है तो आप चित्र बना सकते हो जो इएरे उखित्ज म हमारा दोखो पैराबोला हम नब बना लिया है ना ये हो गया हमारा चार दोखो बाई बराबर चार की रेखा 1, 2, 3, 4 बाई अक्ष पर ऐसी दोखो एक्सक्ष के समानतर आपको एक रेखा कींचनी है इस रेखा को हम कहेंगे बाई बराबर चार ठीक है अब कहता है कि इस बक्र के द्वारा और इस रेखा के द्वारा घिरा छेतर का छेतपल बता दो तो बहुत आसान से बता सकते हो इतना पूरा छेतर है ये इस रेखा के द्वारा घिरा है और इस बक्र के द्वारा घिरा है यह पूरा छ्चितर हमें ग्याद करना है बच्चो कभी भी बिना हमने अबही भी पताया था बिना अक्ष की मदद से हम कभी एरिया नहीं निकाल सकते हैं अक्ष से तो घहरा होना चाहिए या या तो वो 1. तो हम एक काम करते हैं यहाँ पर इतने भाग की बात कर लें इतने भाग की इतने भाग का छितपल निकाल लें और जितना इस भाग का छितपल होगा बिल्कुल जश्ट उतना ही इधर होगा क्योंकि एक्सक्ष के साफिक सम्मित ही है तो जितना इस भाग का छितपल होगा उतना ही इस भाग का छितपल होगा तो हम इस भाग का छितपल निकाल के और डबल कर रहेंगे तो ये पूरे भाग पूरे का छितपल हमारा ग्यात हो जाएगा सिंपल सी बात होगी है ना एकदम बढ़िया सी बात होगी तो हमें क्या करना है यहां से तो X वरावर 0 होता है X वरावर 0 Y वरावर 4 तो यहां पर 0,4 यह बिंदो मिल जाएगा और 0,4 हमने बाई एक्ष पर इस बक्र ने बाई एक्ष पर कितना कितनी जगह गह रही है अभीष्ट छेत्रफल तो अभीष्ट छेत्रफल कितना हो जाएगा यहाँ पर हम एक काम करते हैं कि पहले इसे 2 से मल्टिप्लाई कर रहें इस भाग का छेत्पन निकालें और 2 से मल्टिप्लाई कर रहें तो पूरे भाग का छेत्पन निकलके आ जाएगा तो 0 से 4 इसकी लिम देनी है दो दो integration 0 से 4 x की value यहां से निकालो x की value किती हो जाएगी under root by हो जाएगी into में dy लिखना है दो को यहां से चूंकि यहां पर दिया गया है by बराबर में कितना x square तो x बराबर कितना हो जाएगा under root by हो जाएगा है ना तो यहां पर हमने जो x की value है वो किती रख दी under root by देख दी ठीक है अब इसका समा कलन करो वई तो by का under root है under root by का समा कलन होता है by की power 3 बटे 2 और 3 बटे 2 से divide करना है और इसमें limit दिया है 0 से 4 ठीक है बच्चो सिंपल सी बात है तो यहां से दो को 4 ये 2 तो उपर पहुँच जाएगा और फिर by की value 4 रखो चार की power 3 बटे 2 माइनस by की value 0 रखो ये 0 हो जाएगा ठीक है अब चार बटे में 3 into में 4 की power 3 बटे 2 क्या लिखोगे बई चार का मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हो दो चार की power 3 बटे 2 का मतलब है चार को पहले लिख सकते हैं 2 का बटे और इसकी whole power 3 बटे 2 दो से 2 कैंसल करो 2 दूनी 4 दूनी 8 इसको क्या लिखोगे 8 लिखोगे ठीक है अब दोको 8 चो को 32 बटे 3 इसका अंसार आएगा 32 बटे में 3 आंगे आपको लिखना है बर्ग एक आई करेक्ट बच्चो इतनी बात समझ में आई होगी यहां तक तो किसी को कोई साइज समस्या नहीं होनी चाहिए करेक्ट बच्चो ठीक है इतना सब कुस बढ़िया है आंगे बढ़े चलिए बहुत अच्छी बात है आंग 500 बार कूछा गया है बच्चो चलिए यहां पर निकाल के दिखाएंगे दीर्ग ब्रत जो होता है जिसका मानक समी करण जो होता है वो क्या होता है देखो इसको कहेंगे दीर्ग ब्रत दीर्ग ब्रत X स्क्वाइर अपॉन में A स्क्वाइर प्लस बाई स्क्वाइर अपॉन में B स्क्वाइर बरावर एक ये बचो दीर्ग ब्रत का समिकरण होता है होता है कि नहीं? इसका हमें छेत्रफल ग्याद करना है दीर ब्रत का छेत्र फल ग्याद करना है, कैसे करोगे जरा ध्यान से समझो, कैसे करोगे, यहाँ पर ऐसे समझो कि अगर हम यह मान लेते हैं कि A बड़ा है B से, ठिक, A बड़ा है B से, हमने यह मान लिया, तो अगर A और B में A बड़ा है B से, तो इसका हम दोखों इस प्रकार से, यहाँ पर इसकी ट्रैसिंग करेंगे, इसकी ट्रैसिंग दोखों हम इस प्रकार से करेंगे, यह हमारा हो गया X अक्च और यह हमारा हो गया B अक्च ठीक है, और यहाँ पर A चूंकि बड़ा है, बना ले यहां से यहां तक यह होता है मूल बिंद से इसको यहां से यहां तक क्या कहते हैं ए कहते हैं इसलिए इस बिंद के निर्दे संख ए कॉमा जीरो लिखेंगे यहां से यहां तक यह बी होता है इसलिए इसको हम जीरो कॉमा बी लिखेंगे ठीक है अब इस पूरे का छे प्रफल बताओ कितना होगा, तो बच्चों ये बार समझ में आई, कि पूरे का छित्फल पूछा गया है, भई हम पूरे का न निकालें, तो क्या दिक्कात है, हो सकता है काम हुमारा, कैसे, इस भाग का केबल छित्फल निकाल लें, और चार से गुणा करते हैं, तो पूरे छ चौथाई भाग है, इसलिए हम केबल इतने का निकालेंगो, इसमें चार का मल्टिप्लाई करेंगे, पूरे का छित्फल ग्याथ हो जाएगा, सिम्पल सा काम, ठीक है, तो यहां पर हमें क्या करना है, अभीष्ट छित्फल, सीधा डारेक्ट कर रहें, एकदम डारेक्ट द लिमिट लेनी है दोखो, जीरो से ए हमें लिमिट रखनी है, जीरो से ए, एक्स अक्ष पर कहां से कहां तक है, जीरो से ए तक, बच्चों ये बता दूँ कि जरूरी नहीं है कि आप एक्स अक्ष पर लो, अगर आप जीरो से यहां से, जहां से यहां तक यह यह यहां तक यह तो इस प्रकार से हम 0 से 20 की लिमिट रख दें और यहां पर x d y लिख दें क्योंकि जब x x पर गिरते हैं तो y d x लिखते हैं और y x पर जब गहरा जाता है तब y x के लिए हमने क्या बताया था आपको यहां x d y लिखना होता है तो फिलाल हम बात कर रहे थे x x की तो हमें यहां क्या लिखना है y d x लिखना है y d x ठीक है एक बात और है कि हम total का छित्पल निकालना चारे अभी यहां पर यह तो एक भाग का इस चतुरतांस भाग का छित्पल आया है इसलिए हम total का ग्याद करने के लिए 4 से multiply करेंगी तो अब हमारा यह चारो भागों का मतलब total का छित्र फल यहां से हमें मिल जाएगा तो चार लेखना है integration 0 to a लेखना है by कमान यहां से निकाल के हम रख देते हैं दोंको by कमान कैसे निकालोगी तो यहां से दोंको इसको हल कर लेते हैं by square बटे में b square बराबर में 1 minus x square बटे में a square यहां तक इतनी बाठीक है इस भाग को इस वाल स्कॉायर को जाएगा यह स्कॉायर माइनस में x square ठीक है अब यह बी square को हटाओ तो b square का ऊपर गुणा होेगा रहाएगा यहां लिए इसका बर्गमोर लेड़ेंगे, तो ब्वटे में A, यह B² है ना, तो बर्गमोर लेज़ें, ब्रोगे B हो जाएगा, एक स्क्यार है, इसका बर्गमोर लेना है, तो A हो जाएगा, और इस पर ब्रगमोर का निसान लगा दो, तो A²-XAST4 लिखना है, ठीक है य की value निकल के आ गई तो इस y की value को आपको यहां पर रख देना है क्या लिखना है b बटे में a लिखना है into में under root में लिखना है a square minus x square into में dx लिखना है बात clear हो गई बच्छो यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत वाली बात नहीं अब बया हमें cable और cable इसका समा कलन करना है तो समझो हमारी बात बन गई चार अपना ज्योंकातियों होगा b बटे a ये भी ज्योंकातियों लिखना है b बटे में a ये इसको भी ज्योंकातियों लिखना है अब बात रही 0 to a इसका integration करना है quantity का a square minus x square का integration करना है याद करो भी पहले नमर पे सबसे पहले स्टार्टिंग में इसी का तो integration किया था एक प्रश्ण में जिसमें बृत का 6 पल गयाद किया था बिलकुल वही था यहाँ पर a square के जगह पर 1 का square minus x का square हमने लिखा था याद करो है ना तो वही चीज यहाँ पर आपको apply करनी है वही formula बिलकुल चार वी बटे में a लिखना है अब हम यहाँ पर formula लगा देते हैं क्या होता है formula आपको यहाँ लिखना होता है x बटे में 2 into में under root a का square minus x का square plus a square में बटे में 2 लिखना है into में sin inverse x बटे में a और इसकी जो limit है 0 to a उसको ज्यूंकाते हो लिख दें बस limit रखोगे आ आपका answer आजाएगा बिलकुल एकदम बढ़िया आजाएगा किसी प्रगार की कोई समस्या नहीं एकदम बढ़िया से बढ़िया आपका यह answer आएगा दोखो जाने हैं यह हमारे पास है 4b बटे में a 4b बटे में a लिख लो ठीक है यहाँ पर देखो अब हमें limit रखनी है पह पहले उपर वाले limit की बात करते हैं x के जगह पर a लिखने है तो यह a बटे 2 हो जाएगा x का मान कित्ता लिखेंगे a तो आपको यहाँ लिखना है a बटे 2 into में under root के अंदर क्या लिखना है दोखो a square minus a square हो जाएगा ध्यान से समझो a square minus x का मान a लिखोगे तो a square minus a square ठीक है plus a square बटे 2 यहाँ लिखना है plus a square बटे में 2 बिल्कुल ठीक है sin inverse a बटे a लिख दो x का मान a लिखो तो यहाँ पर लिखना है sin inverse a बटे में a sin inverse a बटे में a इतनी बात ठीक है बच्चो तो यहाँ तक तो बात हमारी बन गई इतनी अब minus का sign लगा के हमें यह नीचे बाली limit रखनी है minus का sign लगा और यह नीचे बाली तो जैसे यह max का मान यहाँ 0 लिखेंगे पूरा 0 हो जाएगा ठीक है कि नहीं यहाँ पर sin inverse 0 का मान 0 होता है तो यह भी बच्चो 0 हो जाएगा तो यह कह सकते हैं कि जो नीचे बाली lower limit जब रखेंगे तो यह हमारा 0 प्लस 0 मिलेगा ठीक है यह भी दो को x का मान 0 लिखो जीरो हो जाएगा यहाँ पर sin inverse 0 का मान 0 होता है इसलिए यह भी 0 हो जाएगा तो यहाँ पर यह total 0 हो गय जाएगा कि नहीं बिल्कुल सही है आगे a square बटे 2 लिखा है into में sin inverse 1 sin inverse 1 ठीक है यह तो 0 ही है बिल्कुल ठीक है आगे बढ़े हैं दो को 4 b upon में a लिखना है और यह आपके पास है a square बटे में 2 into में sin inverse 1 का मान πाई बाई 2 होता है correct अब देखें 2 और 2 का गुणा 4 4 से यह 4 cancel out कर सकते हो 1 a से 1 a cancel हो जाएगा तो πाई बचाएगा a बचाएगा b बचाएगा मतलब answer आएगा πाई into a into b आँगे आपको लिखना है बर्ग एकाई अब बताओ बच्चो यहां तक आए किसी प्रकार की कोई समस्या क्या बहुत ही मगेदार कोश्या नो बच्चो बहुत बार पूँचा गया है ठीक है कभी एक बात और बता दें कि यहां पर यह हमारे पास जैसे a square प्लस b square लिखा है काफी बार ऐसे भी पूँचा गया है यहां पर कुछ value दी जाए जैसे मान लो यहां पर आपको 9 दिया जाए और यहां पर आपको 4 दिया जाए ऐसा भी आपसे पूँचा जा सकता है मतलब यहां पर a square b square की कुछ ना कुछ मान दिये जा सकते हैं ऐसे भी पुछा गया है वैसे बिलुकुल हुबहु कॉपिराइड इसी की इस प्रशन को बहुत बार पुंचा गया है ठीक है बच्छो तो आपको अच्छे तरीके से कम्पलीट करना है चलिए और आंगे बढ़ते हैं बच्छो ठीक है किसी प्रगारगी बच्छो कोई भी ड यह तरका छेत पल जात करना है, बहुत ही most important कह सकते हो बचो, बहुत ही बार पूँचा गया और वो भी आठ नम्मर में पूँचा गया है, आठ नम्मर में बहुत बार पूँचा गया है, तो बचो बड़े अराम से समझने की कोशिस करो, simple है, घबडाने का नहीं, बिल्कुल इक दम आराम से दोखो, पहला पहरा बूला तो यह हमारा by square बरावर four a x दिया गया है, और इसके बाद में दूसरा जो दिया गया है, x square बरावर four a by यह दिया गया है, तो यहां पर आप बड़े आराम से कह सकते हो कि यह जो पहला बाला जो है ना परवला है, उसका अक्ष X-A-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C यहां पर पहला जो परावूला है उसका तो आपको इस तरीके से जो को फिगर बना देना है कि भाई इसका अक्ष जो होगा वो कहां पर होगा? यह X-Aक्ष की धनात्मक दिशा में इसका मुक खोलना है ठीक है? इस तरीके से और ये दूसरा बाला जो पैरा बूला दिखाई दे रहा है उसका आक्ष है बाई आक्ष तो इसका मुख खोलना है आपको कहां पर उपर की ओर बाई आक्ष की धनात्मक दिसा में इसका मुख खोलेगा इस प्रकार से आपको खोलना है ठीक है तो ये इसका देख रहे हैं कि दोनों पर बहिए दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं कहां गांपर एक तो यह ाल को匹ओ पिर्स के आंगे की कानी समनेघी पहले क्या करना है यहां पर तो को बाई का मन यहां से निकालो यहां रख दो अथो एक्स का मन उपर से निकाल के नीचे रख दो सड्रम पड्रम है ना ऐसे ही तो करते हैं भई क्या करते हैं यहां पर एक किसी चर का मन दूसरे समी करण में रख दे क्या करना है समी करड़ एक में रखने पर ठीक है भी रख देते हैं यहां पर एक नंबर में रखो तो यह बाई का माल लिखना है x square बटे में 4a और इस पर हमें square लगाना है बराबर में और यह लिखना है 4ax ठीक है इसके बाद देखो जब square करोगी square का square करोगी तो x की power 4 मिलेगा यहां पर 4 का square 16a का square a square 16a square जो बटे वाला है उसको इधर ले आओ तो यहां पर हमें 16a square में गुणा करना है 4a x से ठीक है यह 4 चोको 16a square का इधर गुणा कर लिया इधर सबको लिया हो तो ऐसा लिख सकते हो x की power 4 कैसा लिखोगी दोखो x की power 4 यह सब कुछ माइनस में आ जाएगा 16a square को 64 लिख दें एका cube लिख दें into में x और बराबर यहां क्या लिख दें 0 ठीक है यहां से आप देख सकते हो दोनों जगह से x common केबल दिखाई दे रहा है बाकी तो सब कुछ और कुछ है नहीं x common है तो यहां पर लिखना है x cube माइनस में लिखना है 64a square और यहां लिख द 64a का cube बराबर अगर 0 लिखोगी तो x cube बराबर हो जाएगा 64a का cube घनमूर ले लिया जाए तो x बराबर 4 चोको 16 चोको 64 होता है तो 4a लिखना है x common कितना लिखना है 4a यदि x common 0 लिखोगी दोखो एक x common हमारा 0 आया है एक x common 4 आया है तो आपको यहां पर ऐसा लिखना है कि यदि x common 0 है तो निस्चित रूप से बच्चो y common भी 0 होगा देखो किसी भी समीकर्ण में रखके देख लो x common 0 लिखोगे y common 0 हो जाएगा या फिर यहां पर x common 0 देखो यहां पर लिखो यह हमारा है by square है ना यह है by square बराबर 4 into a into x और x common कितना लिखोगे 4a तो यहां से लिखो बराबर 4a into 4a मतलब बर्गमूल लेगो तो by common कितना आएगा 4a आएगा मतलब हम यहां से लिख सकते हैं by बराबर कितना 4a ठीक है मतलब जब x common 4a है तो by common भ आपका जो दोनों बकर एक दूसरे को 0,0 पर प्रतच्छेद कर रहे हैं और 4A,4A पर ये प्रतच्छेद कर रहे हैं बात समझो ध्यान सी इतनी बात ठीक है बच्छो ये दोनों बकर एक दूसरे को कहां पर प्रतच्छेद कर रहे हैं 0,0 पर और 4A,4A पर प्रतच्छेद कर र जब कोई बक्र एक सक्च से घहर रहा हो बक्र के द्वारा और कोटियों के द्वारा आपको घहरा चेतर का छित्पल ग्याद करना है तो अगर हम यहां पर ऐसे कर दें कि इसको यहां से ऐसे डॉटिट करके मिला लें तो आप हम ऐसा कह सकते हैं कि पहले बक्र के द्वारा इस कोटी के द्वारा घिरा छेतर का छेत्पल ये टोटल ये निकल के आ जाएगा भी बिल्कुल ठीक है और उसमें से क्या करना इस बक्र के द्वारा और इस एकसक्त के द्वारा और इस कोटी के द्वारा घिरा छेतर का छेत्पल ये वाला हमें घटा देना है इतना कम कर दें इस के द्वारा इस एक्सक्ट के द्वारा और इस कोटी के द्वारा घिरा छित पला हम यह कह सकते हैं कि यह बिंदू आपका कितना होगा चारे कॉमा जीरो होगा देखो यहां से यहां से यहां तक चारे तभी तो चारे कॉमा चारे हुगा है तो यहां से यहां से यहां तक चारे दूरी चल के आये तो X AСТ पर बिनदू ले गुए तो यहाँ पर X निर्देसंग चार ए जबकि Y निर्देसंग 0 लेखना है X अक्ष पर कोई बिनदू लेते हैं तो Y निर्देसंग तो 0 लेखना है बिल्कुल ठीक है तो यहाँ से दोतकर हमें क्या करना है अब जो छेत्रफल ग्याद करना है उसके लिए दोखो यहां से बात करते हैं आगे अभीष्ट छेत्रफल सीधा लिख देते हैं क्या लिखेंगे यहां पर अभीष्ट छेत्रफल अभीष्ट छेतरफल मतलब जो छेतरफल हम से पूछा गया है जिसको हमने यहां पर चेक से चांकित कर लिया है इसका छेतरफल बरावर कैसे निकालोगे दोखो इंटीगरेशन करना है जीरो से चार ए जीरो से चार ए और यह पहले वाले बक्र के द्वारा जिसका नाम हम बन है और उसमें से क्या करना है मानिस करना है इस बक्र के द्वारा गिरेशेत्फल को तो यहां पर लिखना है मानिस में लिख दें बाई टू इंटू में डी एक्स लिख दें ठेक है common ले लिए dx यहां पर दोखो buy into dx यहां भी buy into dx यहां पर buy जो है वो इस बक्र से लिया जाएगा यहां पर जो buy to लिखा है वो इस बक्र से लिया जाएगा सीधा सीधा कम करना, integration करना है और बस सीधा answer एक line में एकदम answer आएगा यहां पर आपको केबल ध्यान से गड़ना कर देना है, समाकलन कर देना है दोखो buy की value निकालो इस बाई की value निकालो मतलब पहले बाले बक्र से buy की value निकालो, इस बाई से कितनी आएगी तो यहां पर आपको लिख देना है बाई चार का बर्गमूल तो दो लिखना है ईना भाई स्कौाईर है भाई का मान निकलना है तो बर्गमूल का निसान लगाओगे भाne का चार का बर्गमूल दो और यहां पर अंडर रूड A X ऐसे लिखना है ठीक है buy 1 کی value तो ये मिल गई फिर מाइनस का निसान लगा दो buy 2 की value बताओ तो यहां से buy 2 की value मिलेगैं buy 2 का मान निकालो buy 2 की value होगी क्या करोगे buy 2 का मान 4A से यहां बहाँ कर दोगे μतलब x स्क्वाइर बटे में क्या लिखना है 4A लिखना है और यहां पर हम dx लिखे दें अब बचो मेरे ख्याल से समझने में बाद बिल्कुल आई होगी अगर किसी प्रकार की कोई समझ्या है तो दो को यहां पर समझ लेते हैं बाई का मतलब क्या है बक्र एक से हम यहां से बाई की वैलू निका लेंगे जो यहां लिखी है बाई स्कॉाइर बरावर में चार ए एक्स लिखा है यहां से बाई की वैलू निकालें तो अंडर रूड में चार ए एक्स ऐसा ही तो हो जाए चार का बरंगल 2 बाहर निकालो तो 2 until में अंडरूर एए, ऐखसे जो कि हमने यहाँ लग्लिड लिया, यह हमारा क्या होगा, यहाँ बाई बन होगा, इसके बाद यहाँ पर बाई टू क्या है, बाई टू का मतलब यहाँ से बाई टू का मान निकालो, तो ये by two कहलाएगा तो ये दो को x square बराबर में क्या दिया गया है x square बराबर में दिया गया है 4a by दिया गया है और by की value यहां से हम निकालेंगे तो कितना होगा x square बटे में 4a हो जाएगा इसको हमने by two लिख दिया है ये हमारा इतना काम है ठीक है तो बाई बन और बाई टो कहां से निकाले आपको पता चल गई तो यहां लिख दिए और वो उसका हमें अब समाकलन कर देना है तो बचो दो का हम समाकलन नहीं करेंगे चूंकि अचर रासी है अंडरूड ए ये भी हमारी अचर रासी है इसका भी समाकलन नहीं करना है अब बचा अंडरूड x और अंडरूड x का समाकलन हमें पता है एकस पावर 3 बटे 2 बटे में 3 बटे 2 होता है और यहां से इसकी लिमिट है 0 से 4a इसको जियोंकाते हो ठीक है आँगे बढ़ो मानिस का साइन लगा ओ और यहां से तो कोई बटे में जो 4a लिखा है ना तो एक बटे चारे इसका तो रखना है x square का समा कलन x q बटे 3 लिखना है और इसके बाद यहां पर भी लिमिट रखी गई है कितनी 0 से 4 इसको हम जियोंकाते लिखें और यहां से दो बच्चो एक द्धान से रखना है है ना यह हमने सब कुछ हल dispersed यह रफ़ नहीं है, बिलकुल आपको आँगे ऐसा ही लिखना है, इसी प्रकार से लिख ठाएना है, ठीक है, आपको भी वहां एक्जाम में लिखना पढ़ाएगा, यह हमना कहां से लिए है, ठीक है बच्छो, ऐसा लिखना पढ़ाएगा तो अब हम यहां से इसका किबल लिमिट रख लेते हैं दोखो कैसे करेंगे पहले दो को उपर ले जाओ तो दो का दो में गुणा हमें यहां पर चार मिलेगा चार इंटू अंडर रूट ए बटे में यहां पर तीन यह वाला बटे में तीन अब इसके बाद यहां पर दोखो इसकी लिमिट रखो तो यहां पर लिखना है चार ए की पावर तीन बटे दो माइनस यहां जिरो लिखोगे तो पूरा जिरो हो जाएगा ठीक है आगे यहां पर दोखो माइनस में लिखना है एक बटे में चार ए तो लिखा है ये बटे में तीन और बाहर निकालो एक बटे तीन बाहर निकाल के हमें अब यहां X क्यूब बच रहा है X क्यूब मतलब X का मान लिखना है 4A और इस पर क्यूब लगा दे माइनस में 0 लिख दे ठीक है कर दो भई हल बिल्कुल एक्दम सिंपल सी बात अब रह गई अब तो जादा कुछ है नहीं A इंटू अंडरूड A बटे में क्या लिखना है 3 अब देखो 4 लिखा है ना 4 4 का हम अगर क्यूब करें 4 चोको 16 चोको 64 और इसका बर्गमूल 8 लिख सकते हैं देखो द्यान दे चार की पावर 3 बटे 2 को क्या लिख सकते हैं 8 और A की पावर 3 बटे 2 को क्या लिख सकते हैं A इंटू में अंडरूड A लिख सकते हैं देखो एक पावर आधी पावर यहां डेल पावर हो जाएगी तीन बटे दो का मतलब डेड़ होता है ठीक है इसको ऐसे लिख लिख लिया जाए और इसके बाद मैं यहां पर दो को माइनस का निसान लगाओ यह माइनस का निसान है और एक बटे में चार तिया बारहा इंटू ए इसके बाद यहां पर तो कोई इसका 4 का क्यूब 4 चोको 16 चोको 64 इंटू में A का क्यूब ठीक है 64 A क्यूब अब तो मेरे खाल से समझ में बिल्कुल एकदम यहां पर लिख देते हैं बराबर यह हमारे पास अंडरूड A है यह अंडरूड A है अंडरूड A में अंडरूड A का गुणा पूरा A और A यह लिखा है तो A स्कॉब बन जाएगा आठ चोको 32 बटे 3 क्या लिखना है 32 बटे में 3 इंटू में A का स्कॉब ठीक है फिर से समझो आठ चोको 32 बटे में 3 इंटू में अंडरूड A अंडरूड A पूरा A में A का गुणा A स्कॉइर ठीक है चलिए यहां देखते है माइनस में लिखना है एक बटे में 12 एक बटे में 12 इंटू A और A में आप देख सकते हो A क्यूब है ना तो A स्कॉइर उपर बचाएगा यह A स्कॉइर इंटू में 64 और है 64 इंटू A स्कॉइर ऐसा बचाएगा ठीक है यहां पर इसको भी हम 4 से डिवाइड करें तो 4 तिया बारहा और 4 से इसको डिवाइड करो तो यह हमारे पास 16 बार 16 चौको 64 ठीक है तो हमें यहां से मिलेगा कितना 32 बटे में 3 A इसकॉईर इसमें से 16 बटे में 3 इंटू A स्कॉईर घटा लिया जाए तो अब हमें 16 बटे में 3 इनटू A स्कॉईर मिलेगा आंगे आपको बर गिकाई लिखनी है बच्व यही इसका अंसर है बिल्कुल एकदम 60 का अंसर ठीक है क्या किसी प्रकार की कोई समझ्या है एकदम सही है है ना आराम से अगर कहीं पर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार थोड़ा सा रोख के वीडियो इसको आराम से फिर से देखे आराम से समझो जैसा कि हमने बताये कि बचो बहुत ही महातपूर्ट प्रशन है बहुत ही महातपूर्ट ठीक है तो अब इसी टैप का एक और यहाँ पर प्रशन लेते हैं थोड़ा सा वो भी बड़ा है और आठ नंबर में वो भी पूँछा गया है यहाँ पर अंगला प्रशन लेते हैं इसको रप कर लेते हैं तो कहता है प्रशन चतोर थांस में बरट एकस स्क्वाइर प्लस बाई स्क्वाइर बरावर सूल हा एवं एक रेखा है बाई बरावर एकस और एकस तक्ष से घेरे छेतर का छेतफल गयाद करना है तो बच्चो यहाँ पर समझो कि एक जो बरट दिया गया है ना यह बरत ऐसा बरत है जिसके केंदर मूल बिंद पर है जिसका केंदर कहां पर है मूल बिंद पर है और इसकी तरज्जा कितनी है तरज्जा का इसक्वाइर यहां 32 दिया गया है है ना तरज्जा कितनी है मतलब 32 का बरग मूल समझो इसकी तरज्जा है और ये एक रेखा है बाई बराबर एक्स ये रेखा है मूल बिन्दू से होकर जाने वाली रेखा होती है तो मूल बिन्दू से होकर जाने वाली ये रेखा है और एक्स-क्स के द्वारा जो गहरा छेतर है उन सब के द्वारा जो गहरा छेतर है वो हमें बताना है दोगो यहाँपर पहले चित्र की बात समझोगा, चित्र कैसे बनाना है, पहले तो हमें ये एक ब्रत बना लेना है, ये X आक्च हो गया, ये Y आक्च हो गया, ठीक है, यहाँपर एक ऐसा ब्रत बनाओ, इस तरीके से जिसका केंडर कहांपर हो, मूल बिंदू पर, तो ऐसे, य को यहां पर ऐसा एक बृत बना लें ठीक है इस तरीके से आपको यहां पर एक बृत बनाना है पहला काम तो यह है ठीक है इसके बाद में क्या करना है यहां पर यह केंदरिसका हो गया बृत का और तरज्जा कितनी हो जाएगी यहां पर इसकी तरज्जा हो जाएगी अंडरू बनाती हुई X X से 45 cents का कॉर्ण बनाती हुई ये इस प्रकार से ये रेखा जाएगी क्यों जाएगी 45 cents का कॉर्ण बनाती हुई बचो यहां पर ये सारी बातें आपको आनी चाहिए क्योंकि ये रेखा y बरावर mx के फॉर्म में है मूल बिन उसे जाने बाली रेखा होती है y बराबर m x अगर हम y बराबर x से इसकी तुलना करें तो आप कह सकते हो कि m कमान एक है और m कमान होता है 10 theta 10 theta कमान एक है तो बच्चों यहां पर theta बराबर 45 कहोगे कि नहीं कहोगे तो इस रेखा का x सक्ष जोकाओ कितना बना कि दिखाने देना है 45 हलाकि जोकाओ का बनाना नहीं है तो हमने हमारी अपनी समझाने की इसाब से बता दिया कि 45 कोण पर देखा कोई बना देनी है कोई नाप तोल के नहीं बनानी है बस इस प्रकार से बनानी है कि 45 संस का कौन देखा है लगबग तो 45 संस का कौन बनाती हुई मूल बिन से जाने वाली रेखा ये हमने बना ली अब प्रश्ने हमारा ये है कि एकसक्ष और इस रेखा के द्वारा और इस ब्रत के द्वारा जो घेरा छेतर है उसको बताओ तो भाई ये तो एकसक्ष हो गई ये हमारा ब्रत हो गया ये हमारी रेखा हो गई तो इस रेखा के द्वारा एकसक्ष के द्वारा और इस ब्रत के द्वारा जो घेरा छेतर है वो दो को इतना है वच्चो यहां पर हमने जिसको चाहिंकित किया है इतना ही छेतर तो है, इस रेखा के दौरा, इस बक्र के दौरा और इस एकसक्षी के दौरा जो घिरा छेतर है वो इतना ही तो है, यही हमें ग्याद करना है तो बड़े अराम से समझने की कोशिश करो, यह हमारा मूल बिन्दो है, इसको हम 0,0 कहेंगे और इसका नाम भी अगर देना चाहो तो ओ नाम दे दे और यहां से यहां तक यह टोटल 32 का वर्गमूल लेके इसकी तरज्जा निकल के आएगी दोखों यहां पर इसको ऐसे लिख लेते हैं कि ब्रत का समीकरण है X स्क्वाइर प्लस 22 बराबर 32 और यहां से हम इसको ऐसे लिखें कि X स्क्वाइर प्लस 22 बराबर A स्क्वाइर से इसकी तुलना करके हम A की बैलू यहां निकाल सकते हैं तुलना से यहां से हम ऐसा लिख दें कि जो A स्क्वाइर होगा वो कितना हो जाएगा A square बराबर 32 हो जाएगा तो A बराबर आपको 32 का बर्ग मोल 16 दूनी 32 मतलब 4 under root 2 ऐसे लिख देना है ठीक है तो को यह यहां से यहां तक इसकी बृत की तरज़ा है तो यह तरज़ा कितनी हमने निकाली है 4 under root 2 तो यहां कह सकते हैं कि 4 under root 2,0 यह हमारा बिंद हो जाएगा यह बाला ठीक है यहां पर चलो A A नाम दे देते हैं तो बच्चों यहां पर एक बात समझो कभी बच्चे बहुत गलती कर देते हैं कि 0 से 4 under root 2 0 से 4 under root 2 लिमिट लेके पूरा इतना कह देते हैं इसा नहीं करना है क्यों नहीं करना है एक समस्या है यहां पर अगर हम ऐसी रेखा खींच दें यूँ ऐसी रेखा खींचें इस तरीके से तो बच्चों यह तो इतना छेतर निकल के आएगा यहां से यहां तक टूटल ये तो हमारे पास ये तो हमें से पूशा नहीं गया है है ना तो गल्टी ना करें इसको ऐसा नहीं करना है तो कैसा करना है फिर यहां पर एक काम करो कि इसको यहां से इसको इस तरीके से मिलाओ इस दूसरी कलम से देखो यहां पर मिला के दिखाते है ठीके इसको ऐसा मिलाएं कि ये इस तरीके से जाएं ऐसा यू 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 ऐसे है ना इस तरीके से इस तरीके से इसको मिलादें तो अगर इस तरीके से मिलाएं तो यहां पर एक पॉइंट मिलेगा तो ये रेखा के द्वारा और इतना एकसक्स के द्वारा और इस कोटी के द्वारा घिरा छेतर फल ये निकल के आएगा इधर बाला इधर बाला ये रेखा के द्वारा घिरा छेतर फल और यहां से ये छोटा जो भाग दिखाई दे रहा है ये बृत के द्वारा और ये एकसक के दोरा और इस कोटी के दोरा घेरा छेतर ये है आपका तो आप हमें ये अलग-अलग दोनों के छेतर निकाल के जोड़ना पड़ाएगा तब हमारा छेतफल ग्यात होगा क्या करना पड़ाएगा देखो फिर से समझो पहले तो हमें ये कम करना है कि इस रेखा को और इस ब्र भिखा दी गई है उसको भी यहां लिख लेते हैं रेका है बाई बराबर X देनगे हो और बाई बराबर X हम कहां पर क में रख़ने पर ठीक है यहां पर रख देते हैं तो समीह करब एक में अगर हम भाई कमार X लिखें तो समीह करण एक में रख़ने पर ठीक है? यहां पर रख देते हैं तो समीह करण एक में अगर हम y कमान x लिखें तो यह देखो x² है बिल्कुल ठीक है प्लेस बाईज स्कॉाइर इसको भी हम x² लिख दें बराबर में यहां लिख दें 32 x² x² दोनों को जोड के हम यहां कह सकते हैं कि यह हो जाएगा 2x² बरावर में 32 अब यहां x² कमान हो जाएगा 16 और x बरावर हो जाएगा प्लस माइनस 4 बच्चों यहां पर आप देख रहे हो यहां पर यह बिंदू परसम चतोर सांस में है इसलिए माइनस तो होई नहीं सकता प्लस होगा बिल्कुल सही बात है इसलिए माइनस यह नहीं को छोड़ोगे x बरावर क्या लेना है आपको प्लस लेना है 4 x बरावर प्लस 4 तो अगर x कमान प्लस 4 है तो y कमान कितना होगा दो खो y कमान इसमें यहां पर ऐसे कह सकते हो x और बाई तो दोनों बरावर है x बरावर बाई है समीकरण 2 यह लिखा है x और बाई तो दोनों बरावर है x बरावर बाई है x कमान 4 है तो y कमान भी कितना होगा y कमान भी आपको 4 लिखना है तो अब हम यह कह सकते हैं कि यह दोनों मतलब ये रेखा और ये बकर एक दूसरे को कहां से काट रहा है चार कॉमा चार पर काट रहा है X का मान चार है बाई का मान चार है मतलब चार कॉमा चार से होकर ये रेखा और बकर एक दूसरे को प्रतचेल कर रहा है तो भई अगर ये बिंदू 4,4 है यहां से हमने इस पर लमड डाला है तो ये बिंदू हमें कितना मिलेगा 4,0 मिलेगा इतनी भी बाट ठीक है यहां से यहां से यहां तक 4 है यह उपर भी 4 है तभी तो 4,4 हुआ है तो यहां से यहां तक यह 4,0 है अब आपको क्या करना इस रेखा के द्वारा एकसक्च के द्वारा और इस कोटी के द्वारा घिरा छेतर ये निकाल लें इतना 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 ये टोटल जो देख रहा है न ये छेतर हमें निकालना है और इसके बाद फिर चार से चार अंडरूर दो के द्वारा घिरा छे और ये टोटल ये बक्र के द्वारा मतलब बृत के द्वारा घिरा छेत्र निकालेंगे फिर दोनों को जोड़ देंगे अंसर आ जाएगा तो पहला काम तो हमें ये करना है कि आपको इस रेखा के द्वारा रेखा के द्वारा घिरा छेत्र का छेत्र निकालो या फिर हम डारे तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है दोको 0 से 4 तक पहले integrate करो, 0 से 4 तक integrate करो, किसको इस रेखा के, इस रेखा से यह गिरा है न, 0 से 4 तक इस रेखा से गिरा है, तो 0 से 4 तक y dx लिखना है, और y कहां से लिखना है, रेखा से लिखना है, इसको ध्यान से समझो रेखा से लिखना है बाई का मान और फिर फिर प्लस का निसान लगाओ और चार से चार अंडरूड दो तक कहां से दो को चार से चार अंडरूड दो एक सक्ष पर चार से चार अंडरूड दो और ये इस बक्र के दवारा मतलब बृत के दवारा तो y dx लिखना है लेकिन y ये कहां से लिखनी है ब्रत से लिखनी है y की value कहां से निकाल के रखनी है ब्रत से तो बस इसको हल करोगी समझो answer आपको मिल जाएगा एकदब accurate answer आएगा ठीक है इसको तो अब मेरे खाल से कर सकते हूँ बड़े आराम से दोखो यहां पर हम y की value निकालेंगे 0 से 4 y की value कहां से निकालेंगे बेखा से तो y का मान दोखो y बराबर तो x है y बराबर यहां x लिख लेते हैं into में dx लिख लेते हैं plus का निसान लगाओ और यहां से अब integration 4 से 4 under root 2 लिखना है अब ब्रत से देखो ब्रत से हम यहां से दोखो ब्रत यहां से अगर y का मान निकालें तो यहां से y का मान कितना आएगा under root 32 माइनस x स्क्वाइर हम पर आएगा into में dx लिख लेते हैं ठीक है बच्छो ब्रत से यहां से y की value निकालोगे कितना 32 माइनस x स्क्वाइर का under root ठीक है तो अब इसको हल कर रहोगे और आपको यहां से आंसर मिल जागा दोखो यहां से तो x स्क्वाइर बटे दो इसका समा कलन कर दें और यह limit है 0.04 यह भी यूंकीतियों आंगे दोखो यहां से इसमें हमें क्या करना है दोखो इसका हम बिल्कुल वही फॉर्मिट अभी काफी बार यह फॉर्मूला लगा चुके है एक बार यहां से फिर समझो चार से चार under root दो इसका limit है यहां पर under root 32 को लिख दें यहां पर 16 दोनी 32 मतलब 4 under root 2 का square ऐसा लिख दें 4 under root 2 का square माइनस का x square इंटू में dx तो a square माइनस x square का under root वाला फॉर्मूला जो अभी हम लगाया था वही आपको यहां फिर लगा देना है यहां से अगर चाहो तो इसको हल करते जाओ 4 का square बटे में 2 माइनस में 0 ठीक है लिमिट रख लिया प्लस का निसान लगाओ यहां से अब दोखो इसका हम समाकलन करेंगी पहले और फिर इसके बाद इस पर भी लिमिट रख लेंगी दोखो समाकलन करोगी क्या होता है एक्स बटे दो इन्टू में अंडरूड एका square माइनस x का square इसका जाएगा माइनस x का square ज्यों काते हूं लिखना है ठीक है और फिर आंगे प्लस a square बटे दो मतलब इसका square करोगी कितना लिखना है 32 बटे में दो a square बटे दो इन्टू में sin inverse x बटे में 4 अंडरूड दो और लिमिट हमारी लिखनी है 4 से 4 अंडरूड दो बचो इतनी बात ठीक है किसी को कोई समस्या होने ही नी चाहिए बिल्कुल आसान सा काम है ये तो काफी बारा भी लगा चुके है ना तो अब हमारे पास यहां से देखो ये कुछ इस तरीके से लिख देना है देखो यहां से 4 का square 16 16 में 2 का भाग करोगी तो कितना 8 ये तो हमें देखो 8 मिलेगा ये तो 8 चलने दो भई ठीक है प्लस का निसान लगाओ ये भी ठीक है आँगे अब हमें लिमिट रखनी है पहले उपर वाली लिमिट रखनी है फिर माइनस का निसान लगा के नीचे वाली रखनी है तो वही पहले उपर वाला लिमिट रखोगी तो यहां एक्स का मान कितना लिखोगी चार کر अंडरोड दो बते में क्या लिखना है दो 32 माइनसका मान यहां चार अंडरोड दो इसकार 32 होता है तो 32 माइनस 32 हो जाएगा फिर प्लस का निसान लगाओ चालो प्लस का लग गया यहांपर दो से भाग करो तो 16 बचाएगा सोला लिख लिया साइन इनवर्स यहां पर लिखना है कितना साइन इनवर्स चार अंडरूट दो एक्स कमान क्या लिखना है चार अंडरूट दो बटे में चार अंडरूट दो पहले से है तो चार अंडरूट दो बटे में चार अंडरूट दो ठीक है तो ये तो हमारी ऊपर वाली limit हो गई काम खतम अब minus का निसान लगा और नीचे वाली limit 4 रखो अब 4 रखो गी तो वो 4 बते 2 क्या लिखना है 4 बते 2 into under root 32 minus 32 minus यहाँ x का मान 4 4 का square 16 लिख लेते हैं ठीक है फिर इसके बाद plus का निसान लगा हो चलो प्लस का निसान हो गया, दो से भाग यहां पर कितना लिखना है, सूलहा बिलकुल ठीक है, साइन इनवार्स, यहां पर चार बटे में चार अंडरूर दो, एक्स का मान कितना लिखना है, चार बटे में चार इंटू अंडरूर दो, यह हो जाएगा, बिलकुल ठीक है बच से यहां दोगो यहां पर हम कह सकते हैं 32 मैं से 32 घटाओ पूरा जीरो क्यों यार बार बार लिखते हो इसको जीरो लिख लो ठीक है प्लेस यहां पर लेखो 16 में sign inverse यहाँ एक लिखना है देखो ध्यान दे चार under root दो बटे चार under root दो क्या हो जाएगा sign inverse एक ठीक है आंगे इसका भी काम खतम फिर minus का निसान लगाओ इस पर देखो यहाँ दो से divide करो दो चार को दो से divide करोगी दो मिलेगा और under root के अंदर यहाँ देखो 32 में से 16 घटाओ 16 मिलेगा और 16 का बर्गमूल यहाँ डारेक्ट यार लिख लेते हैं कितना लिखेंगे चार लिख दें भई ठीक है चार लिख लेते हैं प्लस का निसान लगाओ यहाँ पर लिखना है 16 into में sign inverse 4 से 4 कैंसल करोगी तो एक बटे अंदर उड़ दो ठीक अब इनके माल लिख देते हैं यह हो जायगा देखो 8 यह तो ठीक है प्लस का निसान लगाओ 16 लिखो और यह sign inverse 1 की value हमें पता है πाई बाई 2 होती है बिलकुल ठीक है यहाँ पर minus है यह minus 4 दूनी 8 लिख दें यहाँ पर अगर कोश्टा कोलोगे तो यह भी minus का ही हो जायगा बिलकुल सही है 16 लिखो साइन इनवर्स 1 बटे अंदर उड़ 2 मतलब साइन इनवर्स 1 बटे अंदर उड़ 2 का मान होता है πाई बटे 4 साइन 45 का मान होता है बटे अंदर उड़ 2 तो भाई अब तो बात ठीक बन गई यहाँ से तो को 8 से 8 कैंसल हो जाएगा 2 से इसको काटो तो 8 पाई तो यहाँ मिलेगा जी है ना 2 से इसको काटो तो 8 पाई मिलेगा फिर minus का निसान लगा 4 चोको 16 यहाँ पर को 4 पाई मिलेगा अब यहाँ से 8 पाई मैंसे 4 पाई घटाओ तो 4 पाई मिल जाएगा भाई यहाँ पर आंगे आपको बर्ग काई लिख देना होता है बस आंसर ठीक है यह है आंसर थोड़ा सा हमने बताया जैसा कि गड़ना थोड़ी बात हो सकती है बाकी तो बिल्कुल सिंपल वाली बात है यह तो फॉर्मूला बहुत बार आप लगा चुके हो ना तो इस तरीके से बच्चो यहाँ पर थोड़ी ध्यान देने वाली बात है कि हम पहले इस रेखा के द्वारा घिरा छेतर फल निकालें फिर इसके बाद इस बक्र के द्वारा घिरा छेतर फल अर्थाद इस बरत के द्वारा घिरा छेतर फल निकालेंगे तो लिमिट जीरो से चार लेनी है और इस बरत के द्वारा घिरा छेतर फल तो निकालना है तो चार से चार अंडरूड दो चार से चार अंडरूट दो लिमिटर लेनी है ठीक है और दोनों छेतरों को जोड़ दें तो दोनों का छेतरफल का जो योग होगा वो आपका अभीष्ट छेतरफल हो जाएगा इतना सा काम है ठीक है तो इस तरीके से बच्चो ये भी हमने जैसागी बताएगी बहुत ही महात पूल प्रिश्ण है ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं तो बच्चो यहाँ इस प्रिश्ण के लिए कहता है दिखाईए कि परबले बाई स्क्वाइर बराबर चार ए एक्स की यहाँ पर एक परबले दिया गया है इस परबले का इसकी ना भी लंब जीवा से घिरे छेतर का चेतर फल आटे स्क्वाइर बर्टे तीन होगा यह आपको प्रूब करना है साधारण सी बाद है बच्चो यहाँ पर यह चोटा सा प्रिश्ण है बहुत ही बढ़िया प्रिश्ण है कहता है इस परबले की ना भी लंब जीवा से घिरे छेतर का चेतर फल आटे स्क्वाइर बटे तीन से दिखार के दिखाना है परबले जो है उसको तो पहले आप पहचाने गए होगे कि पहले टाइप का परबले है जिसका अक्ष एक सक्ष की धनात्मक दिसा में होता है ठीक है एक सक्ष के साफ पे अक्ष ये समिमीती होता है तो यहां पर इसका चितर तो बिलकुल आसान सा यूं ऐसे बना लेना है ये देखए आपका ये परबला है और ये यहां पर इसकी परबला की ना भी होती है इस परबला की ना भी कितनी होती है A,0 ये तो मेरी खाल से आपको आनी चाहिए वई अगर ना भी के निर्देस आख पता नहीं है तो बड़ी गजब की लमबत रेखा बनाई जाती है उसी को हम क्या कहते है नाभी लंब कहते है ये हमारा होता है नाभी लंब देखो ध्यान से बच्छो ये हमारा क्या है नाभी लंब है ठीक है इसको कहते है नाभी लंब एक सक्ष पर लमबत रेखा हो है ना और नाभी से होकर जाने वाली हो तो यहां पर यह रेखा आपकी नाभी लंब है यह S इसको नाभी को S से नाम दे दें और यह लंब बत रेखा बना दें और इसको यहां पर L L डेस लिखते हैं ठीक है L L डेस रेखा जो दिखाई दे रहे हैं यह आपकी नाभी लंब जीवा है इस नाभी लंब जीवा के द्वार घिरे छेतर का छेत फल आठ बटे तीन ए स्कॉयर हमें सिद्ध करके दिखाना है सिंपल सी बात है वच्चो एक बात आपको यह पता होनी चाहिए कि जब भी कभी किसी बक्र के द्वारा एक्स अच्छी या बाई-क्स के साथ दी कई सिमाओं के अंतरगत घहरा छेतर फल होता है हम उसी को ग्याद कर सकते हैं बाकी बिलकुत सब कुछ ऐसा ही नहीं करना है क्या करना है यहां पर तो को यह हमारा मूल बिंदू है है ना यह मूल बिंदू है मूल बिंदू मतलब 0,0 तो A यहां पर 0 से A इसकी लिमिट रखनी है यहां पर X-X पर कहां से कहां तक घहरा जा रहा है 0 से A तक और इस बक्र के द्वारा और इस इस लिमिट को यहां से यहां तक इसका छित्रफल आपको ग्याद करना है और इसके बाद डबल कर तो चूंकि जितना उपर है उतना ही नीचे है इसका छितफल हम ग्याद कर सकते हैं एक सक्ष के द्वारा इस कोटी के द्वारा और इस बक्र के द्वारा घेरे छितर का छितफल हम ग्याद कर सकते हैं और इसका हम डबल कर देंगे तो टोटल का छितफ लगानी है तो बच्छों बड़ा साधारण सा काम हो गया यहां पर अभीष्ट छेत्रफल बराबर क्या करेंगे यहां पर हम उपर वाले का छेत्पन निकाल के डबल टाइम कर देंगे ठीक है छेत्पन को एसे डिनोट कर लें और यहां पर दोखो दो से मल्टिप्लाई करें इंटिगेशन जीरो टू ए और परवले से बाई की वैलू कितनी आज जाएगी यहां पर अंडरूड 4AX ठीक है इंटू डी बाई अब अचो यहां से देख सकते हो दो अपना ज्योंकातियों है चार का बर्गमूल दो बाहर निकाल लें अंडरूड ए को भी हम बाहर निका कर दो भी हो जाएगा कम दो दूनी 4 अंडरूड ए और यहां पर लिखना है X की पावर 3 बटे 2 बटे में 3 बटे 2 X की पावर 1 बटे 2 का समा कलन कैसे करना है एक जोड़ो वही तीन बटे 2 तीन बटे 2 का भाग कर दे और यह 0 से A की लिमिट है ठीक है तो 4 अंडरूड ए और इस 2 को हम उपर भेज सकते हैं ठीक है बटे में 3 लिख दे और यहां से अब इसकी लिमिट रख दे X का मान पहले A A की पावर 3 बटे 2 माइनस X का मान 0 तो 0 की पावर 3 बटे 2 मतलब 0 रहेगा ठीक है इसको हल करो तो इस तरीके से दोखो यह हमारे पास 4 दूनी 8 अंडरूड A बटे में 3 इंटू यहां पर इसको क्या लिख सकते हैं A की पावर 3 बटे 2 3 बटे 2 का मतलब समझते हो ना यहां पर A इंटू में A की पावर 1 बटे 2 ऐसा भी लिख सकते हो 3 बटे 2 है ना 1 बटे 2 है एक पावर यह है आधी यह है या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हो कि ये जो लिखा है वो बिलकुल भी योंकते हो लिखा रहे हैं ना एकी पावर दो तीन बटे दो यहां पर अंडरूर्ड का मतलब पता है एक बटे दो पावर होता है तो ये डेड़ है एक बटे दो इसमें जोडो कितना हो जाएगा दो हो जाएगा तो आपको यहां पर लिखना है एक एकी पावर मतलब एसकॉार लिख देना है वाटे बते बते तीन ठीक है आठ बते तीन और इनका दोनों का गुरणफल कितना हो जाएगा ये सकॉार और आँगे लिखे दें बर गिकाई और यही हमारा देखो आंसर है यही हमें प्रूब करना है आप देख रहे हो यही प्रूब करना है तो बचो एक छोटा सा प्रशन था लेकिन बहुत बात बूचा जाएं बहुत अच्छा प्रशन है ठीक है यहां पर हमने क्या किया है 0 से A तक X अक्च पर गेरा गया है ना इस बक्र के द्वारा 0 से A इसकी लिमिट रखनी है और इतने का 6 फल ग्याद करने के बाद इसका हम 2 से मल्टिप्लाई करेंगे तो नीचे बाला भी हिस्ता इसमें सामिल हो जाएगा इसलिए यहां पर दोको 2 से गुड़ा किया है 0 से A by dx लिखना है y का मान यहां से निकाला और यहां रख दिया है integration कर दिया और इसके बाद में यहां पर लिमिट रख दिया अंसर आ गया चलिए और आंगे प्रुष्ण की और बढ़ते हैं ठेक है बच्चो अंगला प्रुष्ण देखें यहां कहता है छेदक रेखा x बरावर a बटे अंडरूट दो द्वारा ब्रत x स्कॉयर प्लस y स्कॉयर बरावर a स्कॉयर के छोटे भाद का छेदफल बताओ वच्चो यहां पर यहां पर यहसा तो आपको दिख रहा है यह आपका जो ब्रत है जिसका केद्र 0,0 अर्थात मूल बिन्द पर इसका केद्र है इसकी तरज्जा a है ऐसा ब्रत है और इस ब्रत को यह वाली रेखा x बरावर a बटे अंडरूट 2 यह रेखा इस ब्रत को प्रत छेद कर रही है मतलब यहां पर इस रेखा के द्वारा यह ब्रत डिवाइड हो रहा है कट रहा है तो यहां पर जो छोटा भाग है उसका छेदपल यहां से पूंचा गया है देखो ध्यान दें यहां से बहुत सिंपल सी बात है एक तो ब्रत हो गया एक यह हमारा क्या हो गया ब्रत ठीक है और इस ब्रत में और बाटे अंडरूर 2 का क्या मतलब है? दोखो यहां से यहां तक टोटल दूरी A है. है ना? यहां पर यह रेखा जो है, वो कितनी दूरी पर है? A बाटे अंडरूर 2. टोटल है A इसमें यहां पर बीच में कहीं रेखा, इसको ऐसे अंदास से एक बना सकते हो. इस रेखा को ह इस भाग का छितफल आपसे पूछ लिया गया है यह चोटा भाग का छितफल बता दो तो बच्चो सरल सी बात है सी बात है यहां पर हम कह सकते हैं कि इस बिंदू के लिए देखो इस बिंदू के लिए यहां से यहां तक की दूरी कितनी है ए बटे अंडरूर दो है हम यहां प का हम नीचे भी हिस्ता निकालना है तो दो से मल्टिप्लाई करो तो नीचे वाला हिस्ता आ जाएगा जितना ऊपर है जिस्ट उतना ही नीचे है बले आपको चितर में ऐसा लग रहा हो कि उपर का बड़ा दिखाई दे रहा है नीचे का छोटा ये थोड़ा हां से बनाया गया जो नीचे वाला भी समलित हो जाएगा अब चो यहां पर देखो ये छोटा वाला जो भाग है वो कहां से कहां तक एक सक्च पर काट रहा है ए बटे अंडरूड दो से ए तक तो लिमिट हमारी हो जाएगी ए बटे अंडरूड दो से ए लिमिट हो जाएगी है ना और इस बक का समिकरण है आपकी जो रेखा दे गई है जो इसको प्रतच्छेद कर रही है एक्स बरावर ए बटे अंडरूर दो से ये हमारी रेखा है अब हमें क्या करना है यहां पर छोटे भाग का छित्रफल पूंचा गया है ठीक है इस छोटे भाग का छित्फल इसको अगर एसे करने पर नीचे बाला दी इसमें समलित हो जाएगा ठीक है तो दो से मल्टिपलाई किया आप दो को कहां से कहां तक लिमिट है ए बटे अंडरूर दो से ए ए बटे अंडरूर दो से ए इसकी लिमिट हो जाएगी यहां पर आपको बाई डी एक्स लिख देना है ठीक है बाई square बरावर a square minus x square हो जाएगा और by का square है इसलिए square खतम करोगे तो under root का निसान लग जाएगा तो आपको यहाँ पर लिखना है under root a square minus x square ठीक है और into में यह dx हमारा जियों काते हो by की value हमने यहाँ से निकाली अगर आप चाहो तो यहाँ लिख सकते हो चूँकि x square plus by square बरावर कितना है a square और यहाँ से by square की value निकालोगे तो a square minus x square हो जाएगा और by बरावर हो जाएगा under root a square minus में x square ठीक है correct है बच्चो यहाँ पर square खतम किया है वैसे तो plus minus होता है लेकिन समस्या इस बात की है कि हम तो यहाँ पर प्रथम चत्वर्थांस में जो भाग है हिस्सा है उसका ही तो शित्पर निकाल रहे हैं तो x x के उपर वाला यह हिस्सा होता है हमें इसा plus में ही निकलना है plus में ही रखना है यहाँ पर क्या करते हैं दोको डो का जो कात्यों लिखना है इसका समाकलन आपको बहुत बार करवा कुक ही अबहिए यहाँ इसी वीटियो में बहुथ बार सूत्र का यूज कर चुके है Fantastic Commissioner चमकलन chamado a बटी अंडरूर 2 से a इसकी limit रखनी है ठीक है बचुट यह हमारे पास यहां से इसको हमने बई कमान निकाला था ठीक है अब इस पर limit रख देते हैं दो हमारा यह ज्योंकातियों है है ना यह दो बाला यह तो ज्योंकातियों चल ला है कोई बात नहीं ए पहले रखो तो ए बटे में 2 इंटू अंडरूड a स्कॉईर माईनस a स्कॉईर देखो ध्यानने x के जगह कितना लिख दे ए तो एका y स्कॉईर हो जाएगा किलियर बाद है plus का निसान लगो a square बटे में 2 लिखो into में sin inverse x की value a, a बटे a लिख दो और यहां से दो को उपर वाली limit का अब काम खतम हो गया minus का निसान लगा उप नीचे वाली इस limit को रखो तो यहां से दो को a की x के जगा क्या लिखेंगे a बटे में under root 2 और 2 यह पहले से हमारा है तो 2 under root 2 हो जाएगा बिल्कुल ठीक है और यहां under root में क्या लिखना है a square minus x square x का मतलब इसका square करना है तो जब इसका square करोगी तो a का square हो जाएगा under root खतम हो जाएगा a square बटे 2 हो जाएगा अब यहां पर दोखो plus का निसान लगाओ यह a square बटे 2 लिखा है बिल्कुल ठीक है sign inverse यह भी ठीक है sign inverse आब x का मान x का मान क्या लिखना है a बटे में under root 2 लिखना है और यह a पहले से लिखा है इसको भी जियोंकातियों रखें तो a से a यह cancel out हो जाएगा अब समझो बच्चो एक step और आगे दो जियोंकातियों हमारा रहेगा इसको हम बिल्कुल 0 यहीं कर लेते हैं दोखो a square मानेस a square 0 हो जाएगा बिल्कुल इसमें तो कुछ हल करना ही नहीं है 0 हो जाएगा अब यहां से दोखो a square बटे में 2 लिखना है into में sine inverse 1 लिखना है कितना लिखना है? sine inverse 1 a बटे a एक हो जाएगा कि नहीं? बिल्कुल ठीक है मानेस का निसान लगो यहां से भी अब हमें वही काम करना है दोखो a बटे में 2 under root 2 लिखो a square में से a square बटे 2 घटा हो क्या मिलेगा? a square का बर्गमूल a मिल जाएगा और under root 2 इस पर यहां पर under root 2 मिलेगा ठीक है? यहां पर a square में से a square बटे 2 हमने घटा आया तो हमें मिला a square बटे 2 और a square बटे 2 का जब बर्गमूल लेंगे तो A बटे अंडरूर 2 मिलेगा ठीक है? और यहाँ पर यह प्लस निसान माइनस हो जाएगा माइनस का अंडरुना की है ना तो प्लस का यह माइनस हो जाएगा और यह हमारे पास है A स्कॉाइर बटे में 2 इंटू में SIN INVERS एक बटे में अंडरूर 2 साइन इंवर्स उपर एक बटे में अंडरूर दो अब इसकी सबकी बैलूर रख देते हैं बिल्कुल एकदम आसान तरीके से आपको यहां पर अंसान मिलागा देखो जहां ने दो हमारे पास यह जियोंकातियों है है ना दो जियोंकातियों है ए स्कॉाइर बटे दो इंटू साइन इंवर्स एक आपको यहां लिखना है ए स्कॉाइर बटे में दो इंटू साइन इंवर्स एक कमाल लिखना है पाई बाई टो ठीक है चलिए माइनस का निसान लगाओ इसके बाद a square बटे में क्या यहां पर लिखना है देखो ध्यान दें a और a का गुणा a square बटे में under root 2 under root 2 पूरे 2 का 2 में गुणा 4 a square बटे 4 लिखना इसको क्या लिखना यहाँ पर a square बटे में 4 लिखना है बिलकुल ठीक है यह माइनस का निसान है और यहाँ पर a square बटे में 2 लिखना है sine inverse 1 बटे अंडरूर 2 pi बटे में 4 sine 45 का मान होता है 1 बटे अंडरूर 2 तो यहाँ पर क्या लेखना है πाई बटे में 4 ठीक है पाई बटे में 4 लेखना है इस तरीके से रेक्टर बच्छो इतनी बात समझ में आ रही चली अगर समझ में आ रही तो आप पूरी बात अखरी है बिलकुल एकदम यहाँ पर देखो a square πाई बटे में 4 लेखो ठीक है माइनस a square बटे में 4 लेखो बिलकुल ठीक है माइनस यहाँ पर भी a square πाई बटे में 4 दोनी 8 लेखो ठीक है चली बहुत अच्छी बात बराबर में 2 into में यहाँ पर देखो a square πाई बटे 4 में से a square πाई बटे 8 जब घटा होगे तो हमें मिलेगा a square pi बटे में 8 इसके बाद में minus में a square बटे में 4 ठीक है अब एक काम और कर सकते हो यहाँ 2 से अंदर गुणा कर दो या फिर ऐसा करो a square सो common लेके बाहर कर सकते हो दो हमारे पास जोंकाते हो है a square हम common ले सकते हैं और बटे में यहाँ पर हम बटे में चलो लिख देते हैं जोंकाते हो किया दोखो pi बटे में 8 लिख ले माइनस में एक बटे में 4 लिख ले ठीक है तो 2 a square into में यहाँ से देखिए यह 8 lcm आजाएगा तो हमें क्या मिलेगा देखो यहां से हमें मिल जाएगा πाई माइनस में 2 ठीक है, 2 से इसको 2 बार डिवाइट कर दो अंसर हमें मिल जाएगा A स्कुाइर, यहां से अगर चाहो तो अलग-अलग भाग कर दो तो पाई बटे 2 माइनस 1 दो बटे 2 करोगे तो 1 आंगे आपको क्या लिखना है बर्ग एकाई ठीक है बच्चो, यह हमारा आंसर हो जाएगा किसी को कोई समस्या तो नहीं बड़े अराम से दो को solve करते समय, थोड़ा सा patience रखिए, सागो दहानी पूरबक करिए माइनस प्लस की गलती वो भी यह माइनस प्लस का ध्यान दखना होता है बाकी और कुछ खास बात नहीं है यहां से जब हम लिमिट लेते हैं तो एक सक्च पर घिरे छितर का छितर फल देखते हैं कि एक सक्च पर किस कहां से कहां तक घिरा है वही अमरी लिमिट होती है तो लिमिट रखने के बाद और फिर अगर एक सक्च से घिरा है तो बाई डी एक से घिरता है तो एक से दी वाई लिखते हैं इतना काम है ठीक है बच्चो चलिए बहुत अच्छा आंगे और बढ़ते हैं देखो नेस्ट कुस्टिन के और तो अब कहता है परबले बाई स्कॉयर बरावर फूर एक्स और सरल रिखा बाई बरावर एम एकस द्वारा घिरे छितर का छितफल गयात करिए तो यहां पर तो कोई एक परबले दिया गया है और ये मूल बिन्द से होकर जाने वाली देखा दी गई है इन्हें दोनों के द्वारा घिरे छितर का छितफल आपको बता देना है सिंपल सा काम है देखो ये भी सिंपल सा काम है बच्चो एक बात बता दें कि जो आपके परिख्षा में पूंचे जाते हैं वो सभी और सभी सब ही आपके मानक फॉर्मूलों पर आधारित होते हैं जैसे ये परवलाय का जो समीकर्ड होता है परवलाय का समीकर्ड ये बहुत ही रियर केसिस में दिया जाएगा कि परवलाय ऐसा दिया जाएगा कि य-2 का होल स्कॉाइर बरावर में चार एक्स मानस दो बचो ये भी तो परवलाय का समीकर्ड है लेकिन ये परवलाय का समीकर्ड जरूर है लेकिन ये बहुत ही रियर केसिस में पूछा जाएगा पूछा नहीं जाएगा हमें यही बिल्कुल समीकर्ड दिया जाएगा कि इस रूप में ये मानक रूप होता ना इस रूप में जिसकी जो को इसका अक्ष कहां पर होता है एक सक्ष पर होता है और इसका जो सीर्स होता है वो कहां पर होता है मूल बिन्दु पर तो इसी टाइप के परवला है या फिर दीर बृत का भी समीकर्ण मानक रूप में दिया जाएगा है ना बृत का समीकर्ण मानक रूप में दिया जाएगा तो सबी जो आपके फिकर हैं इसको ऐसे कहें है ना तो वो सब मानक रूप बाले हैं जो आपने पहले क्लास लेवन में पढ़ रखे हैं वही सब कुछ आपको यहां पर पूछे जाएंगे तो यह आपका पर्वला है ना, इसको हम ऐसे बनाएंगे दोखो इस तरीके से, इसको दोखो ऐसे बनाएंगे, बिल्कुल ठीक है, है ना, और यह रेखा है Y बराबर MX, यह भी हमें पता है कि रेखा मूल बिंद से होकर जान वाली रेखा है, और यह हमारा पर्वला है, जिसको हम कहते है Y स्कॉाइर बराबर में 4 A X, ठीक है, अब हमसे यह कहता है कि इस रेखा के द्वारा उस पर्वले के द्वारा घिरी छितर का छित्पल बताओ, तो दोखो पर्वले और इस रेखा के द्वारा जो घिरा छितर है वो इतना है इसका छितपल हमसे पूंच लिया गया है ना बता सकते हैं तो को कैसे बताओगे बच्व कभी भी याद रखो हम ने बताया कि जब तक X-Act या बाई-यक्स से गहरा ना कोई भकर हो तो समझो उसका हम एरिया नहीं ज्याद कर सकते हैं एरिया ग्याद करोगे तो नि बकर एक दूसरे को इस बिंदो पर दोखो प्रत्र छेद कर रहे हैं अब इस बिंदो को यहां से यू ऐसे मिला दें इसको ध्यान से समझना यह यहां से मिला दें तो हम ऐसा कह सकते हैं कि इस परबले के दौरा एकसक्च के दौरा और इस कोटी के दौरा घिरा छितर यह टोट है उसका छेदपल हमारा ग्याद हो जाएगा है ना बिल्कु सिंपल सी बात है तो पहला कम तो यह हम प्रतिछेद बिंदू निकालें तो यहां पर जो परबले दिया गया है बाई स्कॉाइर बरावर फोर एक्स इस पर हम एक नमबर डाल दें और जो रेका है बाई बरावर मे एम एक्स इस पर हम दूसरा नमबर डाल दें और इन दोनों को हल करके हम यहां पर इस बिंदू अर्थार प्रतिछेद बिंदू के निकालें तो यहां पर बाई कमान एम एक्स है ना समी करण एक में रख दें समी करण दो से बाई बरावर एम एक्स समी करण एक में रखने रखने पर यहां पर रख देते हैं दो यहां पर रखें य कि वैल्यू कित्की रखेंगे m x और इसका लिख दें n square बराबर बरे यहां लेखेंगे 4 ax ठीख है और इसका जब square करोगी तो यहां पर m square x square मािनस में 4 ax X और बराबर में 0 ऐसा भी तो लिख सकते हैं यहां से इन दोनों जगे से X कॉमन है तो यहां पर मिल जाएगा कितना M स्कॉाइर इन टू में X माइनस में 4 A और यहां लिख दें 0 तो यहां से अगर X का माइन 0 लिखोगी तो एक तो X की वैलू 0 आ जाएगी और यदि इसको 0 लिखोगी M स्कॉाइर एक्स माइनस का 4 A बराबर 0 लिखोगी तो यहां से दोखो इसको पहले इदर ले जाओ M स्कॉाइर एक्स बराबर में हो जाएगा 4 A तो यहां से X की वैलू हमें मिल जाएगी 4 A अपॉन में M स्कॉाइर इतनी बार ठीक है बच्चो अब यहां पर समझो जब X की वैलू 0 है X बराबर 0 है तो फिर Y का मान भी तो कोई 0 हो जाएगा X का मान यहां 0 लिख दें Y का मान 0 मिलेगा की नहीं यहां भी X का मान 0 लिखोगी तो Y का मान 0 मिलेगा की नहीं तो हम कह सकते हैं कि X ब्राबर 0, Y ब्राबर 0 अर्थात मूल बिंदू पर ये दोनों बक्र एक दूसरे को काट रहे हैं तो कोई ये बक्र और ये बक्र कहां पर काट रहा है मूल बिंदू पर काट रहा है अच्छा भई और इसके आंगे यहां पर X की वैलू जब X की वैलू 4A बटे में M स्क्वाइर तो यहां से Y की वैलू दोखो कितनी निकल के आएगी यहां पर X की वैलू यहां रख देते हैं Y बराबर हमारा मिल जाएगा M into X की वैलू किती लखेंगी 4A बटे में M का स्क्वाइर यहां से 1M इससे कैंसल आउट हो जाएगा तो यहां से Y की वैलू हमें मिलेगी 4A बटे में M तो प्रतिछेद बिंदू कौन कौन से हो गए एक तो बिंदू हो गया हमारा प्रतिछेद बिंदू 0,0 और एक प्रतिछेद बिंदू X की वैलू कितनी है 4A बटे M स्कौाइर कौमा बाई की वैलू कितनी है 4A बटे में M ठीक है यहां पर यह बिंदू हो गया 0,0 और यह वाला बिंदू हो गया यह वाला बिंदू तो यह वाला बिंदू कितना है इसको यहां लख देते हैं 4A बटे M स्कौाइर 4A बटे में M square, 4A बटे M 4A बटे में M ठीक है? यह हमारा बिंदू यह मिल जाएगा तो हम ऐसा कह सकते हैं कि यह X निर्दे संख है, यह Y निर्दे संख है तो X निर्दे संख 4A बटे M square है इसलिए इस बिंदू को हम कहेंगे 4A बटे में M square, 0 0, simple सी बात है अब बच्चों यहाँ पर समझ में साइद आने लगी होगी बात, कि भाई इस बक्र के द्वारा मतलब परवले के द्वारा, इस 0 से 4A बटे M square, यहाँ पर दोखो 0 से 4A बटे M square एक सक्च पर घेर रहा है, है ना? और इस कोटी के द्वारा घेरा चेतर यह total है, ठीक है? और इस में से इस रेखा के द्वारा और 0 से 4A बटे M square के द्वारा और यह total दोखो इतना घटाना पड़ाएगा, तब हमारा यह चायंकित भाग का चेतर पल निकलाएगा, ठीक है? तो यहाँ पर लिख देते हैं, अभीष्ट छेतर फल अभीष्ट छेतर फल इसको हम A से नाम A दे दें, तो A बराबर हमारा कितना निकलाएगा? दोखो, integration करना है, 0 से 4A बटे M square तक, है ना? 0 से 4A बटे M square, यहां क्या लिखना है? by dx, by dx का मतलब समझते हो, by कहां से लेना है? परबले से लेना है, अगर आप चाहों तो यहां लिख सकते हो, परबले परबले से by की value लेनी है है ना? फिर minus का निसान लगाओ by dx, dx, dx दोनों से कॉमल ले लेंगे, बाद में है ना? minus का निसान लगाओ, और फिर इस रेखा के द्वारा, by dx लिखना है, तो by कहां से लेनी है? रेखा से लेनी है, ठीक है? into में dx, ऐसा लिख सकते हो ठीक है? इसको by 1 minus by 2 into dx ऐसे भी लिख सकते हो, by 1 का मतलब यह है और by 2 का मतलब यहां से by का मन निकालना है, ठीक है? यहां परबला है, यहां पर रेखा है, by यहां कहां से निकालनी है? परबला से यहां by कहां से निकालनी है? रेखा से निकालनी है, तो यहां लेख देते हैं 0 से 4A बटे M स्कौार इसका लिमिट है, by का मान यहां परवले से निकालो कितना हो जाएगा अंडरूट 4AX यहां पर वाई का मान हो जाएगा माइनस का निसान लगाओ यहां से रेखा की वैलू दोखो MX है बिल्कुल ठीक है और इंटू में DX इतनी बात बच्चों किलियर हो रही है यहां तक तो किसी को कोई डाउट बाली बात नहीं है यहां से तही है और यहां पर वाई की वैलू कहां से निकाली है देखा से अब आंगे दोखो इंटिकेसन 0 से 4A बटे M स्क्वाईर यहां पर 4 का बर्गमूल 2 आ जाया का बिल्कुल ठीक है अंडरूड A इसको हम यहां पर बाहर निकाल सकते हैं तो चलो यहां पर बाहर निकाल के रख देते हैं ठीक है इसको हमें क्या करना है 4 का बर्गमूल 2 इंटू अंडरूड A समाकलन से बाहर निकालो तो 0 से 4a बटे में m² इंटू में x की पावर एक बटे दो अंडरूट है ना अंडरूट का मतलब एक बटे दो पावर होता है इंटू dx लिख दे माइनस यहां से m बाहर निकाल लो integration करना है 0 से 4a बटे m² इंटू में x इंटू में dx करेक्ट है बच्चो अब इसका समा कलन करो इसका समा कलन करो limit रखो समझो answer final एक दम बढ़िया देखो क्या करना है 2 इंटू अंडरूट a x की पावर कितनी हो जाएगे 3 by 2 बटे में भी 3 by 2 लिखना है और यह 0 से 4a बटे में m² ठीक है माइनस का निसान लगाओ m into में इसका समा कलन x square बटे 2 लिखना है और limit है 0 से 4a बटे m² ठीक है तो को यह 3 बटे 2 है न 2 तो उपर पहुंच जाएगा 2 उपर पहुंच जाएगा तो क्या करना है 2 का 2 में कुणा 4 into under root a बटे में 3 2 उपर पहुंच जाएगा 3 को बाहर निकाल लिया अब जो बचरा है ना उस पर हम यहाँ पर limit रख देते हैं x की value किती लिखनी है 4a बटे m² और इसकी whole power कितनी है 3 बटे में 2 0 लिखोगे तो 0 हो जाएगा इसमें तो कोछ सोच नहीं नहीं है माइनस का निसान लगाओ m बटे 2 यह हमें ज्यों काते हूं m बटे 2 और इसके बाद मैं यहाँ x की value पहले यह लिखो फिर माइनस का जब 0 लिखोगे तो 0 हो जाएगा पहले x की value किती लिखनी है 4a बटे m² का whole square माइनस में 0 ठीक है चले 4 under root a upon में 3 लिखना है इसके बाद यहाँ पर दोगो 4 बटे m² का जब 3 बटे 2 पावर है थोड़ा इसको ध्यान से समझो 4 की पावर 3 बटे 2 का मान क्या लिखना है 4 चौको 16 चौको 64 का बर्मूल 8 लिख सकते हो 4 की पावर 3 बटे 2 कितना लिखना है 8 एक ही पावर 3 बटे 2 बटे में यहाँ क्या लिखना है दोखो यह 2 से 2 कैंसल हो जाएगा m¥ बचाएगा ठीक है चलिए और आगे दोखो माइनस का निसान लगाओ यहाँ पर हम कह सकते हैं कि m बटे में 2 इंटू में 4 चौको 16 अब मेरे ख्याल से यहाँ से थोड़ा सा और काम करना है थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा दोखो 4 और 8 का गुणा 8 चोको 32 ठीक है यहाँ पर एक ही पावर 1 बटे 2 है अंडरूट का मतलब 1 बटे 2 पावर है यहाँ पर 3 बटे 2 है तो इनका दोनों का अपसमें गुणा करने पे घातें जोड़ दी जाती है तो यह डेड़ घात में आदी घात जोड़ोगे 2 घात हो जाएगा मतलब A स्कॉाइर हो जाएगा और बटे में यहाँ पर दोखो 3 लिखा है और M का क्यूब लिखा है बिल्कुल ठीक है माइनस यहाँ बताओ यहाँ पर दोख से इसको 8 बार डिवाइड कर लो तो हमें मिल जाएगा कितना हमें मिल जाएगा 8 और यह M देखो है ना M यहाँ से 3 पावर बचाएगा M की 4 पावर है ना कितना बचाएगा 3 तो हमें लिखना है 8 A का स्कॉाइर बटे में नीचे लिखना है कितना M का क्यूब खरेक्ट है इतनी बात सही है बच्चो अब अगर इतनी बात सही है तो यहाँ से इसको हल कर दो समझो आंसर मिल जाएगा तो तो इस तरीके से बच्चो यहां से दोखो हम lc mission ले लेते हैं तीन M का क्यूब ल इसको आएगा तो यहां मिलेगा हमें 32 A का स्कॉाइर माइनस में M क्यूब कैंसल हो जाएगा 3,8,24 A स्कॉाइर आप यहास से दोखो घटाओ 8 A स्कॉाइर मैं से घटाना है 24a² तो यहां पर मिल जाएगा 8a² और नीचे बटे में 3m पर क्यूब लगाके हमें आंसर मिल जाएगा ठीक है आंगे क्या लिखना है बर्ग एकाई बर्ग एकाई यह है बचो इसका आंसर ठीक है बहुत ही बढ़िया प्रशन है बहुत ही बढ़िया प्रशन है बचो ध्यान से इसको पढ़ना है क्या है यह 8a² बटे में 3m क्यूब बर्ग काई यहां पर इसका अंसर लिखना है ठीक है तो एक बार थोड़ा ध्यान से यह बहुत बार आया बचो बहुत मज़ेदर कुस्चन है यहां पर यह है हमारा पैरा बूला यह हमारी मूल बिन्व से होकर जाने बाली देखा है इन दोनों को हल करने से प्रतच्छेद बिन्व मिलेगा यहां से दो को हमने लम डाल दिया तो यह x निर्दे संग यह होता है y निर्दे संग यह होता है यहां पर दोब को 4A को 4A, M, x4 लेका है इसका मदलब यहां से यहां तक 4A, M, x4 है ओ बाइ निरदेसंग तो 0 हो जाएका तो इस बिंदू के निरदेसंग 4A, B, ·, 0 यहां पर मिल जाएंगे हमने क्या किया is और यहां से दो इस पूरे का छितरफल पहले निकाला है यही हमने सब कुछ यहां पर किया है ठीक है ध्यान से एक बार अच्छे से कंप्लीट कर लें ठीक है अंगले प्रिश्णी को और बढ़ते हैं वच्छो अंगला कुश्चन है वच्छो उस छेतर का छित्फल ग्याद करो यहां पर भी बहुत ही मजीदार कुश्चन है कहता है अगर आपको बाई बरावर कॉस एक्स का ग्राप पता है तो यहां पर जीरो से टू पाई के अंतरगत उसका छेत्पल आपको ग्याद करना है देखो यहां पर हम बाई बरावर कॉस एक्स का ग्राप पहले बनाएं इस तरीके से समझो यह हमारा हो गया एक्स अक्छ यह हमा हमारा क्या है बाई अक्ष और यहां से अगर हम बाई बरावर कॉस एक्स का ग्राफ खींचते हैं तो यहां से तो को स्टार्ट करते हैं याद करो यहां से यहां से इस तरीके से यह हमारा होता है बाई बरावर कॉस एक्स का ग्राफ इस तरीके से जाता है ठीक है यहां पर और थोड़ा अंगे बढ़ा देते हैं ये हमारा इस तरीके से ग्राफ होता है य बढ़ाबर कॉस एक्स का खीक है बचो ये बात आपको समझ में आनी चाहिए आपको ये वाते अगर नहीं आ रही है तो थोड़ी समस्या है इसलिए याद कर लो भई अगर याद नहीं है तो याद पर पहुंचोगे तो तीन पाई बटे दो मतलब डेड़ पाई लिखना है और यहाँ से यहाँ पर हमें क्या लिखना है टू पाई लिखना है तो बच्छो यहाँ पर जीरो से टू पाई के मद का छितर पूंचा गया है हम कह सकते हैं कि यहाँ से और ये टोटल दो को ये व हमने चाहिंकित किया है इस पूरे भाग का प्चेट्पल ग्याद करना है बच्व जैसा आपको पहले भी हमने बताया कि अगर इस एक सक्ष के ऊपर का जो छेत्र होता है उसको हम क्या कहते हैं उसमें जो उसमें जब हम इंटीग्रेशन करते हैं तो वह तो धनात्मक आता है यह ना एक सक्ष के ऊपर का होता है वो तो हमेशा धनात्मक आता है उसका छेत्पल हमेशा धनात्मक आता है लेकिन जब नीचे वाला छेत्र लेते हैं ये वाला छेत्र तो वो रिडात्मक आता है लेकिन छेत्पल जूँकि रिडात्मक होता नहीं है इसलिए उसको हमेशा आप red में नहीं मानोगे हमेशा plus में मानोगे तो यहाँ पर इस तरीके से दोखो इस पूरे का छेत्पल हमें निकालना है अभीष्ट छेत्पल कैसे निकालना है दोखो इसको हम a लेख देते हैं और a बराबर हमें कैसे निकालना है यहां पर सबसे पहले दोखो integration करना है 0 से πाई बटे 2 में 0 से πाई बटे 2 और यहां लिखना है ydx दियान से समझना है है ना फिर इसके बाद में यहां पर दोखो यह नीचे वाला हिस्सा इसका integration करना है कहां से कहां सा किन सीमाओं के अंतरगत पाई बटे 2 से 3 पाई बटे 2 पाई बटे 2 से 3 पाई बटे 2 के अंतरगत निकालना है फलन तो हमारा वही है ydx ठीक है और इसी प्रकार बिलकुल अब आपको यहां 3 पाई बटे 2 से 2 पाई के अंतरगत निकालना है तीन पाई बटे दो से दो पाई निकालना है बाई डी एक्स लिखना है ठीक है जबकि आप देख रहे हो ये वाला नीचे का हिस्सा है ना इसमें मौडलस का निसान यो ऐसे लगा दो अभी से ठीक है यहां पर इसकी वैलू माइनिस में आएगी ये बिल्कुल डिट शोर बात है लेकर हमें किस में लिखनी है प्लस में लिखनी है इसलिए जहां पर मौडलस का निसान लगा दो इंटिगरेशन जीरो से पाई बटे दो लिखो बाई की वैलू क्या लिखनी है तो बाई का मानिहां लिखेंगे प्लस का निसान लगाओ यहां पर इंटिगरेशन पाई ब से तेन पाई बटे दो से दो पाई इसकी लिमिट रखनी है और वाई की वैलू कितनी लिखनी है कॉस एक्स और इंटू में डी एक्स करेक्ट है वच्छो बात चलिए अगर अच्छी बात है और थोड़ा आँगे बढ़ें कॉस एक्स का समाकलन पता है क्या होता है साइन एक्स होता है और यह हमारी लिमिट है जीरो से पाई वाई टू प्लस का निसान लगाओ cos x, यहांपर cos x का मान भी बिल्कुल वही sin x होता है cos x की समाकलन क्या होता है sin x होता है limit हमारी है πाई वाई 2 से 3 πाई वाई 2 और यहांपर दोखो modulus का निसान बिल्कुल लगाना न भूले plus का निसान लगाओ cos x का समाकलन फिर sin x लिखना है और यहांपर limit है 3 πाई वाई 2, 2, 2 πाई लिखना है ठीक है बचू कर देते हैं यहांपर limit रखो पहले लिखना है sin πाई वाई 2 minus sin 0 यहां से काम हो गया खतम plus का निसान लगाओ यहां भी बिल्कुल वही काम करना है sin 3 πाई वाई 2 minus sin πाई वाई 2 ठीक है? यहां दोखो modulus का निसान है plus का निसान लगाओ sin 2 πाई लिखो minus में sin 3 πाई वाई 2 लिखो ठीक है बच्चू? क्लियर बात है हाँ अब सबके मान पता है कर देते है मान यहां लिखे देते है sin πाई वाई 2 का मान एक होता है minus sin 0 का मन 0 होता है plus का निसान लगाओ यहाँ पर दोको sin 3 pi by 2 लिखा है 270 हम ऐसे कह सकते हैं यहाँ पर इसको sin 3 pi by 2 को अगर आप यहाँ से ऐसे हल करो बैसे तो value minus 1 होती है यहाँ पर हम बता दें कि minus 1 कैसे हो रही है यहाँ पर दोको इसको हम ऐसे लिख सकते है pi minus pi by 2 कैसे लिख सकते है pi minus pi by 2 pi minus pi by 2 तो हाँ pi बचाएगा मतलब यहाँ पर 2 pi कैसे लिखे हैं यहाँ पर 2 pi ऐसे लिख दो 2 pi minus pi by 2 दोको दोजोनी 4 pi में से 1 pi गटेगा तो 3 pi बटे 2 तो बचाएगा तो 2 pi minus pi by 2 लिखोगे तो यहाँ पर इसकी value हो जाएगी minus sin pi by 2 और sin pi by 2 की value 1 होती है इसलिए इसको हम क्या लेखेंगे minus का 1 लेखेंगे तो इसकी value हमें लेखनी है minus 1 और minus sin pi by 2 इसकी भी value हमें कितनी लेखनी है minus 1 ठीक है sin pi by 2 की value 1 होती है इसलिए माइनस तो पहले ही से हैं यहां पर दोगो हमने जैसा की बतायता है इसका समा कलंग का मान माइनस में आएगा बच्चों यहां पर दोगो माइनस का दो आ रहा है लेकिन हमें प्लस का दो लिखना है मानस का नहीं लिखना है चली यहांगे तो को plus का निसान लगाओ sin 2 pi को क्या लिखोगे sin 2 pi को लिखोगे 0 sin 2 pi को क्या लिखोगे 0 minus sin 3 pi y 2 का मान minus 1 होता है इसलिए minus minus plus 1 ये हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखो ये हमारे पास हो रहा है 1 यहाँ पर plus minus 1 minus 1 minus 2 नहीं लिखना है प्लस का दो लिखना है प्लस एक और यहां से इसको हम 4 बरग एकाई लिखेंगे ठेक है बच्छो चार बरग एकाई इसका अंसर आएगा X ब्रावर 0 से X ब्रावर 2 पाई के अंतरगत Y ब्रावर कॉस X से घेरे छेतर का छेत पल आपको क्या लिखना है चार बर के एकाई लिखना है तो ये हमारा प्रश्ण है ये बच्छो बहुत बार पूँचा गया है कभी कभी की बात अगर कहें तो कभी ऐसे भी पूँचा गया है कि Y ब्रावर 2 से यहां गुणा कर दिया गया है 2 से 2 कॉस X तो ग्राव तो यही बनाना है 2 कॉस X है इसका मतलब यहां पर केबल जहां पर कॉस लिखा है वहां पर 2 कॉस X लिख दैना है हर जगह पर 2 कॉस X लिखना है तो common करके यहां से गुणा करोगे मेरे खाल से answer में 8 बर गे काई आपको answer में मिलेगा ठीक है तो इस तरीके से भी प्रशन पूंचा गया है कि यह बक्र बाई बरावर में 2 cos x दिया गया है बाकी सिमाई यही है x बरावर 0 से x बरावर 2 pi के मद्द बक्र बाई बरावर 2 cos x से घरे छेतर का छेत पल बताईए यह ऐसा प्रशन में पूंचा गया है तो बस यहां पर जहां हमने cos लिखा है वहां पर 2 cos x लिखना है बाकी ग्राप बिल्कुल यही बनाना है सब कुछ सेम रहेगा इसमें कोई बदलाव नहीं ठीक है तो चलिए बचो इसको भी आप नोट करें है ना एक और अंगले नैश्ट कुस्चिन के और बढ़ते हैं तो यहां पर दोखो बचो कहता है परबले 4 by बरावर 3 x square एवं रेखा 2 by बरावर 3 x plus 12 के मद्ध घिरे छेतर का छेतपल आपको ग्याद करना है यहां पर एक बक्र के द्वारा मतलब परबले दिया गया है इसके द्वारा और एक रेखा के द्वारा दोनों के द्वारा घिरे छेतर का छेतपल पूछा गया है बचो यहां पर बहुत ध्यान से समझना है यह परवले का जो समय करण दिया गया है यह बास्ताम में किस प्रकार से है दोखो यहां पर ऐसा दिया गया है 4 by equal to 3 x square या फिर इसको ऐसा है नहीं लेख सकते x square बराबर में x square बराबर यह 3 से यहां डिवाइड करो तो 4 बटे में 3 by है ना तो हम ऐसा कह सकते है कि यह परवले x square बराबर 4a by के format में है देखो है के नहीं x square बराबर 4a by के format में है इसका मतलब इसका जो अक्ष होगा वच्छो वो अक्ष इसका by एक्ष होगा और इसका मुख बायक्ची धनात्मक दिसा में खुलेगा हम इसका अगर चित्र बनाएं तो बच्छो यहां से ऐसे बना सकते हैं कि यह हमारा इस तरीके से कोई बक्र होगा इस तरीके से इस परवले को बनाना है ठीक है बात समझ माई इस परवले को कैसे बनाना है यहां पर हम प्रतच्छेद बिन्दों ग्याद करें कि यह परबले को रेखा कहां कहां पर काट रही है यहां काट रही है तो वो प्रतच्छेद बिन्दों जब लाज जाएगा तो प्रतच्छेद बिन्दों से हमारी रेखा खिसी जाएगी है ना प्रतच्छेद बिन्दों स पर डालने है ठीक है और ये रेखा दे गई है इसको यहां पर है दो बाई बराबर में तीन एक्स प्लस में बार है यहां पर ये दूसरी वाली आपकी एक रेखा का समिकर्ण है इनको दोनों को हल करोगे इस तरीके से कि बाई समी करण यहां से ऐसा करते हैं समी करण दो से बा बाई का मान, बाई का मान कहां रखेंगे, समी करण, समी करण एक में लिखने है, एक में रखने पर, ठीक है, रख लेते हैं, यहां पर दोखो यह हो जाएगा, चार अपना ज्योंकातियों, बाई की बैलू यह लिख लेते हैं, कितनी लिखनी है, 3X प्लस 12 अपॉनमेंट 2, ठ फिर इसके बाद में दोखो यहां पर इसका अंदर गुणा करो, तो तीन दूनी 6X मिल जाएगा, प्लस में यहां पर यह हो जाएगा, कितना, 24 ठीक है, और बरावर में इधर कर देंगे 3X का स्क्वाइर, या फिर इसको ऐसे करो, पक्छंतर करके बरावर 0 लिख लो, तो ऐ यह हो जागा, X स्क्वाइर माइनस में 3 दूनी 6 और 3 अठे 24 और बरावर में 0, अब चो 8 के गुणन खंड करो, ऐसे गुणन खंड करो, घटाने पर 2 आजा, मतलब यहां पर हम इसके फैक्टर करना चाह रही हैं, ठीक है, 4 दूनी 8 और 4 में से 2 घटाओ, 2 मिलेगा, तो इस तरीके से यहां कह सकते हो, कि X स्क्वाइर माइनस में 4 X और प्लस में लिखो, 2 X माइनस में 8 और बरावर में 0, दो 2 के समुहू बनाकर यहां से आप कॉमन ले सकते हो, X और X माइनस में 4 यहां से प्लस में 2 कॉमन लो, तो X माइनस में 4 और बरावर में 0, इसके बाद X माइन खंड है ना पहला गुड़न खंड गुड़न खंड दूसरा गुड़न खंड दोनों का गुड़न फल बराबर जीरू है तो इसका मतलब इसमें से एक जरूर जीरू होगा तो यदि X माइनस चार बराबर जीरू लिखो और यदि ये दूसरा बाला जीरो लिखोगे X प्लस से 2 को जीरो लिखोगे तो यहां से X की बैलू माइनस 2 मिलेगी जब X का माइन 4 होगा तो बाई का माइन कितना होगा दोखो यहां पर लिखो जब X बरावर 4 है तो बाई का माइन कितना हो जाएगा यहां से दोगो यहां लेख दैना है 4 y बरावर 3 x square क्या लेखना है 4 y बरावर में 3 x की value किती रख दें x की value 4 रखें 4 का square कर दें तो यहां से दोगो 4 से भाग करोगे तो y का मान कितना हो जाएगा 3 गुणे 4 का square बटे में 4 करोगे 4 से 1 4 कर जाएगा चारतिया बार है बाई कामान कितना मिलेगा बारा तो एक बिंदू मिल गया जब एकस कामान चार है तो बाई कामान बारा है तो बिंदू हमें एक मिल गया जिसको कहेंगे प्रतिच्छेद बिंदू है ना x कमान minus 2 y कमान को को यहां पर रख देते हैं y कमान एहां से 4 y बराबर क्या लिखें यहां पर 4 y बराबर 3 x कमान minus 2 एप का स्वाइट 4 क यहां बाच करोगे y कमान आ जाएगा 3 इंटू में minus 4 का minus 2 का स्वाइट तो печ lot होता है यह X कमान माइनस दो भाई कमान तीन थीक है तो अब बच्चों यहां पर तहान से समझो जो रेखा है वो कैसी बनानी है परवल है तो आपने बना लिया अब रेखा जो यह वाली है वो कहां से जाएगी इन दो बिन्दों से जाएगी तो 4,12 मतलब X बरावर 4, Y बरावर 12 तो 1, 2, 3, 4 और Y को कहा उपर जाना है? 12 तक, है ना? 12 तक जाना है तो यहां 1, 2, 3, 4 तो यहां बना दिये 12 बनाना 1, 2, हम एप्रॉक्समेंट यहां पर लिख देते हैं 12, है ना? तो यहां पर हमें लिखना है 4,12 और रहे हैं, करेक्ट बच्छों? 4,12 हो गया दूसरा बिखना है, माइनस 2,3 माइनस 2 का मतलब यहां पर दो को 1, 2, माइनस 2 उपर के और कितना? 3, तो 1, 2, 3 यहां बना देती हैं ठीक है? यह बिखना है माइनस 2,3 अब हम कह सकते हैं कि यह वाली रेखा है ना इन दोनों बिन्दों से होती हुई जा रही है चूंकि यह बक्र को यहां पर परबलय को इन दोनों बिन्दों पर प Ukrainian करती हुई, यह रेखा आपको इस परकार खीच देनی है, ठीक है? यह वाली रेखा है, जे और ये वाला हो गया परवले अब इस परवले के दोरा इस रेखा के दोरा जो घिरा छेतर है वो हमें ग्याद करना है इतना सब कुछ हमें ग्याद करना है क्या यहां तक बचो आप किलियर हैं यहां तक किलियर हैं यह वाली जो रेखा है इस वाले परवले को कहां कहां काट रही है चार कॉमा बारहे पर और माइनस दो कॉमा तीन पर पर प्रतिछेद कर रही है तो अब इन दोनों के दोरा जो घेरा छेत रहा है वो आपको हमने बताया ये च्छायंकित भाग है इसका हमें छेत पल ग्याद करना है सिंपल सा काम हो गया जिन हो गया आप समझो बचो इसका मान कैसे हम कैसे इसका छेत पल ग्याद कर पाएंगे थोड़ा ध्यान दो क्या आपको पता है यह बिंदू आपके पास दोखो यहां से यहां तक माइनस दो एकाई है ना तो इस बिंदू को हम लिख सकते हैं माइनस दो कॉमा जीरो यहां तक तो कोई समझ सही वाली बात नहीं यहां से पीछे की ओर चले है ना तो यहां पर एक और दो दो इकाई पीछे चले है एक सक्ष पर तो माइनस दो कॉमा जीरो यह बिंदू हो गया यहां पर हम चार इकाई इधर की ओर चले है ध्यान से समझ ना जो चार इकाई यांगे की ओर चले है यहां पर एक दो तीन चार एकाई आंगे की और चले हैं तो इस बिंद को हम लेखेंगे चार कॉमा जीरो इस बिंद को क्या लेखेंगे चार कॉमा एक दो और यहां पर लेख देते हैं तीन और यह चार चार एकाई आँगे कि और चलके हम पहुँचे चार कॉमा जीरू उपर तो इस थोड़ा ध्यंद है इस रेखा के द्वारा माइनस दो से चार के अंतरकत ये देखो इतना छेतर पूरे का छेतपल हम निकाल सकेंगे माइनस दो से चार लिमिट लें चूंकि एक सक्ष पर ये माइनस दो से चार के अंतरकत इस रेखा ने जो छेतर घेरा है उस टोटल का छेतपल निकालो और इसके बार इस परबले के दवारा यहां पर माइनस दो से चार के अंतर गत є दोको नीचे वाला हिस्ता दिखाई दे रहा है यह जो लाल कलर से बना देते हैं यह जो झाहिसे गहरा हुआ है ये घिरा है परबलाय और इन सीमाओं के अंतरगत एक सक्ष के अंतरगत और इन सीमाओं के अंतरगत ये परबलाय के द्वारा घिरा है दो कोई ये परबलाय हो गया और यहां से ये वाली कोट ये वाली कोट ये हो रही है एक सक्च के द्वारा घिरा छेतर है जो हमने लाल से डिड कर दिया है ठीक है इसको घटा दो गई तो ये टोटल छेतर मैंसे जब रेखा के द्वारा घिरे छेतर फल मैंसे इस बक्र के द्वारा घिरा छेतर पल घटा दोगे तो आपको यहां पर यह जो चैंकित भाग है उसक को यहां पर लिख देते हैं, ज्यान से समझना है, हम यहां पर सीधा डिरेक्ट लिखेंगे, अभीष्ट छेत्रफल, क्या यहां पर लिख दें, अभीष्ट छेत्रफल, जिसको हम ए दे दे नाम, तो ए बराबर, ज्यान से समझना है, ए बराबर, पहले हम रेखा के द्वारा गहरा चित्पल निकालेंगे कहां से कहां तक माइनस दो से चार के द्वारा बाई डी एक्स लिखो और बाई कहां से लिखोगी रेखा से ठीक है फिर इसमें से घटाना कितना है माइनस दो से चार के अंतरगत काई के द्वारा गहरा बक्र के द्वारा घेरा चित पल गटाओ बक्र का मतलब by dx तो लिखना है लेकिन by कहां से निकालना है इस बक्र का मतलब पर बलह से निकालना है तो यहां लिख दें पर बलह है ठीक है बच्चो बाद समझ भाई बाई 1 बाई 2 न लिखो पूरा-पूरा लिखो यार, रेखा से हमने y कमान यहां निकाल के रखा है, परभले से यहां निकाल के रख दो, बस समझो काम हो जाएगा काम खतम समझो, इतने ही काम करना था हो गया काम अब देखो, मैनस 2 से 4 रेखा से निकालो य की रेखा है न, इस से y की value निकालो 2 से भाग कर दो तो ये हो जाएगा 3x प्लस में बार है बटे में 2 into dx समा किलन 2 से 4 अब y की value दोखो कायां से परबलाई से निकालो यहां से 4 से भाग हो जाएगा 3 बटे 4 3 बटे में 4 into x square into में dx ठीक है बच्चों अब यहां पर दो को इसका समा किलन अलग कर देते हैं अलग दो को यहां पर 3 बटे 2 को तो बाहर निकालो बिल्कुल सही बात है अब x का समा किलन कितना हो जाएगा x square बटे 2 यहां पर limit कितनी है माइनस 2 से 4 ठीक है प्लस का निसान लगाओ यहां 2 से भाग करोगे तो 6 मिलागा बन का समा किलन x और यहां पर भी limit रखनी है माइनस 2 से 4 सही है माइनस 3 बटे 4 बाहर निकालो समा किलन से x square का समा किलन x क्यूब बटे 3 लेकना है और यहां पर भी limit रखनी है माइनस 2 से 4 ठीक है तो इसके बाद देखो 3 बटे में 2 और अब आँगे क्या करना है यहां पर दोगो 2 है ना 2 तो बहर निकालो तो 2 दो नी 4 यहां पर लेख लेते हैं दोगो 4 यहां अब मान लिखना है पहले उपर वाली लिमिट फिर माइनस नीचे वाली लिमिट तो पहले X का मान 4 लिखना है 4 का स्क्वाइर माइनस और फिर X का मान लिखना है माइनस 2 और माइनस 2 का स्क्वाइर करके यहां पर एक कम खतम हो गया ठीक है आंगे यहां पर देखो यहां 4 लिखा है फिर इसके बाद X का मान 4 लिखो माइनस का निसान लिखा हूँ माइनस माइ minus और फिर इसके बाद में minus 2 का cube लिखना है ठीक है तो बरावर में लिखना है तीन बटे 4 into 4 चुको 16 लिखें minus में यहाँ minus 2 का square 4 प्लस का हो जाएगा तो 4 लिख देना है plus यहाँ पर 6 गुण़े में 4 2 6 लिखो minus में 3 से 3 कैंसल आउड करके एक बटी चार लिख ले चार चोको 16 चोको 64 लिखें माइनस में दो दूनी 4 दूनी 8 माइनस का 8 प्लस 8 हो जाएगा ठीक है तो यहां पर दोखो 3 बटी में 4 16 में से 4 घटाओ बार है प्लस यहां पर 6 का 6 में गुड़ा 36 माइनस एक बटी 4 इंटू यहां जूड़ दें तो 8 4 बारहा और यहां पर कितना मिल जाएगा बहता ठीक है चार का दोखो 4 तिया बारहा तीन बार कैंसल करो तीन तरका 9 प्लस यहां पर हो जाएगा 36 और यहां पर माइनस यहां दोखो 4 से इसको कैंसल करो तो 4 को कैंसल करोगे 4 एकम 4 और 4 38 बार है ना तो यहां पर माइनस का क्या लिखना है 18 और इनको दोनों को जोड़ो तो 36 और 45 होता है पैंतालिस मैंसे 18 यहां घटा दो ऑंसर मिल जाएगा तो पंदरा मैंसे आठ गटा एगा साथ तीन मैंसे 27 बच्चो इसका अंसर आएगा 27 बर के काई यहां इसका अंसर ठीक है? बहुत ही मजीदार question बच्चो ठीक है? इसको भी करना है जितने यहाँ पर बच्चो हमने question किये हैं सभी question बहुत ही महातपूर है बहुत महातपूर है तो आपको बिलकुल एक ही करके परशन complete करना है किसी प्रकार की कोई गफलन नहीं आपको करने ही करना है बचो आज आप लोग यहां से आउकल समी करेंगे सभी महातपूर प्रशन पढ़ेंगे योकि एक्जाम में लगातार रूप से पूछे गए हैं बहुत ही मजेदार बचो यहां पर हमने प्रशन सेलेक्ट किये हैं उमीद करता हूँ कि वो अगर आप सारे प्रशन कंप्लेट क दीघतशान करेंगे तो आपकी परिख्षा में यह बहुत बड़ी मदद करेंगे क्यांकि यहां से आपको पता है कि यहां से आठ से दस नंबर के प्रशन हमेशा हर साल पोंचे जाते हैं कोई कभी एक प्रस्ण ही आठ नंबर का दिया जाता है और वो भी निश्यत रूप से दिया जाता है या फिर कभी ऐसा होता है कि उस आठ नंबर के प्रस्ण को दो खंडों में विभक्त कर दिया जाता है चार-चार नंबर के दो प्रस्ण पूंचे लिए जाते हैं तो कुल मिलाके 8 नमबर या कभी 9 और या कभी 10 नमबर के प्रश्ण पूछे जाते हैं तो आसान से प्रश्ण होते हैं किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है अराम से पूरा वीडियो लाइट तक देखोगे तो उम्मीद करता हूँ कि सारे प्रश्ण कंप्लीट हो जाए ठीक है और इन प्रश्णों को तो बचो यह मानो की बिल्कुल इकदम घौंट के एकदम पी जाओ यार मजेदार इकदम शेहत बढ़िया बन जाएगी ऐसे समझोगा ठीक है यहां से दोगो पहले तो यह हमारा छोटे-छोटे से प्रश्ण होते हैं इसमें एक नंबर सो में सो प्रस्ट की गारंटी है इसमें मतलब कोई संका वाली बात नहीं है सो में सो प्रस्ट की गारंटी है एक नंबर का एक प्रश्ण आता है कि आवकल समीकरण की कोटी बताईए और घाद बताईए और यह बता दूँ आप कोई बताना है किसी दूसरे को नहीं आप किसी दूसर क्या होती है जो उचितम आउकलज होता है उचितम आउकलज की जो घात होती है वही आउकलज की घात आउकल समीकरड की घात कहलाती है लेकिन जो आउकलज है वो आउकलजों से समी करड़ बहुपद में होना चाहिए यहाँ पर आप कह सकते हो कि यह आपका आउकल समी करड़ दिखाई दे रहा है बिल्कुल आउकल समी करड़ तो है इस आउकल समी करड़ की जो कोटी है दोखो 2 है क्योंकि यहां पर उचितम आउकलज 2 है d2 by over dx2 है तो यहां पर इसकी कोटी तो 2 है लेकिन इसकी घात आप परभासित लिखनी है क्योंकि d2 by over dx2 by over dx में यह बहुपद नहीं है यहां पर दो को sin dy over dx लिखा है sin dy over dx लिखा है यहां पर यदि sin x होता या sin y होता dy over dx नहीं तो इस तरीके से अगर लिखा होता है तो हम लिखते हैं कि यह आपका यह आउकलजों में बहुपद नहीं है तो आपको इसका अंसर देना है घात परभासित नहीं है क्या लिखना यहां पर घात परिभासित नहीं है इसकी घात आपको लिखना है परभासित नहीं है ठीक है अच्छा वई यहां पर बताओ बच्छों दूसरे वाले प्रस्ण के लिए ऐसा कहा गया है दूसरे बच्छों के लिखना है यहां पर देखों यहां पर देखों यहां पर घात पूछी गया है तो बच्छों यहां पर सीधी सीधी बात नहीं यहां पर यह अंडर रूड पहले खटम करो दो को इसको थोड़ा सा हल करना पड़ेगा और इसके बाद हम यहां पर इसकी घात यहां पर निकाल सकते हैं D2 by over में लिखा है Dx2 और यहां से बरावर का निजान लगा कि यह माइनस का यह प्लस का पन है इदर ले जाओगे माइनस का हो जाएगा 4 into में under root x प्लस D by over Dx और इसका whole up square अगर हम दोनों पक्षों का square कर दें तो square करने से क्या होगा इसमें D2 by over Dx2 का इदर हो जाएगा square और यहां पर square करोगी तो माइनस का प्लस बन जाएगा 4 का 16 बन जाएगा इदर under root खतम मतलब x प्लस D by over Dx का यहां पर whole square इस पर square खीक है और यहां पर चाहो तो बस इस 16 का अंदर गुणा कर दो तो यह हो जाएगा D2 by over Dx2 का whole up square और यह हो जाएगा बराबर में यहां से 16 x और प्लस में 16 इंटू में D by over Dx और इस पर square तो बचों यहां पर इसकी घात पूछी गई तो आपको घात क्या लिखनी है इसकी घात लिखनी है 2 है ना उचितम आउकलज की जो घात होती है वह आउकल समीकर्ड की घात कहलाती है तो उचितम आउकलज है D2 by over Dx2 तो इसकी घात कितनी है दो इसलिए इस आउकल समीकर्ड की घात दो कहलाएगी ठीक है बचों इसमें यहां पर दो को बिल्कुल सीदा सीदा है भई यहां पर दो को उचितम आउकलज कितना है D4 by over Dx4 तो यहां पर इसकी कोटी को आप बिना देखें बिना सोचें आपको 4 लिए देना है कोटी कितनी है इसकी 4 है घात बता दो इस कोटी पर कितनी घात लगी है कोटी पर घात है 3 तो इसकी घात को आपको तीन लिख देना है ये भी बात देखो किलियर हो गई बच्छो है ना घात तीन लिखनी है कोटी चार लिखनी है कोटी और घात ये दोनों बातें आपको अच्छे से आनी चाहिए यदि आज आती है तो मानलो एक नंबर पका हो गया और बस ये चार प और जो उचितम आउकलज है वाई उसकी कोट कहलाता है यहां पर दो एक बठी 5 पावर है वच्छो इसको भी थोड़ा सा बदलो तो जहाँ पर इसको ऐसे बदल सकते हो दोनों पक्चो में 5-5 घात लगा दो तो इसको यहां लिखा जा सकता है d2 by उवर में dx2 और इस पर पावर किती लिखोगी 5 इदर जब 5 पावर चड़ाओगे तो यह हो जागा by प्लस d by उवर dx और इस पर यहां पर अब 5 बटे 5 मतलब एक लिख देना है तो यह हमारा आउकल समिक्रल है इसकी कोटी पूछी गई है तो भई यहां पर कोटी इसकी बिलकुल आसान से लिख देनी है कोटी इसकी है दो क्योंकि उच्टम आउकलज है दो और इस उच्टम आउकलज की जो गहात है वो आउकल समिक्रल की गहात कहलाएगी गहात कितनी लिखनी है पांच लिखनी है कोटी दो गात पांच बस समझो काम खतम आसान आसान से जैसा है कि हमने बताया कि बिल्कुल इकदम आसान काम है बस आपको ये देखना है कि कितनी बार आउकलज हुआ है आउकलन हुआ है दो बार तो कोटी दो आउकलन हुआ है उचिता माउकलज की जितनी घाद है यहां पर दोखो उचिता माउकलज है दो और इसकी घाद कितनी है पांच इसलिए घाद लिखनी है पांच और कोटी लिखनी है दो खरेक्ट है बच्चो बस इतनी बात यहां पर बच्चे कनफ्यूज करते हैं इस पहले प्रश्ण के लिए थोड़ा ध्यान से समझो यहां पर यह जो d2 y over dx2 है d y over dx है इसमें बहुपद होना चाहिए तभी घात परवासित कही जाती है यहां पर यह बहुपद इसमें d2 y over dx2 d y over dx में यह बहुपद नहीं है क्यों कि साइन d y over dx लिखा है यदि साइन न ल लेकिन यहां पर घात परवासित नहीं है क्योंकि साइन d y over dx लिखा है मतलब यहां पर जो derivative है वह बहुपद फलन यहां पर नहीं मिल रहा है ठीक है बच्छो तो इतनी बात के लिए रोगी घात निकालना हमें आ गया कोटी निकालना हमें आ गया मतलब एक नंबर हमें मिल या 100% मिल गया ठीक है अंगले पॉइंट के ओर चलते हैं हमें अब क्या सीखना है अब सीखना है कि एक आपका कोई आवकल समीकरण दिया गया होगा और उसका एक कोई हल दिया गया होगा तो उस हल को हमें यह दिखाना है कि दिया गया हल आवकल समीकरण का हल है या नहीं ए ये हमें दिखाना है ये भी सरल से बिलकुर एकदम आसान सी बात है बचो ये तो हमें पहले से पता होती है कि अगर कोई भी समीकरण हो ये यहाँ पर हम रैखेक समीकरण की बात कर सकते हैं तो कोण में समीकरण की बात कर सकते हैं किसी प्रकार की समीकरण की बात करें तो उसके हल को अर्थाद उस चर के मान को समीकर्ण में रख दिया जाए तो समीकर्ण यदि संतुष्ठ होता है तो हम लेख देते हैं कि दिया गया मान आउखल समीकर्ण का हल है सिंपल सी बात है आपने क्लाश 10 में भी पड़ा होगा है ना यहसे रेक एक समीकर्ण होते थे कि वह यह टू एक समीकर्ण संतुष्ठ हो जाता था तो लिख देते थे कि दिये गए मान समीकर्ण का हल है वही यहां पर करना है एक हमें कोई आउकल समीकर्ण दिया जाएगा और एक कोई बकर का समीकर्ण दिया जाएगा और यह कहा जाएगा कि यह समीकर्ण आउकल समीकर्ण का हल है यह हमें सिद्ध करके दिखा दू तो वही बात है जो हमें मान बाई का मान या जो भी मान दिया जाए उस बाई के मान को हम आउकल समीकरड में रख दें पर यदि समीकरड संतोष्ट हो जाए तो लिख रहेंगे कि भाई आउकल समीकरड का हल है कि लिए तो को एक सवाल लगाते हैं बहुत ही मज़िदार बढ़िया सवाल तो यहां बचो लिखा है कि y बराबर a cos x मानस b sin s आउकल समीकरड d2y over dx2 2 plus by by怪 जीरो का एक हल है मतलब ये हमें subconscious के बखर का हल है और ये समीकरड इस आउकल समीकरड का हल है ये हमें दिखाना है तो बचो हमने जैसा की बताया कि कोई अगर दिया गया मान आवकल समीकर्ड का हल होता है तो उससे क्या गरते हैं इस वाई की वैलू को हम यहां अगर रख दें तो यह निस्ची तरूप से संतुष्ट होना चाहिए संतुष्ट होता है तो लिख देंगे के यह हमारा समीकर्ड इस अवकल समीकर्ड का हल है किलियर बात है तो इसको हम यहां पर दो खोगव इस परकार कर सकते हैं कि दिया गया है बाई बरावर ए इंटू कॉस एक्स माइनस बी इंटू साइन एक्स और इस by की value से हम दोखो d2 by over dx2 की भी value निकाल सकते हैं तो हम d2 by over dx2 की value और by की value दोनों को यहां रखके हम यहां पर 0 अगर मिल जाता है हमें यहां दोनों को जोडने पर अगर हमें 0 मिल जाता है तो हम कह देंगे कि ये वाला जो y बरावर ये मान दिया गया है ये आउकल सम्ही करण का हल है ये करफर्म बाद हो जाएगी सत्यापित बाद हो जाएगी तो यहां से तो को y बरावर दिया गया है आप इसका यहां पर derivative निकालें तो dy over dx बरावर यह हमारा constant होता है cos x का alkaline minus sin x लिखते हैं minus b into sin x का alkaline हम cos x लिखते हैं जबकि जहां पर तो d2 by over dx2 की ज़रूरत है तो एक बार पुना alkaline फिर कर देते हैं पुना x के सापेक्ष alkaline फिर कर देते हैं alkaline करने पर अगर दुबारा से फिर alkaline किया जाए तो यह मिल जाएगा d2 by over में dx2 बरावर यहां देखिए minus और a यह तो अचर रासी है sin x का alkaline फिर से करना है तो cos x मिलेगा minus में b यह भी एचर रासी है cos x का alkaline करना है minus sin x मिलेगा ठीक है अब यहां से दोखो बरावर minus a इंटू में cos x यह minus minus plus मिल जाएगा b इंटू में sin x यहां पर दोखो d2 by over dx2 का यह मान निकल के आया है d2 by over dx2 का मान निकल के आया है अब यहां पर by का मान यह और d2 by over dx2 का मान यह अगर lhs में रख दिया जाए तो 0 हो जाएगा बिल्कु सही है एक्दम confirm है दोखो हम यहां पर d2 by over dx2 को देखें तो यहां पर यह value है यह value देखें तो यह है इन दोनों को जोड़ना है दोखो d2 by over dx2 और प्लस by को हमें 0 के बराबर सिद्ध कर देखो यहां पर इन दोनों को जोड़ के देखो यहां पर minus a cos x है यह plus का a cos x है तो cancel out हो जाएगा बिल्कुल ठीक b sin x है और यह minus का b sin x है तो यह भी cancel out हो जाएगा तो इस तरीके से d2 by over dx2 plus by बराबर 0 मिलेगा बिल्कुल confirm बात है मतलब अब हमने यह जान लिया कि यह वाला समीकर्ड जो है वो इस आवकल समीकर्ड का हल है दोगों बच्छों यहां पर अगर ऐसा दिख रहा है कि यहां पर यह आवकल समीकर्ड का हल है तो फिर इसको हल करते करते यह समीकर्ड मिल जाएगा कभी कभी तो यह भी होगा है यहां भी अगर ध्यान से देखें तो इसको ऐसा लिख सकते हैं डी टू बाय ओवर ॉबर डी अच्टू बराबर में यहां से अगर हम माइनस कोमन ले लें क्या कोमन लें माइनस तो यह हमें मिलेगा ए कوस एक्स और यह प्लस बाला निसान माइनस हो करते हों हो है और इसको हम लखें क्या इसको क्या लिगा लिख दें устрой मईनस कभाई इदार आएगा प्लस कभाई हो जाएगा मतलब دीटू फाय डिएक्स 2 प्लस बाए बुराबर में 0 जो की दिया गया आवकल समीकर्ड है मतलब हम ये निस्चित कर सकते है कि इस आवकल समीकर्ड का ये हल है क्योंकि यहां पर इसको डिफरेंसेट करते करते हमें ये आवकल समीकर्ड मिल गया है इसका मतलब इस आवकल समीकर्ड का ये हल है ये बात confirm हो गई है ना दो तरीके हमने बढ़ा दिया आपको दो तरीके एक तो तरीका ये कि इसमें बाई की वैल्यू और डी टू बाई ओवर डी एक्स टू की वैल्यू दोनों की वैल्यू यहां से निकाल के आप यहां रगने हैं बराबर zero हो जाएगा पर लगना संतुष्ट हो जा तो इस आउकल समीकर्ण का ये हल है ये बात कंफर्म हो जाएगी ठीक है इसी टैप का एक और सबाल लेते हैं दोसरा कोई एक क्वेश्टन और ले लेते हैं यहां पर ये भी बहुत महातपूर्ट प्रश्ण है ऐसा लिखा मिलेगा सत्यापित की जिए यहां पर जैसा लिख जरूर करते रहें बिल्कुल एक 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 करके सारे कुश्चनों को नोट करते रहें ठीक है इसको पहले थोड़ासा बदल लेते हैं फहले इसको रफ कर लningar और थिए प्रश्ण को थोड़ा सा बदल दें यह हमें जो प्रश्ण दिया गया है दिया गया फ्रण इस आउकल समी करण भी यहां से बदल दें, इसको ऐसे लिख दें, डी वाई ओबर डी एक्स प्लस बाई बरावर जीरो का हल है, ये हमें अब सिद्ध करके दिखाओ, सत्यापत करिए कि बाई बरावर सी इंटू एकी पावर मानस एक्स, आउकल समी करण डी वाई ओबर डी एक्स प्लस और बरावर जीरो का हल है, ये हमें सत्यापत करके दिखाना है, प्रोसेस तो वही है, एकी प्रोसेस है, इस आउकल समी करण को, हमें इस आउकल समी करण का ये हल अगर दिखाना है, तो इसकी मदद से हम डी वाई ओबर डी एक्स की वैलू निकालें, और बाई की वैलू तो कि जो बाई है वो तो दिया गया है C into E की पावर माइनस है इसका यहां पर आउकलन निकालें तो D Y over D X बरावर C हमारा कॉस्टेंट है इसका आउकलन नहीं करते हैं E की पावर माइनस X का आउकलन E की पावर माइनस X फिर माइनस X का माइनस एक आउकलन होता है माइनस X का आउकलन X के साफिक करना है तो माइनस X हो जाएगा बिल्कुल ठीक इसके बाद यहाँ पर इसको ऐसा भी लिख सकते हैं दो को D Y ओबर D X यह माइनस हमारा यहाँ पर आजाएगा माइनस पहले आजाएगा C into E कى पावर माइनस X और इसको आप ध्यान से देखो यह दिया गया आउकल समिकरन का यह दो Y बरावर है यह क्या है यही C into E की पावर माइनस X को क्या लeg सकते हैं Y लेक सकते हैं तो यहाँ इसको ऐसी लिख दे D Y ओबर D X D Y ओबर D X बरावर माइनस इसको y लिख दें माइनस by इधर लिया है तो d by over dx और plus by बरावर 0 देखो यही आफिल समीकरण हमारा दिया गया है है ना यही आफिल समीकरण दिया गया है तो हमने जैसा कि बतायों इसको डिफरेंसीट करते जाओ और डिफ्रेंसिट करने के बाद यद यही मिल जाता है तो इसका मतलब इस आवकल समी करड़ का यह हल है बात कन्फर्म हो गई यह पिर वही पुराना तरीका यह है कि दी बाई ओवर डी एक्स का मान कितना है माइनस बाई यहां पर रख दो माइनस बाई यह प्लस का बाई तो माइनस बाई प्लस बाई जीरो हो जाएगा जीरो बराबर जीरो मतलब समी करड़ संस्तोष्ट हो रहा है इसका मतलब इसका मतलब दिया गया यह वाला मान बाई का जो मान है वो इस आवकल समी करड़ का हल है कन्फर्म बात सित होता है ठीक है तो बच्छों ये प्रस्ण बहुत ही मज़ेदा बहुत इंप्रोटेंट हैं बहुत बार पूछे गए लगातार पूछे गए हैं ठीक है तो अंगले अंगले प्रस्ण के और बढ़ते हैं ठीक है अंगला प्रस्ण पर आते हैं लिखा है बक्रों के कुल बा दिया गया है आउकल समीकर्ड बनाना है और ये A और B क्या है स्वेक्ष अचार है यहां पर बच्छो एक सब्द लिखा है ना बक्रों के कुल यहां पर इस कुल से क्या मतलब है मतलब इसी कुल का कोई दूसरा भी बक्र का समीकर्ड हो सकता है तो उसके आउकल समीकर्ड को बन जैसे जो आचार A और B है ना, इस A और B को बदल दिया जाए, A और B की मान कुछ भी रख दिया जाए, A बराबर 2, B बराबर 3 रख दिया जाए, A बरावर C लिख दिया जाए B बरावर D लिख दिया जाए तो इसी कुल का आवकल समिकरड वो कहलाएगा और उसका भी आवकल समिकरड वही आएगा जो इस के इस बकर का आवकल समिकरड होगा तो यहाँ पर आपसे कहता है कि इस कुल के जो भी बकर है उनका सबका आउकल समीकर्ड ग्याद करके बताओ ठीक है बहुत अच्छी बात है कहें बई बताएंगे बच्छो एक प्रश्ण को स्टार्ट करें इसको बताएं इससे पहले एक मिनिट आप से बात करेंगे बच्छो आपकी अब परिख्षा की तितियां बहुत जल्दी घोस साथ समय है जाद से जाद आपको दो महीने मेंद करके मेरी खाल से आपका कैरियर बदल सकता है वह साथ ही साथ बचो कुछ अपने गर्जियन अथात अपने पिता जी अपने मम्मी अपने बड़े भाई बेहन चे भी कुछ मदद ले सकते हो वह कैसे आप कहोगे कि सर हमारे कोई घर में ऐसा ब्यक्ति नहीं है जो मैत जानता हो तो हम मदद कैसे ले सकते हैं बच्चों बता हो आप अपने स्कूल में भी पढ़ रहे होगे आप अपने और भी ऑफ-लाइन कहीं कोचिंग में पढ़ रहे होगे वह बात अलग की बात हैं तो हम मदद की बात कर रहे हैं मदद बात ही बात यह है कि आप अपनी मम्मी अपने पापा या बड़े भी या बेहन से कहिए कि उस समय तक जगे मेरी साथ जब तक आप पढ़ रहे हो। अगर आप उस समय पढ़ रहे हो और आपके घर में सबी लोग सो रहे हैं तो आपको भी नीद आ जाएगी। तो उनसे कहिए कि मेरे साथ उस समय तक जगें जब तक आप पढ़ रहे हो ठीक है इतना अगर आप के घरबाले अर्थात आपके अवावक इतना अगर आप से करने लग जाएं तो मेरे खाल से आपकी मेहनत डबल हो जाएगी आप जातास जादा पढ़ाई कर सकोगे थोड़ा मन में डर भी तो रहेगा कि अमरी मम्मी देख रही हैं अगर हम सोने लगेंगे तो आपने जो पढ़ा है वो क्या पढ़ा है तो थोड़ा बहुत अगर चेक करेंगे तो फिर बहुत ही चार चानर लग जाएंगे बचो आपके अविवावक अगर आपके उपर नजर रखते हैं तो मेरी खाल से फिर सिक्षक उसके आँगे कुछ भी नहीं है मात्मा गंदी ने कहा था कि एक सब्ध और आदर्श परवार जैसा कोई विद्धाले नहीं होता और एक अच्छे अविवावक जैसा कोई सिक्षक नहीं होता मतलब सबसे अच्छा सिक्षक हैं अगर है तो अभवावक है अगर आपके उपर नजर रखते हैं तो आप बहुत अच्छा पढ़ सकते हो बहुत अच्छी समीकर्ड बनाना है इस बक्र के कुल का कोई भी समीकर्ड है उसका हमें आवकल समीकर्ड जो भी ज्याद होगा वह कई होगा इसलिए इस बक्र के आवकल समीकर्ड को हमें बनाके दिखा देना है दोको यहां पर बहुत सिंपल सा प्रुष्ण है बहुत बहुत अच्छा प्रु वो आउकल समीकरड की कोटी दो होगी इसको थोड़ा सा बदल के ऐसे लिखें कि बाई और बटे में यह हो जाएगा E की पावर X या यह कहें बटे वाला यह उपर ले जाओ कि आउकल समीकरड यहां यहां पर आउकल सनीकर बना देना है दो को कैसे करना है X के सापेक्ष लिख दे, X के सापेक्ष आउकलन करने पर, आउकलन करने पर, अगर X के सापेक्ष आउकलन कर दिया जाए दोखो, बाई का आउकलन तो यहां पर दोखो, फश्ट फलन यूंकात यूं लिखा जाता है, है ना, बाई तो यूंकात यूं लिखना है, सेकेंड का का उकलन करो एकी पावर मानस एक्स का उकलन एकी पावर मानस एक्स फिर मानस एक्स का मानस बन और लिखना है फर्ष्ट फलन सेकेंड का उकलन प्लस सेकेंड फलन लिखो सेकेंड फलन का मतलब एकी पावर मानस एक्स लिखो फर्ष्ट का उकलन करना है तो बाई का उकलन बाई डैस लिख दो या डी वाई उबर डी एक्स लिख दो आप जैसा करना चाहो कर सकते हो बराबर में इदर दोखो A हमारा अचर है कॉस एक्स का उकलन माइनस साइन एक्स होता है प्लस B हमारा अचर है साइन एक्स का उकलन कॉस एक्स होता है बिल्कुल ठीक है यहां से इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस पहले लिख लें प्लस ए की पावर माइनस एक्स इंटू बाई डैस बराबर माइनस ए इंटू साइन एक्स प्लस बी इंटू कॉस एक्स पुना एक बार फिर से आउकलन करेंगे यहां लिख दें पुनहा एक्स के सापिक आउकलन करने पर फिर से एक बार आउकलन करेंगे तो यहां पर दो को माइनस हमारा जिएंकातियों है फर्ष्ट फलन जिएंकातियों रखने है सेकंड का आउकलन कर दें तो यहां से एकी पावर माइनस एक्स का आउकलन YOU हो यह है आपका इपका मानस एक फलान & फस्ट का मं करना है भाई कर निश्ट लेकश सिक़र्ण पर सब्स्ट इतना काम हो गया यहां भी बिल्कुल उसी प्रकार से रहें 2 फलान है तो यहाँ पर लिखकना हैं पर पर लेक़ना है यह सेकन्ड का Pennsylvania για तो बाई डेस का आउकलन बाई डबल डेस लिखना है ठीक है कि नहीं फर्स्ट फलन सेकंड का आउकलन प्लस सेकंड फलन यह करते हूं फर्स्ट का आउकलन एकी पावर मानेस एक्स का आउकलन एकी पावर मानेस एक्स और फिर मानेस एक्स का मानेस बन लिखना है बिलकुल ठी एक्स का आउकलन माइनस साइन एक्स होता है यहां पर माइनस साइन एक्स लिख ले तो इस तरीके से यहां से माइनस माइनस यह प्लस बन जाएगा बाई इंटू में एकी पावर माइनस एक्स माइनस माइनस प्लस हो गया ठीक है और यहां प्लस माइनस यह माइनस हो जाएगा e की पावर मीनस x इन्टू में by- यहा प्लस का निसान लगाओ e की पावर मीनस x इन्टू में by- फिर plus मीनस यह मैनस हो जाएगा by- इन्टू e की पावर मानस x बरावर में यहां इन दोनों जगह से मानस कौमा ले सकते हो تو a cos x प्लस b sin x ऐसे लिख़ते हैं ठीक है अब यहां से आप देखो E की पावर माइनस X सबी चारो पदों में से आप देख रहे हो E की पावर माइनस X कोमन दिखाई दे रहा है तो E की पावर माइनस X हम यहां से कोमन ले लेते हैं ठीक है E की पावर माइनस X कोमन लेने के बाद यहां से double dyes यहाँ बच्च है बनई यहाँ बचाएन? मायड़क बचे गाय बिल्गुल-ठीक है बरावर मैं मायड़़ और इसको हम समेकरजन एक की मदद से इस पूरे को हम क्या लिख सकते हैं ये पूरा है तो टोटल क्या लिख सकते हो इसको लिख सकते हैं by into e की पावर minus x बच्छो दोनों साइज दे आप देखो minus e की पावर minus x ये cancel हो रहा है अगर ये cancel हो रहा है तो आप बचेगा कितना है वही जो बचेगा वही इसका आउकल समीकर्ड का आउकल समीकर्ड बन जाएगा दोखो ये हमें by double dash लिखना है by double dash ये हो गया यहां से इन दोनों को जोड़ के लिख सकते हो two by dash लिख सकते हो एक by dash ये minus का है एक ये है तो minus में two by dash हो जाएगा plus यहां से plus by ये minus का by इदर आएगा तो plus का by हो जाएगा बरावर में zero और अब इस आवकल समीकर्ड का यहां पर देखो हाले लिख देते हैं बिल्कुल required answer आपका आजाएगा चलो यही इस लिख देते हैं by double dash minus में लिखना है two by dash लिखना है और ये by और by को जोड़ के two by लिख दें बरावर में zero तो इस तरीके से इस आवकल समिकर्ड़ यह आपका जो बक्र का समीकर्ड़ है उसका आवकल समीकर्ड़ यहां पर देखो यह प्रावत हो रहा है ठीक है यह आवकल समीकर्ड़ मिल दा है तो यहां पर दोखो हमने दो बार आवकल किया है by double dash लेका ना second derivative है यहाँ पर यह second derivative है यह फस्ट derivative है यह यहाँ पर बाई का मान जो भी प्रस्न में दिया गया है ठीक है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर देखा जो आउकल समीकर्ड बना वो उस आउकल समीकर्ड में स्वेक्च अचयर बिलोप तो होने चाहिए हो गए है ना ए और बी दोनों स्वेक्च अचयर हैं जो कि यहाँ पर नहीं है और यहाँ पर जो आउकल समीकर्ड बना है वो आपका उसकी कोटी कितनी है दो है तो इसका मतलब यह हमारा आउकल समीकर्ड बनके तयार हो रहा है ठीक है इसी टाइप का दोखो एक और प्रशन लेते हैं इसके बाद दोखो इसी टाइप का एक और प्रशन है स्वेक्च अचरों ए और बी को बिलोप्त करते हुए बक्रों के कुल बाई बरावर ए इंटू ए की पावर 3X प्लस B इंटू ए चूपसे इसकी जो आउकल समीकर्ड बनाओ इसकी कोटी 2 हो जाएगी मतलब जहाँ पर भी दो बार इसका आउकलर करना पड़े गा तब A और B बनोपत होंगे और जो हमारा समीकर्ड मिलेगा वह आपका आउकल समीकर्ड हो जाएगा यहां पर देखो इसको यह तो हमें का समय अब यहां पर तो कोई सका आउकलन करना है तो बाई का आउकलन डी ऑई उबर डी X लिख सकते हो या बाई बन भी लिख सकते हो जरसे कि अब इब बताया था एक कई बात होती है यह हमारा कोई स्वेक और माइनेस 22 एकस और माइनस to XL माइनस में 2 और लेकना फिक है और यहां से बाई बन बराबर हमें मिल जाएगा 20 गाइन टु ए की पा इक farm टिरिएक्स ये माइनस में हो जाएगा 20 behö 19 power माइनश क्भाबर दो ए करने पर फिर से आउकलन करोगे तो बाई डबल डैस हो जाएगा या फिर बाई तू लिख दो है ना यहां पर बाई बनना लिखके बाई डैस लिख दो एक बार है ना यह बाई डैस और इसको हम बाई डबल डैस लिख दें पुना आउकलन करने पर क्या हो जागा बाई डबल डैस हो जाएगा, दूसरी बार आफलन किया है, सेकेंड डैरी बेंटे पह समझो, थिरी ये कोश्टेंट संख्या है, e की पावर 3x का e की पावर 3x इंटू 3, मतलब यहाँ पर 9 इंटू a इंटू e की पावर 3x, इसी प्रकार बिल्कुल यहाँ देखो, यह आपका माइनस 2 भी तो कोश्टेंट है, e की पावर माइनस 2x का e की पावर माइनस 2x, माइनस 2 और करोगी तो माइनस माइनस प्लस 4 भी ऐसा हो जाएगा, इस पर हम नमबर 3 डाल देते हैं, इन दूसरे वाले समी करण और तीसरे वाले समी करण से हम a और b का बिलोपण पहले करेंगे, और फिर a और b के मान को हम यहाँ पर पहले बाले समी करण में रखें, मतला पुल मिला के हम किसी भी प्रकार से कुछ भी करें, जो नहीं घटाएं कुछ भी करें, बिलोपण हमें करना है a और b का, तो यहाँ पर जैसे यह समी करण दो, यह समी करण अगर दिया जाया और a को हमें बिलोपण करना हो तो हमें क्या करना है, एको एक गुणा को बरावर बरावर करना होगा है ना यहाँ पर तीन यहाँ पर है यहाँ पर उपर वाली में तीन और नीचे वाली इस में है नौई तो इस वाली में तीन से गुणा करने पर अगर तीन से गुणा करने पर अगर तीन से गुणा कर लिया जाये तो यह हुमार हो जाएगा दोखो तीन बाई डैस बरावर यहां तीन से गुणा करोगी यहां पर तीन से गुणा हो गया यहां तीन से गुणा करोगी तो नो ए इंटू में एकी पावर तीन एक्स और गुणा काई से करोगी तीन से तो तीन तरका कितना हो गया नो एकी पावर तीन एक्स य 9a e की पावर 3x प्लस 4b e की पावर माइनस 2x और इन दोनों समीकड़ों को गटा दो गटाने से दो खो by बाला पर कैंसल हो जाएगा यह स्वारी a बाला है ना माईनस यह माईनस यह माईनस यह कैंसल हो जाएगा तो 3by डैस माईनस बाई डबल डैस बराबर यहां से माइनस में हो जाएगा 6,4,10 B into E की पावर माइनस 2 ठीक है अब यहां से चाहो तो B की वैलू निकाल सकते हो B की वैलू अगर निकालोगी तो B बराबर हमें दोखो यहां से कितना मिलेगा माइनस 10 into E की पावर माइनस 2X का भाग करना पड़ेगा चाहो अगर तो यहां पर माइनस चलो ऐसी बना रहे हैं तो अगर माइनस खतम करना चाहो तो उपर से माइनस कॉमन लेकि नीचे वाला माइनस कैंसल कर सकते हो कर रो चलो कोई बात नहीं बाइड डबल डैस यह प्लस का हो जाएगा minus में 3 by dash ये minus का हो जाएगा बटे में यहाँ पर minus है ना उपर से common minus वाला ये common तो ये cancel हो जाएगा plus में हो जाएगा 10 into में e की power minus 2 b की value हमने निकाल देंगे अब हमें बिलकुल इसी प्रकार से यहाँ पर हमने b को अभी a को हमने block किया था आपकी बार B को बिलॉप्ट करोगे तो एक ही वैलू निकल के आएगी लेख देते हैं यहां पर समी करड़ 2 में अगर हम यहां पर दो को B बिलॉप्ट करना चाहें तो यह चार B है यहां पर 2 भी है तो यहां 2 से गुणा करना पड़ाएगा तो समी करड़ 2 में 2 का गुणा करने पर 2 का गुणा करने पर तो यहां पर 2 का जब गुणा करोगी तो 2 भाई डैस बराबर 2 का गुणा करो 6 A इंटू E की पावर 3 X 2 का गुणा करो तो माइनस में 4 2 दूनी 4 B इंटू में E की पावर माइनस 2 X ठीक है और इसके नीचे इसको रखो और यहां पर जोड दो बॉड बाइड डैस बराबर 9 A की पावर 3x प्लस मैं लिखो यहां पर 4 B की पावर 1- 2x दो यहां पर जोडietnam होगी तो यह कैंसल हो जाए जाएं ठीक है माइनस प्लक का है न तो कैंसल हो जाएगा यहां पर दोनों को जोडो तो यह हो जाएगा टू बाई डैस यह क्या धार डबल डैस है न प्लस बाई डबल डैस बराबर मैं नोचह 15 इंटु A इंटू E की पावर 3X और A की वैलू यहां से निकल के आएगी 2 बाई डैस प्लस बाई डबल डैस बटे मैं यहां लखे दें 15 इंटू E की पावर 3 खीक है? एक है एक पैलू निकल के आएगी अब इस A और B की वैलू کو हम स समिकरण एक में A वा B के मान रखने पर रखो यहां पर रख देते हैं पहले वाले समिकरण में यह है अमारा बाई बराबर A A की वैलू यह वाली रखो कित्ती लिखनी है 2 बाई डैस प्लस बाई डवल डैस बटे में लिख दो 15 इंटू E की पावर 3X इंटू E की पावर 3X ठीक है बचो बात किसी पर गार कोई समस्या दो नहीं है बस मान रखना है प्लस का निसान लगाओ बी की वैलू रखो बी की वैलू यह रख दो बाई डवल डैस माइनस 3 बाई डैस और अपॉन में यहां लिख दो इंटू E की पावर 3X सूरी मैनस 2X यह हमारी बी की वैलू हो गई इंटू E की पावर मैनस 2X यह ज्यों कातियों लख देना है यहां पर दो को E की पावर मैनस 2X वाला कैंसल हो रहा आई की पावर 3X वाला पद यह भी cancel हो रहा है तो अब यहां से बाई बराबर तो कोई बटे में 15 है बटे में 10 है तो यहां से जो LCM आएगा वो LCM कितना आजाएगा 30 LCM कितना आएगा 30 तो जो को 15 दूनी 30 दो बार और 2 का यहां गुणा करो तो 4 बाई डेस प्लस 2 का गुणा करो 2 बाई डेस प्लस यहां पर दोको 3 बार कट रहा है ना 3 से गुणा कर दो तो 3 से गुणा करो कि 3 बाई डेस माइनस 3 तरका 9 इंटू बाई डेस ठीक है क्लियर है भाई थोड़ा सा और हल करो यहां पर यह टू बाई डेस तीन बाई डेस दोनों को जोड़ के 5 इंटू बाई डेस लिखो और यहां से दोको 9 बाई डेस मैसे 4 बाई डेस यह प्लस का है यह माइनस का है तो माइनस का बचाएगा 5 बाई डेस और नीचे बटे में 30 ठीक है उपर से आप देख रहे हो ना दोनों जगे से 5 पॉमन है नीचे बाला यह 6 बार कैंसल हो जागा तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं बाई डेस माइनस बाई डेस और नीचे बटे में 6 लिख दे है ठीक है अब यहां पर क्रोस मल्टिप्लाई करो इसका इसमें गुणा और इसका इसमें गुणा तो बाई डेस माइनस बाई डेस बरावर में 6 लिखो या फिर इसको ऐसी लिख सकते हैं बाई डेस माइनस बाई डेस और माइनस में इदर 6 लिखें बरावर में 0 यह बच्चो इस आवकल समीकर्ण का हल है देखो देहान दें यह सुरी यह क्या है यहां पर इस बक्र का यह आउकल समीकर्ड है, यह वाला दिया गया जो बक्र था, उसका यह आउकल समीकर्ड है, इसमें आप दोखो, ए बी बिलुक्त हो गए है, और इसमें दो बार आउकलन करने पर, यहां पर हम चाह सकते हैं कि इस आउकलन समीकर्ड की कोटी है, वो कितनी दो होगी ठीक है बहुत बाराया बच्चो बहुत मड़िया सवाल है इसको भी आप नोट करें ठीक है अंगले प्रस्मिक्जोर बढ़ते है अंगला इंपर्टेंट प्रस्मिक्जोर यहां पर लिखता है उन बृतों को जिनके केंद्र एक सक्षपर है उन बृतों को जिनके केंडर कहा है एक सक्च पर है जिनकी तरजाएं अचर है कितनी है आर तरजाएं कितनी है आर है कहता है आवकल समीकर्ड द्वारा इसको पर दरसित करिए तो यहाँ पर एक समीकर्ड बनाने की कोशित करो बृत का समीकर्ड जिसके केंदर कहाँ पर है एक्स अक्ष पर उसकी तरज़ार है तो मैं तो यहाँ पर लिख देते हैं कि माना बृत का केंदर ह, जीरो है यह मान लेते हैं बृत का केंदर कितना है ह, जीरो एक्स अक्ष पर है, चूंकि यहां ऐसा लिख सकते हो, चूंकि केंद्र एक्स अक्ष पर है, अगर केंद्र एक्स अक्ष पर है, तो हमें एक्स निर्दे सांग लिखना है, बाई निर्दे सांग जीरो लिखना है, बिल्कुल ठीक है, तरज्या कितनी है, आर है, यहां का समीकर्ड कितना होता है तो यहां पर आप लेख सकते हो ब्रत का समीकर्ड एक्स माइनस एच का होलाप स्कॉाइर प्लस बाई माइनस जीरो का होलाप स्कॉाइर बराबर में आर स्कॉाइर यह ब्रत का समीकर्ड होता है जिसके केंद्र हमें आर दो अचर रासियां हैं इसलिए इस से जो आउकल समीकल बनेगा उसकी कोटी दो हो जाएगी मतलब यहां पर उसको दो बार आउकलन करना पड़ेगा तो यहां लिख देते हैं X के सापेक्ष आउकलन करने पर हमें किसी रह किसी तरीके से दोनों अचरों को बलुप्त करना है H को भी बलुप्त करना है R को भी बलुप्त करना है H आर दोनों को बलुप्त करके हम यहां पर आउकलन समीकल बनाएं तो इस तरीके से दो को पहले इसका आउकलन करें दो पहले आएगा x-h की whole power 1 ठीक है और यहाँ पर x का आउकलन 1 और अचर का आउकलन यह 0 लिखना है प्लस यहाँ पर y square इसका आउकलन 2y लिखना है और इसके बाद में dy over dx y का आउकलन dy over dx यह अकेल आचर है इसका आउकलन तो 0 हो जाएगा तो यहाँ से दो और दो दोनों जगे से दो common है दो का पूरे समीकर्ण में भाग कर दो तो यह हो जाएगा x minus h प्लस y into में dy over dx बराबर में 0 ठीक है अब यहाँ पर इस समीकर्ण का फिर से एक बार आउकलन कर दें तो यहाँ लिखनें पुनहा x के सापेच आउकलन करने पर अउकलन करने पर एक बार फिर से अउकलन कर देते हैं यहाँ पर देखिए x minus h है तो x का अलग करना है x का अउकलन एक अचर का अउकलन 0 होता है प्लस यहाँ पर दो फलन दिखाई दे रहे हैं एक by है एक dy over dx है तो यहाँ पर पहला फलन into दूसरे का अउकलन देखो d2 by over dx2 लिख दो प्लस दूसरा फलन लिखना है फिर पहले का अउकलन कर दो by का अउकलन d by over dx लिखना है बराबर 0 तो यहाँ तो दोखो एक है बिल्कुल ठीक प्लस by into में d2 by over में dx2 और यहाँ पर d by over dx में d y over dx से जब गुना होगा तो इसका square कर रहें और बराबर में 0 यही वच्चो आउकल समीकर्ण है आप दिहान से देखो तो यहाँ पर दोनों अचर बिलुक्त हो रहे है ना तो आपका यहाँ पर h है इस आउकल समीकर्ण में ना तो आपका h है और ना ही आपका r है तो h और r दोनों बिलुक्त हो गए यही आपका आउकल समीकर्ण का हल है आँगे मेरे खाल से आँगे step लिखने की जरूरत भी खतम है ना चाहो तो इसको ऐसे भले ही लिख दो भई पहले y लिख लो है ना फिर into में d2 y over dx2 फिर इसके बाद plus dy over dx का whole up square इस प्रकार से लिख सकते हो है ना और फिर plus one बरावर में जी हो तो यह हमारा आउकल समीकर्ण बनके तयार हो रहा है एक ऐसे बक्र के कुल का आउकल समीकर्ण है जिसका केंद्र है ना बृत का केंद्र एक ऐसे यह बक्र का मतलब एक ऐसे ब्रत जिसका केंद्र्छ पर है जिसकी तरज्शा और अचर है तो उसका आउकल समीकर्ण यह दिखाई दे रहा है खीकर मैं तो आप से कभी आउकल समीकर्ण पूँछाएगा तो यह तो बक्र का समीकर्ण डिरेक्ट देगा यहाँ पर डारेक्ट समीकर्ड बक्र का समीकर्ड नहीं दिया है मतलब बृत का समीकर्ड नहीं दिया क्या है बस बृत का समीकर्ड ग्याद करने के लिए सरतें दी गई है बृत का समीकर्ड जब भी कभी ग्याद करते हैं तो हमें केंद्र और उसकी तरज्जा पता होने के यह ब्रत का समीकार पता हो जाता है तो यहां पर ब्रत का केंद्र X-H पर है इसका मतलब H,0 आपको लिखना है केंद्र और अगर उसकी तरज्जा R से लिखी गई है तो तरज्जा बरावर R लिख देते हैं और बित का समीकर्ण होता है X-H का whole square प्लस बाई मानस K का whole square K बरावर तो 0 है बरावर तरज्या का square R का square और इसका हमने दो बारा आउकलन कर दिया है आउकल समीकर्ण यहां पर मिल ला है और जो की R और H दोनों से स्वतंत रहे है मतलब यहां पर दोनों का बिल उपन हो गया है तो यही आपका समीकर्ण आउकल समीकर्ण क्या है ठीक है? चलिए Nesuds Question बच्चों यहां पर अब आते हैं समीकर्ण को हल करने सम्भदी अभी तो हमने समीकर्ड बनाया कि हम बक्र के समीकर्ड को आउकल समीकर्ड में कैसे कनबाट करते हैं अब यहाँ पर आउकल समीकर्ड दिया जाएगा इसको हमें हल करना है दो-तीन टाइप के वच्छों आउकल समीकर्ड होते हैं जैसे कुछ आउकल समीकर्ड इस प्रकार से होते हैं जिनके चरों का प्रथक करड़ कर लिया जाता है और फिर इसके बाद में उसको हल कर लेते हैं तो चरों के प्रथक करड़ी यह यह कहें प्रथक करड़ी चर वाले आउकल समीकर्ड पहले आपको देखना है ठीक है बहुत ही मज़िदार बढ़िया important question यहां पर पहला question लेते हैं लिखता है dy over dx बरावर 1 plus x square upon में y plus sin y यहां पर इसको हल करके दिखाओ बहुत ही मज़िदार प्रशन है छोटाता है बहुत बार पूशा जा है कहता है dy over dx बरावर 1 plus x square बारपोन में y plus sin y को हल करके दिखाओ तो बच्व बड़े आराम से कह सकते हो कि यहां पर इस इस प्रकार का यह समीकरण है कि इसमें चरों का प्रशकरण किया जा सकता है मतलब प्रशकरण का मतलब y को dy के साथ में x को dx के साथ में अब रखके इसको हल कर सकते हैं देखो दिहान दे इसको ऐसे कर दो कि यहां पर यह y plus sin y है इसका इधर गुणा करो तो y plus sin y इधर हो जाएगा into में dy बरावर कर निसान लगाओ और इधर इसका इधर गुणा करोगे तो 1 plus x square के साथ में dx का गुणा हो जाएगा अब यहां पर लिखना है दोनों पक्षों का समा कलन करने पर दोनों पक्षों का समा कलन कर देते हैं समा कलन करने पर करने पर तो जो को कितना हो जाएगा समा कलन का निसान लगाओ by plus sin by into dy बरावर का निसान लगाओ समा कलंद 1 प्लस X स्क्वायर इंटू में डिया है ठीक है तो अब यहाँ पर देख सकते हो यह हमारा इसका समा कलंद जो अलग हो जागा बाई इंटू डिवाई प्लस यहाँ पर साइन बाई इंटू डिवाई और बरावर में बरावर का निशान लगाओ ना है माने स्कॉर्स भाई बरावर का निसान लगाओ बन का समाकलन एक्स के साथ एक्स करेंगी तो एक्स मिल जाएगा प्लस यहां पर दोखो एक्स स्कॉाइर का समाकलन एक्स स्कॉाइर का समाकलन एक्स क्यू बटे 3 है ना प्लस एक कोश्टेंट लगा दें तो यह दोखो आ प्रसक करण हो नहीं सकता मतलब य को डी वाई के साथ और एक्स को डी एक्स के साथ में अगर एड़ेस्ट करना चाहो नहीं कर सकते हो कुछ समीकरण आँगे आपको ऐसे भी मिलते हैं तो उनके लिए हल करने की बिदियां अलग-अलग हैं तो यहां पर यह जो समीकरण दिया गया है इसमें चरों का प्रसक करण किया जा सकता है तो बाई प्लस साइन बाई को डी वाई के साथ में रख लिया और बन प्लस एक्स को डी एक्स के साथ में रख दिया दोनों पक्षों का समा कलन कर दिया और समा कलन करने के बाद जो अंसर आ रहा हैं वही समझो इस आउकल समीकर्ण का हल हो जाएगा चाहो तो इसको एक बार थोड़ा और आंगे हल कर सकते हो देखो दो तिया च्छे च्छे का पूरी समीकर्ण में गुणा कर दो च्छे का गुणा करोगी तो जो तो तीन वाई स्क्वाइर हो जाएगा माइनस च्छे कोस बाई हो जाएगा बराबर में च्छे एक्स प्लस में दो एक्स का क्यूब और प्लस च्छे सी चूंकि सी और च्छे सी दोनों ही कोस्टेंट संख्या हैं तो यहाँ पर च्छे सी लिख दें तो ठीक है अगर सी लिख दें तो ठीक है कोई समस्या वाली बात जो यही आउकल समीकरण का हल है खीक है तो इस तरीके से प्रथक करड़ी चर वाले रैखिक आउकल समीकरण जो होते हैं उनके लिए चरों का प्रथक करड़ कर लेते हैं और दोनों पक्षों में समात्रण कर देते हैं खीक है आंगे बढ़े एक और next question की ओर जो की बहुत ही अ under root 1-y square upon में 1-x square और बराबर यहां 0 इसका भी हमें हल करना है देखो हल करना बच्चों कभी कभी ऐसा कहता है कि हल करो और कभी कहता है इसका ब्यापक हल करो यह कई बाद है तो कैसे करोगे इसमें भी दो को चरों का प्रथक करड़ किया जा सकता है प्रथक करड़ी चर वाल इसको इस प्रकार लिख सकते हो डी वाई ओवर डी एक्स बराबर माइनस में दो को प्लस का है कहले दर ले जाओ माइनस का हो जाएगा अंडर रूट 1-2 square अपोन में 1-1-x square ठीक है अब दोखो यह आपका 1-2 square पर अंडर रूट है वो डी वाई के साथ रखा जा सकता है डी बाई और यह उपर से इधर ले आओगे तो यह नीचे की ओर पर जाएगा 1-2 square का अंडर रूट ठीक है बराबर यहां माइनस इसको इधर ले जाओ तो यह डी एक्स पहुंच जाएगा उपर और अंडर रूट में 1-1 square है ठीक है दोनों पक्षों का समा कलन कर दें जब प् समा कलन का निसान लगाओ डी बाई अपॉन में अंडर रूट 1-2 square लिख दो बराबर माइनस समा कलन यहां भी लिख दो डी एक्स अपॉन में अंडर रूट 1-2 square लिखें और एक कोश्टेंट यहां जोड़ ठीक है चलो भई इसका समा कलन तो आपको पता है साइन इनवर्स एक्स होता है है ना और प्ल साइन इनवर्स ओवि लिख देहां चुँभी समस्य आवालए happened कि दो पर हमारी साइन इन वर्ष में आ रहे है तो यहां पर यह कोश्ट्रेंट आएगा उसको भी हम सान इन इन देल ख कि करा जाया का साइन इंबर्स explaining है ये साइन इन इन बर्स और cens एक सिदिट मैं कि यहां पर छाहो तो थोड़ा और हाल कर वां करने उसक्तव का फोर्मूला लगा सकते हो साइन इंबर टेक्स प्लस सैंस चाहें इंबर सैंस इन बंट वा Cisco's प्लस बाई इंटू अंडर उड बन मानेस एक्स स्कॉयर इसको ऐसे लिख सकते हैं बरावर में यहां लिख दें साइन इंवर्स सी अब दोनों पक्षों से हम साइन इंवर्स से दूकर कैंसल कर सकते हैं ठीक है cancel कर दें तो ये हो जाएगा x into under root 1-by square plus y into under root 1-x square और बरावर में c ये बच्चो आवकल समी करण का हल है ठीक है? ये क्या है? आवकल समी करण का हल है इसी टैप में और एक प्रस्ण ले ले लेते हैं दोगों यहां पर बहुत ही बच्चो मज़ेदार प्रस्ण हैं बहुत बार पूशे गए हैं यहां पर एक और प्रस्ण ले लेते हैं dy over dx बरावर में 1-by upon में 1-plus x इस टैप का अगर आवकल समी करण है तो जोगों कैसे करोगे इसको इसका हल कैसे करोगे बिल्कुल वही प्रस्ण यहां भी आपको अपनानी है क्योंकि यहां भी चरका प्रथक करण किया जा सकता है दोगो dy बन प्लस बाई इधर भाग में लियाओ यह dx उपर ले जाओ और बटे में 1-plus x लेख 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 अब दोनों पक्षों का समाकलन कर दो तो यह समाकलन का निसान लगाओ dy अपन में 1-plus y बराबर समाकलन का निसान लगाओ dx अपन में 1-plus x ठीक है अब यहां पर दोगो इसका समाकलन करने में किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए यह दोगो log 1-plus y इसको लिख लगते हैं इसको अगर t मानोगे तो यह dt हो जाएगा dt बटे t बराबर log t होता है तो t के का मान है 1-plus y log 1-plus y इसी प्रकार विलकुर इसका भी समाकलन हमें पता है log 1-plus x होता है एक constant ले लिया जाए तो इसको भी हम log में ले ले ठीक है बराबर में log c टीक है इसको चाहो तो यहाँ पर log m- log n log m- log n बराबर log m बटे n होता है तो हम लेख सकते हैं log m तो देखो यह है बटे में n अन देखो यह है तो इसको ऐसे लेख सकते हो बराबर में log c log दोनों पक्ष़ों से cancels करके अंसर हम यहाँ पर लिख सकते हैं यह 1 प्लस बाई अपॉन में 1 प्लस X और यह बरावर में इस तरीके से इसका अंसर आप लिख सकते हों ठीक है किलियर बात है तो यहाँ तक किसी को कोई समस्या वाले बात नहीं बिल्कुल एक दो मासान असान से सारे प्रशन होते हैं अगर चरों का प्रथक करल हो जाए पहले दिये गए जो भी समभाल हमें दिया जाएगा तो पहले तो हमें आउकल समीकरल को हल करने के लिए यही ढोनना है कि भई अगर इसका प्रथक करल हो सकता है कि नहीं चरों का प्रसक्रण हो सकता है कि नहीं अगर हो सकता है तो पहले हमें इस रूल को फॉलो करना है अगर नहीं हो सकता है तो दूसरी स्टेप में समगाती चरवाली आउकल समीकरण होते हैं समगाती हमें देखना है कि जो हमारे फलन है वो समगाती फलन है कि नहीं अगर समगाती फलन है तो हम समगाती वाला रूल्ट इसके बाद में फिर यह प्रस्थक經ण वजब है ना जरों का प्रक्षक करल कर लेते हैं दोरों पमक्ता प्रशनिया पर लेते हैं बहुत ही बढ़िया अंगला प्रासुन को टो समीकाड का इसके किसी बिन्दू x, y पर इस परस रेखा की परवडता 2X बटे बाइ स्कवायर है यहाँ पर आवकल समीकर्ड नहीं दिया गया है इभारत दी गई है उस इभारत से हमें पहले आवकल समीकर्ड बनाना है और फिर उस आवकल समीकर्ड का हल करके हमें बक्र का समीकर गयाद करना है ठीक है तो यहां पर ऐसा कहता है कि बिंदू माइनस दो कॉमा तीन से होकर जाने वाली एक ऐसे बक्र का समीकर गयाद करिए जिसके किसी बिंदू एक्स कॉमा बाई पर इस पर्द रेखा की परवड़ता 2x बटे y square है यहाँ पर किसी बिंदू किसी बिंदू x, y पर इस पर्स रेखा की परवड़ता कितनी होती है बच्चों पता है न यहाँ पर लेख देते हैं किसी बिंदू x, y पर किसी बिंदू x, y पर इस पर्स रेखा की परवड़ता इसपर्स रेखा की परवड़ता को हम dy over dx से लिखते हैं अगर किसी बिंदू x, y पर इसपर्स रेखा की परवड़ता लिखनी होती है तो का इसे लिखते हैं? dy over dx से लिखते हैं ये हमें दिया गया है कि इसपर्स रेखा की जो परवड़ता है अर्था दी वाई उवर डी एक्स का जो मान है वो दो एक्स बटे बाई स्कॉाइर दिया गया है जोखो इस पर स्रेखा कि परवलता कितनी दी गई है दो एक्स बटे बाई स्कॉाइर दिया गया है अब दोखो आउकल समीकर्ड बन गया और इस आवकल समीकरड को हल करके हमें बक्र का समीकरड गयात करना है तो इसको हल करने के लिए अब हम पहुंचते हैं कि पहला हमना जासा की बताए कि पहला हमारा मैथड है कि हम अगर चरों का प्रसकरड हो सकता है तो पहले तो वही करना है दो को यहाँ पर बाई स्क्वाइर को डी बाई के साथ में और डी एक्स को यहाँ पर एक्स के साथ में रख के इसको चरों का प्रसक करण किया जा सकता है बाई स्क्वाइर इंटू डी बाई ठीक है ना बाई स्क्वाइर इंटू डी बाई और यहां पर इस डी एक्स को इधर लियाओ तो बरावर में टू एक्स इंटू में डी अब लिख देते हैं दोनों पक्षों का समा कलन करने पर दोनों पक्षों का समा कलन करने पर ठीक है ब से बाहर कर सकते हो तो एक्स का समाकलन करना है डी एक्स लिख दें यहां पर एक्स का समाकलन x के साफ एक करोगे x square बटे 2 मिलेगा प्लस एक question ठीक है यहां से 2 से 2 cancel कर रो तो हमारे पास यह बक्र का समीकर दिखाई दे रहा है by का cube बटे में 3 बराबर x square प्लस c यह है हमारे बक्र का समीकर अब पर से यह कहता है कि यह बक्र कहां से जाता है minus 2,3 से जा रहा है तो बच्चों अगर यह बक्र 2,3 से जा रहा है तो minus 2,3 से संतुष्ट जरूर हो जाएगा तो यहां पर आपको यह ही लेख दैना है क्या लेखना है क्योंकि बक्र 1 बिंदू minus 2,3 से जाता है से जाता है आता यहां पर इसको संतोष्ट करा दें दोको संतोष्ट कराने से एक का मतलब क्या है बाई का मानिहां पर तीन लिखना है तीन का क्यूब बटे में लिखो तीन बरावर एक्स का मतलब माइनस दो इसका स्क्वाइर लिखो प्लस कॉस्टेंट सी लोगो जब तीन का क्यूब करोगे तो एक तीन तो नीची कैंसल हो जाएगा स्कॉाइर बचाएगा तीन का स्कॉाइर नौ लिख सकते हो बराबर में माइनस दो का स्कॉाइर प्लस चार प्लस यहां कोश्टेंट अब सी की वैलू यहां से आप ग्याद करो तो नौ मैंसे चार घटाओ पांच बचाएगा सी बराबर पांच बस सी का मान यहां समीकरण एक में रख दें तो बक्र का अभिष्ट समीकरण हमें मिल जाएगा यहां पर लिखो सी का मान समीकरण एक में रखने पर अगर एक में रख दिया जाए तो बक्र का अभिष्ट समीकरड मिल जाएगा बक्र का अभिष्ट समीकरड दो को क्या मिलेगा बक्र का समीकरड यहां से बाई का क्यूब बटे में तीन बराबर में यहां X स्क्वाइर प्लस C और C का मान यहां 5 रख दें तो यह समझो बक्र का अभिष्ट समीकरड में मिला ठीक है चाहो तो थोड़ा बहुत कुछ ऐसे हल बलाई कर सकते हो बटे में तीन हैस का तीन का उज़र गुणा करो तो यह हो जागा बाई का क्यूब बराबर तीन एक्स स्क्वाइर प्लस तीन पंचे पंद्रा ऐसा भी लिख सकते हो और आंगे बढ़ाना चाहो ऐसे बढ़ा स समीकर्ण का हल जो कि कह सकते हो यह बक्र का समीकर्ण है ठीक है बच्छो चलिए और आंगे बढ़ते हैं एक प्रस्ण और लेते हैं इसी टाइप का इसी टाइप का एक और प्रस्ण लेते हैं दोखो इसको नोट करो ठीक है आंगे बढ़ते हैं एक और प्रस्ण लेते हैं य इसमें चेरों का प्रथक करण किया जा सकता है या नहीं अगर हो सकता है तो हमें सबसे पहले प्रथक करण कर लेना है य को डी वाई के साथ में एक्स को डी एक्स के साथ में रखे समा कलन कर दो समझो अंसर आपका आ जाएगा यहां पर एक प्रस्ट और ले लेते हैं जैसे हम चरों का संकलों करें कर लेना है आइ प्लस साइन भाइ को हम यहां के साथ रख सकते हैं बराबर में यहां पर एक के साथ मैं यह आउस तरीके से खीक है और दोनों जागन कर प्लस साइन बाई इन्टू डी बाई बरावर समा कलनँ डी एक्स फीक है अब यहाँ पर दोखो इसका समा कलन अलग-अलग दोनों का कर सकते हो बाई का समा कलन बाई स्कॉईर बटीः दो लिखो प्लिस साइन भाई का माइनस कॉस भाई लिख सकते हो बिल्कुश सही है बराबर में यहां पर बन है ना बन का समा कलन एक्स और एक कॉस्टेंट जोड़ दो समझो काम खतम यही इसका हाल है यही हाल है चाहो तो इसको थोड़ा ऐसे भले ही लिख सकते हो कि भाई यहां पर दो एल्सियम लेओ तो एक बटे दो आ जायागा आप भाई का स्कॉाइर माइनस में दो कॉस भाई ऐसा लिख सकते हो बराबर में एक्स प्लस सी है ना यह आपका आउकल समीकर्ड का हाल है करक्चा बच्चो तो आपको सबसे पहले प्रशन को देखके यह पहँचानना है कि हमें पहले कौन सी प्रोसेस लगानी है ना पहले तो पहली प्रोसेस है जो कि आपको यहां पर देख रही है कि भी चरों का अगर प्रथक्रल हो सकता है तो पहले वो करना है ठीक है दूसरी प्रोसेस है हमें क्या करना है समगाती बाली अभी बाद में बताएंगे वह भी प्रशन आएंगे न वह भी बताएंगे थोड़ा एक और आंगे का प्रशन लेते हैं दोगो इसको रब कर लें एक और आंगे का प्रशन लेते हैं तो यह रवचो अंगला इंप्रोटन प्रशन गया है आउकल समीकर्ड इसको हमें हल करके यहां से उस हल करोगे जो बक्र का समीकर्ड मिल जाएगा और वो बक्र बिंद एक कोमा रिडेक से जा रहा है तो एक कोमा रिडेक से संतुष्ट कराओगे वहां से सी की वैलू निकालो बक्र के समीकर्ड मरग दो बक्र का समीकर्ड म आवकल समी करद दिया गये इस आवकल समी करद में सबसे पहला काम इसको हल करने का मतलब चरों का प्र सक्क algorithm करके देख़ो चरों का प्रस्क करद हो सकता है कि नहीं हो सकता है देखो बाई हमारा इहां लिखा है बाई इन 2 में डी रणी बाई प्लस 2 यहां से हटाओ तो यह भाग में आ जाएगा Y प्लस टू बरावर में X प्लस टू तो बिल्कुल ठीक लिखा है दोको X प्लस टू लिखा है DX इधर पहुंच जाएगा और यह X यहां से हटाओ तो भाग में आ जाएगा तो यहां पर देखो X वाले पद DX के साथ में Y वाले पद DY के साथ में हो गए मतलब यहां पर चरों का प्रसक्रल कर लिया अब दोनों पक्षों का समा कलन करें देखो समा कलन का निसान लगाओ Y बटे में Y प्लस 2 लिखना है इंटू DY बरावर समा कलन X प्लस 2 अप उन में X लिखो इंटू में दिया है अब बचो यहां से देखो क्या करना है यह समा कलन करना है इसके लिए यहां उपर और नीचे में घात देखो समान है यदि समान होती है तो क्या करते हैं पहले भाग देते हैं भाग देने के लिए काम करते हैं दो जोड़ दो दो गहता दो और बटे में जो लिखा है y प्लस 2 इससे अलग अलग भाग कर देंगे समा कलन यहां भी वही काम करना है दोखो x प्लस 2 अपोन x लिखा है यहां पर x से अलग अलग भाग कर सकते हो यहां देखो y प्लस 2 से y प्लस 2 का भाग करोगे तो 1-2 अपोन by plus 2 into में divide ठीक है बराबर यहां भी बिल्कुल दोखो x बटे x करोगे बनाएगा plus 2 बटे में x लिखो into में dx लिखो आप दोखो समाकलन कर सकते हो 1 का समाकलन by के साफ x by होता है minus 2 हमारा अचर है 1 बटे by plus 2 का समाकलन log में होता है by plus 2 log by plus 2 लिख ले plus 2 into में log x से लिखो और plus constant यह दो को बकर का समीकर्ड तो आ गया बहिए यह बकर कहां से जा रहा है बिन्दू 1 कॉमा रिडेक से जा रहा है तो 1 कॉमा रिडेक से इसको संतुष्ट कराओ और c की value निकालो और इस c की value को हमें यहां पर रख देना है तो समझो यही आपका आउकल समीकर्ड का हल निकला आएगा अर्थाथ हम कह सकते हैं कि यही बकर का समीकर्ड हमसे पूछा गया है ठीक है तो क्या करना है यहां पर चुमकी यह इस पर कोई नमबर डाल देते हैं और यहां ऐसा लिखने है क्योंकि यह बक्र यह बक्र बिंदू कहां से दिखो जा रहा है एक कुमा माइनस एक से जाता है यह बक्र बिंदू एक कुमा रिलेक से जाता है अता इसे संतुष्ट करेगा यहां पर आप लिखो अता हा यह बिंदू बक्र को संतुष्ट करेगा तो अगर हम यहाँ पर संतुष्ट कराएंगे तो इस तरीके से दो ओ, by की value किती लिखनी है, minus एक लिखनी है, minus में 2 अपना जियों का तियों, log यहाँ लिख दो, log, ठीक है? x कमान एक लिखना है, by कमान minus एक लिखना है, तंतुष्ट का मतलब यही तो होता है तो बाई कमान मानस एक लिख लिए मानस में दो लोग बाई कमान फिर लिखो मानस एक मानस एक प्लस दो बिल्कुल ठीक है बरावर अब एक्स कमान लिखो एक्स कमान किस्ता एक लिखना है तो यहां लिख देते हैं प्लस दो इंटू में लोग एकस एकस कमान एक लिख दें प्लस कॉस्टेंट की वैलू यहां से दोखो हमें मिल जाएगी ठीक है लोग एक कमान तो पता ही है जीरो होता है दोखो माइनस एक माइनस में दो इंटू में लोग एक दोखो दो में से एक घटेगा एक बचेगा लो कब यहां से दिखू दो लॉग 1-0GER होता है ठीक है यहां पर आप देख सकते हो यह तो जी को गया माइनस का एक माइनस का एक माइनस का दो मतलब केरा मिलत hay ठीक है अब C की value हमें यहां रख देनी है अवकल समी करड़ का हल मिल जाएगा मतलब बक्र का समी करड़ मिल जाएगा क्या मिलेगा दोखो यहां पर by minus में 2 log by minus 2 log by plus 2 लिखो ठीक है और बराबर में यहां लिखते हैं x plus 2 log x 2 log x और plus cc की value minus 2 लिखो ठीक है यही समझो हल है अगर चाहो तो पक्षेंतर करके कुछ ऐसे लिख सकते हो दोखो इसको इदर ले जाओ तो by बराबर हो जाएगा x plus 2 common ले सकते हो log x और plus में log by minus 2 ऐसा लिख सकते हो और minus 2 हमारा जिखो ध्यान से समझो हमने क्या किया है यहां पर यह वाला पद इदर ले गई तो यह 2 और 2 common ले लिया log x plus log x plus यह और बराबर यह minus का दो तो पहली से लिख रहा है इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि y बराबर x plus 2 log m plus log n बराबर log m into n होता है तो x into में y minus 2 इसको यह से भी लिख सकते हो और minus का 2 हमारा जिख करते हूं है यही इस आवकल समीकरल का हल है यह यह कहें कि यह अभिष्ट बक्र का समीकरल है जो इस आवकल समीकरल का हल है वही समझो और वो बक्र जो निकला आगा वो कहां से जा रहा है एक कॉमा मानस एक से जा रहा है तो एक कॉमा मानस एक से जाने वाले बक्र का समीकरल यह होगा ठीक है चलिए और यहां पर अंगला एक प्रशन देखते हैं तो बचो अंगला इंपोर्टेंट प्रिश्ण है आउकल समीकर्ड इसको हल करके दिखाना है यहाँ पर देखके पहले पहँचानों कि आउकल समीकर्ड जो दिया गया है वो किस टाइप का है बचो यहाँ पर पुराने टाइप का जैसा कि अभी तक हम लोग हल कर रहे थे कि आउकल समीकर्ड को देखके हम चरों का प्रसक्रण कर लेते थे हैं ना तो यहाँ पर इस प्रिश्ण में आउकल समीकर्ड में चरों का प्रसक्रण नहीं किया जा सकता है मतलब इस प्रकार इसको हम नहीं कर सकते कि बाई को डी बाई के साथ में एक्स को डी एक्स के साथ में रख लें अगर हम पक्षंतर करना चाहें तो ऐसा नहीं होगा तो अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर आंगे समगाती आउकल समीकर्ड की प्रोचेस होती है समगाती आउकल समीकरण यहां पर दोखो यहां पर देखने से बिलकुल इकदम स्वष्ट दिखाई दे रहा है कि उपर वाला फलन जो अंस में लिखा है दो घात का है नीचे वाला फलन दो घात का है तो दो घात का समगाती फलन है यह इसलिए इसमें समगाती फलन वाली प्रोपर्टी यूज करनी है क्या होती है समगाती वाली प्रोपर्टी बचो कभी कभी आउकल समीकरण में ऐसा कह देता है सिद्ध करवा देता है कि सिद्ध करके दिखाओ कि दिया गया आउकल समीकरण समगाती आउकल समीकरण है अगर ये कहता हो यहां पर नहीं कहा है लेकर अगर किसी पुर्शन में ऐसा कहता है कि दिये गए आउकल समीकर्ड को सिद्ध करके दिखाओ कि यह समगाती आउकल समीकर्ड है तो हमें क्या करना है थोड़ी देर के लिए यहां पर अगर यह सिद्ध करवाया जाता तो क्या करत कि मान लेते हैं यहां लेखे दें माना f x, y y square minus x square upon 2x into y यह मान लेते हैं फिर इसके बाद में क्या करते हैं इस फलन में x के जगाए पर lambda x रख देते हैं और य के जगाए पर lambda y रखके हम चेक करते हैं कि हमारे फलन में क्या परवर्तन हो रहा है देखो यहां पर यह फलन f of x, y है x को हम lambda x लेख दें, y को हम lambda y रख दें और बराबर यहां बदो को y है y को हम lambda y रख दें और square लगा दें माइनस x का भी मान हम बिलकुल इसी प्रकार से x के जगाए पर lambda x रखके हम इसका square करें तो lambda square x square हो जाएगा बटे 2 into x x को हम lambda x लेख दें, into y को हम lambda y रख दें खीक है तो इस तरीके से f of lambda x, lambda y बराबर यहां लेख सकते हो इस तरीके से तो ओपर से हम यहां पर उपर से x square, यहां पर, sorry, lambda square common ले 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 तो यह बाई square मानिस x square मिलेगा जबकि नीचे से lambda square दोखो गुणा करोगे तो lambda square into में 2 x into y यह हमें मिलेगा तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि यहां कोई lambda square है, उपर नीचे दोनों जगए lambda square है तो भाग में घातें घट जाती हैं, हम इसको लिख सकते हैं lambda की power 0 और यह हमारा जो आंगे फलन लिखा है बिलकुल वही फलन है जो प्रश्ण में दिया गया है, ठीक है, तो हम यह कह सकते हैं अगर ऐसी स्थिति आती है तो हम यहां पर कह सकते हैं कि दिया गया यह फलन सून घात का समगाती फलन है, ठीक है, सून घात का समगाती है है हलाकि इस प्रिशन में यहां पर इतना करके नहीं लिखाना है यहां पर तो सीधा सीधा लिख देना है कि समगाती है लिख देना है कि वह तो यहां पर इस प्रकार लिख सकते हो कि उपर और नीचे वाला दोनों फलन दो घात का समगाती फलन है ऐसा लिख दो मतलब अंस में और हर में जो भी फलन लिखे हैं दोनों फलन दो घात के समगाती फलन है अगर यह समगाती फलन है तो समगाती फलन की जो प्रोपर्टी होती है उसके अनसार इसको यहां पर हल करना है कैसे हल करना है क्या प्रोपर्टी होती है ध्यान से समझना है आपको यह प्रोपर्टी हमारी होती है कि अगर d y over dx बराबर समगाती फलन दिया जाए तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कि by बराबर में by बराबर में v x मान लेते हैं by बराबर v x यहाँ से v की value निकालें तो by बटे x हो जाएगी ठीक है by बराबर v x मान और फिर इसका x के साथ एक चाउकलन करो तो यह हो जाएगा d y over dx बराबर यहाँ पर यह दो फलन है ना दोनों फलनों को अलग अलग यहाँ पर मान के हम यहाँ पर इसका आउकलन करेंगे फश्ट फलन सेकेंड का आउकलन x का x के साथ एक चाउकलन एक होता है प्लस अब सेकेंड फलन लिखना है फश्ट का आउकलन dv over dx लिखना है ठीक है तो इन दोनों मानों को दिये गए आउकल समीकर्ण में रख दें थोड़ा सा बदल जाएगा यह दो को ध्यान से समझना है d y over dx को क्या लिख दें यहाँ लिख दें y बराबर vx तथा d y over dx बराबर v plus x into dv over dx समीकर्ण या दिये गए आउकल समीकर्ण में रखने पर यहाँ पर दोखो रख के क्या मिलता है दोखो ध्यान में यह है d y over dx इसके जगे पर हमें लिख देना है कितना इसके जगे पर हमें लिखना है v plus x into dv over dx v plus x into dv over dx लिखना है फिर बराबर कर निसान लगाओ बिल्कुल ठीक है by का मान हमें vx लिखना है तो square करोगे v square x square हो जाएगा minus में x square ठीक है बटे में यहाँ पर दोखो 2 into x into by और by को हम यहाँ पर vx लिखना है ठीक है थोड़ा और आंगे हल करो तो यह दोखो v plus x into में dv over dx बराबर का निसान लगा उपर से दोखो x square कोमन दिखाई दे रहा है हमें यहाँ पर b square minus 1 मिलेगा नीचे से यह गुणा करोगे जब x का x में गुणा करोगे तो x square हो जाएगा और यहाँ से दोखो हमें मिल जाएगा कितना 2v मिलेगा ठीक है x square से यह x square कैंसल कर ले जब x square से x square हमारा कैंसल हो जाएगा तो इस तरीके से plus का भी दोखो ले जाओ minus का भी हो जाएगा x into dv over dx बराबर कितना हो जाएगा दोखो v square minus 1 upon में 2v है minus में v हो जाएगा ठीक है थोड़ा इसको और हल करेंगी तो को क्या करना है अब यहाँ है हमारे पास x into dv over dx बराबर और यह हमें दोखो 2v को यह लगतम 2v है ना 2v हो जाएगा तो v square minus 1 और फिर इसके बाद minus में 2v square लेखना है ठीक है आँगे और थोड़ा आँगे दोखो x into dv over dx बराबर यहाँ minus का 2v square है यहाँ v square एक चला जाएगा minus का v square बचाएगा minus का एक बटे में 2v लिख लेगा यह इसको ऐसी कर सकते हो दोनों जगह से उपर से minus को अमल लें और minus को अमल लेने के बाद यहाँ पर minus को अमल लेंगे तो v square प्लस 1 और upon में 2v इस प्रकार से लिख सकते हो ठीक है अब यहाँ पर बच्चो वही प्राणी वारी प्रोसेस आ गई इसमें अब चरों का प्रथकरल किया जा सकता है यहाँ पर दोखो x और यह dx एक साथ रखे दें और v और dv को एक साथ रखे चरों का प्रथकरल कर लेते हैं दोखो ध्यान ने कैसे करेंगे यहाँ पर यह 2v जो भाग में है उसको यहाँ पर ले आओ तो गुणा में आ जायागा v square प्लस 1 जो गुणा में है इधर ले आओगे तो v square प्लस 1 या 1 प्लस v square दोनों यह कई बाते हैं भाग में हो जायागा यह गुणा बाला भाग में हो जायागा यह भाग में है वो गुणा में हो जायागा into में dv जहां है बिल्कुल वहीं रखा रहने बराबर minus को जहां का ताँ छोड़ दें यह dx पहुँच जाएगा उपर और एक्स का इधर भाग हो जाएगा तो को हो गया ना चरों का ठक्रण होगा एक्स को dx के साथ में और v को dv के साथ में रखने के बाद यहां पर अब दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे समाकलन का निसान लगाओ 2v into dv upon में 1 प्लस v स्क्वाइर लेखें बराबर यहां पर minus समाकलन dx बटे में x लेखें प्लस एक कोश्च जाएगा है इतनी बात के लिए रहे बच्चू इसके बाद आप यहां पर इसको अगर t मान ले तो यह हमारा dt हो जाएगा dt बटे t बराबर log t होता है तो इस तरीके से इसका समाकलन log 1 प्लस v स्क्वाइर हो जाएगा सही है ना बराबर का निसान लगा कि आंगे दो को minus में log x इसका भी समाकलन log x होता है और plus यहां पर चाहो तो c को भी हम log c लेखें चूंकि दो पर हमारी log में आ रहे हैं तो यहां भी हम log c लेखें यह minus का इदर लियाओगे प्लस का हो जाएगा इसको इस परकार लिखें log 1 प्लस v स्क्वाइर 1 प्लस v स्क्वाइर के साथ में प्लस कर दें log x और बराबर में इदर log c मिल जाएगा अब log m प्लस log n बराबर log m into n होता है तो यहां पर हम लिख सकते हैं log m का मतलब 1 प्लस v स्क्वाइर और इसमें यहां पर x से गुणा कर दें बराबर में यहां लिख दें log c ठीक है अब देखो धियान दें अब वही पुरानी प्रोसेस कि भई यहां पर log दोनों सरब से cancellation हो सकता है बन प्लस v स्क्वाइर into x बराबर में c में लगा अब v की value रखते हैं इन्टू x बराबर में c. मेरे खाल से आप तो कोई समझ्या नहीं है. LC हम लेंगे तो x square प्लस by square बटे x square. क्या यहाँ पर लिखेंगी? इसको यहाँ लिखेंगे दोखो x square प्लस by square x square प्लस by square अपोन में यह x square और इंटू में X और इधर बराबर में C चल रहा है यहां एक X कैंसल हो जाएगा इधर से बटे वाला X इधर ले जाओगे गुड़ा में पहुंच जाएगा तो इसका ये दो को अंसर आएगा X square plus Y square बराबर C into X ये आउकल समीकड का हल है कौन से आउकल समीकड का ये समगाती आउकल समीकड की process है बच्चों इसी तैप के और भी दुको अभी परस्न करेंगे इसको जल्दी से लूट करें किसी प्रकार की बच्चों अगर कोई समस्या लगती है तो हमें जरूर कमेंट कर प्रश्ण की और यह समगाती समभन्दी प्रश्ण लेंगे जो आपका समगाती आउकाल समीकरण से समभन्दित है और उस फ्रस्ण को अब आगे की ओर दोखो बढ़ाएं अंगला प्रॉष्ण देखें यह हमारे पास आगे का प्रश्ण कुछ इस प्रकार से है कि x minus by x minus by into dy minus में है x plus by into dx और बरावर 0 ये भी हमारा एक समगाती आवकल समिकर्ड है दोखो पहले तो इसको हमने बताया जाथा कि हमें dy over dx के पर्मिट में बदलना होता है पहले हमारा काम है कि इसको ऐसे बदलने दोखो ये minus का पाद है इदर जाएगा प्लस का हो जाएगा और फिर इसके बाद में dy और ये इदर आजाएगा dx भाग में बरावर में x plus by upon में x minus by अब आप देख सकते हो ऊपर एक एक गहत वाले ये आपका एक गहत वाला फलन है नीचे भी एक गहत वाला फलन है तो समगाती फलन तो है बिल्कुल देख नहीं से लग रहा है हमें प्रूब करने की जरूरत नहीं है अगर प्रश्ण में ये कहता है कि वही प्रूब करो तो हमें प्रूब करना पड़ेगा अधर वाइज प्रूब करने की कोई जरूरत में आप ऐसा लिख सकते हो चुंकि दिया गया। लगा है सम्गाती आउकल समीद करण है एसा आपको लेकर देदने । ठीас अब देखो अगर सम्गाती आउकल समीकरण है तो सम्गाती कि जो प्रोसे से क्या बता अब नें बताया कि यहां पर माल लेना होता है वाई बरावर वी एक्स और यहां से अगर वी की वेल्यू हम निकालेंगे तो वी की वैलू बाई बटे एक्स निकलेगी इसका आउकलन कर देते हैं ड़ी और ड़ी एक्स बरावर दो फ़लन का गुड़न फल का लगाते हैं तो फस्ट फलन जहों करते हो ? second प्लस फलन कौ तो फस्ट का करेंगे गेVEN का आउकलन डी वबर डी अग्स लिखेंगे अब इन दोनों मानों को बाई वरावर वि अग्सस और डी वाई उबर डी-एकक्स के दोनों मानों को कहां रखना है दो को यहां दिये गया होक़र समीकल में रखना है डी बाई ओवर डी एक्स के जगाए पर रखना है फिर बरावर का निसान लगाओ फिर यहाँ पर लखो एक्स प्लस अब वाई है वाई को हम वेक्स लिक्डें फिर नीचे बटे में एक्स को जोंकाते हूं minus जो करते हूं y को हमें vx लिख देना है ठीक है प्लस का v है ना इधर ले जाओ minus का भी हो जाएगा या फिर एक काम पहले कर लो यहां से x उपर से common है नीचे से भी x common है उसको cancel कर लो पहले एक step और आंगे बढ़ाओ तो v plus x into में dv over dx बराबर x common लोगे तो 1 plus v और नीचे से x common चला जाएगा तो 1 minus v जो उपर से x common आया है नीचे से x common आया है उसको हमने cancel आउट कर लिया है चलो एक बार लिख देते हैं दोको x common लोगे तो 1 plus v नीचे से x common मिलेगा तो 1 minus v और यह हमारा दोको x और x cancel हो रहा है plus का v उदर जाएगा minus का v हो जाएगा तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं x into dv over dx बराबर 1 plus v upon 1 minus v और यह हमें minus v लेख रहा है तो इस तरीके से दोको अंगले step में x into dv over dx बराबर बराबर 1 minus v यह l से हमाएगा तो इदर लेखेंगे 1 plus v minus v plus v square यह v minus plus का cancel हो जाएगा आंगे देखें क्या करना है x into dv over dx x into dv over dx बराबर तो वो 1 plus v square क्या हम यहां मिला है 1 plus v square और नीचे हमें क्या मिला है 1 minus v तो बचो यहां तक करने के बाद अब यहां पर क्या करते हैं चरों का प्रिशा करल कर लेते हैं यहां तक करने के बाद अब चरों का प्रिशा करल करना है हो जाएगा अब हो सकता है पहले अगर हम सीधा-सीधा करना चाहते होता ही नहीं य को डी वाई के साथ X को डी एक्स के साथ आहां रखा जा सकता है। तो यह हमें कुछ परकार से मिल जाएगा कि बन माइनस वी अपॉन में बन प्लस वी का स्क्वाइर इंटू में डी वी बरावर में ये हो जागा दो खो डी एक्स अपॉन में डी ठीक है तो को बन माइनस वी को ऊपर ले गए बन प्लस वी स्क्वाइर को भाग में ले आए डी वी जूंकातियों है बरावर यहां दो को भ कि यहां भी इसना करना है यहां पर समाक्लन करने के लिए थोड़ा और आगे बढ़ है तो इस प्रकार से दो को अलग-अलग समाक्लन करते एक बटे बन प्लस गायर Warra माइनस समा कलन V इंटू में डी वी अपोन में बन प्लस V स्कायर बराबर समा कलन एक बटे X इंटू में डी एक्स सही है अब समझो इसका समा कलन तो बहुत अच्छे से पता है ना 10 इंवार्स V होगा इसका समा कलन करने के लिए इसमें यहां पर दोखो क्या मानेंगे ती बानेंगे और इसका डेरिवेटेव उपर मिलना चाहिए तो यहां पर देखो बच्चों एक काम करते हैं एक काम करते हैं दो से उपर गुणा दो से नीजे भाग ऐसा कर देते हैं दोको बन इंटू बन प्लस V स्क्वाइर इंटू में डी बी यहां पर हम दो से भाग कर रहें और दो से गुणा कर दें ठीक है कुछ भी और नया नहीं किया है दो से गुणा दो से भाग किया है ठीक है किसको दोखो दो पूरा ये डी टी बटे टी बराबर लॉग टी होता है बिलकु सई है तो अब यहां पर जोगो इसका समाकलन करोगे तो एंबर्स वी लिख लें, माइनस एक बटे दो और यहां पर इसका समा कलन करेंगे तो लोग, लोग बन प्लस V स्कौाइर ले लें, बिल्कुल ठीक है, बराबर में यहां पर एक बटे एक्स का समा कलन लोग एक्स होता है, और प्लस एक कोश्टेंट C, रेक्टे बहुत उतनी बात, तो अब हमें क क्या करना हे, अब हम एक काम करते हैं, यह मानस ओना पध इतर ले जाए तो प्लस का हो जायगा 10, इनबर्स, V बराबर मानस का एक बटी 2 दो इतर जाएगा, ठार प्लस का हो जायगा एक बटी दो लोगल बन प्लस V स्कुायर लिखें, प्लस में यहां पर लोग एक्स और प्लस सी हमारा ये जोगाते है ठीक है इसको चाहो तो थोड़ा और आंगे ऐसे बढ़ा सकते हो टैन इन्वार्स वी वरावर एक बटे दो आप कॉमल ले लो इन दोनों जगे से यहां है नहीं दो का गुणा हो जाएगा यहां पर दो का गुणा हो जाएगा तो एक बटे दो कॉमल लें तो यह हो जाएगा लोग बन प्लस वी स्कॉाइर और प्लस में दो लोग एक्स और प्लस कॉस्टेंट यह जोगाते है ठीक है अब चो एक बात और समझो 10 inverse V बराबर 1 बटे 2 into में log 1 प्लस V स्क्वाइर और यहां पर यह दो लिखा है इसको घात में लिखा जा सकता है log M की पावर N बराबर होता है N log M तो यह N जो है वो घात पे पहुँच सकती है कोई किसी प्रकार की यहां समस्चा नहीं होनी चाहिए log X स्क्वाइर ठीक है log X स्क्वाइर को हम 2 log X से लिखते हैं तो 2 log X को log X स्क्वाइर लिख सकते हैं प्लस कॉश्ट आइज ठीक है अब बचो यहां से log M plus log N बराबर log M into N वाला फॉर्मूला लगा दो गुणा करके लिख दो तो यह हमारे पास हो जाएगा 10 inverse V बराबर एक बटे दो और यहां लिख सकते हैं log A 1 plus V स्क्वाइर और इसमें गुणा कर दे काई का X स्क्वाइर का और प्लस यह कॉश्ट आइज ठीक है अब बस V की वैलू रखें अंसर हो जाएगा V की वैलू कहां से दो को हमने V की वैलू कितनी है बाइ बटे X यहां रख देते हैं V की वैलू रखेंगे 10 inverse V की वैलू बाइ अपॉन X लिखे दे हैं बराबर एक बटे 2 और यहां पर लेखना है log 1 plus V की वैलू क्या लिखनी है V की वैलू बाई बटे X तो यह हो जाएगा बाई स्क्वाइर अपन एक्स स्क्वाइर और इन्टू में यह एक्स स्क्वाइर जियों काती हूँ और प्लस कॉस्टेंट ठीक है यहां इसको LCM लेके हल करें तो बिल्कुल एक लाइन का और अंसर बढ़ा के लिख देते हैं बाई आपन एक्स बराबर एक बटे 2 इन्टू में लोग यह हो जाएगा द्योंको X स्क्वाइर पलस बाई स्क्वाइर बटे में एक्स स्क्वाइर और यह एक्स स्क्वाइर हमारा कैंसल हो जाएगा प्लस कोश्टेंट लेक्ट दे यही बच्छो इस आउकल समीकड का देखो खाल है ठीक है बहुत ही बढ़िया सवाल है बहुत बार पूंछा गया है इसलिए कोई भी प्रश्ण को अच्छे से आपको कमपेट करना है और लाच्ट तक वीडियो को देखना है छोटे-छोटे से यहाँ पर अंतर में सवाल होते हैं तो आप फाज सकते हो बच्छो एक process अभी आँगे और रह गई है जो रहके का आउकल समिकर्ड है और वो रहके का आउकल समिकर्ड से एक प्रिश्ण जरूर आता है ठीक है थोड़ा पहले यहाँ तो एक-दो प्रिश्ण और करेंगे जो कि बहुत ही important है अंगला प्रिश्ण और लेते हैं देखो इस प्रिश्ण में बच्छो देखो ध्यान से कहता है आउकल समीकर्ड x square into dy over dx बराबर x square minus 2y square plus x into y को हल कर ये और कहता है दिखाईए कि दिया गया आउकल समीकर्ड समगाती है यहां पर तो को सिद्ध करके दिखाना है क इस आउकल समीकर्ड को यह सिद्ध करके दिखाना है कि यह आपका समगाती है यह सिद्ध करके दिखाना है तो पहले हम सिद्ध करके दिखा देते हैं कि यह आपका आउकल समीकर्ड समगाती समीकर्ड है तो को लिखा हुआ है x square into dy over dx बराबर x square minus 2y square plus x into y इसको हम dy over dx के रू में चला जाएगा दीवाइः ओवर डी एक्स बरावर और प्लस एक्स इन्टू बाई बटे में हैं से एक्स स्कॉयर हो जाएगा और इसके बार मैं यहां पर समगाती हमने अब दिखाना है वैसे तो आप देख सके फलन है तो समगाती तो है लेकिं सिद्ध करके कैसे दिखाऊगे सिद्ध करने के लिए ये प्रोसेस नहीं है बलकि प्रोसेस यह है कि इसको हम कोई ये माल लेते हैं कि जो डिवाई उबर डिए-एक्स है ये आपका ये फलन जो दिया गया है ये कोई x,by मतलब x और by में फलन है तो यहां लेक देते हैं मान लेते हैं कि f of x,by बराबर में x square मानस में 2 by square प्लस x into by अपोन में x square ठीक है अब यहां क्या करना होता है यहां पर x कमान lambda x और by कमान lambda by रखके हम देखेंगे ठीक है रखके देख लेते हैं यहां पर f of x कमान lambda x लिखें कमा by कमान lambda by रखें बराबर का निसान लगाएं यहां x square है x कमान लिखना है lambda x और square करना है तो lambda square x square हो जाएगा माइनस में 2 by square है by कमान lambda by रखना है square करना है तो lambda square by square हो जाएगा प्लस x कमान lambda x रख देए और बाई कमान लेम्डा बाई रख दें बटे में यहां पर लेम्डा स्कॉाइर एक्स स्कॉाइर लेख जाए ठीक है बच्चो यहां तक तो ठीक है बिलकुल कोई समझते ही नहीं है यहां उपर से हम सभी तीनों पदों से X स्कॉाइर कॉमन देख रहे हैं ना यह हमें स्वरी लेमडा स्कॉाइर कॉमन देख रहे हैं लेमडा स्कॉाइर कॉमन मिल जाएगा तो यहां पर X स्कॉाइर लिखना है यहां लेमडा स्कॉाइर कॉमन चला जाएगा तो माइनस में 2Y स Square है तो भाग में घाटें घर्ट जाती है इसको हम लिए सकते है लेंडा की पावर जी नहीं बचा है बिलकुल वही फलन है जो हम ने लिखा था fpx memoir ब्रावर एकश स्कौायर मानस 2y² प्लस xy अपोन में x² यही तो था तो अब हम कह सकते हैं कि यह हमारा आउकल समीकरड सम घाती आउकल समीकरड है सून घात का सम घाती आउकल समीकरड है अब अगर सून घात का सम घाती आउकल समीकरड हमने सिर्द कर लिया यहां आप लेख सकते हो पतहा दिया गया फलन सून घात का सून घात का सम घाती सून घात का सम घाती फलन है ठीक है तो भई यहां पर अब हमने यह सम घाती तो सिद्ध कर लिया आंगे की प्रोसेस में हमें यह देख करना है कि इसको हल करना है हल करने के लिए वही प्रोसेस के अगर यहां पर दोगों यह मान लेते हैं दिया गया यह जो आउकल समीकर्ड है वो इस परकार है dy over dx बरावर x square माइनस में 2y square प्लस x into y बटे में x square ये दिया गया आवकल समीकर्ण है और इसको हल करने के लिए हमें क्या करना है माना जाता है यहां पर हर प्रिश्ण में एक यह बात के by बरावर vx यहीं तो लिखते हैं y बरावर vx अब यहां से v की value की जरूरत पड़ेगी तो v की value हम y बटे x लिखेंगी बिल्कुल ठीच अब v बरावर कितना होगा y बटे में x होगा इसका आउकुलन करते हैं तो dy over dx बरावर first फलन इन्टू second का आउकुलन प्लस second फलन इन्टू में first का आउकुलन लिख लेते हैं यहां पर y बरावर vx और dy over dx इन दोनों मानों को इन दोनों मानों को दिये गए आउकल समीकर में रख देते हैं dy over dx के जगह पर यह रखना है ठीक है y के जगह पर vx रखना है तो यहां पर लिखना है कितना यहां पर लिखना है v plus x into dv over dx लिखना है बरावर का निसान लगाओ और यहां पर दोको x square को कुछ नहीं लिखना है ज्यों काते हूं माइनस में 2 y square को v square x square लिख लें plus x into y को हम v x लिख लें और बटे में यह हमारा x square लिखा है उसको हम ज्यों काते हूं लिखेंगे x square हमारा ज्यों काते हूं रहेगा ठीक है इसके बाद आप देख पा रहे हो यह हमारा ज्यों को v plus x into dv over dx बरावर उपर वाले सभी पदों में ज्यों को ध्यान से x square common है क्या है x square common दिखाई दे रहा है तो यह यहां पर 1 minus में 2v square मिला है plus में यहां v मिलेगा और नीचे बटे वाला जो x square है वो cancel out हो जाएगा अब plus का v दर ले जाओ minus का v हो जाएगा तो x into में dv over dx बरावर 1 minus v square plus v minus v यहां से दो हो minus v plus v यह भी cancel हो रहा है ठीक है यह दो v square है तो यहां पर आपको क्या लिखना है 1 minus 2v square ठीक है तो बचो अब यहां से जो बचा है ना उसमें आप ध्यान से दोखो आप यहां से चरों का पर्थकरल किया जा सकता है क्या किया जा सकता है चरों का प्रत्थक करण, दोखो कैसे करोगी, यहां पर जो db है, उसके बटे में तो आपको लिखना है, बन माइनस 2b स्कुरार, यह भाग में आ जाएगा, बराबर में, यहां dx बटे में, dx उपर और x से बाग, तो अब यह चरों का प्रत्थक करण हो ग upon में 1-2B square लिखो बराबर में समा किलन यहां पर dx upon में x लिख दें ठीक है यहां पर इसका समा किलन बताओ क्या करोगे यहां दो को 2 लिखाए ना 2 को पहले अगर चाहो तो यह बाहर कर सकते हो 2 समा किलन db upon में यहां पर दो से भाग करोगे तो एक बटे 2 आएगा या फिर एक बटे 2 को का मतलब एक बटे under root 2 का whole up square इसको ऐसा लिख सकते हैं माइनस यह b square 2 हमने इन दोनों जगे से common ले लिए ठीक है दो common लोगे तो एक में 2 का भाग एक बटे 2 लिखना है है ना यहां दो common चला गया वी square बचाएगा ठीक है बराबर में समा कलन एक बटे x इंटू में dx लिख ले आप ठीक है बच्चो इसनी बास सही चल रही है अब बताओ भया इसका समा कलन क्या होगा बहुत अच्छे से पता है भाई इसका समा कलन होता है एक बटे 2a एक का मान कितना है एक बटे अंडरूट ठीक है एक बटे 2a लोग a प्लस x a का मान कितना है एक बटे अंडरूट दो a प्लस x x का मान कितना है x का मान v है और बटे में x a माइनस x a का मतलब एक बटे अंडरूट दो माइनस x का मतलब बराबर यहां पर लिखना है लोग X और प्लस एक कोश्टेंट को भी हम लोग C लिख लेते हैं ठीक है इतनी बात ठीक है पच्छो इसके बाद में दोखो यहां पर अंडरूट दो से यह अंडरूट दो बार कैंसल हो जाएगा थोड़ा आंगे यहां लिख लेते हैं दोखो लिखना है लोग इसके बाद में दोखो अंडरूट दो ऊपर से अंडरूट दो नीचे से से अल्जीम आयगा तो बन प्लस अंडरूट दूवी बटे में बन माइनस अंडरूट दो भी इस प्रकार लिखो और बराबर में इदर लॉग X प्लस लॉग C लॉग X प्लस हो यहां से इसको और आगे इस प्रकार लिख सकते हैं एक बटे दो अंडरूट दो इंटु में लॉग यहां पर आप वाई का आप वी का मान लेख दो तो बन प्लस अंडरूट दो वी का मान है वाई बटे एक बटे में बन माइनस अंडरूट दो बाई बटे एक ठीक है और बराबर में इदर लिखोगी लॉग X प्लस लॉग C ठीक है इसके बाद देखो एक बटी में दो अंडरूट दो इंटू में लॉग X LCM उपर आएगा 20CM नीचे आएगा जो की आपस में कैंसल हो रहा है तो आपको यहां मिलेगा एक्स प्लस अंडरूट दो वाई नीचे बटी में मिलेगा एक्स माइनस अंडरूट दो वाई और इधर बरावर में यहां पर लोग एक्स प्लेस लॉग सी लॉग सी लिखना चाहो तो लॉग सी लिख सकते हो या सी भी लिख सकते हो कोई समस्या नहीं है जो आगे यहां पर हल नहीं कर सकते इसको ऐसा ही छोड़ना है कोई समस्या नहीं है ठीक है तो इस तरीके से यह इसका हल है लॉग सी जो हमने लिखा है उस क्या है क्या है तो एक लॉग से लिख सकते हो यह के quality का यहां पर हल दो को यहां पर हो यहां पइस के पहले हममें ऑब लुक्त कुई दर्साना है के स्मकाथ है यह नहीं और पिर इसके बाद में व कर रह Dieses को समखirk समीं करका विसज पर मतलब विसीस्ट हल गयाद करें ऑफिसेस्ट Państu दिया घया है जबकि वाइक कमाने एक चमाने एक है उस्टाल में और भी इस्ताल परम तो मतलब ब्यापक हल दो गयाद करने करते से तो हमारा इतनी प्रोसेस थोड़ी सी प्रोसेस आंगे बढ़ानी है यहां पर जो आखल समीकर्ड पहले दिया गया है उसको यहां लिखो x square into d by plus x into y plus by square into d x बराबर में 0 यह तो हमारे दिया गया आखल समीकर्ड है बचो पहले इसको पहँचानो कि यह किस टाइब का आउकल समी करड़ है। देखो यहाँ पर इस पद को इधर ले जाओगे माइनस में हो जागा x² इन्टू में dby ब्राबर माइनस में हो जागा x² प्लस बाइस्कौाइर इन्टू में dyi अब इसको ऐसे लिख सकते हैं दोखो डी बाई अपोन में डी एक मतलब डी बाई ओवर डी एक बराबर माइनस में अब यहां पर अगर हम सीधा सीधा जैसा की पता है अगर प्रसक्रण वाला पहला नियम होता है प्रसक्रण अगर करना चाहें चरों का प्रसक्रण करना चाहें तो नहीं हो सकता X को DX के साथ में Y को DY के साथ में रखना चाहें तो ऐसा नहीं कर सकते तो अब यहां सम घाती वाली प्रोसेस दोखो उपर यहां पर X पर एक घात है Y पर एक घात है तो दो घात हो गए कि नहीं यहां भी दो घात है Y पर दो घात है X पर भी नीचे दो गहाते हैं तो उपर वाला फलन दो गहाती फलन है नीचे वाला फलन दो गहाती फलन है तो कुल मलाकी ये सम गहाती फलन कहलाएगा और यदि ये सम गहाती है यहाँ पर सिद्ध तो करवाया कर नहीं अगर सिद्ध करवाया जाता तो हम इसको एफ़ोग X,Y माल लीते और फिर वही प्रोसेस करते X बरावर लेमडा X, Y बरावर लेमडा Y रखके हम यहाँ पर चेक कर लीते यहाँ पर नहीं का गया है तो यहाँ पर सीधा लेख देना है चूंकि दिया गया समी करण सम घाती सम घाती अगर समगाती आवकल समी करण है तो आपको क्या करना है माल लेते हैं इसको हल करने के लिए क्या करते हैं माल लेते हैं Y बरावर VX Y बरावर VX माने और यहाँ से अगर हमें Y के मान की जरूरत होती है तो V बरावर हम लिखते हैं Y बटे में X अब इसका दो को आउकलन करते हैं dy over dx बरावर लिखते हैं v into 1 plus x into dv over dx परस्ट फलन सेकंड का आउकलन, परस्ट सेकंड फलन फर्स्ट का आउकलन इन दोनों मानों को हमें कहां यहां पर रखना होता है dy over dx को हमें क्या लिखना है? ये लिखना है भई, लिख देते हैं, यहाँ पर v plus x into dv over dx लिखेंगे, बरावर का निसान लगाओ, minus का निसान लगाओ, x अपना जियोंकातियों रखना है, y कमान vx लिखना है, प्लस y कमान vx लिखना है, तो v square x square हो जाएगा, नीचे x square हमारा जियोंकातियों, इसमें यहाँ उपर से दो खो x square common दिखाई दे रहा है, तो v plus x into में dv over dx बरावर, minus में उपर x square common है, तो v plus v square बच रहा है, नीचे हमें x square दिखाई दे रहा है, जिससे यह cancel हो जाएगा, plus v इधर जाएगा, तो minus का v हो जाएगा, है न, यहाँ लिखते हैं, क्या करेंगी दोखो, plus का v उधर भेज़ दे, तो यहाँ से x into में dv over में dx और यह बरावर में हो जाएगा, दोखो minus का अंदर गुणा कर दें, तो minus में b और minus का v square, और इधर यह plus v इधर जाएगा, तो यह भी आपका minus का v हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ से दोखो, x into dv over dx बरावर, इन दोनों जगह को minus common ले लेगा, ठीक है, तो v square हो जाएगा, प्लस का, और v और v, 2v, ठीक है, minus में 2v, लेकिन minus common ले ले लिया है, तो plus का 2v, अब बचो, यहाँ से चरों का प्रथक करल किय कैसे करेंगे भई, dv over में लिखना है, v square प्लस 2v, ठीक है, बरावर में, यहाँ dx बटी में, x दोखो, चरों का प्रथक करल हो जाए, तो दोनों पक्चों में, समा कलन करना है, यहाँ पर लिखते हैं, समा कलन, dv, v square प्लस 2v, और बरावर में, minus समा कलन, dx, अपन में, x लिखते हैं, ठीक है, बचों यहाँ पर इसका समा कलन करने के लिए, नीचे पूल बर्ग बनाना पड़ेगा, तो पूल बर्ग बनाने के लिए, तो पता ही है, v square प्लस 2v, जहां एक जोने, एक घटा दें, तो यह तो को पूल बर्ग बन रहा है, बरावर में, इधर, minus 1 के, यहाँ पर दोखो, यह फॉर्मेट बन गया, एक बटे x square मानस a square, है ना, एक बटे x square मानस a square का रूप बन गया, बरावर में, minus समा कलन, एक बटे x इंटू dx लेकर दें, अब दोनों पक्षों का समा कलन करेंगे, क्या होता है, एक बटे में 2a, a का मान तो 1 है, log, x, x का म मतलब v plus 1, और plus a का मतला एक, क्या formula क्या होता है, log, x minus 1 बटे, log, जोखो, क्या formula होता है, जोखो, 1 बटे x square minus a square, 1 बटे x square má acquis square का समा कलन होता है, log, x minus a, but x plus a, एक का मतलब v plus 1 है, और a का मतला 1 है, तो x minus a upon x plus a, ठीक, बराबर में यहां से माइनास और लॉग एक्स यहांभी समकलन हुता है प्लैस यहां कॉज्टेंट C लिख ले यहां फिर लॉग C लिख लिख ले दोनों तरब लॉग है न तो यहां भी हम log c लिख लें ठीक है log c आप इसको यहां पर तो और हल करोगे एक बटे 2 आएगा यहां पर log लिख दें एक एक cancel हो रहा है v बटे में v plus 2 ठीक है plus log c यहां पर लिखें यह माइनस का है इदर आएगा plus का हो जाएगा log x और बराबर में log c यहां पर ज्यों का त्यों ठीक है अब यहां पर वी की बैलू रख जाए वी की बैलू बाई बटे एकस है तो यहां पर एक बटे दो लोग बाई की बैलू बाई वी की बैलू बाई बटे x रखनी है बटे में by बटे x प्लस दो लिखनी है प्लस log x लिखना है और बरावर में log c ऐसा लिखना है ठीट है इतनी बात समझ में आई चलो और थोड़ा आँगे बढ़ाएं यहाँ पर दो को x है नीचे भी x common लगता हम आएगा ना वो cancel आपस में हो जाएगा तो इस तरीक में लिखेंगे कितना by plus 2x लिखेंगे यहां देखो यह x के साथ में यह दर गुणा हो का ना 2x और x x यह cancel हो जाएगा प्लस यहां पर प्लस log x लिखो लौग x लिखो और बरावर में इदर लिखेंगे log c तो बचों यह यहां पर अवकल समीकरण का ब्याफक हल निकल के आय यहाँ पर अब क्या करना है ? अब यह करना है कि वाई, कमान एक और एक मान एक रखके हम C की वैलू निकालेंगे यहाँ ऐसा लिएते हैं वाई बरावर एक कॉमा एकस बरावर एक रखने पाध यहाँ एकस और य की मान एक एक रख देते हैं ये हो जाएगा एक बटे दो लॉग वाई की वैलू एक बटे में एक प्लस दो गुणा एक ठीक है और ये प्लस में लॉग एक्स कमान एक लिखें बरावर में इधर लॉग सी है तो बचो इधर से एक बटे दो लॉग एक बटे दो रिक तीन और ये तो जीरो हो जाएगा बर लावर लॉग सी तो इस तरीके से लॉग सी की वैलू हमें यहां से मिलाई है एक बटे दो लॉग एक बटे टी ठीक है इतनी बात अब लॉग सी की वैलू को हमें यहां रख देना है इसमें रख देना है ब्यापक हल में रख देना है दो को इस पर नंबर एक डाल लेते हैं औ log C कमान समी करण एक में रखने पर पहले नमबर बाले समी करणे में रख दे तो ये हमां दो को क्या मिल जागा 1 बटे 2 log बाई बटे में बाई प्लस टू एक्स बाई प्लस में कितना टू एक्स बाई प्लस टू एक्स और इसके बाद में प्लस लॉग एक्स बराबर में जो सी है लॉग सी है उसको हमें क्या लिखना है एक बटे दो लॉग एक बटे तीन लिखना है ठीक है अब देखो द्यान से अब यहाँ पर एक बटे दो यहाँ पर पूरे समी करण में एक बटे दो से बाग कर दो या यह कहो दो से गुणा करो दो से जब गुणा करोगे तो दो से दो ये कैंसल हो जाएगा तो यहां मिलेगा लॉग बाई बटे में बाई प्लस टू एक ठीक है प्लस यहां दो से गुणा करोगे तो दो लॉग एकस मिलेगा ये भी ठीक है, बरावर में यहां दो का गुणा करोगे तो लॉग एक बटे तीन मिलेगा, ये भी ठीक है ठीक है, यहां पर दो को दो ये लिखा है इसको घात पर लगा जा सकता है लॉग M की पावर N बरावर N लॉग M होता है तो इसको घात पर ले जा सकते हो ठीक है तो यहां लिखेंगी log by बटे में by प्लस 2x और यह प्लस log x square लिख ले बराबर में यहां पर log 1 बटे 3 लिखें अब देखो log m प्लस log n बराबर log m into n होता है गुणा कर दें तो यह हो जाएगा log x square के साथ में by बटे में 2x प्लस by ठीक है इनका दोनों का गुणा कर लिए log m प्लस log n बराबर log m into n दोनों का गुणा कर दिया बराबर में इधर लिखेंगे log 1 बटे 3 दोनों पक्षों में log कैंसल कर लिया जाए तो अंसर हमें मिल जाएगा x square into by बटे में 2x प्लस by बराबर में एक बटे 3 अब यहां cross multiply करके इसका answer लिख देते हैं दोखो cross multiply करो 3 का जहां गुणा और इसका तो यह हो जाएगा 2x प्लस by बराबर में 3x square into by तो यह वच्चों इस आउकल समय कर लिखा दोखो business हल है business हल यहां पर दोखो c की value नहीं c की value c का जो business मान आया है वो यहां से हमने निकाल लिया था c मतलब log c यहां पर हमने क्योंकि constant को log c मान था तो constant log c का मान जो business मान निकला है वो यह है उस मान को log c के मान को हमने यहां पर ब्यापक हल में रख दिया है और इसको हल करने के बाद यहां पर दोखो यह सी से बलुक्त हो गया है ना सी नहीं है इसमें तो इसका मतलब यह समीकर्ड क्या है इसका बिसिष्ट हल कह राएगा यह बिसिष्ट हल है ठीक है तो इस तरीके से यह आउकल समीकर्ड जो आपके समय करना है ठीक है इसके बाद रहा क्वा always MY करणों की बारी आती है कि रहा आखिक ड कर समी करणों से समध्द्द यहां पर आप समझ लिती हैं को जैसा की एक आपister समेकरन से 66 सब्सक्रम अना कि सब्सक्रम की बात समझो तो यहां से रहां से एक प्रश्म जरूरा हाता है यहां पर समझना है यहां पर पहले तो हमें पहंचानना पढ़ेगा कि यह रैखिक आउकल समी करण मानेंगे यहां पर दो सकल में दो प्रकार से हम कह सकते हैं या उसकी चो सकल है वो दो प्रकार की होती है ऐसे एक तो यह आपका आउकल समीकर्ड रेखिक समीकर्ड हो जायगा जिसको हम इस प्रकार से लिखें कि डी वाई उबर डी एक्स प्लस PY बराबर Q इस फॉर्मेट में अगर आपको लिखा मिलता है तो इसको हम रैखिक आउकल समिकर कहते हैं और एक दूसरा भी इसका रूप है वो रूप इस प्रकार से है कि DX over DY लिखा हो प्लस P1 Y बराबर में यहां पर P1 X बराबर में Q1 इस फॉर्मेट में लिखा हो तो बचो यहां पर दो फॉर्मेट हैं इस प्रकार से हो सकता है अथवा इस प्रकार से हो सकता है आपको पहले पहचानना पड़ेगा कि दिया गया वकल समिकड रैखिक वकल समिकड है या नहीं है अगर रैखिक वकल समिकड है तो उसके हल करने की विध्याँ आपको सायद मेरे और Q की बैलू हमें यहां से ग्याद कर लेते हैं जैसे जो भी आपका समीकर्ड दिया जाएगा उसकी इस वाले समीकर्ड से तुलना करके हम P और Q की बैलू ग्याद करने के बाद दूसरा स्टैफ होता है कि उसका हम समाकल गुणांक निकालते हैं इंट्रीगल फैक्टर आई-एफ लिखते हैं क्या लिखते हैं आई-एफ आई-एफ बराबर निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं उसका सूत्र सीधा डारेक्ट याद रखी आई-एफ बराबर एकी पावर इंटीग्रेशन पी डी एक्स होता है यह हमारा इंट्रीगल इन्टू डी एक्स प्लस कोस्टेंट ये वच्चो इसका हल करने का फॉर्मूला है बस आई एप पहले आपको अलग से निकाल लेना है क्या करना है एकी पाबर इंटीग्रिसन पी डी एक्स इसकी वैलू पहले निकालोगे और फिर इसको यहाँ पर आई एप की वैलू रखोगे क्योंकि वैलू यहाँ से दोखो निकालने है ये क्योंकि वैलू रखनी है आई एप का गुणा करके यहाँ पर इसका समाकलन करेंगे और जो अंसर आएगा बस वही इस आउकल समीकर्ण का हल कहलाता है और यदि इस format में मिलता है तो अभी हमें वही काम करना है तुलना करके P1 और Q1 के मान निकालो और फिर इसके बाद में यहां पर integral factor निकालना है IF निकालना है उसको दोखो ध्यान दे इसका IF कैसे निकालते हैं समाकल गुणांक कैसे निकालते हैं EQ Power Integration P1 into DY लिखते हैं ठीक है इसमें क्या लिखते हैं PDX यहां पर क्या लिखते हैं P1 into DY और इसके बाद यहां पर इसको समाकलन करने के बाद EQ Power जो भी आपका यह answer आएगा वो समाकलन गुणांक कैलाएगा और फिर इसके बाद हम यहां पर सूत रैपलाई कर देते हैं इसको हल करने के लिए सूत रैपलाई करते हैं कि X into IF बरावर Integration Q1 गुणे IF into DY बाई प्लस कॉच्ट यह बच्चों हमारा formula इसके हल करने का होता है बस दो प्रकार के आपके आउकल समिकर्ण मिलते हैं और जैसा कि हमने बताया कि यहां से एक प्रस्ण आता है तो आपको बिलकुल अच्छे से अगर आपने 4-5 प्रस्णों की अच्छे से practice कर ली तो फिर तो किसी प्रकार का कोई प्रस्ण आया सभी प्रस्ण कर सकते हो similar जैसे होते हैं समा क्लन चूंकि अलग-अलग करना है अलग-अलग function आएंगे तो अलग-अलग समा क्लन मिलेगा लेकिन बाकी सब process यह करनी है केवल आपको यहां से इस type का मिलता है तो यहां से इसके तुलन करके P और Q के मान निकालो फिर समा कल गुड़ांक निकालो फिर इस सूतर में मान लगके यहां पर इसका समा कलन कर दो समझो इसका हल होगा ब्यापक हल इसको कहते हैं और बिलकुर अगर इस format में अगर आपका आउकल समीकर्ण मिलता है तो यहां से इसकी तुलना करके P1 और Q1 के मान निकालो फिर समाकल गुणांक निकालो इकी पावर इंटीकेशन P1 इंटू डी वाई इसको हल करके समाकल गुणांक मिल जाएगा फिर सूत्र अप्लाई करना है इसके व्यापक हल का यह सूत्र है समझो है न क्या करते हैं एक्स गुणए आई एफ बड़ावर इंटीग्रेशन क्यूबन गुणए आई एफ गुणए डी वाई प्लस कोश जाएं ठीक है तो बस दो आपके फॉर्मेट हैं और दोनों फॉर्मेटों के लिए हमने आपको प्रोसेस बताई क्या क्या करनी है अब यह अग्जाम्पिल ल रूप से पूछा गया है उस प्रिश्ण को यहां पर लेंगे जोखों हमारे पास एक प्रिश्ण है यह डी वाई ओबर डी एक्स प्लस टू बाई बराबर साइन एक्स यह हमारा एक कोई आउकल समीकर्ण है जिसके आपको सकल बिलकुल एकदम दिखाई दे रही होगी कि भ फलन हो सकते हैं पी और क्यू दोनों अचर हो सकते हैं या फिर दोनों मैंसे कोई एक एक्स का फलन हो सकता है ठीक है इस मैंसे यह दोनों अचर भी हो सकते हैं एक्स के फलन भी हो सकते हैं कुछ भी हो सकता है तो हमें क्या करना है यहां से दो को पहला कम तो यह है की तुलना क तो भी तुलना से P और Q के वैलू हमने निकाल ली तो हमने आपको अभी थोड़े देर पहले बताया था कि जब P और Q का मान निकाल लें तो हमें फिर समाकल गुणांक निकालना होता है integral factor इसको कहते हैं I F से लिख लेते हैं और formula होता है E की पावर integration P dx बरावर E की पावर integration P पी की वैलू है 2 इंटू में dx बचो ये पता है न तू तो अचर संख्या है 2 को तो हम समाकल से बाहर निकाल लेंगी बन बचेगा बन का समाकलन x होता है तो integral factor का मान हमारा यहां पर मिल गया I F का मान मिल गया E की पावर 2x अब हमें इसके हल करने का ब्यापक हल करने का एक formula हमने बताया ब्यापक हल इसका कुछ किस फॉर्मूले से ब्यापक हल निकलता है लिखते हैं बाई गुड़े I F बरावर integration Q गुड़े I F गुड़े dx प्लस constant ये हमारा इसके हल करने का formula है बस यहां पर हमें समाकल गुड़ा का मान रख देना है दो को यह हमारा समाकल गुड़ांग है कितना E की पावर 2X बरावर समाकलन Q की वैलू रखनी है दो को Q की वैलू यहां से हमने साइन एक्स लिखी है ना तो यहां लिख लेते हैं साइन एक्स और I F की वैलू यह लिखनी है E की पावर 2X into dx प्लस constant समाकलन करके यहां पर जो भी आंसर आएगा बस वही उस आउकल समीकल का हल हो जाएगा सिंपल सा काम अच्छा वैं यहां पर इसका समाकलन कैसे करोगे दोखो ध्यान दें इसको यहां पर हम I लिख लेते हैं दोखो यहां पर इसको ऐसे लिख दें बाई इंटू E की पावर 2X बरावर इसको हमने लिख लिया I या फिर I1 लिख सकते हो प्लस एक यह कॉश्टेंट यह समझो हमारा आंसर आ गया अब बस केवल I1 का मान यह है इसको पहले हल कर लो जो भी हल आएगा उसको यहां रख देंगे समाक यह आपर इसका ब्यापक हल हमें मिल जाएगा देखो I1 कितना है यहां पर आपको लिखना है जहां I1 की वैलू है कितनी आपको लिखना है समाकल समाकलन करना है साइन एक्स इंटू एक्स इंटू एक्स इंटू दिया है यह और प्लस चलो इतना ही खीक है तो यह I1 की वैलू है इसको आप समाकलन कर दो यहां पर कर सकते हो ना य 18 के अंसार टिंग्नोमे ड्युक संट चे मोजय करने के लिए पहले जो फलन करने के भिष्म पहले बांगर कर देना है तो पहला फ़लन दूसरे का समा किलन माइनस समा किलन फश्ट का आउकलन इसका आउकलन बताओ साइन एक्स क्या होगा कॉस एक्स होगा इसका समाकलन करते जाओ, यहाँ पर दो फलन कभी खतम नहीं होगे, यही बार बार आएंगे, दोखो, यहाँ पर बराबर में sin x इंटो में e की पावर 2x बटे में दो, माइनस एक बटे दो, अब यहाँ पर फलन योंकातियों लिखना होता है, सेकंड का समाकलन तो एकी पावर 2x बटे 2 लिख दें, माइनस समाकलन पहले का आउकलन, यह हमारा कॉस x इसका आउकलन माइनस sin x हो जाएगा, पहले का आउकलन और दूसरे का समाकलन तो एकी पावर 2x का समाकलन एकी पावर 2x बटे 2 इंटो में डियागा, ठीक है, अब से एक बटे चार लिखो कॉस एक्स इंटू ए की पावर टू एक्स यहां देखो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फिर माइनस का कुणां करोगे तो माइनस हो जाएगा और दो दूनी चार और ध्यान से अगर देखा जाए वच्छों यह हमारा आई वन है तो को यही तो प्रस्ट में दिया गया है साइन एक्स इंटू एक की पावर टू एक्स यह वटे बाला दो यहां से देखो दो दूनी चार ये एक बटे चार लिख लिया है और जो बचा है ना उसको हमने आई बन ये प्रस्टमें दिया गया है तो इसको हमने आईवन लिख आ, ठीक है इस I1 निकालना है, इदर लेयाओ, इदर क्या चला है, ये चला है I1 तो I1 प्लस एक बटे 4 इन्टू I1 बरावर में इन दोनों जगह से आप देख सकते हो E की पावर 2X कॉमन है बटे में 4 ये LCM ले लो तो यहां से दो को 2 से मल्टिप्लाई हो जाएगा दो इन्टू में साइन एकस माइनस में एक बटे 4 इन्टू ये fragrमन में चला गया तो कॉस एकस यहां λेखना है ठीक है इसको हल करो तो 4 एकम 4 और एक 5 पाई 1 बटे में लिखो चार बराबर में A की पावर टूय टू एक्स बटे में चार इंटु में टू साइन एक्स कॉस एक्स इसको यहां लिख दे ठीक है चार से चार कैंसल आउड करो, पांच से भाग करो तो I1 का मान दिखो यहां से हमें मिल जाएगा ie کی power two x बटेमें HERE Dell做 इसको i.1 को इतने को हमने i.1 माना था बस i.1 की वैलु हमने निकाली है इसलिए इसको कहां रखना है sumidade 1 में रख दो तो इसका हमें ब्यापकल मिल जाएगा आपको यहां लिख दैना है i.1 का मान sumi.1 एक में रखने पर कहां लिखो बाई गुड़े e की पावर 2x बाई गुड़े e की पावर 2x बरावर 5 बन का मान लिखोगे e की पावर 2x बटे में यहां लिखना है 5 और यह आपके पास है 2 sin x और माइनस में माइनस में cos x ठीक है और plus cos x अब यहां पर दोखो e की पावर 2x यह सब में से cancels हो सकता है cancel कर दें तो अब हमें यहां से अंसर इसका मिल जाएगा y बरावर e की पावर 2x यह cancel हो जाएगा e की पावर 2x चलो cancel कर देते हैं तो y बरावर हो जाएगा 5 इंटो ब्रैकेट में को सीन एकस मायनस में कॉस एकस और प्लस फोस्टन यह इस ऑगल समनी करल यह थिक बात के की लिए रोगल आज़ें यहां पर निकाल alright हमें बस केबल और केबल यह याद रखनी है कि आज़कल हमारा इन दो आ धा nhवे आपका है । जुछ फोर्मेट में है तो हमें इस से तोलना करके पी और क्यु के माल नीकालना है इंट्रिगल फैक्टर के बाद यह हमिन व्यापक खलका फॉर्मूला जो है उसको याद रखना है यह गुणए आई एफ बरावर इंटीग्रेशन की गुणए आई एफ इंटूर एक प्लस कॉस्ट है ठीक है इसमें मान रखे यहां पर इसका समाकलन करूं बाई दबे कभी-कभी ऐसा होगा समाकलन बिल्कुल एक दम आसान हो करने आए यहां पर लगा तो खंडसा लगा यहां पर लगा तो जायेः लकिन यहां पर इन दोनों के गुडटन फल पर कभी आप कितनी विमार बर चसे चलाएगा लिकिन रॉसरी बार उक लन करने पर इस इस स्तितिryw में पहुँचाया और ओ दिया गया वही बन रहा है कि तो यहां पर समाकलन करने के बाद यहां जो फलन बना है वह आपका वही फलन बन गया है जो आपका प्रश्ण में दिया गया है ठीक है तो इसको हमने आइवन लिख लिया है और आइवन की मान ग्याद करना है तो इसको इदर ले आके यह प्लस का एक बटे चार आइवन हो गय इसको नोट करें अंगले प्रश्ण के और बढ़ते हैं तो यहां पर यह प्रश्ण है ब्राबर कोट एक्स इंटू डी एक्स इसका ब्यापक हल ग्याद करना है वही प्रोसेस हमें पहले हमें यह देखना है कि सवाल जो हमारा आउकल समीकरण दिया गया है वो किस फॉर्मीट में है यहां पर डी वाई ओवर डी एक्स के फॉर्मीट में अगर करना चाहो तो यह डी वाई है अगर पूरे समीकरण में डी एक्स से भाग कर दें तो यह इस प्रकार से दोखो बदल जाएगा बन प्लस एक्स स्क्वाइर हम खतम हो जाएगा यहां भी दोको dx से भाग करोगे तो काम खतम हो जाएगा मतलब कोट है तो बचो यह हमारा दोको एक फॉर्मिट बना इसमें हमें dy over dx निकालना है तो 1 प्लस x स्क्वाइर से और भाग करना पड़ेगा दोको भाग कर देते हैं तो यहां मिल जाएगा dy over dx प्लस में यहां हो जाएगा 2x into by बटे में यहां लिखना है 1 प्लस x स्क्वाइर और बराबर में यह कोट x के बटे में कितना हो जाएगा 1 प्लस x स्क्वाइर हो जाएगा देखो इस तरीके से तो बचो अब देखो कि यह हमारा जै जो हमने अभी आपको रहके काउकोल समय कर बताई दो प्रकार कि उन मेंशे किसी प्रकार का है क्या तो आप देख सकते हों बिलकुल दोगों डी वाई ऊबर डी ऑक स्वाइर डी अक्स से प्लस इपी वाई-वर बर ous दुलला करके आप देखो ध्यान से इस फ्वार्मीट में है बिलकुल है देखो बिल्कुल है डी वाई उबर डी एकस लिखा है कि नहीं बाई का जो गुणांग है ये देखो हमने जैसा की बताया था कि जो बाई का गुणांग रसा जो पी होता है वो या तो एकस का फलन होता है या अचर होता है तो यहां पर जो पी है वो क्या है ये एकस का कोई फलन है एक्स का फलन है और Q जो लिखा है वो भी हमारा X का ही फलन है तो P और Q कोई अचर हो सकते हैं या फिर X के फलन हो सकते हैं तो यहां पर P जो है वो भी X का फलन है Q है वो भी X का फलन है तुलना करोगे तो यहां से हमें P का मान मिलेगा 2X सपोन 1 प्लस X स्क्वाईर। और Q का मान यहां से मिलेगा, कौट B hem依ार मी, बन प्लीस एक्स स्क्वाईर e displacement, ऐसा यह पर मिलेगा। ठीक है। P और Q के मान निकल के आगे। अब भी जब P और Q के मान निकल के आते हैं, तो हमारा अंगला स्टेप होता है कि समाकल गुणंक कि गयाद करना होता है आई एफ कमान गयाद करना है तो इसके लिए फॉर्मूला हमने बताया कि integration PDX बिल्कुल सभी पृष्णव में एक एक काम करना है ठीक है तो E की पावर integration P की value यहां पर है 2X बते 1 प्लस X square into dx तो अब बच्चों यहां इसका समा किलन बताओ, बहुत आसान से आपने प्रतिस्थापन द्वारा समा किलन किये हैं, तो 1 प्लस X स्कॉयर को अगर T माल लिया जाए, जोखो, इसको बिल्कुल मौखिक करना है, ऐसा हम आपको केबस समझाने के लिए लिख रहे हैं, जोखो, 1 प्लस X स्कॉयर को नीचे ह हमना T माल लिया, तो ये 0 प्लस 2X इंटू DX बराबर DT हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, या ये कहें, कि 2X इंटू DX बराबर DT, जोखो, ऊपर 2X इंटू DX लिखा है, तो इसको DT बटे T मतलब Log T होता है, क्या होता है, Log T, इसका समा किलन क्या लिखना है, Log T, T का मतलब 1 प लिखा जा सकता है, 1 प्लस X स्कॉाइर, बच्चों यहां पर इस बात को याद रखिए, E की पावर Log X का मान जो होता है, वो सदय एक्स लिखा जाता है, याद रखिए गब, E की पावर Log X बराबर, मतलब Log के आंगे जो भी लिखा है, वही मान होता है, तो Log के आंगे 1 प्लस X स्कॉाइर लिखा है, तो इसका मान क्या होगा, बन प्लस X स्कॉाइर होगा, तो यहां से हमने समाकल गुणांग तो निकाल लिया, आई अप का मान निकाल लिया, अब हमें इसके ब्यापक हल के लिए सूतर पता है, ब्यापक हल के लिए जो सूतर होता है, वो क्या होता है, बाई गुणे आई एफ बरावर integration Q गुणे आई एफ गुणे dx होता है प्लस एक आगे constant लिखते है ठीक है तो यहाँ पर बाई अपना जियोंकातियों रहता है आई एफ कमान हमने निकाल लिया है 1 प्लस x स्क्वाइर ये भी बिल्कुल ठीक है बरावर में integration Q की वैलू रहा है Q कमान कितना है 1 प्लस x स्क्वाइर ये हमारा Q कमान है और इंटू में आई एफ आई एफ कमान दोखो यहाँ से 1 प्लस x स्क्वाइर है तो यहाँ लिख देते हैं 1 प्लस x स्क्वाइर इंटू dx हमारा जों काते हूं प्लस x स्क्वाइर से 1 प्लस x स्क्वाइर कैंसल आउट हो जाएगा तो इसका हल हमें दोखो यहाँ पर सीधा मिल गया है कोट x का केबल समा कलन कर दो कोट x का समा कलन x के respect में होता है log sin x होता है प्लस हमारा यृइल लिखा है और यही इस आवकल समीकरर्ण का हाल है ठीच है यहाँ पर बस केमल प्रॉसेश वहाँ थोड़ी बदली थी इसका जब हमने यहाँ पर समय-लंड किया धा तो कुंकि दो फलन थे जो को इस आवकल समीकर का यह आमें व्याफक हल मिल रहा है बच्छों यह प्रस्ण बहुत बार पूंचे गई है तारी प्रस्ण बहुत अच्छे है आप अच्छे से इनको कंप्लीट कर ले और इसी पैटर्ण पर बाइद अब इन प्रस्णों मेंसे भी कोई प्रस्ण नहीं आता है तो केवल संख्या बदली होगी थोड़ी बहुत कोई संख्या बदल सकता है बाकि यह प्रस्ण जो पूंचे गए ना बहुत इंपर्टेंट है हमारा ऐसा अनुमान है कि यहीं से प्रस्ण आना चाहिए ठीक है और एक प्रस्ण लेते हैं इसको और अप कर लेते हैं देखेए ंगला प्रस्ण यहां पर हम ले लेते हैं तो को डी बाई ओवर डी ये FM अगला प्रस्ण है डी बाई ओवर कहता है बिस्षिष्ट हल ग्याद करिए बिस्षिष्ट हल का मतलब तो आप समझते हो ना व्यापक हल में सी होता है उस सी का मान हमें कंडिशनों के हिसाब से ग्याद करना है कंडिशन क्या दी गई है सारत क्या दी गई है ऐसा कहा गया है कि यदि य का मान दो है तो य का मान द पाई बटे दो है तो इसका हमें विस्ष्ट हल ग्याद करना है ठीक है इसको केबल कहां पर यूज करना है सी के मान को ग्याद करने के लिए जो आपका व्यापक हल होता है उसमें सी आता है वो सी की वैलू हमें इन एक्स और बाई के मानों से सी की वैलू ग्याद हो जाएगी जो C का मान होगा वो आपका एक विश्ष्ष्ष्ट मान होगा इसलिए अवकल समीकर्ड का जो हल निकलता है वो विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् दो को इसी रूप में तो है तो तो तुलना घर हम करेंगे यहां से तो P और Q की value मिल जाएगी P का मांन मिलेगा किसना माइनस 3 into qař救 और Q का मान यहां से मिलेगा sin2x जैसा कि हमने बताया कि जो P और Q होते हैं वो क्या है कोई अचर हो सकते हैं या X के फलन हो सकते हैं तो यहां पर P जो है वो क्या है यह X का फलन है Q क्या है यह भी X का फलन है तो P और Q के मान हमने ग्याद कर लिए इसके बाद आगे की कहानी यह कि भाईया integral factor निकाल लो तो integral factor बराबर होता है integration P into dx सम्में यही करना है एक रूल है तो E की पावर integration P का मान माइनस 3 कोट एक्स रख दें और into में dx यह जूंका दें ठीक है अब इसका देखो माइनस 3 तो अचर रासी है इसका सम्माकलन नहीं करना है यहाँ पर केबल सम्माकलन कोट एक्स का करना है कोट एक्स का सम्माकलन log sin x होता है यह तो आप बहुत अच्छे से जानते हों अब यहाँ पर एक काम करते हैं यहाँ यह आपने पढ़ा है कि अगर m log n लिखा हो तो इसको हम log n की पावर m लिख सकते हैं यह हमारा घात में पह पहुंचाया जा सकता है देखो ध्यान ने यहाँ पर इसको ऐसा लिखा जा सकता है यह की पावर log sin x की पावर minus 3 इसको ऐसा लिखा जा सकता है अब देखो बच्छों जैसा है कि हमने अभी आपको यह बताया था कि e की पावर log x बराबर होता है x तो अब यहाँ से आप तब समझते हो एक बटे में sin cube x ऐसा भी लिख सकते हो ठीक है यह हमने निकाल लिया integral factor अब हमारा integral factor जब निकल के आ चुका है तो आगे वाला step क्या होता है इसका ब्यापाखल निकालना होता है तो ब्यापाखल के लिए formula क्या होता है उसके लिए formula हमने बताया कि by गुड़े if बराबर integration q गुड़े if गुड़े dx और plus constant तो by गुड़े if if का मान देखो यहां पर एक बटे क्या लिखना है एक बटे sin cube x बराबर integration q का मान क्या लिखना है q का मान लिखना है sin 2x क्या लिखना है q का मान sin 2x है और यहां पर if का मान एक बटे में sin cube x है इंटू में dx लिखो plus constant ठीक है थोड़ा इसको और हल करेंगे by गुड़े एक बटे में sin cube x बराबर यहां पर sin 2x को हम 2 sin x into cos x लिख सकते हैं into dx और बटे में यह sin cube x ठीक है यहां पर एक sin cancel हो जाएगा square बचाएगा तो आंगे और बढ़ा हो तो by into में एक बटे sin cube x बराबर दो हमारा समा करन से बाहर निकल सकता है यहां बचाएगा cos x into में dx नीचे हमें यहां पर मिल रहा है दोखो ध्यान दें नीचे क्या मिल रहा है यह sin का square मिल रहा है क्या मिल रहा है sin sin का square ठीक है तो यहां लिख देते हैं sin square x इतनी बार ठीक है बचो अब यहां पर sin x को अगर टी मल लिया जाए तो आउकलन दो को sin x को हम यहां माल लेते हैं t आउकलन करना यहां पर समा कलन करना है तो sin x को यहां पर माल लेते हैं t दो को plus constant लगाना ना भूलें जैसा चल रहा है वैसा चलने दें sin x बराबर t तो cos x into dx बराबर क्या हो जाएगा dt हो जाएगा और यह हमारा इस परकार से दो को by गुड़े ए एक बटे में sin cube x बराबर 2 into समा कलन उपर आपको लिखना है dt और नीचे लिखना है t का square और प्लस यह constant आप यहां पर दो को इसका समा कलन करना है by into एक बटे में sin cube x बराबर 2 यहां से उपर ले जाओगी माइनस का 2 power जब समा कलन करोगी तो t का power minus 1 बटे minus 1 से भाग करो plus constant तो बाई गुड़े 1 बटे sin cube x बराबर तो माइनस में 2 बटे t लिख दो और t की value यहीं पर रख देते हैं t की value है sin x क्या है t की value sin x लिख दें और plus यहां पर cost बहुत आप बच्छू इतनी यहां तक बात ठीक है इसमें तो किसी को कोई समस्या नहीं अब यहां पर अब यहां पर इसको दो को ऐसा करते हैं कि जो हमें सर्थें दी गई उस सर्थ के हिसाब से c की value गयाद कर लेते हैं देखो यहां पर यह इसका ब्यापत हल हमने निकाल लिया अब हमें c की value गयाद करने के लिए यहां पर दिया गया है कि by का मान दो है यदि x का मान दिया गया है पाई बाई टू तो यह हमें यहां पर रख देते हैं दो को by का मान दो लिख दें इंटू एक बटे sin का cube x का मान क्या लिखोगी पाई बाई टू लिखोगी बराबर 2 minus में 2 और बटे में यहां लिखना है minus में 2 बटे में लिखना है sin pi by 2 ठीक है plus constant sin pi by 2 मतलब sin 90 का मान एक होता है तो यहां पर एक लिखके हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि यह हमारा दो को दो बटे में 1 है ना sin 90 का मान एक होता है sin pi by 2 का मान एक होता है एक का क्यूब भी एक ही होगा तो आपको यहां से 2 मिल लेगा बराबर में इधर लिखते हैं minus 2 बटे में इसका भी मान दो को sin pi by 2 का मान एक होगा plus constant c और इस तरीके से यहां c की value minus minus plus का 4 लिख लेते हैं c बराबर 4 ठीक है इस c के मान को हम यहां समी करण एक में रखेंगे तो इसका हमें bisisht हल मिल जाए क्या मिलेगा bisisht हल हम bisisht हल की बात क्यों कर रहे थे बच्चों जो c का मान मिला है यह एक आपका एक bisisht मान है क्योंकि यहां पर जो मान मिला है उससे जाना तो अब बदल तो सकता नहीं यह बिसिष्ट मान है इसलिए इस समी करण का जो हल मिल रहा है वो आपका क्या हो जाएगा बिसिष्ट हल कहलाएगा यह तो सी का मान यहां लिख देते हैं सी का मान समी करण एक में रखने पर ठीक है यहां रख देते हैं जोको अगर जगे थोड़ी कम हूँ तो थोड़ा जेस्ट करें जोको इसको लिखना है 2 बटे साइन क्यूब क्या लिखना है यहां पर यह यहां लिखना है क्या लिखना है by बटे में sin cube x by बटे में साइन cube x by बटे में sin cube x बरावर में यहां लिखना है minus में 2 बटे sin x और यहां पर लिखना है plus C की value 4 ठीक है अब मेरे ख्याल से यहां पर काम इतना जरूर कर सकते हैं कि sin cube का पूरे samikram में उदर गुणा कर दें यह भाग में है तो इधर पहुंचाएगा गुणा हो जाएगा तो इस तरीके से y बरावर निकल के आएगा माइनस में 2 sin square एक बार x कैंसल हो जाएगा एक बार sin x कैंसल हो जाएगा तो sin square x बचेगा और प्लस में यहां से देखो क्या मिलेगा 4 into sin cube x 4 में sin cube x का गुणा हो जाएगा और इस प्रकार से यह दोखो इस आउकल समी करणका हमें हल मिल जाएगा y बरावर माइनस 2 sin square x प्लस 4 sin cube x करेक्ट बच्चो तो यह इस आउकल समी करणका यहां पर हमें हल मिलेगा ठीक है किलियर बात है बच्चो और इसी के बाद दोखो एक और प्रकार यहां पर ले लेते हैं dy over dx dy over dx माइनस में लेखे हैं 3y into cot x और यह बरावर में sin to x लिखा है का यह हमारा एक कोई आउकल समी करण करण़ है और इसका हम से कहता है business हल बताओ का business हल बताओ बिसस्ट हल आपसे पूछा गया है और यह business हल बताना है तब जब कि y रावर 2 है याாधे एक्स की वैलू 파ी बटे 2 है तो X की वैलू पाई बटे दो है, बाई की वैलू दो है और इस X और बाई की वैलू से हमें क्या करना होता है C का मान गयाद करना होता है मतलब इसका हमें विसिष्ट हल गयाद करने के लिए इसका हम पहले ब्यापक हल गयाद करते हैं ब्यापक हल में जो c आता है constant उस constant की value यहां पर यह x और y के value रखके हम constant की value गयाद कर लेते हैं c का एक business मान गयाद कर लेते हैं और c के business मान को हम ब्यापक हल में रखके आउकल समीकर्ण का business हल गयाद करते हैं यहां पर दोखो किस प्रकार करना है यह दिया गया आउकल समीकर्ण है दोखो dy over dx माइनस में 3 by into cot x बराबर में sin to x बचो यहां पर देखो और देखने से पहले तो आपको यह पता होना किएगी कि इस format में हमारा प्रशन है आउकल समीकर्ण जो है वो इस रेउट में है रेखे का आउकल समीकर्ण का यह प्रशन है यह है d by over dx प्लस p by बराबर q के format में है इसलिए हमें इस से इसकी तुलना करके p और q के मान गयाद क करना है तो तुल ना करोगे से पी की बैलू किती मिलेगी धियान से समझें पी की मेलू मिलेगी पी का मतलब है vy का गुणांक है यहां पर q जो है क्यों क्या है Xin v है यहाँ पर पावर इंट्ई इंटीग्रेशन होता है बिल्कुल ठीक है एकिप पावर इंटीगरेशन P की value minus 3 into cortex लिखना है into dx भई ठीक है ये भी ठीक है E की power minus 3 तो बाहर निकालो cortex का समाकलन आपको पता है log sin x होता है क्या होता है log sin x होता है और इसके बाद की आंगे की कहानी भी समझो ये minus 3 है अगर यहां से हटाना चाहो क्योंकि हमें ये पता है कि log m की power n जो होता है उसको हम कैसे लिखते हैं n log m लिखते है अगर ये n यहां होता है तो यहां बाले को घट पर लगा सकते हो तो यहां बाले को n log m की format में है n log m तो इस minus 3 को हम यहां घट पर लगा सकते हैं तो यहां पर इसको लिख सकते हैं log sin x की power minus 3 लिख सकते हैं ठीक है और अभी अभी हमने एक फॉर्मूला आपको बताया था कि अगर ऐसा हो कि e की power log x लिखा हो तो इसको हम x लिख लेते हैं मतलब log की आंगे जो भी लिखा होता है log की आंगे लिखा है sin की power minus 3 तो इसकी value आएगी sin की power minus 3 या sin x की power minus 3 कहें या इसको हम ऐसे कह सकते हैं एक बटे sin cube x ऐसा भी कह सकते हैं यह जो को integral factor का मान हमने निकाल दिया ठीक है जब integral factor का मान हमें मिल जाता है तो आंगे की process यह होती है कि इसका हमें सूत्र से ब्यापक हल ग्याद करना होता है क्या होता है इसका formula यहां पर इसका formula होता है by गुणे if बराबर integration q गुणे if q गुणे if into dx plus question अब by की value लिखो if की value लिखो by into if if कमान कितना है एक बटे में sin cube x बराबर integration q और q कमान क्या लिखोगे दोखो q कमान sin 2x लिखना है sin 2x लिखना है into if if कमान क्या लिखना है एक बटे में sin cube x लिखना है ठीक है into dx लिखो plus question इसको थोड़ा सा समाकलन करो दो समझो आंतर आ जाएगा by into एक बटे में sin cube x बराबर का निसान लगाओ यहां पर दोखो sin 2x की value क्या होती है 2 sin x into cos x होती है बटे में यहां क्या लिखना है sin का cube x into यह dx है plus question बच्चो यहां से दोखो sin से एक sin तो cancel हो जाएगा square बचाएगा sin का square बचाएगा तो by into में एक बटे में sin cube x बराबर दो समाकलन से बाहर निकालो और यह cos x बटे में sin x इसको हम cortex लेख सकते हैं और इसके बाद एक sin नीचे और बच रहा है तो एक बटे sin बराबर cos x होता है into dx और plus question अब दोखो cos x into cortex का समाकलन minus cos x होता है यह आपको पता है तो यहाँ पर by into एक बटे में sin cube x बराबर क्या लिखना है दो इंटू में इसका समाकलन होता है minus cos x होता है plus question ठीक है cos x into cortex का समाकलन क्या होता है minus cos x होता है plus यह question यह का दिवह है तो बस अब आगे यह समझो इसका हमने ब्यापक हल निकाल लिया है by into एक बटे sin cube x बराबर minus में लिखना है दो बटे में दो कोसेक का समाकलन का समाकलन होता है इसलिए कोसेक x को एक बटे sin x लिख सकते हैं plus question यह इसका ब्यापक हल हमने निकाल लिया अब बिसिश्टल की बात करें तो c की value निकालें c की value यहाँ पर दोखो y बराबर 2 x बराबर πाई बटे 2 रखने से c की value मिल जाएगी तो यहाँ पर हमें क्या करना है y बराबर 2 तथा x बराबर πाई बटे 2 रखने पाद दोखो इसमें रख देते हैं इस पर हम एक नमबर कोई डाल लेते हैं ठीक है रखो यहाँ पर एक नमबर में तो by कमान 2 लिखें into में 1 बटे sin cube pi बटे 2 लिखें x कमान pi बटे 2 लिखें बराबर का निसान लगाओ minus में 2 बटे sin pi बटे 2 लिखो और plus constant pi बटे 2 sin pi बटे 2 का मान एक होता है एक का cube भी एक ही होता है तो यहाँ से 2 को 2 into में 1 बटे 1 बराबर minus 2 बटे में sin pi by 2 एक होता है plus constant minus का 2 इदर जोड़ जाएगा plus का 4 हो जाएगा बिखाम का मतलब यहां से c की वैलू हमें चार मिलेगी इसकी बराबर 4 ठीक है अब सी का मान समीह करण एख में रखना है ठीक है Qube X बरावर में यहाँ लिखना है माइनस में 2 बटे में Sine X लिखना है बिल्कुल ठीक है और प्लस C की Valu हमने 4 निकाली है यह आपका C का जो मान है यह Bisist C का मान है मतलब C का मान अब बदल नहीं सकता अगर हम Y का मान 2 और X का मान Pi Y 2 लिखें है तो निस्चित रूप से सी का मान जो आएगा वो निस्चित आएगा इसी लिए जो सी का मान है वो बिसिष्ट मान है और सी का मान जो बिसिष्ट मान है तो इस बिसिष्ट मान को यहां पर रखोगे तो बिसिष्ट इसका हल मिल जाएगा आउकल समीकर का बिसिष्ट हल ये हमें प्राप्ट हो रहा है चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो बाई बराबर साइन क्यूब एक्स यहां से हटाओ दोनों जगे अधर गुणा कर दो तो यहां पर मिलेगा माइनस में दो साइन स्कॉाइर एक्स एक एक्स कैंसल हो जाएगा प्लेस यहां से चार इंटू साइन क्यूब एक्स ये बच्चो इसका विसिष्ट हल है करेक्ट है ये इसका विसिष्ट हल है तो अगर विसिष्ट हल गयाद करना हो तो केबल और केबल ब्यापक हल तक तो वही करके जानी है बस केवल जो दिये गए मान है उनको रखके हम यहां पर सी की वैलू ग्याद कर लेते हैं वह सी की वैलू हम व्यापक हल में रखेंगे तो हमें विस्ष्ट हल मिल जाए ठीक है चली बहुत अच्छी बात है और आंगे बढ़ते हैं बच्चो एक प्रश्ण और ल देखें लिखा है एक्स इंटू डी बाई ओबर डी एक्स यह अंगला प्रश्ण है एक्स इंटू डी बाई ओबर डी एक्स प्लस बाई और बराबर में है एक्स क्यूब इंटू बाई की पावर 6 ठीक इसको थोड़ा ध्यान से देखो इसका हमें ब्यापक हल निकालना है और इसको थोड़ा द्यान से थोड़ा द्यान से बलकि ज़ाधा द्यान से कह सकते हो start by बनार एकिम क्यों आफ ये साल कि नहीं है यहाँ पर ऐसके बना बना लेते हो और मुझलब वहां पर खुछ अलग से पह restrict न होनी चाहीं तो इसकी भी आब यहां पर एक विसेथ पहंचान की बात करिए तो वच्छों पहं पहंचान नहीए मतलब इसकी यह पहंचान नहीं है कि छी आमारे री Sharp क आमकल समीक्रl है यह नहीं रेखे का ओकल समीकर्ड के हमने पहंचान बताई कि या तो आपका dy over dx plus py बराबर q इस रूप में होगा या फिर dx over dy plus p1 x बराबर q1 इस रूप में होगा तो बचो यहां पर इन दोनों रूपों में से ये वाला जो प्रस्ण लिखा है आउकल समीकर्ड जो लिखा है वो इन दोनों रूपों में से किसी भी रूप का नहीं है अब कहते हो वई क्यों नहीं है क्या इसमें समस्या है यहां पर बचो समस्या यह है कि अगर हम यहां पहल गागा डी बाई उबर डी एक्स प्लस यहां से एक्स हटाओगे तो बाई एक्स का भाग हो जागा बाई बटे एक्स हो जाएगा बराबर यहां से एक्स हटके यहां आएगा तो भाग में एक्स आएगा इसक्वाइर बचाएगा एक्स इसक्वाइर इंटू बाई की पावर बच्छो अगर यह कहो कि आप तो सक्लसाही लगтесь लेगने लगी तो अभी भी सक्लसाही नहीं है कियों Indonesi है भाई यहां से अगर हम यह कहें कि इस रूप में लग रहा है इस रूप में लग लग रहा है तो यहां पर दो को ध्यान दें Q पर, तो Q में लिखा है Y की पावर 6, अब Y की पावर 6 का हैं, तो ये तो X का फलन नहीं है, X और Y का फलन है, X में भी है, X और Y दोनों है, तो ये फलन हमारा X और Y दोनों में है, जब कि हमारा ये Q क्या होना चाहिए, तो X का फलन होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि यह हमारा अभी परफेस्ट सकल में नहीं है तो अब हमें इसकी सकल बनाना है जैसा कि हमने बताया कि यहां पर हमें जो क्यू चाहिए वो X के फलन X का फलन होना चाहिए तो भई बाई की पावर 6 को यहां से हटा दो हटा लो भई कोई बात नहीं हटा लेते हैं किस प्रकार हटाएंगे यह गोडा में है तो इधर भेज जाओगे तो भाग में हो जाएगा तो एक बाई कैंसल हो जाएगा तो एक बटे बाई की पावर 5 या माइनस की 5 लिख दें बाई की पावर लिख दें माइनस 5 बटे में क्या लिखोगी X यह बटे में X लिखा है ज्यों का त्यों यहां भाग करोगे तो यह हो जाएगा एक बटे 6 into dy over dx प्लस यहां पर एक बटे में y की पाबर 6 है ना भाग कर दिया यहां भी भाग करोगे तो एक बटे में y की पाबर 6 into y बटे में x बराबर इधार आप बचाएगा x square इसमें आप ध्यान से समझो तो y की पावर माइनस 6 into dy over dx लिख सकते हो प्लस यहां पर y की घट घट जाएगी तो y की पावर एक मैंसे 6 घटाओ माइनस की 5 पावर बचेगी और नीचे बटे में आपको x लिखना है इसमें कोई समझ से नहीं बराबर में x एक ठीक है अब थोड़ा यहां पर प्रतिस्थापन कर लीते हैं इस प्रकार से कि y की पावर माइनस 5 को हम यहां से मान लेते हैं t मान लें बाइक पावर माइनस 5 बराबर t और इसका आउकलन करें तो मानस 5 पहले आएगा बाइक पावर लिख दें मानस का 6 यह घटा होगी मानस 5 में यह घटाओ मानस का 6 हो जाएगा अब यहां पर दोखो बाइक आउकलन करना है x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो यहां पर आपको dy over dx लिखना है बराबर में इदेर t का वायूजन x के रिस्पेक्ट में करोगी तो dt over dx लिखना है x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं जहां मानस 5 को घटाओ तो मानस 5 हटागा तो यहां मानस 5 से भाग लग जाएगा और य की पावर मानस 6 into dy over dx लिखना है माइनस एक बटि पाँच इंटू ڈi t over d x लिख देना है ठीक है? इस value को आप को यहां लिखके थोड़ा इस परकार से लिख लेना है दोखो इसको क्या लिखना है माइनस एक बटि पाँच इंटू ڈi tी over d x जहांसे समझना है इस पूरे को क्या लिख लिए हमने ये, फिर प्लस का निसान लगा दिया, बिलकुल ठीक है, इसको हमने क्या माना था? T, T बटे में क्या हो जाएगा? T बटे में X हो जाएगा, बरावर में यहां X स्कौाइर पूलो, यहां तक इतनी बार ठीक है, अब मैनस 5 को यहां से पहले में X और बराबर में यहां से माइनस में हो जाएगा पांच X स्क्वाइर बचों यह हमारा एक आउकल समीकर्ड बनके दिखाई दे रहा है जो यह आउकल समीकर्ड जो दिखाई दे रहा है यह आपका बास्तम में रेखिक आउकल समीकर्ड का उधार्ड है रेखिक आउकल समीक यह आपका T और X में आवकल समीकर्ण है, तो यहाँ पर हम यह कहें आपसे, के आपका इस सकल में बनाइए, केबल यह कह सकते हैं, कि Y जो था वो T है, वागी तो सब कुछ वही है न, आप देख सकते हुए, y के जगे पर cable t लिख गया है बाकि सब कुछ y है तो इसको हम कहेंगे आउकल समी करण और रेखिक आउकल समी करण और इस रेखिक आउकल समी करण का आप देखो हल कैसे करोगी जहान से समझो इसका हल करने के लिए हमें तुलना करके p और q की value गयाद करनी है p बराबर कितना हो जाएगा देखो p बराबर यहां तुलना करो तो p का मान हो जाएगा माइनस 5 बटे में x थोड़ा ध्यान दें माइनस 5 बटे x t का गुडंग जो है वो p कहलाएगा और ये q कहलाएगा देखो कितना q बराबर हो जाएगा माइनस 5 x इसक्वाइर ये हमारा q हो जाएगा p और q हमने निकाल लिए जब q और q निकल के आते हैं और इसके बाद की बात ये होती है कि भहिए हमें integral factor निकालना होता है ये होता है e की power integration p dx होता है बराबर e की power integration p की value है minus 5 बटे में x into dx और इसको यहाँ ऐसा लिखें e की power minus 5 बाहर निकालो 1 बटे x का समाकलन log x होता है खीक है और यहाँ पर minus 5 को इस गहाद पर ले जा सकते हो इसको ऐसे लिख दें e की power log x की power red 5 इस तरीके से हम यहाँ पर जैसा कि हमने पहले भी बताया था की e की power log के आंगे जो भी लिखा है वही इसका मान होता है तो इसको हम ले सकते है x की power minus 5 यह हमारा i app का मान है e की power minus 5 कहें या फिर एक बटे x की power 5 कहें दोनों ही एक यही बाते हैं यहाँ पर यह i app का मान हमने निकाला है कितनी बात बच्चों यहाँ तक ठीक है जब हम i app निकाल लेते हैं तो अंगली step पर जाते हैं उसका हल ढूंते हैं हल कैसे ब्यापक हल क्या होता है किस उत्र से लिखते हैं यहां पर ब्यापक हला आपको लिखना है चूंकि T में convert हो गया था तो आपको लिखना है T into IF T into IF बराबर समा कलन Q गुड़ें IF गुड़ें DX और प्लस कॉस्टेंट ठीक है यह हमें लिखना है T की value रख देते हैं दोखो T की value कितनी है T की value हमने यहां पर by की power minus 5 माना था बटे x की power 5 ठीक है या फिर minus में ही लिखा रहें दो कोई बात नहीं है x की power minus 5 इसको ऐसा लिखा रहें IF कमान हो गया यह बराबर समा कलन लगाओ Q कमान लिखो Q कमान देखो कितना है यह minus 5 x square minus में 5 x square यह Q कमान है into if if command कितना है यहाँ पर लिखना है x की power minus 5 यह if command है into dx लिखो और plus question ठीक है चलो इसको रब कर लेते हैं कितनी माठ ठीक है बच्छो आंगे बढ़ा हो इसको हम ऐसे लिखने कि 1 बटे x की power 5 into y की power 5 minus की power है नीचे लियाओगे plus की power हो जाएगी जहां से minus 5 हम समा किलन से बाहर निकाल लें और इसमें हम ध्यान से देखे हैं तो minus की 3 power x power minus 3 into dx plus question ठीक है minus की 5 है plus की 2 है तो minus की 3 गाहत बचेगी चलो इसका समा किलन कर देते हैं तो एक बटे x की power 5 by की power 5 बराबर minus में 5 into में x की power दोखो एक जोड़ो minus का 2 बटे में minus 2 से भाग करो plus question ठीक है ये minus minus हो जाएगा plus 5 बटे 2 इसको एक step और आंगे दोखो यहां पर बढ़ाते हैं ये क्य power 5 बराबर minus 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 plus हो जाएगा 5 बटे में 2 लिख दें और into ये बटे में हो जाएगा एक बटे x square और plus ये cost ठीक है अब चाहो तो इसको थोड़ा ऐसे बदल सकते हो कि ये x की power जो 5 है उसका सब में गुड़ा कर दो x की power 5 का तो यहां पर इस तरीके से ये हो जाएगा एक बटे y की power 5 एक बटे y की power 5 और बराबर में ये 5 बटे में 2 यहां से हमने x की power 5 को हटाया उपर जाएगा तो power 3 मिलेगी x cube मिलेगा plus में c into x की power 5 ये हमने इसका आउकल समीकरल का ब्यापक हल निकाला है ठीक है बच्छों ये समीकरल का ब्यापक हल है यहां तक किसी को कोई समस्या ह बच्छों बहुत ही बढ़िया हमने जैसा बार बर बता है बहुत इंपोर्टन सारी प्रस्ण चले और प्रस्ण आंगे लेते हैं यहां पर एक और आंगे का प्रस्ण देखें और अंतुमें बच्छों यहां पर दूसरे फॉर्मेट का यह पर सब्स्ण है ध्यान से समझना है क्या है यह प्रश्ण दोखो यहां पर यह आपका जो प्रश्ण लिखा है लिखा है बाई इंटू में डी एक्स प्लेस एक्स माइनस बाई स्क्वाइर इंटू में डी बाई बरावर में 0 तो इसको हमें यहां पर पहले आउकल समीकड रेखे का आउकल समीकड की असली वाल D by से भाग किया जाएं तो बहाई यह हो जाएगा D X ओवर D y बराबर माइनस प्रैकिट में X minus 5 Sophia और यह बटे में आ जाएगा भाई ठीक है बटे में क्या हो जाएगा भाई अब बता रो क्या क्या करना है यहां पर इसको थोड़ा और बदलो तो यह हो जाएगा डी एक्स ओवर डी बाई बराबर माइनस में एक्स बटे बाई दो को माइनस का एक्स बटे बाई माइनस माइनस यह हो जाएगा प्लस और यह बाई स्कॉाइर में बाई से भाग करोगी तो एक बाई बचाएगा इस माइनस बाले पद को इधर ले आओ, तो यहां से हम क्या सकते हैं, dx over dy plus में हो जाएगा x बटे y और ये बराबर में y, तो बचो ये हमारा देखो, दूसरे फॉर्मेट का आपका आउकल समीकर्ण, रेखेका आउकल समीकर्ण मिल रहा है, जिसका फॉर्मेट क्या है, dx over dy plus p1 x बराबर q q1, इस से हमें इसमें तुलना करके q1 और p1 और q1 के मान ग्याद करना है, तो को यहां पर p1 का मान कितना हो जाएगा, एक बटे by, तुलना करो तो p1 का मान एक बटे by मिलेगा, और q1 का मान हमें यहां से by मिलेगा, तो जैसा कि हमने पहले ही बताया था, कि इस फॉर्मेट मे अगर होता है इस फॉर्मीट में तो P1 और Q1 क्या होते हैं या तो अचर होते हैं या फिर बाई के फलन होते हैं यहां पर X के फलन नहीं तो यह दोनों फलन काई के फलन हैं बाई के फलन हैं या तो अचर मिलेंगे या फिर बाई के फलन मिलेंगे तो बचों यहां पर P1 और Q1 की मान हमने निकाल लिए अब हमारे पास प्रोसेस होती है अंग लिए कि भई हमें integral factor निकालना होता है integral factor बरावर होता है integration p1 into dy क्या होता है p1 into dy तो अब यहां पर दोखो बरावर e की power integration p1 की value है एक बटे by into में dy लिखे और यहां से इसको लिख सकते हैं e की power log by लिख सकते हैं और e की power log by को हम by लिखेंगे तो integral factor हमारा by निकल के आया है ठीक है बच्चों integral factor कितना निकल के आया है by यहां लिख देते है integral factor बरावर कितना है by अब हमने integral factor निकाल लिया तो प्रोसेस क्या कर नहीं है इसका हल कैसे करना होता है इसके लिए सूतर क्या होता है सभूख गुणए आई एफ एक्स गुणए आई एफ बरावर इंटीग्रेशन क्यूबन गुणए आई एफ इंटू डी बाई प्लस पॉस्टेंट यह हमारा फॉर्मूला हम इसमें लगाते हैं ठीक है उसमें यहां पर एक्स के जगह पर बाई था यहां पर एक्स लिखना है चूंकि तो एक्स इंटू आई एफ पी बैलू क्या रखनी है बाई बरावर समाकलन क्यूबन और क्यूबन का मान दोखो हमने यहां से निकाला है क्यूबन यह है हमारा कितना बाई तो क्यूबन को हम यहां पर लिख लेते हैं बाई और आई एफ को यहां पर बाई लिखें इंटू का क्यूब बटे में तीन लिखो प्लस पॉस्टेंट ठीक है तो यह हमारा देखो आउकल समीकर्ड का समझो हल निकल के आया है यहां पर चूंकि दी एक्स उबर डी बाई है तो यहां पर जब हल करो आंसर निकालो तो एक्स के फॉर्म में निकालो तो ज़्यादा आपका सुटेबिल आंसर बैसे सही है जो भी है इतना लिख दोगी तो अभी ठीक है लेकिन अगर एक्स बराबर निकालोगे तो बाई यहां से हटा के यहां यहां पर बाई का समय भाग करोगे बाई का स्काइर बटे मैं 3 प्लेस में सी बटे वाई या सी इन्टू इन्टू बाई की पावर मानिस एक ये हमारा इस आवकल समी करण का हल मिलाए ठीक में बच्शू तो अगर इस फॉर्मेट में होता है डी एक्स ओबर डी बाई के ता स्पूलत पूर्टे चंख तो इस तरा या यहां पर बाकी तो सब पॉल ये जो फॉर्म बदल घप्रोब ऐसका जो रूप बदल घlike है ऊसके हजाब से अपको यहां वं पर दो चीजों में चेंड करना है समाकल गुडांक क का मान इसफिलना है थोड़ा सालक बस यहां पर dx के जगए dy लिखना है और यहां पर भी जो dx है वो dy लिखना है और यहां जो y था उसके जगए x लिखना है बाकि सब कुछ सेम है ठीक है